देखो तो। चलो हो लाइव करा, लाइव करा, लाइव। मला नोटिफिकेशन येईल का हेमंत? केले? Check check, okay students, I am live, just check audio video सब सही है क्या, देख लो एक बार।
सही है।
हेलो, गुड आफ्टरनून, जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए so that we can get started with the lecture. Very very good afternoon, I am all fine, hope सबने लंच कर लिया होगा। वॉइस लैग, वॉइस डिले तो हेमंत गए, मैंने दस मिनट ही लेट आई हूँ, फाइनली आ गए, इधर ही थी मैं। <laughs> वॉइस डिले, मैं अच्छी हूँ, ऑल गुड। नमस्ते Bharat, so very very good afternoon. अब जरा रिफ्रेश कर देना, अब नहीं है वॉइस लैग, है ना,
ठीक है।
अब ओके है। So all good, let's get started. So are we all charged up for GST amendments? Yes. तो प्लान, uh, ऐसा है कि मैं स्टार्ट करूंगी पहले अमेंडमेंट्स, अमेंडमेंट्स के बाद मैं लूँगी आपका वॉल्यूम वन, जो मेरी बुक्स में वॉल्यूम वन है, मतलब supply, value, ITC, TOS, VOS. फिलहाल तो मैं इतना ही बोल रही हूँ। और फिर मैं लूँगी, अ, आरटीपी सॉल्व करवा के दूंगी, क्योंकि थोड़ा सा प्रॉब्लम सॉल्विंग करेंगे तो आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस भी आ जाएगा, नहीं तो बस वो सुन ही रहे तो ऐसा नहीं चलेगा, ठीक है ना। ओ मैम, आई एम दीप्ति, अच्छा ओके, आज सगळं झेपा, ठीक है चलो लेट्स स्टार्ट. हो गया। रिटर्न्स करवाऊं, रिटर्न्स भी मेरी लास्ट मैराथन में बहुत डिटेल में है, रिटर्न्स भी है उस मैराथन में। हेमंत मैं तुम्हाला नंतर कट करून सांगते, है, इसमें लगा देंगे, ऐसा वो प्ले कर सकते हैं बाद में।
इसमें किए थे
हाँ, because, uh, same है रिटर्न्स में, एक ही अमेंडमेंट है, कुछ नहीं है, जो है वो तो सही वैसा ही है। अगर आपको रिटर्न्स का ऐसे लग रहा है तो पेमेंट भी लेना, रजिस्ट्रेशन भी लेना, ओ <laughs>
पूरा GST, GST भी एक बार और।
ठीक है, इतना सब नहीं होगा, but let me tell you, exemptions का भी लेक्चर है, उसमें अमेंडमेंट नहीं है। अ, मैं आपको सही में बोलती हूँ, जीएसटी मैराथन ऐसे आप अगर सर्च करोगे तो वो लेक्चर आएगा और उसमें एग्जम्पशंस भी है और उसमें रिटर्न्स भी है बेटा, ठीक है। चलो अब टाइम नहीं स्पेंड करेंगे, फटाफट से स्टार्ट कर देंगे।
चलेगा क्या? चलो, so very very good afternoon, let's get started. ठीक है, बहुत अच्छे और पॉजिटिव नोट से लेक्चर स्टार्ट करेंगे। जो भी सीखेंगे बहुत अच्छे से सीखेंगे, अच्छे से लर्न होगा। हमारी पढ़ाई अच्छी चल रही है, ऐसा लेट अस बिलीव इट ना, ऐसा बोल तो सकते हैं ना कि पढ़ाई कैसी चल रही है हमारी, बहुत अच्छी चल रही है। और जो भी है मेरी जितनी भी प्रिपरेशन है उसके बेसिस पे I am going to try my level best, I am not going to give up. ठीक है, ऐसे ही देखो, पढ़ाई मतलब ये नहीं है कि जो आपने सिर्फ पीएल में की है पढ़ाई, पढ़ाई का मतलब वो भी होता है जो आपने क्लासेस के दौरान की है, लेक्चर्स अटेंड करके की है, तो that is also studies. You all have studied. Stay positive, positive attitude exam में बहुत फर्क, अ, पड़ता है उससे। एक आध बच्चा होगा जिसने बहुत पढ़ाई की है लेकिन वो एग्जाम में बहुत डर के नेगेटिव इससे जाएगा, तो फिर उसका पेपर राइटिंग इतना अच्छे से नहीं होगा। एंड एग्जाम हॉल में तो मैं आपको बोलती हूँ बिंदास जाओ कि अब थैंक यू बेटा, थैंक यू। एग्जाम हॉल में तो आपने एकदम बिंदास जाना है, क्या बोल के कि बस अब मुझे सब कुछ आता है, एकदम मस्त कॉन्फिडेंस से पेपर सॉल्व करके आना। मैं तो आपको क्लास में भी बोलती हूँ कि गलती करनी है तो भी क्या कॉन्फिडेंस से करके आने का, बिंदास, सब कुछ मुझे आता है, क्योंकि अब और कुछ हो ही नहीं सकता। वो उस तीन घंटे में ना, अभी अभी सिर्फ दस थ्री आवर्स आर इंपॉर्टेंट। जो भी है अपने एफर्ट जितने भी है आपने कर दिए। Now it's the three hours, okay, very few days remaining, stay very very positive, okay, let's start. Amendment ज़्यादा नहीं है, uh, सिर्फ मैं फटाफट से आपको बता देती हूँ। किधर गए? अरे फाइल, हाँ दो मिनट, दो मिनट, हो रहा है, हो रहा है, द फाइल इज ओपनिंग। हाँ चा-, चार्ट से ही करवाऊंगी, न्यू चार्ट से ही करवाऊंगी। हाँ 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 हाँ, तुमको एमटीपी वगैरह सॉल्व करवाना है क्या? डायरेक्ट टैक्स के आप कब कराओगे? हम्म, फास्ट में अगर हो पाया तो, अगर अब मंडे से थोड़ा मॉर्निंग में मैं फ्री हूँ, पहले I had a BCR lecture in the morning, मेरा भी इलेवन ओ क्लॉक का स्लॉट है, उसके पहले अगर मुझे कुछ टाइम मिला तो कुछ हो पाया तो मैं आपको बोल दूंगी वैसे, ठीक है। चलो लेट्स गेट स्टार्टेड। यस, राधे राधे बेटा। अब इनकम टैक्स में, अ, अमेंडमेंट्स नहीं है, अ, वो एचपी में हम सिर्फ वर्किंग थोड़ा सा हमने चेंज कर दिया, वो मैंने आपको जीएवी का पार्ट बोल दिया, लगेगा तो इसके एंड में आपको फिर से वो बोल दूंगी। ये इसको इतना टाइम लग रहा है, it's too slow, let the file just open. हाँ, अगर आप स्टैट्यूटरी अपडेट देखोगे ना, statutory update is almost 82 pages of GST, but major major amendments उन्होंने उसमें मई के एग्जाम्स के भी अमेंडमेंट्स कवर कर दिए जो मई के टाइम नोटिफिकेशंस आए थे और अब नवंबर के। तो मई वाले जो नोटिफिकेशंस थे और कुछ नोटिफिकेशंस एडिशनल जो आपके लेक्चर के दौरान ही आ गए, तो मैंने आपको क्लास के साथ ही मेजोरिटी ऑफ द अमेंडमेंट्स करा दिया है। If there is anybody who is my May 23 attempt का student and is watching this lecture, you must watch May 23 amendments and then you must watch November 23 amendments. So now this is the amendments here. Let's start. सबसे पहले अमेंडमेंट है कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई में। हाँ, जो जो पॉसिबल होगा ना श्वेता मैं सब कराऊंगी, हम ट्राई करेंगे, तो प्लीज फोकस करो। चलो अब बातें नहीं, इस पे फोकस करेंगे। चलो स्टार्ट। पहले अमेंडमेंट्स। अब अमेंडमेंट्स कहाँ आया? पहले कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई। अब ये जो अमेंडमेंट है ये बहुत ही सिंपल सा अमेंडमेंट है। अ, आपको पता है क्या, जब हम क्रेडिट कार्ड या ईसीएस मोड या ये यूपीआई या क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करते हैं ना बेटा, क्रेडिट कार्ड मोड से जब हम पेमेंट करते हैं तब क्या होता है, आप शॉपकीपर के पास जाते हो और आप पेमेंट करते हो, बट बैंक से उसको पैसे जब मिलते हैं तो उसमें से कमीशन कट होके मिलता है, तो उसमें से कमीशन कट होके मिलता है, उस पर gst लगता है। बट गवर्नमेंट के दो पेमेंट मोड्स है, रूपे एंड भीम पे। तो जो गवर्नमेंट के, अ, पेमेंट मोड्स है, they are promoting this, so they want to promote it. तो ऐसे केस में वो बैंक को बोलते हैं कि, अ, बैंक को जो कमीशन देना होता है बोलते हैं शॉपकीपर से मत लो, किससे लेना, हमसे ले लेना, गवर्नमेंट देती है। आई टेल यू व्हाट, उससे बैंक किसका फायदा होता है, शॉपकीपर का। देखो there is a shopkeeper, there is a shopkeeper and there is a bank. तो यहाँ पे मैंने 5000 की कुछ शॉपिंग कर दी, तो 5000 की शॉपिंग कस्टमर ने करी लेकिन पैसे नहीं दिए, मैंने मेरा कार्ड स्वाइप किया। बैंक पेमेंट करते वक्त मे बी 4980 रुपीज दे सकती है या जो भी आपका कमीशन फिक्स होगा। तो यहाँ पे 20 रुपए का नुकसान किसका होता है, शॉपकीपर का। तो 20 रुपए कमीशन कौन ले रहा है, बैंक। बैंक बोलते हैं हम ट्रां-, हाँ, बैंक को भी प्रॉफिट करना है ना, तो बैंक क्या टाइम पास के लिए नहीं है, बैंक बोलते हैं हम हमारा कमीशन लेंगे। लेकिन अगर फिर शॉपकीपर को जाके ना गवर्नमेंट बोलते सुनो ना, हमारे पेमेंट मोड यूज करो, भीम, भीम पे एंड रुपे। तो ये अगर आप यूज करोगे, रुपे के भी क्रेडिट कार्ड्स होते हैं, तो ये अगर आप यूज करोगे तो ये जो कमीशन है आपका कट नहीं होगा, आपको 5000 की शॉपिंग कस्टमर करके गया तो आपको भी 5000 मिलेगा। तो बैंक बोलते हैं हमारा कमीशन क्या, बोलते हैं हम देंगे। So government will pay that commission, okay. So this will be treated like a subsidy और इसके ऊपर gst नहीं लगेगा, इसके ऊपर gst नहीं लगेगा। गवर्नमेंट ऐसा क्यों कर रही है, शॉपकीपर का जो कमीशन कट हो रहा था, जो शॉपकीपर कमीशन दे रहा था बैंक को, अ, उसकी जगह कौन कमीशन देगा, गवर्नमेंट देगा for promoting their payment modes, and that is on this commission अब गवर्नमेंट इज पेइंग इट। क्या इस पे gst लगेगा? The nation wants to know क्या इस पे gst लगेगा। तो सवाल है कि इस पे gst नहीं लगेगा, ये क्लैरिफिकेशन आ गया। सो ये देखो, there is a shopkeeper, there is a acquiring bank. तो पहले generally, generally the shopkeeper would pay commission. Generally shop कौन कमीशन पे करता है, शॉपकीपर। तो 5000 की शॉपिंग पे उसको 5000 नहीं मिलते, उसमें से कमीशन कट होके मिलता, तो इनडायरेक्टली उसने पे कर दिया। But to promote these modes, which modes are these we are talking about, Bhim UPI and RuPay cards. इनको प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट ने बोला कि हम ministry of electronics and information technology, हम कमीशन देंगे, इस, इसको हम सब्सिडी मानेंगे और because it's a nature of subsidy तो इसको कंसिडरेशन में ऐड मत करना, इस पे gst मत लगाना। आपको याद आ रहा है कंसिडरेशन में क्या होता है? कंसिडरेशन में दो प्रकार या सब्सिडी दो प्रकार की होती है, एक गवर्नमेंट की और एक नॉन गवर्नमेंट की। सो जो नॉन गवर्नमेंट की सब्सिडी होती है वो हम ऐड करते हैं वैल्यू ऑफ सप्लाई में, और जो गवर्नमेंट की सब्सिडी है वो हम ऐड नहीं करते। तो इस कमीशन को भी उन्होंने बोला है treated like a, what should you treat it like? Treated like a subsidy and इस पे gst नहीं आएगा और इस पे gst नहीं आएगा। अच्छा, let me tell you something very very important. Always ICAI likes to ask question on amendments in GST, always, always, हाँ। तो ये वाले अमेंडमेंट्स प्लस मई 23 वाले अमेंडमेंट्स इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मई 23 में बहुत अमेंडमेंट्स आए थे, बहुत क्लैरिफिकेशंस आए थे, एग्जाम्पशन के चैप्टर में से बहुत सारे एग्जाम्पशंस विड्रॉ हो गए थे। उस वाले अमेंडमेंट पे एक आरटीपी एमटीपी में भी क्वेश्चन आया था इस बार के। तो आपको मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि आपने थोड़ा सा ध्यान इस पे और मई 23 के अलग से, मैम वो तो कवर्ड है ही, कवर्ड है, बट जब आप अमेंडमेंट लेक्चर देखते हो तो यू कवर इट स्पेसिफिकली। तो please watch the amendment lecture for sure last May 23 और ये वाला भी। और उसके बाद उनको क्लैरिफिकेशंस पे क्वेश्चंस पूछना बहुत पसंद है, जो क्लैरिफिकेशंस होते हैं। अभी मैं कराऊंगी आपको हर चैप्टर के क्लैरिफिकेशंस, ठीक है ना? यस, yes, तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया ये कमीशन को हम क्या ट्रीट करेंगे। मेरे, मेरी हैंडराइटिंग अगर कुछ आपको विजिबल या पढ़ने नहीं आ रही होगी तो प्लीज़ आप मुझसे पूछ सकते हो और, uh, मैं आपको बता दूंगी। तो ये सिंपल है। It is clarified that incentives paid by M E T Y is a ministry of electronics, forget what is that ma'am, it's basically a government. ये कौन दे रहा है? गवर्नमेंट uh, दे रहा है। So when government is paying this commission for promoting RuPay and UPI BHIM, इसके ऊपर gst नहीं लगेगा। We should treat it just like subsidy, we should treat it just like subsidy. Are we done with this? Yes. पहला अमेंडमेंट कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई का हो गया, इतना ही है, इतना ही है। एक और अमेंडमेंट है बट वो वैल्यू ऑफ सप्लाई से लिंक्ड है तो मैं वहां ही कवर कर दूंगी। डन है? यस।
रुपे डेबिट कार्ड्स के लिए बस एप्लीकेबल है कि रुपे का कोई सा भी कार्ड से
रुपए का कोई भी चल जाएगा, डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड, रुपए का जहां पे भी आपका सिस्टम है दोनों के लिए देना अप्लाइड, दोनों के लिए। ओके, हाँ, अभी देखना आगे जाएंगे आरसीएम। अब आरसीएम वाली सर्विसेज में ये अमेंडमेंट लास्ट टाइम, अ, एक हुआ ही था। हाँ, रेंटिंग, रेंटिंग के बारे में अगर आपको याद नहीं होगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा, जैसे इनकम टैक्स में भी हुआ था ना, एक फ्लो बनने में ऐसे you will feel lost, but एक बार अभी आपका फ्लो बन गया यू विल गेट बैक। इसको ब्लैंक हो रहा है ऐसा नहीं बोलते, we are switching in switching out. You must be studying some other subject, उसे से स्विच आउट करके स्विच इन करने में थोड़ा टाइम लगेगा, सो रिलैक्स, ठीक है। हाँ, अब देखो आपको रेंटिंग का एक चार्ट किया था मैंने, अगर वो याद होगा तो। अगर आप रेंटिंग कमर्शियल पर्पस के लिए करते हो, किस पर्पस के लिए करते हो बेटा? Renting is done for commercial purpose. हाँ एक सेकंड ना, यहाँ पे आई डोंट नो वाई हेमंत इथे ते स्टाइलस हे होतं, हम्म, आणि हे खूप स्लो पण हे पण झालं इथे।
ओके, अब देखो रेंटिंग, अगर रेंटिंग किस पर्पस के लिए है? Commercial. Are you all feeling hot? है ना? हाँ, renting is for commercial purpose and renting is for residential purpose. Commercial purpose तो was always taxable and renting of immovable property की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है? Renting of immovable property. Renting of immovable property में आपको ये समझना है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन कैसे आएगा, बोलती हूँ बोलती हूँ, रुको पहले मुझे कवर करने दो ये सब। रेंटिंग, अब रेंटिंग ऑफ कमर्शियल प्रॉपर्टी है, कमर्शियल पर्पस के लिए दिया तो it was always taxable and it was getting covered under what बेटा? FCM. But if renting of a house is there, okay, घर रेंट पे दे रहे हो और रेसिडेंशियल पर्पस के लिए दे रहे हो, और अगर ये आप रजिस्टर्ड पर्सन को दे रहे हो, तो रिलायंस इंडस्ट्रीज को अगर आपने दे दिया फॉर डायरेक्टर्स, डायरेक्टर के लिए रिलायंस इंडस्ट्रीज या अपने स्टाफ के लिए किसी के लिए Reliance Industries, is it registered under GST? Yes. So if they registered under GST then ये जो ट्रांजैक्शन है it will get covered under RCM. This transaction will get covered under RCM. तो मैम ये तो अमेंडमेंट ऑलरेडी हो गया, ये तो हम पढ़ लिए बिल्कुल। इसमें थोड़ी सी दिक्कत इंप्लीमेंटेशन में ये आ रही थी, मान के चलो पीकेडी, ओके, तो PKD is registered under GST, yes, I am a proprietor, तो मेरा अगर ऑडिट, मेरा सीए का फर्म है, it's in my name, so I am a proprietor of that, तो मेरा GST number, I am a registered person, मैंने घर रेंट पे लिया बट मेरे पर्सनल पर्पस के लिए लिया है। तो लोग क्या कर रहे थे, नहीं नहीं नहीं, आपने, आप रजिस्टर्ड पर्सन हो, आरसीएम में आ जाएगा। ऐसा नहीं, हमारा ये इंटेंशन नहीं था, गवर्नमेंट ने क्लैरिफाई किया। अगर कोई सोल प्रोप्राइटर है, भले ही वो रजिस्टर्ड हो, लेकिन अगर वो अपनी बिजनेस के लिए नहीं ले रहा है बट अपने खुद के लिए ले रहा है, तो इस पे हम gst नहीं लगाएंगे, इसको एग्जाम्प्ट कर देंगे। Okay, now I tell you one thing, आपके पास gst नंबर है क्या? नहीं, आपके पास नहीं है। आप अगर जाते हो और बोलते हो कि मुझे घर रेंट पे चाहिए, तो ये एग्जाम्प्ट फ्रॉम gst होगा, तो ये एग्जाम्प्ट फ्रॉम gst होगा। रिलायंस इंडस्ट्रीज अगर जाता है और बोलता है मुझे घर रेंट पे चाहिए, तो हम बोलेंगे किसके लिए चाहिए? वो हमारे कंपनी के एम्प्लॉइज के लिए चाहिए। So are you taking it on rent for your organisation? Yes, then it is taxable and it is getting covered under RCM. अब पीकेडी जाती है और बोलती है मुझे घर रेंट पे चाहिए, तो क्यों चाहिए? नहीं नहीं, मेरे यहाँ दो तीन स्टाफ है, मुझे उनके लिए चाहिए। तो do I want it for my organisation? Yes, then it is taxable and it will get covered under RCM. PKD फिर से जाती है, बोलती है मुझे घर चाहिए, मेरे पर्सनल रहने के लिए चाहिए। Am I taking it for my business और organisation? No, then it is not going to be taxable, it is going to be exempt. तो उन्होंने क्लैरिफाई कर दिया कि हाँ हाँ हमें पता है, हमने अमेंडमेंट किया और ये बताया कि अगर एक रजिस्टर्ड व्यक्ति रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी रेंट पे ले रहा है तो बेटा it is going to be taxable और वो आरसीएम में कवर होगा। लेकिन हम ये भी क्लैरिफाई कर रहे हैं, हम ये भी क्लैरिफाई कर रहे हैं, ओ my god, here my iPad is getting damn slow, सब कुछ गायब हो गया, क्या चल रहा है?
Why is it behaving like this?
Ma'am आपको पीडीएफ में लोड होने में टाइम लग रहा है।
मैम
हाँ हाँ
पीडीएफ ही लोड होने में टाइम लग रहा है जो आपको पता है। हाँ रिस्पॉन्स देने थोड़ा स्लो हो रहा है।
किसी और ऐप में ओपन करो। मैम फाइल्स में ओपन करो डायरेक्टली इजी रहेगा।
हाँ, डू आई हैव इट? मेरा ओरिजिनल लिखा हुआ है वो मैं अपलोड ये करती हूँ।
एड्रॉप एड्रॉप
नथिंग इज ओपनिंग, सी। अरे बट मैंने ओरिजिनल जो लिखा है ना मेरे पास, इसमें ही लिखा है, वो फाइल भी ओपन नहीं हो रही।
वाईफाई से डिस्कनेक्ट कर दो। हाँ, that way.
अब ओपन हो गया। What's happening? Okay anyways, अभी ओपन हो गया है होपफुली। सो सुनो, पहला वाला आपको अमेंडमेंट बता दिया क्या मैंने? चलो पहला वाला क्या हो गया?
कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई
वाईफाई बंद कर दो, सब वही बोल रहे हैं। Everybody saying I don't think my wifi is connected to this classroom, but anyways I have disconnected it. Now pay attention. Supply वाला कॉन्सेप्ट आपको समझ, सप्लाई में क्या था? फटाफट बोलो, सप्लाई में क्या था? Commission paid by bank, bank sorry, commission paid by government to bank, sorry, commission paid by government to bank to promote RuPay and Bhim UPI. इस कमीशन को सब्सिडी माना जाएगा and it will be treated like a subsidy from government. Just like a subsidy from government is not added in value of supply, इसको भी हम gst कैलकुलेशन के लिए ऐड नहीं करेंगे, इसके ऊपर हम gst नहीं लगाएंगे। अब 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 दूसरी बात, अब यहाँ पे दूसरी बात आरसीएम वाली। हाँ, अब आरसीएम में वो भी है, ये रजिस्टर्ड पर्सन रेंटिंग वाला भी है, ठीक है ठीक है, वो एग्जाम्पशन का मैंने अभी रेंटिंग बता दिया, कोई बात नहीं। अब ये आरसीएम वाला सुन के लेना, ये वाला नहीं बताया आपको। यहाँ पे क्या है, गवर्नमेंट है। आपको याद है क्या गवर्नमेंट की कुछ सर्विसेज आरसीएम में कवर होती है? Some services of government get covered under RCM. याद नहीं है तो मैं बता रही हूँ, इट्स ओके। गवर्नमेंट की some services get covered under RCM. So when services government provide this services to business entity, और दूसरा they provide it to a registered person. यहाँ पे कौन सी, रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी, कौन सी, रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पता है क्वेश्चन में आता है ये, पता है किस टाइप से आता है क्वेश्चन में। आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा आ, मेरा सेल इतना हुआ, आ, मैंने इतने गुड्स सेल किए इंटर स्टेट, इतने गुड्स सेल किए इंट्रा स्टेट, फिर इसके ऊपर हमें क्या लगता है, gst लगता है, है कि नहीं। और आपको बोलेंगे आपके खर्चे हो गए, इसने परचेज किया, इसने गुड्स परचेज किए, सर्विसेज ली वगैरह वगैरह, और एक पॉइंट देंगे, he has taken a shop on rent from local authority. When you take a shop on rent from local authority means you're taking it on rent from government, and government supplier है वो टैक्स नहीं पे करेंगे, आपको टैक्स आएगा अंडर आरसीएम। इस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, समझ में आ गया? तो you have to be prepared for it, ठीक है। अब तो ये तो मैम ऑलरेडी था ही, बिल्कुल इसमें कोई चेंज है क्या? नहीं मैम, गवर्नमेंट तो आरसीएम में था ही, और गवर्नमेंट अगर रजिस्टर्ड पर्सन को रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी दे रहा है तो वो भी आरसीएम में कवर था। गवर्नमेंट की लेकिन कुछ सर्विसेज आरसीएम में नहीं आती है, एंट्री नंबर 6 ए बी सी वाली जो सर्विसेज होती है ना, जहाँ पे पैसेंजर, पैसेंजर सर्विसेज होती है गवर्नमेंट की, रेलवेज की, और गवर्नमेंट का ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स होगा, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर्स होगा, and, uh, using of airports and aircraft and air vessels, ये जो तीन सर्विसेज है, और डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट वाली कुछ सर्विसेज, ये आरसीएम में नहीं आती है। जस्ट इमेजिन ना, तुम लोग रेलवे से ट्रैवल कर रहे हो, गवर्नमेंट बोलती है इधर आ इधर आ, pay the tax under RCM. If government is the supplier. एक और बात सुन के लेना, हमेशा जब भी, भी आप gst पढ़ो या gst का क्वेश्चन सॉल्व करो, always try and identify three things, supplier कौन है, रेसिपिएंट कौन है और नेचर ऑफ सर्विस कौन है। उसके बाद आके का सोचो। ये आपको ना यहाँ पे ये थ्री डायमेंशनल थिंकिंग करना पड़ेगा, सप्लायर कौन, रेसिपिएंट कौन और सर्विस कौन सी है। तो अगर गवर्नमेंट की सर्विसेज है तो मैम इसमें कोई चेंज है क्या? नहीं। Government providing services to business entity, no change. Government providing services to registered person, no change. Renting of immovable property. अब RCM is also made applicable to services by courts and tribunal. Oh my god, courts and tribunal, दो मिनट सोचते, दो मिनट सोचते। कोर्ट्स एंड ट्राइब्यूनल्स तो शेड्यूल थ्री में कवर होता है। शेड्यूल थ्री अगर आपको याद होगा तो मैंने आपको एक मेमोरी टेक्निक दिया था। शेड्यूल थ्री में ईसीजी ठीक नहीं तो फ्यूनरल, और मरने के बाद प्रॉपर्टी और लॉटरी का क्या करोगे। तो ECG is employee employer relation, salary पे नहीं लगता। शेड्यूल थ्री इज समथिंग जिसपे gst नहीं लगता। आपको जस्ट रिकैप करा दूं, Uh, schedule one is activities treated as supply without consideration. Schedule two में आपको बोला जाएगा ये जी होगा या एस होगा, और शेड्यूल थ्री आपको बोलेगा what is not a supply. तो ये आपका सप्लाई का चैप्टर, ये अभी एक दस मिनट में मैं आपको करवाने वाली हूँ, दस नहीं, what ever time it takes. तो ये देखो यहाँ पे तो मैम कोर्ट और ट्राइब्यूनल की सर्विसेज तो सप्लाई नहीं है आप बोल रहे हो, अब आप बोल रहे हो कोर्ट और ट्राइब्यूनल की सर्विसेज आरसीएम में कवर हो गई। बेटा वहां जो कोर्ट और ट्राइब्यूनल की सर्विसेज है, इस कोर्ट और ट्राइब्यूनल की फीस, मतलब जस्टिस मांगने के लिए अगर आप कोर्ट में जाते हो तो उनकी वो वाली जो फीस है, जैसे मुझे कोर्ट में केस फाइल करना है, वो मुझे कोर्ट फीस देनी है, वो वाली सर्विस एग्जाम्प्ट है। और एग्जाम्प्ट के पीछे का हमारा लॉजिक बहुत क्लियर है कि, अ, right to justice is a fundamental right and everybody should get it and hence it is exempt. But ये अभी क्या हो रहा है, कभी-कभी ये कोर्ट्स और ट्राइब्यूनल क्या करते हैं, रेंटिंग वाली सर्विसेज भी देते हैं। So this courts and tribunal they give renting of chambers, court के चेम्बर्स होंगे तो किसी को रेंट आउट कर दिए, किसी लॉयर को दे दिए, या renting of premises for installation of towers, जैसे कोर्ट के ऊपर टेलीकम्युनिकेशन के टॉवर्स नहीं होते क्या? हाँ, तो उन्होंने टेलीकम्युनिकेशन टॉवर्स, uh, रेंटिंग ऑफ ये जो इंस्टॉलेशन ऑफ ये कौन से टॉवर्स है, ये टेलीकम्युनिकेशन कंपनीज को दिया। ये वाली सर्विसेज हम बोल देंगे कि ये टैक्सेबल है और इसको टैक्सेबल होगा, और इसको हमने कहाँ कवर कर दिया, आरसीएम में कवर कर दिया। तो जो रेसिपिएंट है उनको, जैसे लॉयर ने उनसे रेंटिंग ऑफ चेम्बर्स की सर्विसेज ली, तो लॉयर को ये टैक्स आरसीएम में पे करना है, और जो टेलीकम्युनिकेशन कंपनी है ओके, वोडाफोन ने ले लिया या जियो ने ले लिया टेलीकम्युनिकेशन टावर, उन्होंने रेंट, वो रेसिपिएंट है, तो उनको ये सर्विसेज कहाँ पे करनी है? आरसीएम में। तो फिर से अंडरस्टैंड करते हैं, एक अमेंडमेंट, अ, सप्लाई में हो गया, दूसरा अमेंडमेंट मैं आरसीएम में बता रही हूँ। तो आरसीएम में जो हमने 17 सर्विसेज पढ़ ली, ये 18 मान लो, या आप इसको गवर्नमेंट में ही मर्ज कर दो तो भी चलेगा, क्योंकि प्रोविजन क्या बोलता है, नाउ आरसीएम सर्विसेज जहां जहां गवर्नमेंट है वहां वहां वो बोलते हैं गवर्नमेंट की जगह you can also substitute courts and tribunal. So courts and tribunal अगर कुछ भी सर्विसेज, रेंटिंग वाली सर्विसेज, कुछ दूसरी सर्विसेज जस्टिस देने के छोड़ के कुछ भी और सर्विसेज दे रही है तो it will get covered under RCM. तो जहां जहां गवर्नमेंट है वहां वहां उन्होंने बोला गवर्नमेंट के साथ साथ read it along with, uh, as courts and tribunal. लेकिन अगर कोर्ट्स एंड ट्राइब्यूनल आपको ये वाली सर्विसेज देते हैं, कौन सी, कोर्ट फीस वाली, जस्टिस वगैरह देने की, तो उस पर gst लगेगा क्या? नहीं, क्योंकि वो कहाँ कवर होता है? शेड्यूल 3 पे। आपको याद रखना है gst आपको सप्लाई पे लगता है। सप्लाई में क्या सप्लाई है क्या नहीं है, ये हम लोग कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई में सीखते हैं, विच इज सेक्शन 7, करेक्ट। अब देखते हैं तो इन सर्विसेज पे आरसीएम लगेगा। इसका एग्जाम्पल जो स्टैट्यूटरी अपडेट में दिया है मैंने भी वही ले लिया है। सप्लायर, अ, कौन है? कोर्ट एंड ट्राइब्यूनल, लॉयर है या टेलीकम्युनिकेशन कंपनी है, उनके ब्रैकेट में मैंने आरसीएम लिखा है। इन लोगों को ही टैक्स कहाँ देना है? अंडर आरसीएम, इन लोगों को ही टैक्सेस देने हैं। Is that clear to everybody? Yes yes. Yeah, I know. Lawyer services also covered under RCM. Yes, yes, lawyer services. But पता है lawyer की कौन सी services under RCM? Okay, but I'll not confuse you. Lawyer services also covered under RCM. When I come to the RCM part, I'll come to that. Okay? Yes. Value of supply. Now value of supply. Oh, value of supply is very simple chapter. Value of supply मतलब exactly किस value पे GST लगाना है। जैसे मेरा जो बिल होता है ना बेटा, सीधा साधा बिल नहीं होता ऐसा ही। तो बिल में क्या आएगा? गुड्स की प्राइसेस, फ्रेट, चलो चलो गुड्स की प्राइसेस आएगा, फ्रेट आएगा, बाकी की सारी चीजें आएंगी, ये सब हम ऐड करेंगे एंड कभी-कभी डिस्काउंट लेस करेंगे। तो ये कौन सा सेक्शन है? सेक्शन 15। सेक्शन 15 हमें बताता है किस वैल्यू पे gst लेना है। तो अभी क्या सीन होता है पता है क्या, इंश्योरेंस कंपनीज होती है ना, बहुत ध्यान से, एकदम इजी वाला पार्ट है, इसी को सप्लाई में भी है और ये 15 में भी है। अब देखो इंश्योरेंस कंपनीज में मैं प्रीमियम पे करती हूँ, मैंने ईयर 1 में प्रीमियम पे किया, मैंने, मैं कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ गाड़ी का, मतलब, अ, इंश्योरेंस करवाया, कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, तो मैंने कुछ पैसे क्लेम किए क्या? नहीं किए। ईयर 2 में भी प्रीमियम पे किया, एक्सीडेंट नहीं हुआ, मैंने कुछ भी क्लेम नहीं किया। जनरली इंश्योरेंस कंपनीज का एक पॉलिसी होता है, नो क्लेम बोनस देते हैं। क्या नाम है इसका? नो क्लेम बोनस, क्योंकि आपने क्लेम नहीं किया थोड़ा सा आपको डिस्काउंट दे देंगे। उनको फ्री में मिल गया ना आपके पैसे, आपको कुछ देना भी नहीं पड़ा, तो वो आपको देंगे no claim bonus. That is called as NCB. It is called as NCB, no claim bonus. That is called as no claim bonus. Now when they give you this no claim bonus, अगर मान के चलो आपका इंश्योरेंस 20,000 है, जनरली आपने ईयर वन में 20 प्लस gst पे किया। अब जब आप नो क्लेम बोनस देंगे, वो आपको बोलेंगे मान के चलो 2000 का नो क्लेम बोनस दे दिया, तो आपका premium 20 minus NCB, no claim bonus minus, in short they give you discount बेटा। What is NCB? Discount. It's a type of discount. What is NCB? Like a discount. जैसे 20,000 प्रीमियम मत पे करो, कितना पे करो? 18,000। हमने तुमको डिस्काउंट दे दिया। क्यों दे दिया? क्योंकि आपने कुछ भी क्लेम नहीं किया, इसलिए उन्होंने नाम दिया नो क्लेम बोनस। अब प्रीमियम आता है 18,000। अब सवाल ये आता है, should I pay GST on 20,000 और should I pay on 18,000? The answer given is pay GST on 18,000। And they say insurance company का POV, POV is point of view, insurance company का POV, oh my god, insurance company का पीओवी आता है कि 2000 is like a discount and NCB can be deducted as a discount under section 15(3। अगर आपको याद होगा वैल्यू ऑफ सप्लाई के सेक्शन है section 15, section 15(1 is the transaction value, 15(2 is all add less incidental charges and 15(3 talks about discount. तो हमने क्लैरिफिकेशन दे दिया कि ये जो एनसीबी है, ये जो एनसीबी है, इसको हम क्या मानेंगे? इसको हम डिस्काउंट मानेंगे। ये इंश्योरेंस कंपनी का सवाल था कि should I levy GST on 20,000 और should I levy GST on 18,000। Now how can you get this question? You can get this as आपको इंश्योरेंस कंपनी का ही बैलेंस शीट आ सक, पीएनएल आ सकता है कि इन्होंने इतना प्रीमियम कलेक्ट किया तो उनके जो प्रीमियम पे आपको gst लेना पड़ेगा, फिर इन्होंने इस प्रीमियम में से डिस्काउंट दे दिया किसी को, एनसीबी दिया, डिस्काउंट दिया, तो ये डिस्काउंट आप वैल्यू में से क्या करोगे? माइनस करोगे। समझ में आता है कि वो डिस्काउंट आप क्या करोगे? एनसीबी माइनस करोगे। ये वैल्यू ऑफ सप्लाई या MCQ form of a question आपको आ सकता है। अब पॉलिसी होल्डर के व्यू पॉइंट से समझो ना, पॉलिसी होल्डर को 2000 का फायदा हो गया, पॉलिसी होल्डर इंश्योरेंस कंपनी का हो गया। अब पॉलिसी होल्डर बोलता है वाह 20,000 देना था, मुझे कितना देना पड़ रहा है? 18,000। I got a benefit of 2,000। This benefit of 2,000 I got, why? Because I didn't claim any bonus. मतलब I did not. आपको पता है क्या, gst में सिर्फ doing something is not important, not to do something is also important. So हम वो आ जाते हैं, वो gst में खड़ूस असेसिंग ऑफिसर परेशान करता है, वो आ जाता है, ए वो उसको 2000 मिल गए और ये क्लेम भी नहीं मांग रहा है, चलो चलो gst दे दो। हम बोलते हैं ऐसा थोड़ी होता है, ये तो बाय चांस हो गया, मैं 2000 लेके क्या इंश्योरेंस कंपनी के साथ एग्रीमेंट कर रहा हूँ, मैं कभी भी एक्सीडेंट हुआ तो पैसे क्लेम नहीं करूंगा। There is no contractual agreement. Because I didn't claim, insurance company का फायदा हुआ, उन्होंने खुद से मुझे ये दिया। There is no contract between me and insurance company. मुझे 2000 मिला तो इसको मेरा कंसिडरेशन मत मानो। There is no contract. तुमको लगता है कस्टमर कोई कॉन्ट्रैक्ट करेगा, हाँ हाँ give me 2000 then I will write, मैं कभी भी पैसे क्लेम नहीं करूंगा, तो मैं काय को इंश्योरेंस पॉलिसी पे कर रहा हूँ? कुछ भी पूछते हो और कुछ भी क्लैरिफिकेशन देते हैं अननेसेसरली।
हाँ, पीओवी, फिर वो स्टैट्यूटरी अपडेट के पेजेस बढ़ जाते हैं और हमारा टैक्स की सिलेबस हमारा बढ़ जाता है। POV of policy holder, policy holder got benefit, gets benefit of 2000. Policy holder is not under a contractual obligation for claiming insurance claim, therefore there is no consideration, no supply. You remember I gave you this kind of example, जैसे मैंने लॉ ब्रेक किया, मैं नो एंट्री से गई, पुलिस वाले ने पकड़ा, फिर उसने थाउजेंड रुपीज मुझे फाइन लगाया। अब उस थाउजेंड पे gst आएगा क्या? The answer is no. क्या मैंने और पुलिस वाले ने अग्रीमेंट किया कि मंडे को सुबह सात बज के दस मिनट पे मैं इतने बजे इस रास्ते से चार बार नो एंट्री से जाऊंगी तो आप मुझे पेनल्टी लगाना? There was no contractual agreement and therefore there can't be GST. Similarly, insurance का जो पॉलिसी होल्डर है और इंश्योरेंस कंपनी, उन दोनों में ऐसा कोई भी अग्रीमेंट नहीं है, तो इसलिए ये जो बेनिफिट इंश्योरेंस, अ, के पॉलिसी होल्डर को मिला उस पे gst नहीं लगेगा, इसको हम कंसिडरेशन ही नहीं मानेंगे। So you can get a question like this, mister X, आपको ऐसा आएगा मिस्टर एक्स एक शॉपकीपर है, ही सोल्ड वगैरह वगैरह, ये एमसीक्यू में केस स्टडी में नहीं क्या आता है, तो आपको उसका सेल्स आएगा, उसका परचेज आएगा और फिर कहीं तो बोलेंगे last year he had paid a premium of car, during this year he got a NCB of 5000. Now, uh, assessing officer feels that this should be, uh, इस पे इसने 5000 इसको मिला तो ये कंसिडरेशन इस पे gst लेना चाहिए, तो आपको एमसीक्यू में आएगा। फिर क्या इस पे gst लगेगा, yes no and whatever statement what is true, इस टाइप का क्वेश्चन आता है आपको। समझ में आता है क्या? ठीक है, हम्म, ये हो गया क्या? किसी को डाउट है क्या? ओ बेटा यहाँ पे then ma'am why late payment in electricity bill we have GST? No we don't have, नहीं लगता।
late payment तो नहीं लगता
Late payment of GST it's a composite supply, original electricity पे नहीं लगता तो उसकी लेट पेमेंट पे भी नहीं लगता। ऐसा है ना क्लैरिफिकेशन सीबीआईसी का, सच्ची में है।
मैम, बट अगर वो सम अप हो गया, अगर नेक्स्ट मंथ पे करें तब उसमें लगेगा, फिर कॉम्पोजिट हो जाएगा।
क्या करेंगे
जैसे अगर अ, एक मंथ पे नहीं किया, सेकंड मंथ में जब अब दूसरे बिल में ऐड होता है तो कॉम्पोजिट सप्लाई की वजह से उसमें लगेगा।
तो इलेक्ट्रिसिटी पे तो बिल ही नहीं लगता, इलेक्ट्रिसिटी तो is exempt फ्रॉम gst.
हाँ मैम, इलेक्ट्रिसिटी नहीं, बट अगर कोई और सामान
हाँ बाकी और के लिए लेट फीस होगा तो लगेगा ना, इलेक्ट्रिसिटी खुद एग्जाम्प्ट है इसलिए वो कॉम्पोजिट सप्लाई में आ रहा है। इलेक्ट्रिसिटी की जगह और कोई सर्विस होगी और प्लस लेट फी तो वो तो लगता ही है ना। हाँ यस यस, चलो हम्म okay Risha, let it be not known, but हमने क्लैरिफिकेशन दे दिया कि हमको 15-3 से लेस करना है तो लेस करना है, हो गया। सीबीडीटी ने, सीबीआईसी ने क्लैरिफिकेशन दे दिया तो बात खत्म हो गई रिशा। चलो आगे जाएंगे, यहां तक ठीक है क्या?
यस
ये कितना हो गया? तीसरा चैप्टर हो गया। चलो फटाफट बोलो, पहला क्या था? पहला क्या था? वो यूपीएन, हाँ, उस पे कमीशन, अ, कौन देगा? जनरली शॉपकीपर को कम पैसे मिलते थे, अब कौन, बैंक को कमीशन कौन देगा? गवर्नमेंट। इस पे gst लगेगा क्या? नहीं, it will be treated as subsidy. Okay, दूसरा आरसीएम में जैसे गवर्नमेंट की सर्विसेज है ना, बिजनेस एंटिटी को देना या रेंटिंग वाली सर्विसेज, तो ऐसी अगर सर्विसेज कोर्ट और ट्राइब्यूनल भी देती है तो उसके ऊपर ये आरसीएम में कवर आएगा। और कोर्ट और ट्राइब्यूनल अगर कोर्ट वाली जेन्युइन उनका जो काम है वो बनी हुई कोर्ट्स के लिए है, जस्टिस के लिए, ये वाली जो कोर्ट फीस होगी उसके ऊपर gst नहीं लगेगा, इट इज एग्जम्प्ट। ठीक है, वैल्यू ऑफ सप्लाई में एनसीबी आ गया। NCB, uh, because of CBIC clarification will be treated as a discount under section 15(3 and it should be deducted. लेकिन ये डिस्काउंट या बेनिफिट जो मुझे मिला एज अ पॉलिसी होल्डर, ये मेरा कंसिडरेशन माना नहीं जाएगा क्योंकि मेरे और इंश्योरेंस कंपनी के बीच में कोई कॉन्ट्रैक्चुअल एग्रीमेंट नहीं है। Is that clear? चलो फास्ट आगे जाएंगे। चैप्टर 4 वेरी सिंपल, इतना सही है, छोटू सही है। हम्म, I don't like the language that they use in statutory update. कितना उसको सिंप्लीफाई करने का, तो दिस टाइम आई सेड मैं ही लिख ही लेती हूँ नोट्स और आपको इजी वाले मतलब हो जाएंगे, because this language becomes easier for you to understand rather than understanding that language. या now generally let's see, uh, generally let us understand what happened. क्या हो गया तुमको? यहां से लड़की डांस करते वक्त कहां से दिखी? उतने से इसमें दिख गया। क्या फोकस है। <laughs> ठीक है चलो आगे। हम्म, अरे थर्ड का एग्जाम्पल देके समझा है ना अनिरुद्ध, ये थर्ड का एग्जाम्पल ही देके समझा ना। ये क्या gst 18 पे लगेगा या 20 पे लगेगा, एग्जाम्पल के साथ ही समझा रही हूँ सब बेटा। अब आगे चलो, आगे यहाँ पे हम फोकस करेंगे। ओ my god, fourth point, and what is the fourth point? Payment of tax. ध्यान से सुनना, पेमेंट ऑफ टैक्स में ये आपको पता है, आपको पता है ना हमारे पास 3 लेजर होते हैं, e cash ledger, e credit ledger. Oh my god, तुम भूल नहीं ना गए? नहीं। Okay, so there is a e cash ledger, electronic cash ledger जो होता है उसमें जैसे ही आप बैंक को पैसे देते हो, बैंक को पता है आपको ये C I N number online generate करना पड़ता है पोर्टल पे। Once the number is generated is valid for 15 days. And जब बैंक, uh, आपके अकाउंट से गवर्नमेंट के अकाउंट में पैसे चले जाते हैं तो बैंक एक सक्सेसफुली फिर बाद में एक सी I N generate करती है। So that is your C I N is, uh, generated. फिर सी I N जो होता है ये पोर्टल को बताते हैं और पोर्टल को जब पता चलता है ना हाँ हाँ इसके पैसे जमा हो गए, Then that portal will put the money in your e cash ledger. मैंने पैसे आज भरे, बैंक ने मेरे, मेरे अकाउंट से डेबिट हो गए, लेकिन गवर्नमेंट को मिले ही नहीं, तो CIN जनरेट नहीं होता है। CIN generate, CIN is challan identification number. CIN generate तभी होता है जब the money gets credited into the government's account, तभी आप टैक्स पे कर पाओगे ना यार। अगर मान के चलो चेक का पेमेंट नहीं है अभी ओवर द काउंटर, मतलब हम चेक से सिर्फ दस हजार तक पेमेंट करते हैं, मेरा टैक्स पांच हजार है, मैंने चेक निकाला आज, क्लियरिंग के लिए तीन दिन नहीं लगते क्या?
Yes ma'am.
तो CIN आज नहीं जनरेट होगा, कब जनरेट होगा?
तीन दिन बाद होगा।
क्लियरिंग होके बैंक में जाने के बाद। कभी-कभी मैंने इंटरनेट बैंकिंग यूज करके पेमेंट किया, बट सिस्टम में एरर्स की वजह से बहुत होता है, इट्स वेरी कॉमन थिंग। हमारे यहाँ क्लाइंट्स में तो इतनी बार होता है, ऑफिस में यस पोर्टल पे प्रॉब्लम होता है, इट्स ऑल सॉफ्टवेयर रिलेटेड। तो बैंक मेरे अकाउंट से डेबिट हो जाते पैसे, क्लाइंट से देखो मेरे अकाउंट में डेबिट हो गया है, लेकिन हम बोलते हैं यार पोर्टल पे शो नहीं कर रहा है। Then we had to raise a request कि यार प्लीज ये दिखाओ, क्योंकि आज लास्ट डेट है। You know in GST I can't pay the, without paying taxes I can't file the return. Income tax जैसा नहीं है, इनकम टैक्स में मैं बिना टैक्स पे किए भी रिटर्न भर सकती हूँ, सिर्फ अपडेटेड रिटर्न नहीं भर सकते। अपडेटेड रिटर्न के साथ टैक्स पे करना होता है, बाकी रिटर्न के साथ टैक्स पे करने की जरूरत नहीं होती। बट gst में ऐसा सीन नहीं है। gst में मुझे क्या करना पड़ेगा, gst में मुझे पैसे भरने पड़ेंगे। तो बहुत लोगों को ये प्रॉब्लम आ रही थी। देन मुझे पोर्टल पे क्वेरी रेज करनी है, फिर पोर्टल क्वेरी सॉल्व करेगा। तो बैंक ने बोलते हैं एक मिनट, जैसे ही आपके अकाउंट से डेबिट हो जाएगा और, अ, इन, इन लॉस इन ट्रांजिट बीच में कहीं खो गया सिस्टम में, तो कोई बात नहीं, आपके अकाउंट से डेबिट होने पे एक ई स्क्रोल निकलता है RBI. RBI has a record of all the transaction that are happening through bank. आपके अकाउंट से डेबिट हुआ मतलब किसी बैंक के अकाउंट से डेबिट हुआ है ना, तो इन्होंने क्या बोल दिया, अभी कोई बात नहीं है, if the bank fails to communicate the CIN, bank fail हो गई, तो हम पहले क्या करते थे, अगर बैंक ने CIN कम्युनिकेट नहीं किया तो हम एक क्वेरी रेस करते थे पोर्टल पे, वो सॉल्व हो जाती थी, बट कभी-कभी दो दिन लग जाते थे, फिर वो सॉल्व होते होते मेरा ड्यू डेट निकल जाता था, फिर मुझे लेट फी लगती है। So now we said okay no problem, हम आपको परेशान नहीं करेंगे, अगर बैंक ने CIN जनरेट नहीं किया और ये जेन्युइन है, अगर ट्रांजैक्शन आपके अकाउंट से डेबिट हुआ है तो आरबीआई के ई स्क्रोल से भी हम, अ, अपडेट कर देंगे to the cash ledger. Cash ledger में आपके जैसे कैश दिखेगा only then I can file the return, otherwise till then I can not file the return. वो लेजर में भी दिखना चाहिए। तो कभी-कभी वो डिले होने की वजह से दिक्कत आती थी, तो अब हमने बोल दिया कि लेजर जो है वो ई स्क्रोल ऑफ आरबीआई, आरबीआई के स्क्रोल के थ्रू से भी चल जाएगा, बैंक का CIN नहीं आया तो भी चलेगा। ठीक है, इट्स अ इंटरनल सिस्टम जहां पे बैंक को आरबीआई के पास ये डिटेल्स होते हैं आपके अकाउंट से डेबिट होने का। तो yes, the e cash ledger can be updated on the basis of e scroll of RBI. तो इलेक्ट्रॉनिक स्क्रोल ऑफ आरबीआई के बेसिस पे भी, अ, आपका ई कैश लेजर अप, अ, अपडेट हो सकता है, तो आपको रिटर्न फाइलिंग में दिक्कत नहीं आएगी। इतनी सी बात चेंज हुई है पेमेंट वाले चैप्टर में। डन है अभी? डन? यस, आगे।
अब आता है आईटीसी। यार ये हद करता है इसमें, एक बार मई में अमेंडमेंट किया, उसको रिवर्स कर दिया है, तो मई का जो अमेंडमेंट होगा वो अभी रिवर्स कर दिया। हर्षद मेहता की स्टोरी याद आ रही है कि आपको? अच्छा, थोड़ी हर्षद मेहता की स्टोरी याद, अ, दिलाने से पहले मैं आपको थोड़ा सा एक रिकैप दिलाती हूँ, तो एक उस फ्लो में आ जाते हैं। हर्षद मेहता वाली सारी स्टोरी जो है वो इन, अ, एग्जाम में हर्षद मेहता स्टोरी मत लिख के आना, ऐसा नाम मत देना, वो मन में बोलना सिर्फ हर्षद मेहता स्टोरी, ठीक है ना। हाँ, तो वो हमारी लैंग्वेज है, just to remember it and understand it. Aditi ma'am, in third amendment policy holder 18,000 पर gst पे करेगा। यस अदिति, यस, वो 18,000 पर gst पे करेगा। ये पीडीएफ का प्रिंट आउट अच्छे से नहीं आ रहा है, अगर ये प्रिंट आउट अच्छे से नहीं आ रहा होगा, आपको चाहिए तो मैं ये मेरे स्टाफ से टाइप करवा के आपको दे सकती हूँ, बट वो कल दूंगी ऑब्वियसली, है ना, कल या परसों मिल जाएगा। अगर किसी को चाहिए कि नहीं मुझे प्रिंट आउट ही चाहिए, ऐसा प्रॉब्लम होगा तो। अब हर्षद मेहता की स्टोरी पे हम फोकस करेंगे। तुमको सारा सीन याद होना चाहिए कि ये है एक सेलर, फिर सेलर नहीं बोलेंगे यार, अपन क्या बोलेंगे, सप्लायर। ये 2 मिनट करना जरूरी है, तो आप वो gst की फ्लो में आ जाओगे। There is a supplier, there is a recipient and then there is government. Do you know, एक रेसिपिएंट होता है ना, रेसिपिएंट मैं हमेशा क्लास में बोलती हूँ कि आप एक आध बार आपके लाइफ पार्टनर को ढूंढने के लिए इतनी परेशानी मत उठाना जितनी अच्छा सप्लायर ढूंढना बाबा। हाँ, बहुत जरूरी है, वो बहुत जरूरी है, क्योंकि क्या तामझाम है पता है क्या, I have to pay money to the supplier, supplier has to pay money to the government, तब जाके मुझे आईटीसी मिलेगा। यार आईटीसी ऐसे आसानी से नहीं मिलता। आईटीसी के लिए वी हैव टू स्टडी 5, अभी 6 क्लॉजेज हो गए almost in, uh, section 16(2। So it says first जो सप्लायर है, uh, मतलब बहुत से अभी वो पढ़ाऊंगी आईटीसी में आपको कि, uh, आपके पास टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट होना चाहिए, उसकी कॉपी होनी चाहिए, फिर, uh, आपने गुड्स और सर्विसेज रिसीव करने चाहिए, फिर supplier should pay the taxes to the government. इतना ही नहीं, अ, सप्लायर ने जीएसटीआर 1 भरना चाहिए, ये तो टैक्स पे करना चाहिए, फिर सप्लायर ने जीएसटीआर, अ, वन, अ, जीएसटीआर 1 भरेगा तो फिर आपके जीएसटीआर 2B में रिफ्लेक्ट होगा, तो हम ले लेंगे। तो बेटा देखो, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी सब सिर्फ सप्लायर के ऊपर नहीं है। What if यही पार्ट में आप फेल हो गए तो recipient paying it to supplier, इधर ही तुम फेल हो गए तो क्या तुम्हारे ऊपर भी तो कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी चाहिए ना। देखो understand, I have taking a bill of 1 lakh plus 18,000 GST. अब रेसिपिएंट क्या करता है, हर्षद मेहता। हर्षद मेहता बोलता है चल बिल आ गया, गुड्स आ गया, चलो चलो सेट ऑफ ले लो।
हर्षद मेहता बोलता है नहीं नहीं हम आराम से पेमेंट करेंगे, चलेगा क्या? नहीं। तो रेसिपिएंट के ऊपर भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज है। रेसिपिएंट को भी बोला जाता है प्लीज आप आपका एक तो रिटर्न भरो, और रिटर्न भरो तब आप gst क्लेम कर पाओगे सेट ऑफ। और दूसरी बात, आप सप्लायर को तो पैसे, आप सिर्फ बोल रहे हो supplier should pay the taxes, supplier, अरे you pay to supplier first, you must pay the bill na to the supplier within 180 days. Ayo, so you must pay the bill का amount plus the tax का amount. ओहो हो हो, क्या पे करना चाहिए आपने? I plus, बोलो बोलो क्या? I plus GST, invoice plus the GST का amount. आपने इनवॉइस प्लस gst का अमाउंट पे करना चाहिए, हो क्या नहीं? बरोबर है ना? हाँ, तो ये तुमने पे करना चाहिए। अब तुमको पे करने का टाइम कितना दिया है? 180 डेज। अब इसमें सीन क्या था, इसमें लास्ट टाइम अमेंडमेंट क्या आया, इसमें क्या था, अगर मैंने 50% पेमेंट किया ओरिजिनली, हाँ, बहुत ध्यान से सुन के लेना, मैंने पहले 50% पेमेंट किया, I was allowed to claim 50% ITC. अगर मान के चलो पहली बात, मैंने 180 डेज में कुछ भी पेमेंट नहीं किया, बट मैंने 18,000 का आईटीसी ले लिया था, तो I was suppose to reverse the ITC of 18,000, I should reverse the ITC of 18,000। फिर समबडी कम्स एंड आस्क, अरे मैंने पूरा पेमेंट नहीं किया, मैंने आधा किया, तो आधा तो आईटीसी दोगे क्या? पहले गवर्नमेंट ने हाँ बोला, फिर मई 23 के अटेम्प्ट के टाइम बोला नहीं, पूरा ही करोगे तो ही मिलेगा। अब फिर से अमेंडमेंट करके अलाउ कर दिया, अब उन्होंने फिर से प्रोपोर्शनेट अलाउ कर दिया। माने अगर तुम प्रोपोर्शनेट पेमेंट करोगे तो प्रोपोर्शनेट आईटीसी मिलेगा। नहीं नहीं मैम जरा फिर से बताओ, पूरा फिर से बताऊंगी, कोई बात नहीं, सुन के लेना। वो एक बार ऐसा एक बार वैसा कंफ्यूजन कर दिया उन्होंने, और नहीं तो क्या, सुन लो। अब सुनो, रेडी है क्या तुम? रेडी है? ध्यान से सुनो, ओके। देखो यहाँ कौन है, ये सप्लायर है, और यहाँ हर्षद मेहता है, और हर्षद मेहता कौन है? अपना रेसिपिएंट है। अब हर्षद मेहता जो है एक रेसिपिएंट है। अब ये जो रेसिपिएंट है हर्षद मेहता, यहाँ बिल आ गया, तो did he get a bill? Yes. उसके पास गुड्स आ गए, हाँ। सप्लायर बहुत ऑनेस्ट है, उसने अपना रिटर्न भर दिया, टैक्सेस भी पे कर दिया। अब हर्षद मेहता ने भी अपना काम करना चाहिए, वो क्या, अब मान के चलो बिल है 10 लाख, 10 लाख प्लस कितना, 1,80,000, तो इट इज एक situation, I have not paid, कुछ भी पे नहीं किया, not paid anything within 180 days, then entire 180 will be reversed and you will have to pay it along with interest. यहाँ एक अमेंडमेंट ये भी हुआ था, मैंने क्लास में सिखाया था, इंटरेस्ट जो कैलकुलेशन है it will be counted from date of utilization of ITC, from the date of utilization of ITC. In short, remember 180 will be reversed along with interest. अब second, now, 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 very important, this is the amendment. If right now I had paid 60% is paid within 180 days, then out of the total GST का tax का amount which is 180, अब 60% within time paid है, तो what is 60% of 1,80,000?
One zero eight.
One lakh eight thousand. This one lakh eight thousand ITC is available and the balance 72,000 should be reversed.
Seventy two thousand.
माने मैं प्रोपोर्शनेट आईटीसी रिवर्स करूंगी। आप जितना वन, आपने 180 डेज में कुछ नहीं पे किया तो आपका पूरा रिवर्स हो जाएगा, लेकिन मैंने 180 डेज में पूरा पे कर दिया तो हम कुछ भी रिवर्स नहीं करेंगे। और मैं 180 डेज में थोड़ा सा पे करती हूँ प्रोपोर्शनेट, तो उतना प्रोपोर्शनेट आपको आईटीसी मिलेगा और बचा हुआ आईटीसी रिवर्स हो जाएगा और बचा हुआ आईटीसी रिवर्स होगा। समझ में आ रहा है क्या? Yes, so I will go back to that Harshad Mehta chart when I am teaching you, और हम चार्ट में भी उधर ही अमेंडमेंट करके लेंगे, ठीक है? या अभी करके लेना है तो अगर कुछ बच्चे सिर्फ अमेंडमेंट्स देख रहे होंगे तो फटाफट करके लेते हैं। ओ my god, GST GST GST, hmm hmm किधर है? जीटी लिखा है मैंने शायद, हाँ आ गया। और ये section 1 brain mapping, this is students copy, Harshad Mehta, Harshad Mehta की स्टोरी इधर ये है। ये हमारी ब्रेन मैपिंग बुक है। I am sure brain mapping book से आपको बहुत फायदा हो रहा होगा। It's very nice and good to revise from. Yes, okay. अब सुनो, हाँ यहाँ देखो, पेमेंट ऑफ आई कितने दिनों में करना चाहिए? 180 डेज। अगर आप नहीं करते तो पूरा 180 प्लस सेम एग्जाम्पल 10 लाख वाला है ना। अब यहाँ पे क्या था, ये देखो, आई की डेट से आपने रिवर्स करना चाहिए 180 का, आई की डेट से आपने वन, 180 डेज में पेमेंट कर देना चाहिए। अगर आपने पेमेंट कर दिया, नो इफेक्ट, आईटीसी जो लिया है वो सही लिया है। अब अगर आप payment of I is not done within 180 days तो पूरा का पूरा ITC 1,80,000 will be reverse along with interest. अब यहाँ पे सम एक्सेप्शंस तो है, यहाँ पे प्रोपोर्शनेट हमने लिखा है क्या नहीं लिखा है? यहाँ पे नहीं लिखा है, ओके, तो यहाँ पे आप नोट लिख सकते हो, now amendment, this is very important. So if only part payment is done, if only part payment is done, लिखा है कि नहीं लिखा है? अच्छा,
लिखा है फिर कट कर।
कट किया क्योंकि अमेंडमेंट हुआ था वो, हाँ, और वो मे अटेम्प्ट में मैंने अमेंडमेंट किया और अब फिर से उस अमेंडमेंट को उन्होंने, हाँ ठीक है। If only part payment is done, if only part payment is done, then only proportionate ITC is allowed. Then only proportionate ITC is allowed. If only part payment is done, then only proportionate ITC is allowed. झेपता है क्या तुमको? Is the background good enough or you don't like that 3D 3D वाला ऐसा? बहुत देर लेक्चर देखना होता है तो मुझे नहीं पता है।
एकदम।
एकदम सी बैकग्राउंड
हाँ
इधर।
तू मेरे सामने ही बैठा है ना, अब तू मुझे यूट्यूब से देखने वाला है या ऐसे सामने ही देखने वाला है? <laughs> फिर <laughs> वो उनको पूछ रही हूँ, वो वर्चुअली देखने में फोकस करने में थोड़ा ये होता है ना।
मैम ठीक है,
ठीक है चलो। If only part payment is done then only proportionate ITC is allowed. ठीक है क्या?
Yes ma'am.
Yes, are we okay? That's the amendment in ITC. चलो getting back to the amendments, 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 हाँ ऑल फाइन, ओके गुड, ठीक है चलो अब कहाँ जाएंगे हम लोग? हर्षद मेहता का हो गया, okay, oh this amendment, okay okay. मुझे ऐसा लग रहा है आईटीसी की दोनों जो अमेंडमेंट्स है ना बहुत इंपॉर्टेंट है आईटीसी की, या रादर इन gst मैंने आपको पहले ही बोला सारी अमेंडमेंट्स इंपॉर्टेंट होती है। अब ध्यान से सुनते, चलो ये वाला पार्ट बहुत ध्यान से सुनेंगे। Yes, interest is counted from date of utilization, utilization होता है, not from the date of availing नहीं, एक डेट ऑफ यूटिलाइजेशन होता है। ये ऑलरेडी मैंने क्लास में सिखाया हुआ है, बट अभी, अ, रिवीजन लेते वक्त रिकैप करा दूंगी। यस, अब सुन के लेना। अब नाउ नो मई 23, अथर्व अगर तूने मई 23 के लेक्चर्स देखे हैं तो तुझे मई 23 का अमेंडमेंट करना पड़ेगा, प्लस
इधर ही है।
तूने नहीं डाला ना?
अपना वाला करो होगा मैम।
हाँ हाँ, तो अगर मई 23 के है तो आपको मई 23 के अमेंडमेंट्स भी करने पड़ेंगे और नवंबर 23 के भी करने पड़ेंगे, ठीक है?
कैसे आता है?
हाँ, फिर एक अमेंडमेंट पढ़ेंगे और फिर बोलेंगे कैंसिल हो गया। अब सुनो, पे अटेंशन, चलो चलो। If supplier does not pay tax to the government, हाँ अब सुनना, तुमने ये सप्लायर के ऊपर है, how Aditya is saying ma'am GST component of an asset is included. अगर GST कंपोनेंट डेप्रिसिएशन में ऐड कर दिया तो वो बोल रही है सेकंड मॉक टेस्ट में आईटीसी हम हाँ पता नहीं लेते, बट सेकंड मॉक टेस्ट में उन्होंने लिया है। I don't think so, I will check बेटा, I will check and then I will discuss with you. Okay,
इधर से ही लिखो।
कहीं खरा नहीं है, हाँ? तुम इधर से लिख रहे हो क्या? हाँ,
नेट, नेट नहीं चलता है।
अब सुनो, अब ध्यान से देखेंगे। हम्म, ये पहले तुम ये फोकस करो, बीच में नहीं, अभी थोड़ी देर से सवाल पूछो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपको पता है क्या, ये सप्लायर है, there are conditions, supplier and there is a recipient. अब आपने जो सप्लायर है बहुत अच्छे से ढूंढना चाहिए, ओके? तो आपको सप्लायर को पेमेंट करना है, सप्लायर किसको पे करेगा? गवर्नमेंट को पे करेगा। Now there are certain rules and conditions that have to be satisfied, only then you can claim ITC. One second ma'am, Tushar बोल रहा है if ITC of 18,000 is reverse due to non payment within 180 days. Yes yes, very good. One minute, this his question is very nice that 180 days वाला। मैंने पहले 180 डेज में पेमेंट नहीं किया तो आप मेरा आईटीसी रिवर्स कर दोगे, बिल्कुल सही। फिर जब in future I will pay it, will you, can I re-avail that ITC? Yes, I can re-avail that ITC. I can re-avail that ITC. अब कितना अच्छा लग रहा है, वो फर्स्ट टाइम ये कॉन्सेप्ट सिखाया था ना, ओ my God, ऐसा हो रहा था आपको। हम्म, now of course you can re-avail it, yes, and there is no time limit of then 180 days, कुछ टाइम लिमिट नहीं है उधर। यस, अब सुन के लेना। अब रूल्स क्या है, पहला, ये चलो मला फटाफट सांगा, पहला क्या है, I must have the tax, I must have the tax paying document. उसके बाद मैंने I must receive the goods और सर्विसेज। और तीसरा, supplier should pay the tax to the government. Supplier ने क्या करना चाहिए, टैक्स पे करना चाहिए, pay tax to the government. अब सप्लायर ने और क्या करना चाहिए, जीएसटीआर, जीएसटीआर 1 भरना चाहिए, वो पोर्टल पे जाएगा, पोर्टल से मेरे टू बी में आएगा। Is that clear? Yes. This ITC, हाँ, रेसिपिएंट जो है he should file the return, recipient ने अपना रिटर्न भरना चाहिए। और उसके बाद 6, this ITC should not be restricted under section 38। 38 अभी तक इतना नोटिफाई गवर्नमेंट नहीं किया, नहीं किया, it should not be a restricted ITC. अब यहाँ पे वो थोड़ा और क्लैरिफिकेशन दे रहे हैं, ओ my God, थोड़ा और क्लैरिफिकेशन दे रहे हैं, इसी से रिलेटेड है, अब सुन के लेना, सिंपल सा है। अब वो क्या बोलते हैं, one of the conditions for recipient to claim ITC under 16(2 is that supplier has paid taxes to government and also it should be reflected in your 2B. ये करेक्ट है क्या? Yes. तो देखो, सप्लायर ने GSTR 1 भरना चाहिए, GSTR 1 के बाद 2B में आएगा, 2B के बेसिस पे रेसिपिएंट आईटीसी क्लेम कर पाएगा। हाउएवर, अब सप्लायर बहुत चालाक है, ओके, सप्लायर इज वेरी चालाक। What he does, he will file GSTR 1. What he will do, he will file GSTR 1. तो 1 भरने की वजह से मेरे 2B में आ जाएगा, बट वो जो करेगा काम वो GSTR 3 भी फाइल नहीं करेगा। वो पढ़ो मत अभी तुम, पहले अभी सुनो मैं क्या बोल रही हूँ। सप्लायर क्या करेगा, GSTR 1 फाइल करेगा, उसके 1 फाइल होने की वजह से मेरे 2B में आ जाएगा, लेकिन वो 3 भी फाइल नहीं करेगा। वो बोलेगा 3 भी आराम से भरते हैं, आराम से पे करेंगे टैक्सेस, अभी नहीं करेंगे, 3 भी आराम से करेंगे। तो गवर्नमेंट ने ये बोल दिया एक काम करो, सप्लायर ने 3 भी भरा ही नहीं, 1 भर दिया, सुनो 1 भर दिया तो मेरे 2B में आ गया, ठीक है, लेकिन उसने टैक्स पे नहीं किया। तो गवर्नमेंट पहले क्या चाह रही थी, चलो चलो उसने टैक्स पे नहीं किया, तुरंत तुम्हारा आईटीसी रिवर्स कर दो। अब गवर्नमेंट बोलते रुक जाओ, Give time to the supplier till thirtieth September. Which thirtieth September? FY के बाद वाला थर्टीएथ सितंबर। तुमको याद है एक कॉन्सेप्ट, एफवाई के बाद वाला थर्टीएथ नवंबर, वो थर्टीएथ नवंबर ही है वहां पे, बट यहाँ एक और नया कॉन्सेप्ट ऐड किया है, एफवाई के बाद वाला थर्टीएथ सितंबर। वहां तक रुको, अगर उसने सितंबर तक वो थ्री बी भर दिया तो तुमको आईटीसी रिवर्स करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर उसने पूरा साल खत्म हो गया, अगला तीस सितंबर भी खत्म हो गया, अभी भी अगर थ्री बी नहीं पे किया, तब तुम अपना आईटीसी रिवर्स करना और उसको विथ इंटरेस्ट पे करना। Then you should reverse it and you must pay it with interest. और आपको ये सब, सब रिवर्स करने का, करेक्शन करने का टाइम आपको पता है। What is the chance of correcting thirtieth November? Correction करने का टाइम क्या है? थर्टीएथ नवंबर। अब फिर से बोलती हूँ, अब let us understand again from starting. This provision is good. ये किसके फायदे के लिए है? सब रेसिपिएंट के। अभी सुनना, सुनना, देखो, देयर इज मोटा भाई, देयर इज राधे। अब पहले क्या हो रहा था, मोटा भाई ने क्या भर दिया? जीएसटीआर वन भरा। वन कहाँ भरा? पोर्टल पे। पोर्टल पे वन भरने की वजह से राधे के जीएसटीआर टू बी में रिफ्लेक्ट हो गया, राधे खुश हो गया, उसने आईटीसी क्लेम कर दिया। मोटा भाई ने एक गड़बड़ ये कर दी कि उसने उसको भरना था वन भर दिया, लेकिन मोटा भाई ने जीएसटीआर थ्री बी फाइल नहीं किया। He has not filed the GSTR three B. बहुत ध्यान से सुनना, he has not filed the GSTR three B. उसने जीएसटीआर थ्री बी फाइल नहीं किया। अब जीएसटीआर फाइल नहीं किया तो इधर वो खड़ूस एओ या पीओ बोलते हैं हम gst में, उसको हम पीओ बोलते हैं, प्रॉपर ऑफिसर। पीओ आता है और राधे को बोलता है चलो चलो ताबड़तोड़ आईटीसी रिवर्स करो, तुम्हारा जो सप्लायर है मोटा भाई उसने सिर्फ वन भरा है और थ्री बी नहीं भरा है। ये राधे बोलता है यार क्या मैं आईटीसी लूं कि नहीं लूं, कितना परेशान करोगे, गुड्स आ गए, बिल्स आ गए, मैंने वन एटी डेज में पेमेंट कर दिया, मोटा भाई ने वन भर दिया, अब मोटा भाई ने थ्री भी नहीं भरा, मैं कितना फॉलो करूं, मैं क्या क्या करूं, मुझे तुम सेट ऑफ नहीं दे रहे, रिवर्स करने को लगा रहे। गवर्नमेंट बोलते चलो यार इतना मत नाराज हो तू, ले ले तू जैसा आईटीसी ले, ले ले, मोटा भाई को फॉलो अप कर करके कर करके उसको बोल दे वो थ्री बी जो है ना उसको बोल अगला साल जैसे मार्च खत्म हो जाएगा उसके बाद थर्टीएथ सितंबर तक तो फाइल करे। So he must file it at least, अगर फेब्रुअरी का है जीएसटीआर थ्री बी, चलो फेब में थ्री बी नहीं फाइल किया, फेब का नहीं किया, मार्च का नहीं किया, अप्रैल में नहीं किया, उसको बोल यार अक्टूबर सितंबर से पहले तो कर दे, थर्टीएथ सितंबर। अगर उसने थर्टीएथ सितंबर के पहले कर दिया तुम बच गए, जैसा आईटीसी लिया वो सही है। लेकिन अगर मोटा भाई ने थ्री बी नहीं फाइल किया कब तक? थर्टीएथ सितंबर तक। हो गया। फिर आपको क्या करना पड़ेगा? रिवर्स करना पड़ेगा। यस, विद इंटरेस्ट आपको आईटीसी जो है वो रिवर्स करना पड़ेगा। समझ में आ गया क्या? यस, जनरली हम इंटरेस्ट का रेट एटीन परसेंट ही लेंगे, तो यहाँ पे सब जगह हम इंटरेस्ट का रेट एटीन परसेंट ही लेंगे। समझ में आ रहा है क्या आपको? यस, तो please let us understand ना, don't get confused because then there is thirtieth November था, मैम ये सब क्या है, डोंट गेट कंफ्यूज्ड। एक चीज याद रखो, मुझे एज ए टैक्स पेयर मेरे रिटर्न्स में ये कंफ्यूज मत होना, टैक्स पेयर को क्रेडिट नोट एंटर करना है, मुझे डेबिट नोट्स एंटर करने हैं, मुझे बिल्स रिटर्न्स में करेक्शंस करने हैं, मुझे क्रेडिट नोट डेबिट नोट्स की एंटर करनी है, मेरा पुराना कुछ बिल है उसका आईटीसी लेना छूट गया है, मुझे सब कुछ करेक्शन करने का टाइम कब तक है? Thirtieth November of the next year of filing of annual return whichever is earlier. तो ये टाइम तो वही है, थर्टीएथ नवंबर और actual date of filing the annual return whichever is earlier, ये चेंज नहीं हुआ है। मोटा मेरे सप्लायर ने उसका वन भी भरना चाहिए, मतलब मेरे टू बी में आए गए, उसने टैक्स भी पे करना चाहिए, मतलब उसने थ्री बी भी भरना चाहिए, उसके थ्री बी की बात हो रही है, उसने अगर थ्री बी नहीं भरा तो चलो नहीं भरा, आपने जो आईटीसी ले लिया सही है, ले, लेते रहो लेते रहो, रिवर्स मत करो। फिर कब कब तक रुकू? अरे तू उसको फॉलोअप करके बोल देना थर्टीएथ सितंबर तक भर देगा। अगर वो थर्टीएथ सितंबर तक भर देगा तो आपको आईटीसी जो आपने लिया है वो सही है, कुछ नहीं करना है। अगर वो थर्टीएथ सितंबर के बाद भरता है तो उसका जो भी आईटीसी है वो आपने रिवर्स करना चाहिए, आपको with interest, of course with interest reverse करना है। समझ में आ रहा है क्या? अब मुझे रिवर्स करना है, मुझे करेक्शन करना है मेरे रिटर्न में, मेरे रिटर्न में करेक्शन करने का टाइम क्या है? Thirtieth November of filing of annual return whichever is earlier. मेरा आईटीसी लेना या नहीं लेना किस पे डिपेंडेंट है? सप्लायर पे। Supplier should file GSTR one and he should also file GSTR three B. उसने वन भर दिया तो मेरे टू बी में आ गया, अब उसने थ्री बी भरा ही नहीं, पे नहीं किया, ये बेचारा राधे बोलते मेरी क्या गलती है, रेसिपेंट, मैंने वन एटी डेज में पेमेंट किया, मैंने सब कुछ किया, मेरे टू बी में आ गया, मैंने ले लिया, अब उसने थ्री बी भरा कि नहीं मुझे क्या पता, इस मंथ का नहीं भरा होगा फॉर सम रीजन। तो गवर्नमेंट बोलते रुक जा रुक जा, तुरंत मत रिवर्स कर, फिर से वो रिवर्स करो, ऐसे खेलते बैठते अपन रिवर्स करो, फिर वो फाइल करेगा फिर ले लो, बोलते रुक जा तू, रुक जा जरा, उसको तीस सितंबर तक का टाइम दे दे। उसने तीस सितंबर of the next F Y तक भर दिया तो तू रिवर्स करने की जरूरत नहीं है, उसने नहीं भरा तो तू रिवर्स कर देगा अलॉन्ग विथ इंटरेस्ट। समझ में आ गया क्या? ओ my God, did you understand? Ma'am why recipient has to reverse with interest? अब मेरे को चक्कर आएगी। That's the backbone of GST. Aditi वैसा ही होता है ना gst में। हाँ, उसका फॉल्ट भी नहीं है, अरे उसका तो फॉल्ट भी नहीं है, फिर भी उसको आईटीसी भी रिवर्स करना पड़ रहा है। उसने तो आईटीसी का अमाउंट सप्लायर को भी दे दिया, उसका फॉल्ट है या नहीं? अभी ये मन मानने की बात नहीं है, मैराथन चल रहा है, ये सब वो क्लास में हो गया है। मन नहीं मान रहा मैम, मैं तुम्हारे मन को मनाने के लिए नहीं हूँ, मैं तुमको एक्ट पढ़ा रही हूँ। हाँ, ये सब मन नहीं मान रहा है, ये सब क्लासरूम में ठीक है, अभी कुछ नहीं चलेगा, अभी मैराथन चल रहा है। थर्टीएथ सितंबर के बाद जीएसटीआर थ्री बी फाइल करेंगे तो हम रिक्लेम कर सकते हैं क्या? हाँ, रिक्लेम कर सकते हैं। हाँ हाँ, उसका फॉल्ट यही है कि उसने सप्लायर गलत चूज किया। तो मैंने तुमको वही बोला, तुम एक आध बार लाइफ पार्टनर किसके साथ शादी करने उस पर इतना ध्यान <laughs> देने को चलेगा। ये gst में सप्लायर तो तुमको बहुत अच्छे से ढूंढ के निकालना पड़ेगा। समझ में आया क्या? हाँ, अभी डन, आईटीसी हो गया। चलो रिकैप करा दो, पहला वाला कौन सा अमेंडमेंट था?
Concept में सप्लाई
पहले सप्लायर का कॉन्सेप्ट था। हाँ, वो यूपीआई और भीम पे का कमीशन गवर्नमेंट दे रही है, it will be treated as subsidy and government subsidy पे वैसे भी हम gst पे नहीं करते। Is that clear? Yes. उसके बाद आरसीएम में जहां जहां गवर्नमेंट है वहां वहां कोर्ट्स और, कोर्ट और ट्राइब्यूनल आ जाएगा। तो कोर्ट और ट्राइब्यूनल जैसे रेंटिंग वाली सर्विसेज देंगे तो it will get covered under RCM, और they give this services to a registered person और they give it to any business entity. जहां जहां वहां गवर्नमेंट है वहां वहां कोर्ट्स और ट्राइब्यूनल को हमने ऐड कर दिया। उसके बाद वैल्यू ऑफ सप्लाई में वो एनसीबी बोला, non claim disc bonus, non claim bonus को बिल में से माइनस करके फिर आप प्रीमियम पे करते हो। तो बीस हजार है और ये एटीन, ये इंपॉर्टेंट है ये वाला पार्ट। तो हम आ, किस पे gst लगाएंगे? हम gst एटीन पे लगाएंगे। ऐसा किसने बोला? सीबीआईसी ने क्लैरिफाई कर दिया that this will be treated as a discount under section fifteen three. उसके बाद ये पॉलिसी होल्डर के लिए कंसिडरेशन नहीं है। पेमेंट जब तक मेरे ई कैश लेजर में पैसे नहीं होते मैं रिटर्न नहीं भर पाऊंगी, तो थ्री भी नहीं भर पाऊंगी। तो वो मेरा, मैंने चलन दे दिया बट सी I N generate नहीं होता था, प्रॉब्लम आती थी कभी कभी, सिस्टम में एरर आता था। तो उस एरर को सॉल्व करने के लिए हमने बोला और क्या है हमारे पास अवेलेबल, अरे आरबीआई का ई स्क्रोल है, तो आरबीआई के ई स्क्रोल के बेसिस पे भी आपका ई कैश लेजर अपडेट हो सकता है, ठीक है। हाँ, आईटीसी में हर्षद मेहता वाली स्टोरी, एज अ रेसिपिएंट मैंने मेरे सप्लायर को जो बिल देता है मुझे उसका पेमेंट इनवॉइस डेट से 180 डेज में कर देना चाहिए। मैंने बिल का अमाउंट प्लस gst का अमाउंट दोनों पेमेंट करना चाहिए, दोनों बिल प्लस gst. लेकिन अगर मैंने कुछ भी पे नहीं किया 180 डेज के अंदर तो पूरा आईटीसी जो मैंने लिया वो रिवर्स हो जाएगा। मैंने पूरा पेमेंट 180 डेज में कर दिया तो कुछ भी रिवर्स नहीं होगा। लेकिन अगर मैंने प्रोपोर्शनेट पेमेंट किया तो प्रोपोर्शनेट रिवर्स होगा। जैसे अगर मैंने सिर्फ 60% पे किया तो मेरा 60% अलाउ होगा, बचा हुआ 40% रिवर्स हो जाएगा। यस, परफेक्ट। अब ये वाला, ये कितना सप्लायर, मेरा आईटीसी लेना मेजरली किसके ऊपर डिपेंडेंट है? सप्लायर। मेजरली किसके ऊपर डिपेंडेंट है? सप्लायर। सप्लायर ने क्या करना चाहिए? सप्लायर ने वन भी भरना चाहिए और थ्री बी भी भरना चाहिए। उसने वन भर दिया तो आए तो अज्यूम वन भर दिया, मेरे टू बी में आ गया, मैं खुश हो गई, मैंने आईटीसी ले लिया। मैं कहाँ उसको पूछने जाती हूँ थ्री बी भरा कि नहीं भरा? तो गवर्नमेंट बोलती है यार ठीक है, मत परेशान नहीं करेंगे रेसिपेंट को, चल उसने थ्री बी नहीं भरा, तू रिवर्स मत कर, wait, let him file the three B till thirtieth September. And genuinely people file, कभी कभी बिकॉज ऑफ सम प्रॉब्लम रह गया, एक आध दो महीने का डिले हो गया, उसकी वजह से मैं रिवर्स करूँ फिर से क्लेम करूँ, अयो कशाला। तो फिर हम क्या करते हैं, थर्टीएथ सितंबर तक वेट करो, थर्टीएथ सितंबर तक वेट करो, और उसने थर्टीएथ सितंबर तक भी नहीं फाइल किया तो फिर तो कुछ तो गड़बड़ है, फिर तुमको तो रिवर्स करना पड़ेगा अलॉन्ग विथ इंटरेस्ट। अन्नी, अन्नी बोल रही है ई स्क्रोल फ्रॉम आरबीआई ने, Shivam, e scroll from RBI, RBI के रिकॉर्ड से पता चलता है कि आपने पेमेंट कर दिया। E scroll is a record of RBI, जहां से पता चलता है कि आपके अकाउंट बैंक से पेमेंट हो चुका है। यस, थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँ, कर दिया बेटा। अब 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 ये हो गया। अब क्या है, रजिस्ट्रेशन के चैप्टर में एक अमेंडमेंट है, वो भी बताती हूँ, ज्यादा नहीं है। अब सुनो, चलो, आ हम्म तुमको अगर रजिस्ट्रेशन का, of course, uh, interest generally now it's a default thing that we will charge interest from the date of utilization of ITC, of course. अब सुनो, did not होना चाहिए क्या? एक मिनट, एक मिनट, हाँ हाँ एक मिनट, मेरा वो हो जाता है, नॉट मेरे हाथ से रह जाता है बहुत बार।
Coffee. Not find three not find three B ऊपर।
कॉफी किधर है?
बस वो।
हाँ, but but not filed, sorry यार, but not filed, please make this correction. I always मेरे से नॉट बहुत बार मिस हो जाता है, but not filed G S T R three B. अभी डन? यस, ओके। अब सुनो, रजिस्ट्रेशन। uh, अब सुनो ना, रजिस्ट्रेशन में क्या है ना, इस पे मुझे लग रहा है कि बहुत चांसेस है क्वेश्चन, कुछ ना कुछ ऐसा सिंपल सा क्वेश्चन आने का। अब uh, यहाँ क्या होता है, रजिस्ट्रेशन के लिए I must give my PAN, I must give my PAN, I must also give my Aadhaar. Aadhaar authentication तो कंपलसरी है ही। अब पता है एक फ्रॉड हुआ, बहुत डेंजर फ्रॉड हुआ, एक कंपनी ने अपने एम्प्लॉय का पैन ले लिया, रिकॉर्ड पे चाहिए, आधार ले लिया, पैन ले लिया, आधार ले लिया, उनको उनका फोन नंबर तो पता ही था, उसका फोन नंबर और एक या उसके नाम पे आधार और पैन लेके एक सिम कार्ड ले, ले लिया। सुनो, एक ऑर्गेनाइजेशन है, बहुत बड़ा स्कैम हुआ था इसमें अभी रिसेंटली, इसके लिए अमेंडमेंट्स आते हैं। तुम लोग जुगाड़ करते हो ना, फिर हमें पढ़ना पड़ता है ये सब और चेंजेस करने पड़ते हैं। अब सुनो, हाँ हाँ, मतलब मेरे सी, तुम्हारे, अ, हमारे सीए के बच्चों को पढ़ना पड़ता है ऐसा। अ, अच्छा सुनो, अभी क्या किया उन्होंने, स्कैम ऐसा हुआ कि ऑर्गेनाइजेशन ने एम्प्लॉय का पैन ले लिया, आधार उनके पास तो रहता है रिकॉर्ड में, पैन और आधार के बेसिस में जाके क्या लेके आया उसके लिए, सिम कार्ड। सिम कार्ड उनके पास है, उसके नाम का ईमेल आईडी क्रिएट कर दिया। अब उन्होंने ये पैन और आधार देके एक फेक कंपनी बना ली। ओके, वो तो एम्प्लॉय बेचारा डेली वेजेस पे काम करता था, उसके पास gst वाले गए कि त-, तुम्हारी gst की इतनी लायबिलिटी, करोड़ों की लायबिलिटी। बोलता है मैं कहाँ करोड़, मैं तो इधर दिन का भी इतना नहीं कमाता हूँ कि मैं नॉर्मल लाइफ जी पाऊँ। तो फिर पता चला ये फ्रॉड हुआ कि उसके पैन और आधार का नंबर के बेसिस पे नया सिम कार्ड ले लिया गया, उसका ईमेल आईडी क्रिएट किया, ओटीपी सब वहां चला गया और, अ, कंपनी बना दी, रजिस्ट्रेशन हो गया और फ्रॉड हो गया। Then they said, how do we stop this? So how do we stop this? So to stop this, they said, don't give us your email. Don't give us your, uh, email and mobile number. Our email and mobile numbers are linked on CBDT, income tax की वेबसाइट के लिए ऑलरेडी it is linked. वहां पे लिंक्ड है और वहां पे लोग इनकम टैक्स के रिटर्न भर ही रहे तो ओटीपी आता है और ये सब होता है, वहां पे ईमेल एड्रेस भी होता है। They said, give us only your PAN and give us your Aadhaar. आपके पैन के बेसिस पे आपका ही सही पैन है कि नहीं, हम सीबीडीटी के पोर्टल पे जाएंगे, आपका पैन चेक करेंगे, वहां जाके चेक करेंगे सही है कि नहीं, और वहां से ही आपका ईमेल आईडी और फोन नंबर उठा के लेके आएंगे। Don't give us your phone number. तो जो इनकम टैक्स में आपने डेटा दिया है उसी बेसिस पे हम लोग करेंगे। तो इनकम टैक्स में अभी ये सब फ्रॉड नहीं, इनकम टैक्स is settled, gst नया है तो यहाँ पे लोग इस टाइप का ट्राई करते हैं, तो वो नंबर पे ओटीपी और ओटीपी जाएगा। तो now you don't have to provide, see while applying for registration now only PAN and Aadhaar should be provided, no need to provide mobile number and email. पहले मोबाइल और ईमेल देना पड़ता था। In C B, uh, CBIC says don't give, portal says don't give, हम ले लेंगे, हमारे दोस्त है उधर, सीबीडीटी हमारा दोस्त है, इनकम टैक्स पोर्टल हमारा दोस्त है, हम उधर जाएंगे और उनसे मांग के लेके आ जाएंगे। आपके पैन के बेसिस पे वहां से आपका ईमेल और फोन नंबर लेके आएंगे। अब ओटीपी वहीं पे जाएगा। अगर वो लोग ये पहले ही करते तो वो जो एम्प्लॉय है बेचारा, वो तो इनकम टैक्स में रिटर्न भी नहीं भरता होगा, इतनी उसकी कमाई भी नहीं है, तो उसका तो पैन के बेसिस पे पता चलता है ये तो रिटर्न ही नहीं भर रहा है इनकम टैक्स का, और gst में टर्नओवर करोड़ों का कर रहा है। समझ में आ रहा है क्या? इस टाइप का फ्रॉड होता ही नहीं, इसलिए ये बनाया। इसलिए टू that extent procedure सिर्फ उन्होंने चेंज कर दिया। अब ओटीपी जो पहले कौन से ईमेल और मोबाइल पे जाएगा, जो इनकम टैक्स से लिंक्ड है, आपके पैन से लिंक्ड वाले ईमेल और मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा। That's the change, that's the only change. समझ में आ रहा है? अदरवाइज वो जो प्रोसेस है, आधार ऑथेंटिकेशन सब सेम है। अब उन्होंने एक पायलट प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है गुजरात में, अ, सीबी, अ, गुजरात में they going to start with biometrics, biometrics लेने वाले हैं, so that there is no fake, ये नहीं होता है एक्चुअली करने की। I don't know why they doing it, क्योंकि आधार से लिंक्ड है और आधार पे ऑलरेडी बायोमेट्रिक्स होते हैं। कभी भी इनकम टैक्स में डुप्लीकेट पैन हो सकता है, बट डुप्लीकेट आधार पॉसिबल ही नहीं है, because it is linked to your thumb impressions and biometrics बोलते हैं उसको। ये कभी डुप्लीकेट नहीं हो सकते। पैन में फेक डॉक्यूमेंट देख के डुप्लीकेट बना सकती हूँ, but nowadays it's not possible. So in Gujarat they going to start a pilot project जहां पे ज्यादा रिस्क टेकिंग वाले लोग होंगे, उनका नंबर आइडेंटिफाई, कुछ ना कुछ पैरामीटर्स रखेंगे। ये सब जगह इंडिया में इंप्लीमेंट नहीं करेंगे, एक ट्रायल बेसिस पे ये पहले इंप्लीमेंट होगा सिर्फ गुजरात में। So in Gujarat biometric Aadhaar authentication होगा। After making registration application there will be biometric Aadhaar authentication, कि यही आधार आपका ही है ना, तो आपके आधार के जो फिंगरप्रिंट्स होंगे तो वही से हम फिर से फिंगरप्रिंट्स लेंगे और चेक करेंगे कि ये कंफर्म मैच हो रहा है ना। Taking and we will also take photographs, we will also verify the original documents. आपको कहीं बुलाएंगे ऑफिस में और आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स चेक करेंगे, बट ये ओनली सम केसेस होंगे which, which are going to be identified on the basis of high risk applicants. अभी ये क्या बेसिस यूज करते हैं ये एआई डिसाइड करेगा, मतलब ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विल डिसाइड कि ये नया पर्सन है क्या, इसने अभी तक इनकम टैक्स भी, अ, में नहीं था, इज अ न्यू एंटिटी, ऐसा कुछ तो वो पैरामीटर्स रखेंगे। And it's a pilot project, मतलब if it is successful then they will apply to whole of India, if it's not successful maybe they will make changes accordingly, ठीक है। So this is a pilot project and only after this process application will be deemed to complete. This is now going to apply in Gujarat as a pilot project. So they're not going to do this completely, but they're going to definitely do it only in the state of Gujarat, जहां पे बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन होगा। बट बाकी स्टेट्स में क्या है, आधार ऑथेंटिकेशन है। अब गुजरात में कौन सा ऑथेंटिकेशन होगा, बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन, ठीक है, यस। अब ठीक है क्या ये, ये क्या हो गया, कंप्लीट रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस हो गया क्या, रजिस्ट्रेशन चैप्टर हो गया। अब आता है एग्जम्पशन। एग्जम्पशन में सिंपल से दो ही अमेंडमेंट्स है, और एग्जम्पशंस के बाद क्या है, tax invoice debit credit note. Okay okay, simple है, कोई अभी ऐसा ज्यादा ये नहीं है, सिंपल सी अमेंडमेंट्स है। बट ये आप डेफिनेटली देख के जाना। कितना टाइम हो गया अपने को लेक्चर स्टार्ट करके, एक घंटा बस। अभी 15 मिनट्स में मेजर जो एक्सप्लेनेशन वाले अमेंडमेंट्स है वो हो गए, ये सिंपल वाले, ये फास्ट करते थोड़े।
Okay, now let us go ahead. हाँ, एग्जम्पशंस, एग्जम्पशंस में ये मैं आपको बता रही थी, एक्चुअली ये एग्जम्पशन वाला बता दिया लेकिन वो आगे आया रेंटिंग वाला। देखो रेंटिंग ऑफ रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी, चला fast. Renting of residential property अगर रेसिडेंस है, अ, अगर आप रजिस्टर्ड पर्सन को दे रहे हो it is taxable and it is covered under RCM. लेकिन मैं घर, अगर मैं घर मेरा होटल के तौर पे दे रही हूँ, मतलब मेरा घर ही है बट मैंने उसको, अ, हेरिटेज होम बना दिया या एयरबीएनबी पे, मतलब कमर्शियल पर्पस के लिए दे रही हूँ, then it is taxable as a commercial purpose and it is taxable under FCM. अगर अब मैं रेसिडेंस जो है मेरा दे रही हूँ बट रजिस्टर्ड पर्सन को, यहाँ देखो now what is an explanation is added. अगर आप renting of residential property proprietor को करते हो, proprietor is registered, PKD is registered, नहीं मुझे घर लेना है रेंट पे, PKD is registered but it will be exempt if the renting of the house is for proprietor's personal purpose. मैं मेरे फैमिली के साथ रहने के लिए जा रही हूँ तो वो एग्जाम्प्ट होगा। लेकिन अगर मैंने घर रेंट पे लिया और मेरे स्टाफ को देने के लिए लिया, मतलब क्या वो मेरे बिजनेस पर्पस के लिए था? Yes, then it is taxable and then I will have to pay GST under RCM. तो मैंने अगर रिलायंस इंडस्ट्रीज को दिया, ये तो प्रोप्राइटर नहीं है। प्रॉब्लम कौन सी सिचुएशंस में आ रहे थे? प्रोप्राइटर। रिलायंस इंडस्ट्रीज ने घर रेंट पे लिया तो ऑब्वियसली उनके बिजनेस में किसी एम्प्लॉय के लिए लिया होगा। बट जब प्रोप्राइटर होता है, मैं और मेरी firm are one and the same, तो सामने वाला बोलेगा अरे तुम्हारा तो gst नंबर, तुम रजिस्टर्ड हो, चलो चलो ये आरसीएम में कवर होता है, तुम टैक्स पे करो। अरे बट लेकिन मैं ले रही हूँ मेरे पर्सनल पर्पस के लिए, तो फिर ये टैक्सेबल नहीं होगा, ऐसा एक्सप्लेनेशन उन्होंने ऐड किया है। यस,
लेकिन बिजनेस के लिए और पर्सनल तो अलग अलग पैन रहता है ना।
नहीं अलग पैन रहता है। अगर मैं प्रोप्राइटर हूँ तो पैन इज द सेम। अगर मैंने business as a firm form किया तो मेरा पैन अलग होगा, बट एज अ प्रोप्राइटर मेरा पी कामदार एंड कंपनी है, Kamdar and company and PKD are one and the same, PAN is the same. हाँ ठीक है। अब एजुकेशन सर्विसेज, एजुकेशन सर्विसेज, अ, में चेंज नहीं, अमेंडमेंट्स कुछ नहीं है, दो क्लैरिफिकेशन ऐड किए। अमेंडमेंट कुछ है क्या? नहीं, जैसा मैंने पढ़ाया होगा मेरे मैराथन लेक्चर में, एग्जाम्पशन का लेक्चर बहुत बढ़िया है, टू, टू एंड हाफ आवर्स का है, बहुत अच्छे से लिया है मैंने, please do watch that lecture. आप, अ, वॉच स्पीड भी बढ़ा लोगे ना तो वहां पे हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखना, if employer has given money to pay rent to the employee, बेटा then that will go under salary, मतलब I am giving him HRA, then salary पे gst नहीं आता है, ओके। अब सुनना, Central and state educational boards होते हैं ना, एक गवर्नमेंट के बोर्ड्स होते हैं ना, स्टेट बोर्ड, एसएससी बोर्ड, अलग अलग बोर्ड्स है कि नहीं, गवर्नमेंट के बोर्ड्स होते हैं, सीबीएसई बोर्ड, ये बोर्ड्स है। ये बोर्ड्स कौन सी सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं स्टूडेंट्स को? Conduct of exam. So they are providing services of conduct of exam. Then this central and state educational boards will be treated as educational institutes only for the limited purpose and this service will be exempt. मैं आपको याद दिलाती हूँ एक सेकंड में। educational इंस्टीट्यूशन की कौन सी सर्विसेज एग्जाम्प्ट होती है? प्री स्कूल वाली, स्कूल वाली, रिकॉग्नाइज्ड डिग्री आप प्रोवाइड कर रहे हो या आप एक वोकेशनल ट्रेनिंग दे रहे हो, तो जैसे एसपीसी या पीकेडी का कोचिंग क्लास होगा तो इस पे gst लगने वाला है। हम एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की कैटेगरी में नहीं आते। एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की कैटेगरी में कौन आते हैं? चार ही लोग आते हैं। प्री स्कूल आता है, स्कूल आता है, प्री स्कूल, स्कूल, कॉलेजेस और इंस्टीट्यूट प्रोवाइडिंग रिकॉग्नाइज्ड डिग्री। एसपीसी में कोचिंग करने से आपको कोई डिग्री नहीं मिल रही, आप में से वैल्यू एडिशन हो रहा है, डिग्री नहीं मिल रही, रिकॉग्नाइज डिग्री मिलेगी तो ही उसको एजुकेशन इंस्टीट्यूशन बोलेंगे। प्लस उसमें फिर हम बोलते हैं कि vocational institutes providing those designated trades वगैरह जो है ना, वोकेशनल ट्रेनिंग और वोकेशनल कोर्सेज। अब इसमें हमने बोल दिया कि चाहे सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के बोर्ड्स जो है, एसएससी बोर्ड, सीबीएसई बोर्ड, ये एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की डेफिनेशन में नहीं आ रहे, but if they conduct entrance exams for students for admission into these colleges and universities, और then this exams for that purpose, इस एग्जाम फीस के ऊपर gst नहीं लगेगा, इस लिमिटेड पर्पस के लिए इनको भी इंस्टीट्यूट माना जाएगा और इस पे gst नहीं लगेगा। तो आपको आ सकता है कि education SSC board is collecting rent, दूसरा SSC board is collecting fees for entrance exams, calculate GST. तो उस, वो जब एंट्रेंस फीस पे अमाउंट कलेक्ट कर रही है उस पे gst नहीं आएगा, बट अगर वो रेंट ले रही है तो उस पे gst आएगा। ऐसा मतलब अलग अलग फिर ये होगा। It will be treated as educational institution only for the purpose of only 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 for the purpose of limited purpose, that is it is the service would be exempt. हाँ, मैं एग्जाम्पशन uh, वाला पार्ट पिन करती हूँ। Somebody in the break will you just help me marathon, वो लेक्चर में से टाइमिंग क्या है मुझे बता दो। आप जब ब्रेक लेंगे ना तो फटाफट उतना टाइमिंग लेके मैं हेमंत को बोल दूंगी उतना लेक्चर कट करके आइदर इसी मैराथन के एंड में ऐड करेंगे या तो नीचे उसका हम लिंक ऐड कर देंगे, चलेगा? तो मुझे आप पक्का से पक्के से याद दिला दो। आगे जाएंगे। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी होती है। ये नेशनल टेस्टिंग एजेंसी किसने सेटअप की है? This is setup by CG and SG. Yes, government ने सेटअप की है। ये क्यों सेटअप की है? This is again to conduct entrance exam for conduct of entrance. अच्छा, you know क्या, I know recently because see अभी मेरे my son is in ninth standard, but we have paid a registration fee.
हमने सीबीएसई बोर्ड में उसका रजिस्ट्रेशन करवाया, उसका फोटो नाम वाम सब दिया, तो उस रजिस्ट्रेशन फी पे हम अभी gst पे नहीं करेंगे बिकॉज ऑफ दिस नोटिफिकेशन। ये, ये वाला conducting of exam, board exam conduct करती है ना सेंटर्स ये करके सब, उसके लिए वो फीस लेती है, हाँ, तो उस फीस पे gst नहीं आएगा। और अब ये नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है, एक ये एजेंसी है जिसको हमने काम आउटसोर्स किया है, they will conduct entrance exams, और ये जो एंट्रेंस एग्जाम स्टूडेंट्स के लिए कंडक्ट करेंगे इनको भी एग्जाम्पशन ग्रांट किया, लेकिन सिर्फ लिमिटेड पर्पस। और लिमिटेड पर्पस क्या है? कंडक्टिंग ऑफ एग्जाम, सिर्फ ये पर्पस। खुद को नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने खुद को एजुकेशन इंस्टीट्यूट मान के नहीं लेना चाहिए, सिर्फ लिमिटेड पर्पस के लिए उनको हमने दिया है exemption. And what is that limited purpose? That limited purpose is only only only, uh, for, uh, conducting of exam, entrance exam. समझ में आ गया? तो दोनों को दिया है, सेंड, uh, ये सीबीएसई बोर्ड्स और ये सब बोर्ड्स है, उनको एग्जाम कंडक्ट करने के लिए फीस है वो, uh, नहीं माने जाएंगे। एक second, I just pick up this call, one second. Okay, ओहो हो, एसपीसी एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराएंगे तो gst लगेगा। अगर हम सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के नोटिफाइड नेशनल टेस्टिंग एजेंसी बन गए तो नहीं लगेगा, वरना तो हम पे gst लगता ही लगता है। आगे जाएंगे, सम क्लैरिफिकेशन। ओके, क्लैरिफिकेशन, हाँ सिंपल सी है, आपको ये ऑलरेडी पता है सर्विसेज प्रोवाइडेड। चलो चलो सर, इसमें से कोई ना कोई क्वेश्चन पक्का आने वाला है। अमेंडमेंट्स पे 4 या 5 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, which is quite a lot. ये वाला और मे वाला आपको देखना है। अब सुनना, some clarifications. Already services by C G S G U T L A R exempt, ये हमको पता है। कुछ सर्विसेज एग्जाम्प्ट नहीं है, हमें ये भी पता है। Services of post, services of that aircraft and vessels नहीं है क्या, वो यहाँ लेना, uh, services of aircraft and vessels, yes, uh, ये टैक्सेबल होती है, और ये जब टैक्सेबल होती है ना, this is always under FCM. बाकी की services of government come under RCM. अब इसमें क्लैरिफिकेशन क्या है? Air, air force mess, army mess, navy mess, parliamentary और पुलिस की मेसेज हो, मेस होती है। ये लोग अकोमोडेशन सर्विसेज देते हैं उनके स्टाफ को। सो, ये क्या देते हैं, मेस भी होता है और वहाँ पे अकोमोडेशन सर्विसेज भी आती है। तो ये जो अकोमोडेशन सर्विसेज है कभी-कभी उनके लोगों को देंगे और या और किसी व्यक्ति को देंगे। This accommodation services will be treated as exempt, इनको भी ऐसा ही माना जाएगा as if they are providing services. These are just like C G S G U T L A. Basically air force mess, navy mess, इनको भी क्या माना जाएगा, C G S G U T L A. और गवर्नमेंट की सर्विसेज जैसे एग्जाम्प्ट होती है, इनकी भी हम सर्विसेज को क्या कर देंगे, एग्जाम्प्ट कर देंगे। ठीक है, इनकी भी सर्विसेज को हम एग्जाम कर देंगे, सिंपल। तो एग्जाम्पशन में क्या क्लैरिफिकेशन आ गया? नेशनल टेस्ट, टेस्टिंग एजेंसी और बोर्ड जब टेस्ट एग्जाम कंडक्ट करेंगे तो उसके ऊपर gst नहीं लगेगा। और ये जो एयरफोर्स मेस वगैरह आपको क्या देंगे, अकोमोडेशन की सर्विसेज मिलेंगी, तो इसके ऊपर भी gst नहीं लगेगा। ओके, थैंक यू जयदीप। तो उसके ऊपर भी क्या नहीं लगेगा, gst नहीं लगेगा। हो गया क्लियर। आगे पेमेंट ऑफ टोल पे gst लगता है क्या? हाँ, जब आप हाईवे और रोड के लिए जाते हो और टोल पे करते हो, नहीं वो सॉरी एग्जाम्प्ट है, एग्जाम्प्ट है, अभी वो एग्जाम्पशन विड्रॉ हो गया उल्टा। पेमेंट ऑफ टोल, टोल पे करते हैं ना हम, सो टोल पे करते हो जब हाईवे वगैरह पे जाने के लिए, तो उसके ऊपर gst एग्जाम्प्ट है। एन्यूटी भी पे करते हैं, एन्यूटी मतलब एकदम साल भर का टोल एक साथ पे करते हैं। हाँ, इस पे पहले एग्जाम्पशन था, अब ये एग्जाम्पशन विड्रॉ कर दिया है। हाँ, ये एग्जाम्पशन विड्रॉ हो गया। कौन सा वाला? Paying annuity so that you can enter the road और the bridge, use the road और द ब्रिज. ये वाले जो एन्यूटी पे gst लगता था, gst एग्जाम था, अब टैक्सेबल हो गया, अब टैक्सेबल हो गया। हो गया, देख लो, देख लो, डन। तो अभी क्या बचा अभी? Taxes, invoices and debit credit note. अच्छा, मैं taxes, invoice and debit credit note में एक चीज सिर्फ आपको, इधर भी कुछ खास अमेंडमेंट नहीं है, सिंपल सा है। हाँ, बट आपको ये बता दूं, हमेशा बच्चों की क्वेरी आती है ई इनवॉइसिंग, ई इनवॉइसिंग की लिमिट दस करोड़ ही है। ई इनवॉइसिंग की लिमिट कितनी है? दस करोड़। और क्यूआर कोड डालना होता है ना, डायनेमिक क्यूआर कोड, उसकी लिमिट है फाइव हंड्रेड करोड़। तो आपका टर्नओवर एफ वाई सेवनटीन एटीन ऑनवर्ड्स पाँच सौ करोड़ के ऊपर किसी भी ईयर में चला गया, एक बार भी चला गया, तो आपको क्यूआर, डायनेमिक क्यूआर कोड डालना पड़ेगा। और अगर आप, अ, ई इनवॉइसिंग कर रहे हो, आपका टर्नओवर लास्ट, अ, सेवनटीन एटीन से लेके अब तक कभी भी एक बार भी दस सीआर के ऊपर चला गया, तो आपके लिए ई इनवॉइसिंग कंपलसरी है। इस जो, ये जो भी मैंने क्लासेस में पढ़ाया हुआ एटीओ के लिमिट्स है, इसमें कोई भी चेंज नहीं हुआ है, वही आपको एग्जाम के लिए एप्लीकेबल है। क्योंकि बच्चों के मुझे बहुत, बहुत बार ये क्वेरीज आती है कि मैम ई इनवॉइसिंग की लिमिट चेंज होगी क्या, हर बार होती है, इस बार ये लिमिट टेन सी आर ही है और, अ, फाइव हंड्रेड सी आर ही है। यस, अब पूजा मेस वाले में कुछ ज़्यादा नहीं है, don't, don't get into it, simple. Mess वाला providing accommodation services is taxable, uh, is exempt, sorry, mess providing accommodation services is exempt, they would be treated as a, किसकी मेस है? आर्मी, नेवी, पुलिस, उनकी मेस है। हाँ, तो खाना पीना रहने का जो भी उधर मिल रहा है वो सब सर्विसेज में वो एग्जाम्प्ट माना जाएगा। ओके, अब आगे ऑलरेडी, हाँ, tax invoices, debit notes and credit notes. Okay, already, अच्छा ये एक सिंपल सी बात है, इतना, ये वाला इंपॉर्टेंट इतना नहीं है।
हसीबा शेख बोल रही है फाइव सी आर है ना, फाइव सी आर का नोटिफिकेशन आया है बट, uh, आपके लिए तो नहीं लिया है।
अपने में अमेंडमेंट नहीं हुआ है
हाँ, तो वो आपको एप्लीकेबल नहीं है।
एप्लीकेबल नहीं।
तो अमेंडमेंट नोटिफिकेशन आया था but I think it is not yet been notified कि एप्ली-, हम सोचते हैं कि चेंज करेंगे लेकिन अभी तक नहीं है। Moreover what did I do, I checked your module, module में वही है जो मैंने पढ़ा है। अब उसके बाद मैंने स्टैट्यूटरी अपडेट देखा, स्टैट्यूटरी अपडेट में चेंज नहीं है, मतलब जो हमने मॉड्यूल में सिखाया हुआ जो मैंने सिखाया वही एप्लीकेबल है, बात ही खत्म। इसमें आप कोई भी कंफ्यूजन नहीं करेंगे, ठीक है, यस ओके। उसके बाद हाँ, अब यहाँ पे क्या है, यहाँ अगर सप्लायर अनरजिस्टर्ड को सेल करता है, अनरजिस्टर्ड रेसिपिएंट को हम जब सेल करते हैं, आपको पता है, uh, मेरे ना टैक्स इनवॉइस पे कुछ चीजें होना जरूरी है, रेसिपिएंट का नाम, रेसिपिएंट का एड्रेस, रेसिपिएंट का gst नंबर, ये सब। लेकिन अगर रेसिपिएंट अनरजिस्टर्ड है एंड then पचास हजार की वैल्यू तक इट इज ऑप्शनल, तो चाहे मैं उस सी एक तो वो रेसिपिएंट अनरजिस्टर्ड है मतलब बी टू सी हो गया, वो ना तो सेट ऑफ ले रहा है ना तो कुछ ले रहा है, तो मैं पचास हजार तक ही सेल कर रही हूँ, तो मैंने चाहे उस बिल पे उसका नाम नहीं डाला, उसका एड्रेस नहीं डाला, तो ये मेरे लिए ऑप्शनल है। अब उन्होंने क्या बोला है, लेकिन अगर आप इको के थ्रू सेल कर रहे हो, इको के थ्रू किसको सेल कर रहे हो, अनरजिस्टर्ड पर्सन या ओ I D R, मतलब online data access and retrieval services है। ओ I D R क्या है याद नहीं आ रहा क्योंकि आपको एप्लीकेबल है ही नहीं, वो कहाँ है, फाइनल में। अब इनवॉइस जो है इसमें ये इंफॉर्मेशन होना चाहिए, रेसिपिएंट का नाम, एड्रेस, ये सब होना चाहिए, irrespective of the value of supply. Supply की वैल्यू कुछ भी हो, रेसिपिएंट का ये जो डेटा है ये होना चाहिए। कौन सेल कर रहा है, अगर e commerce operator, e commerce operator sell कर रहा है, कितनी भी वैल्यू हो। पहले थोड़ा सा रिलैक्सेशन दिया गया था कि पचास हजार की वैल्यू तक, अ, आपने रेसिपिएंट का नाम वगैरह बिल में नहीं डाला तो चलेगा, लेकिन अगर ये, अ, इनवॉइस कौन रेज कर रहा है, ई कॉमर्स ऑपरेटर, अ, सामने वाला अनरजिस्टर्ड है, लेकिन कितने भी वैल्यू हो फिर भी आपके पास उसका नाम और डिटेल्स होना जरूरी है। यस, आगे जाएंगे। हम्म, अब आगे e invoicing, yes you know मैंने इसलिए लिमिट डाल दिया। E invoicing is mandatory if ATO exceeds ten crore in any of the preceding FY from seventeen eighteen. मेरा ऐसा मानना है ई इनवॉइसिंग पे हमेशा क्वेश्चन आता है। You should know four to five things e invoicing के बारे में। आपको क्या पता होना चाहिए कि ई इनवॉइसिंग एप्लीकेबल कब होता है, तो कब होता है अगर आपका एटीओ सत्रह करोड़ से
सेवनटीन एटीन से टेन करोड़।
सेवनटीन, सत्रह नहीं, टेन करोड़ के ऊपर है, and of course in any year counting from seventeen eighteen.
Seventeen
Then you should know किसको एप्लीकेबल नहीं है, जैसे गवर्नमेंट है ये वो, इनको एप्लीकेबल नहीं होता। देन यू शुड नो इसके एडवांटेजेस क्या है। तो when is e invoicing compulsory, when is e invoicing not compulsory. They generally ask you a question in the exam. तो मैं अभी आरटीपी कराऊंगी तो उसमें वो कवर हो जाएगा। अब invoice cum bill of supply आपको याद आ रहा है क्या? Invoice cum bill of supply, अगर सप्लायर, देखो मैंने लिख के दिया है सप्लायर क्या, अच्छा सप्लायर सुनो ना, नॉर्मल सप्लायर है, I am selling taxable goods, then I should raise a tax invoice. But if I am a composition supplier और I am selling exempted goods, then I should raise a bill of supply. But if I am a taxable person and you are unregistered, recipient कौन है, अनरजिस्टर्ड है, then I am giving both goods, taxable as well as exempt goods. तो मैं फिर से टैक्स इनवॉइस भी रेस करूँ, बिल ऑफ सप्लाई भी रेस करूँ, तो हमको बोल दिया नहीं नहीं सामने वाला अनरजिस्टर्ड है तो आप क्या बना लो, invoice cum bill of supply, invoice cum bill of supply. Now it is clarified that all the provisions relating to tax invoice में जो जो कंटेंट्स होने चाहिए, रेसिपिएंट का नाम, रेसिपिएंट का अगर रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो नहीं, बट जो भी वैल्यू होनी चाहिए, टैक्स जो टैक्सेबल गुड्स है उसकी टैक्स की अमाउंट, जो जो कंटेंट्स टैक्स इनवॉइस में होने चाहिए वही contents invoice cum bill of supply में भी होने चाहिए। बस जो कंटेंट्स टैक्स इनवॉइस में होने चाहिए वही contents invoice cum bill of supply में भी होने चाहिए। Invoice cum bill of supply कौन रेस करता है? सप्लायर, जब ही selling goods to a unregistered recipient and he selling taxable as well as exempt goods. समझ में आ गया? बस इतना ही। ई इनवॉइसिंग के बारे में अब सुनना, ई इनवॉइसिंग के बारे में ये बोला है some entities are exempt from e invoicing. हाँ, ई इनवॉइसिंग कब एप्लीकेबल है? जब आपका टर्नओवर एटी हो टेन सी आर से ज्यादा होगा। किसको ई इनवॉइसिंग एप्लीकेबल नहीं है? अगर आप एस ई जेड हो, स्पेशल इकोनॉमिक जोन हो, insurance and banks, G T A and passenger transport services, cinema hall में जाते हो, कहाँ सिनेमा हॉल वाला आपको उसका अगर टर्नओवर दस सीआर के ऊपर है आपको नहीं नहीं बोलेगा रुक जा मेरे को ई इनवॉइसिंग करना है, कहाँ क्या जरूरत है, ट्रांसपोर्ट, पैसेंजर, कहाँ वो ई इनवॉइसिंग करते बैठेंगे, बैंक्स, इंश्योरेंस, कितने कस्टमर्स होते हैं उनके, कोई जरूरत नहीं है। गवर्नमेंट, लोकल अथॉरिटी। अब सिर्फ ये क्लैरिफाई किया है कि that e invoicing exemption is a whole exemption, माने बैंक ऊपर है ना, इंश्योरेंस और बैंक कंपनीज को क्या बोला है, आपको ई इनवॉइसिंग निकालने की जरूरत नहीं है। अब बैंक पूछती है कौन सी सर्विस के लिए नहीं देना है, अगर मैं बैंकिंग सर्विसेज दे रहा हूं या बैंक के पास कुछ जगह है उन्होंने रेंट पे दे दी, रेंटिंग सर्विसेज दी, बैंक को हमने बोला आपको ब्लैंकेट एग्जम्पशन मिल गया है, आप कोई भी सर्विस दो, बैंकिंग ही सर्विस होनी चाहिए ऐसा जरूरी नहीं है। आप बैंक हो, आप इंश्योरेंस हो, हम ऐसा नहीं बोल रहे इंश्योरेंस है तो सिर्फ इंश्योरेंस वाली सर्विस पे इनवॉइसिंग नहीं है बाकी पे है, नहीं नहीं, आपको ब्लैंकेट एग्जम्पशन दे दिया है। ये ऊपर के जो व्यक्ति है ए से लेके एफ तक, इनको कभी भी ई इनवॉइसिंग करने की जरूरत नहीं है, इनको कभी भी ई इनवॉइसिंग करने की जरूरत नहीं है। Let them give banking service, और let them give any other service, let them give banking service और let them give any other service, इनको ई इनवॉइसिंग एप्लीकेबल नहीं होगा। Do you understand this? Yes, बस इतना ही बोला है। अब रिटर्न्स, रिटर्न्स में ये आपको लर्न करके जाना है। लेट फी में चेंज हुआ है, कौन सी लेट फी में चेंज हुआ है? ये सिर्फ एनुअल रिटर्न। एनुअल रिटर्न कौन सा होता है? अ, आप जीएसटीआर 9 या जीएसटीआर 9A भरते हैं। एनुअल रिटर्न, अ, इस, इसकी ड्यू डेट होती है 31 दिसंबर। ये साल भर का आखिरी का रिटर्न होता है। फाइनल रिटर्न अलग होता है, फाइनल रिटर्न और, अ, फा-, फाइनल रिटर्न अलग और एनुअल रिटर्न अलग। फाइनल रिटर्न वो व्यक्ति भरता है जो कैंसलेशन के लिए अप्लाई करता है। तो अगर मैं कैंसलेशन के लिए अप्लाई करती हूँ तो मुझे फाइनल रिटर्न तो भरना ही है, प्लस मुझे एनुअल रिटर्न भी भरना ही है। You must in the return chapter, आपको क्या लगता है वो रिटर्न्स लेके बैठो पूरा 2-3 घंटे, कुछ नहीं करना है। रिटर्न्स के चैप्टर में मेरा सिर्फ लेक्चर देखना है। आपने लेक्चर में आपको दिया गया है हर रिटर्न्स की ड्यू डेट क्या है। अभी जो मैराथन लेक्चर है उसमें भी रिटर्न्स बहुत बढ़िया और अच्छे से किया है। आपको सिर्फ देखना है हर रिटर्न्स की आपको ड्यू डेट पता होनी चाहिए। You must know the due date, nil return वगैरह वगैरह कैसे भरना है वो सब पता होना चाहिए। अब देखो एटीओ, यहाँ पे लेट फी क्या करी है? एटीओ आपका लेस देन और इक्वल टू 5 करोड़ है तो लेट फी कितनी रखी है? 50 रुपीज पर डे, और, और it is restricted to this, मतलब क्या 50 रुपीज पर डे और 0.04% ऑफ टर्नओवर which ever is lower. ऐसा भी होता है ना इसका मतलब, 50 रुपीज पर डे और 0.04% ऑफ टर्नओवर which ever is lower. अगर आपका एटीओ 5 करोड़ से ज्यादा लेकिन 20 करोड़ तक है, okay, then it is 100 rupees, it is 100 rupees और 0.04% of turnover whichever is lower. And if your ATO is above 20 crore then it is 200 per day और 0.5% of turnover whichever is lower. समझ में आ रहा है क्या आपको? यस, मतलब ये सीलिंग है, 100 या 200 पर डे तो लगेगा ही, बट मैक्सिमम कितना लगेगा यहाँ पे? 0.5% of the turnover in the state. Do you understand this? So you can get a theory question. क्या बोल रहा है तू? समझ में आ रहा है क्या आपको? पक्का? हाँ, तो एक मिनट, ये हो गया। ओके, केसेस वेयर, ठीक है, हो गया। Last two amendments. Cases where a person shall be debarred from filing GSTR 1 और आईएफएफ। ओहो, कौन जीएसटीआर 1 नहीं भर सकता? Ma'am already we know one case. अगर आपने लास्ट पीरियड का जीएसटीआर 1 नहीं भरा होगा तो आप इस बार का जीएसटीआर 1 भर ही नहीं सकते। gst में एक फंडा क्लियर है, I must file the returns for the earlier period, only then I can file the GST return for the current period. अब उन्होंने क्या बोला है, now, now they are saying a new clause has been added, जहां पे टैक्स पेयर को हम इन्फॉर्म कर रहे हैं कि यार तेरे जीएसटीआर 1 और 3B में डिफरेंस है। आई टेल यू गाइस, सबसे ज्यादा फ्रॉड यहीं पे होते हैं।
क्या करते हैं लोग पता है क्या? GSTR 1 मस्त भरेंगे। क्यों? क्योंकि GSTR 1 भरने से GSTR 2B में इंफॉर्मेशन जाता है और सामने वाला आईटीसी क्लेम करता है। फेक इनवॉइसेस यहीं पे होते हैं, लेकिन टैक्स करने की बारी आती है तो उनके पास पैसे नहीं है क्योंकि फेक है। तो वो GSTR 3B में सेल कम दिखाते हैं। यहाँ पे मैं सेल दिखाऊंगी 100 CR, यहाँ पे मैं सेल दिखाऊंगी 60 करोड़, बिकॉज मुझे 60 करोड़ पे टैक्स पे करना है। अब बहुत सालों तक 1 और 3B में डिफरेंस था, अब पता है आपको कॉन्स्टेंटली 1 और 3B में डिफरेंस होगा ना, आपका रजिस्ट्रेशन भी कैंसिल हो सकता है। और वो तो है ऑलरेडी, मैंने पढ़ा है आपको, GSTR 1 और 3B में डिफरेंस है तो पोर्टल आपको इंटीमेट करेगा। पोर्टल आपको क्या करेगा? इंटीमेट। हम बोल रहे हैं यार हम क्या है, पोर्टल पे तो सॉफ्टवेयर है, 1 और 3B का डिफरेंस निकालो, टोटल दे दो, सॉफ्टवेयर है, हमको तो काम भी नहीं करना अलग से। पोर्टल तो एक सॉफ्टवेयर में सिर्फ कमांड डाल देगा कि 1 देखो और 3B कंपेयर करो और दोनों में डिफरेंस है तो send a intimation. When you get a intimation about this then the tax payer should offer satisfactory reply कि नहीं नहीं GSTR 1 में गलती से डुप्लीकेट हो गया, I am going to rectify it in the next GSTR 1। तो आप सेटिस्फैक्ट्री रिप्लाई दे दो। gst में आप कभी भी रिटर्न्स रिवाइज कर सकते हो क्या? नहीं। इनकम टैक्स में रिटर्न रिवाइज हो सकता है, gst में मैं नहीं बोल सकती रुको रुको गलती हो गई मैं वो GSTR 1 रिवाइज करती हूँ, पॉसिबल नहीं है। आपको उसका अमेंडमेंट अगले रिटर्न में करना होता है। तो यू गिव अ रिप्लाई और you pay the differential tax. You say अरे this was a error, I will rectify my 3B in the next time and I will pay the differential tax. फिर सही है, फिर आपको डीबार नहीं किया जाएगा, नहीं तो आपके अकाउंट को ब्लॉक किया जाएगा और आप GSTR 1 भर ही नहीं पाओगे। And moment you are not able to file GSTR 1, remember your customers are going to come and start shouting at you, because moment आप कस्टमर को 1 नहीं फाइल करोगे तो उनके 2B में नहीं दिखेगा, उनके 2B में दिखेगा तो वो आईटीसी नहीं लेंगे, या तो वो आपसे बिजनेस करना बंद कर देंगे या तो आपकी दुकान में आके बोम्बा बोम करेंगे। समझ में आ गया क्या आपको? Yes, so that's the best way. We'll bar, we'll block you from filing the GSTR 1 provided there's a difference in GSTR 1 and GSTR 3B. We'll send you a notice within 7 days, uh, give us a reply or you pay the differential tax. खत्म। समझ में आ गया? E-way bill, e-way bill jewellery और, uh, गोल्ड आर्टिकल्स और सिल्वर आर्टिकल्स के लिए नहीं करना पड़ता। कैसा करेंगे, पूरा इंफॉर्मेशन बता देंगे तो चोरी हो जाएगी। समझ में आ रहा है क्या? तो ज्वेलरी, सिल्वर, इसके ऊपर अपन GST ई वे बिल रेस नहीं करते। फिर ये लोग जो इमिटेशन ज्वेलरी करते हैं वो भी इसका फायदा लेने लग गए। तो हमने अभी अमेंडमेंट कर दिया कि for jewellery, goldsmith, silver ware no need of e way bill except, ये अभी ऐड कर दिया, माने अभी इमिटेशन ज्वेलरी पे e way bill generation is compulsory. तो you will get a question like this, Mister X is a jeweller and, uh, he is into the business of imitation jewelry and he is of the opinion that he should not Generate a e-way bill because jewelry is exempted. Then you say no, only gold, silver and real jewelry is exempted. Imitation jewelry is not exempted. Now how to write a paper, ये मैंने YouTube पे लेक्चर लिया, आपको लगे बहुत फालतू सी बात है, बट वो छोटी-छोटी इंपॉर्टेंट बातें वो हेल्प करती है। अब इसमें ये टाइप का क्वेश्चन आया तो पहले आपको लिखना है प्रोविजन ऑफ लॉ, उसको अंडरलाइन करना है और वहां पे लिखना है as per, uh, the provision of law e-way bill is required to be generated in case is not required to be generated for gold jewellery, silver jewellery, except imitation jewelry, imitation jewelry, and then facts of the question. तुम लोग स्कूल में पता है मैथ्स में ऐसे ज्योमेट्री में करते थे गिवन टू प्रूफ, वही करना है, कुछ अलग नहीं है। Facts is question given and क्या प्रूव करना है वो कंक्लूजन में लिखना है आपको, और उसके लिए लॉजिक होना चाहिए। Logic is a provision of law, so write the provision of law, given question में क्या है, and make a conclusion and write it separately. हाँ, and then hence proved and hence passed. Yes, okay. <laughs> So, हो गया, my amendments are done. Yes, so amendments are done. Now it's quarter to four. Okay. I don't know वहाँ पे क्लास खाली है या नहीं, मुझे नहीं पता, बट तब तक मैं पूछ लूँ क्या? तो कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई स्टार्ट करूँ कि आपको ब्रेक चाहिए? I can start, I have no problem.
कर लो, फिर बाद में ब्रेक लेंगे, क्योंकि शाम में भी एक ब्रेक लगेगा।
<laughs> ठीक है,
पाँच बजे से निकलती है।
पांच मिनट ऐसे ब्रेक लेते हैं।
नहीं, पाँच मिनट। मैम सॉन्ग सुना दो।
सॉन्ग लगा दो।
सुना दो।
ए सुना दूं मैं? क्या है मेरा गाना सुन के ना आगे कोई भी आएगा ही नहीं मेरी क्लास में, ऐसा मेरा गाना हो रहा है।
हाँ
<laughs> हेमंत इकडे दोन मिनिटं ब्रेक, आम्ही दोन मिनिटाचा ब्रेक घेतो। तिथे अवेलेबल आहे का क्लासरूम?
आनंद सर
हेलो, आवाज ही नहीं जा रही है।
आनंद सर
आनंद सर बहुत अच्छा गाना गाते हैं, उन्होंने सिंगिंग बहुत सीरियसली ले लिया है।
मैम आपको
He is joined a singing class. अभी आप आनंद सर को पूछना उन्होंने सिंगिंग क्लास लगाया कि नहीं।
Swapnil
आपको सिखाया आपने आपको सिखाया क्या मैम सर ने?
हाँ, मुझे कोई भी नहीं सिखा सकता, इतना बेसुरा है मेरा गाना।
कोई प्ले कर।
हाँ, तुमको प्ले करना है तो करो बाबा। <laughs> अब फटाफट सप्लाई करते, वीओएस करते, आईटीसी करते, टीओएस सब करते हैं, फिर आरटीपी सॉल्व करते बीच में। मुझे ऐसा लगता है अगर मैं सप्लाई, आईटीसी, सप्लाई और वीओएस करने के बाद बीच में आरटीपी सॉल्व करा दूं क्या? दोन मिनटं फक्त ब्रेक, दोनच मिनटं। तिथे क्लासरूम अवेलेबल आहे का?
नाही आता लेक्चर चालू आहे.
हाँ, दोन मिनटं ब्रेक लावा ना, एक फाइव मिनट्स का ब्रेक है, not more, just five minutes. I just.
मैम जो पहले माइग्रेशन सर्टिफिकेट ट्रांसफर सर्टिफिकेट पे लगता।
हाँ इसी करेंगे क्या? तुम बोलो क्या करो? सप्लाई करा दो और वीओएस करा दो, सप्लाई वीओएस और फिर आरटीपी, ऐसा फ्लो रखेंगे। फिर आईटीसी, फिर क्या रजिस्ट्रेशन। अच्छा ठीक है, ओके ओके चलो। कितना टाइम बचता है उसके ऊपर भी है। स्टार्ट है, लाइव है, हाँ ओके चलो। ये तुम लोग वापस आ गए क्या लाइव स्ट्रीमिंग वाले बच्चे? किधर है यूट्यूब पे? Let's start.
इधर आना ना खाली। अरे
ये बैकग्राउंड प्लेन लाओ ना जरा,
मैं नहीं था।
लाइट कलर से प्लेन लाओ, प्लेन लाओ। चलो लेट्स स्टार्ट। मैं थोड़ा फास्ट रिवीजन करा दूं, चलेगा क्या? मतलब बहुत डिटेल वाला नहीं कराऊंगी। See, I can teach supply का chapter for 15 hours also, I can teach it in, uh, 5 hours also, I can teach it in 2 hours and in 1 hour also. So <laughs> it depends upon, oh my God, किधर है? <laughs> यार हाँ ना, कभी कभी I miss the face to face students. Telegram पे लाइव स्ट्रीमिंग के बच्चे तो मैसेज करते, वहाँ फेस टू फेस बच्चे इतने एक्टिव नहीं है, और फेस टू फेस बच्चों को ऐसे क्लास में देखने की आदत होती है ना, तो ऐसे याद आता है कि अरे ये यहाँ बैठने वाले कहाँ, वो कहाँ गए, इनका क्या हो रहा है, है ना। चलो let's start. I I am starting with supply. Okay, Why can't I find the GST? I found it. तो supply means I should start with brain mapping क्या? चलो ब्रेन मैपिंग से करता है फिर। थोड़े से सर्कुलर यहाँ नहीं है तो सर्कुलर के लिए मैं नोट से करा दूंगी, चलेगा? चलो let's start, let's do it super fast. Concept of supply. YouTube पे बच्चे आ गए क्या वापस? सुन के लेते हैं अभी, चलो ठीक है, देखती हूँ। इधर तो रिक्वायरमेंट अलग ही है सब चैप्टर्स की, इनको सब मॉडल टू चाहिए। ठीक है, देखते हैं।
बेटर है मैम, वन
अच्छा, let's open schedule one, we'll start with. Okay फटाफट, ओके लेट्स स्टार्ट। यहाँ से चार्ट्स के फ्लो में जाना पड़ेगा, ठीक है। अब ये समझते हैं, सुन के लेना। What is a supply and what is not a supply, मैं थोड़ा सा यहाँ पे लिख के देती हूँ तो मुझे एक फ्लो बन, बन जाएगा, ठीक है। Ready, let's start. Supply जो होता है वो सेक्शन सेवन में कवर किया जाता है। Section seven one A defines supply. Uh, supply includes all forms of supply, whether um, done for it should be for consideration in the course and furtherance of business. मतलब जनरली सी होना जरूरी और बी भी होना जरूरी है। There should be consideration and there should be also a business purpose. So supply is always for consideration and in the course of furtherance of business. Now ये नॉर्मल हो गया, इसमें मतलब कुछ नहीं, इसमें अलग फॉर्म्स ऑफ सप्लाई है। ये सेल हो सकता है, एक्सचेंज हो सकता है, बार्टर हो सकता है, ट्रांसफर हो सकता है, डिस्पोजल हो सकता है, all of this is supply. What is important कि थोड़े थोड़े अलग से पार्ट्स बनना चालू हो जाते हैं। जैसे सेक्शन सेवन वन बी है, सेक्शन सेवन वन बी ये बोलता है कि supply, this is importation. Basically seven one B talks about importation. Now importation के दो पार्ट्स होते हैं ऑफकोर्स, बट यहाँ पे मैं सेवन वन बी बोलती हूँ। इम्पोर्टेशन ऑफ सर्विसेज हो रही है तो इम्पोर्टेशन ऑफ गुड्स जो होता है वो जी कस्टम्स में कवर होता है, तो इम्पोर्टेशन ऑफ गुड्स पे हमें बीसीडी प्लस आईजीएसटी लगता है, उस आईजीएसटी का सेट ऑफ मिलता है। बट ये जो है, uh, क्या मैं रामबान से ओपन करके पढ़ाऊँ क्या आपको?
नहीं, इस पे
इसमें से करेंगे ना, तो यहाँ वो फुल चार्ट कहाँ है, मुझे कौन सा वाला है बता दो, जहाँ पूरा सप्लाई का एक ओवरव्यू आता है, पूरा सप्लाई। हाँ मिल गया, मिल गया, ठीक है ठीक है, आ गया आ गया। सो सेक्शन सेवन वन ए मैं आपको बता रही थी, तो ये तो सिंपल वाला सप्लाई, ऑल फॉर्म्स ऑफ सप्लाई। अब सेक्शन सेवन वन ए ए भी है बीच में, हाँ वो ये बोलता है, ये भी इनको पसंद है, काइंड ऑफ एक ट्रेड यूनियन है, अनइनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन और उनके मेंबर्स है। क्या है एक ट्रेड, ये आपके पास एक चार्ट होगा बेटा, सेक्शन सेवन एक बना हुआ चार्ट होगा, ब्लैंक था क्या रेडीमेड है आपके पास?
रेडीमेड
रेडीमेड है,
टू पॉइंट वन।
ओके ठीक है, तो सुन के लेना। तो section seven one A, section seven one A ये बोलता है कि अनइनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन जब ये सर्विसेज किसको देता है, अपने मेंबर्स को देता है। When it provides the services to its members, the members and unincorporated association will be treated as separate persons, और इसके ऊपर जो भी ट्रांजैक्शन होता है इसको सप्लाई माना जाएगा, क्योंकि सप्लाई के लिए हमेशा there have to be two persons. Okay, supply के लिए हमेशा दो व्यक्ति का होना जरूरी है, कंसिडरेशन का होना जरूरी है, बिजनेस के कोर्स में होने का जरूरी है। अब section seven one B talks about importation. Seven one B क्या बोलता है, आई। अब यहाँ हमारा इस टाइप से लिखा हुआ बहुत इजी और हमें हेल्प करता है। I of service for C, whether in the course of B और not in the course of B. तो यहाँ मैंने आपको एक uh, ये सिखाया कि आई को बी या सी किसी एक का साथ होना जरूरी है। तो यहाँ पे importation of service for consideration whether in the course of B और not in the course of B. Generally यहाँ पे ना उनको इस टाइप का क्वेश्चन पूछना पसंद है कि मैंने ना इंपोर्टेशन ऑफ सर्विस करी, आप स्टूडेंट है, आपने इंपोर्टेशन ऑफ सर्विस करी, आपने किसी से कंसल्टेशन लिया अबाउट करियर इन यूके और career in Australia, so you took a किसी से आपने कंसल्टेंसी सर्विसेज लिए फॉर करियर इन यूके और करियर इन ऑस्ट्रेलिया। तो is this service in the course of business? No, it is not in the course of business, it's a personal service for you, but still this is liable for GST. Simple reason being it is importation of service, you are paying some consideration, ये फ्री में नहीं है, आप कंसिडरेशन दे रहे हो, और whether it is in the course of B और it is not in the course of B. तो अगर आपको इस टाइप का क्वेश्चन केस स्टडी आता है कि a student has imported services for five lakhs और फाइव थाउजेंड डॉलर्स और वन थाउजेंड डॉलर और whatever for his career consultancy. Now first, is it importation of service? Yes. तो आपको पहले प्रोविजन ऑफ लॉ लिखना है एज पर सेक्शन सेवन वन बी। आपको सेवन वन बी याद नहीं है, एज पर सेक्शन सेवन बोल दो। As per section seven one B, importation of service for consideration whether in the course of business or not in the course of business will be treated as supply. फिर आप बोलोगे given in the question it is given that uh, a student has taken this service and this is not in the course of business, it is for his personal purpose, but whether it is in personal or business purpose, it will still be treated as supply, and therefore conclusion that this would be treated as supply and therefore it would be liable for GST. इस टाइप का आपको कंक्लूजन देना है। अब अब सेवन वन सी आयरनी है, देखो सी में सेवन वन सी बोला है लेकिन उसमें सी ही नहीं है। सेवन वन सी क्या बोलता है? डीम सप्लाई या it is supply without consideration. तो ये सबसे पहला शेड्यूल है, दैट इज शेड्यूल वन। और शेड्यूल वन का schedule one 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 one, schedule one का शॉर्ट फॉर्म है बार ए पी आई। तो बार ए पी आई, बार मतलब B A stands for business assets, R stands for related person, deemed distinct person, A P stands for agent and principal, I stands for importation. ओहो, तो इंपोर्टेशन ऑफ सर्विसेज दो बार आता है, एक बार विद सी आता है और एक बार विदाउट सी आता है। अगर वो विदाउट सी आता है तो आपको हमेशा कोई भी सर्विसेज बिना कंसिडरेशन की हो तो पांच ही ऐसी एक्टिविटीज है जिनको सप्लाई माना जाता है, that is bar A P I. खुद से आपका खुद का सिचुएशन मत बनाना।
Uh, कभी भी बिना कंसिडरेशन के होगा तो आपको शेड्यूल 1 मेंशन करना है as per schedule 1 of section 7 of the CGST act 2017। Bar API मैं 2 मिनट में डिटेल में रिकैप कराती हूँ, पहले मैं ये चार्ट एक्सप्लेन करती हूँ। सेक्शन 7(1) ए क्या बोलता है, अगर कोई भी चीज़ सप्लाई बन गई तो ये जानना बहुत जरूरी है whether it is supply of G और it is supply of S, दोनों नहीं हो सकता। ओल्ड एक्ट में दोनों होता था, इसमें बहुत कंफ्यूजन होता था। आइदर एक बार सप्लाई बन गया तो it can be a supply of G और it can be a supply of S, it can not be supply of both. तो ये जी है या एस है ये डिसाइड करता है शेड्यूल 2। शेड्यूल 2 में बताया गया है फलाना फलाना करोगे तो ये आइदर एस होगा या फलाना फलाना करोगे तो सप्लाई ऑफ जी होगा या एस होगा। अगर कभी-कभी शेड्यूल 2 हेल्प नहीं कर पाता तो सेक्शन 8 हेल्प करता है, कभी-कभी शेड्यूल 2 हेल्प नहीं करता है तो सेक्शन 8 हेल्प करता है। Section 8 is mix supply and composite supply, उसमें आता है composite supply under section 8 A and mix supply आता है अंडर सेक्शन 8 बी। तो वो भी अभी डिटेल में कराऊंगी, ओवरऑल आपको रिकैप करा रही हूँ। अब अगर सप्लाई, अभी क्या सप्लाई नहीं है, सेक्शन 7(2 बोलता है क्या क्या सप्लाई नहीं है। So it is neither supply of G nor supply of S, ये कवर किया है शेड्यूल 3 में। शेड्यूल 3 बोलता है ईसीजी ठीक नहीं तो फ्यूनरल, मरने के बाद प्रॉपर्टी और लॉटरी का क्या करोगे। Now 7(2) B बोलता है duties perform by CG, SG, UTLA for those duties which are constitutional duties. क्या होती है उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटीज है। हम्म ऐसी सारी ड्यूटीज जो उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटीज है वो अगर परफॉर्म करने के लिए वो कुछ भी पैसे लेते हैं तो उसके लिए gst उस पर नहीं लगता। और, अ, स्टेट गवर्नमेंट जैसे liquor licence, liquor licence, liquor तो gst में है ही नहीं, बट मुझे लिकर सेल करने के लिए लिकर लाइसेंस लगता है, उसके लिए मुझे गवर्नमेंट को फीस देनी पड़ती है। इस लिकर लाइसेंस को सप्लाई माना नहीं जाएगा और इसके ऊपर gst नहीं आता। बट अगर लिकर लाइसेंस को छोड़ के मैंने दूसरा लाइसेंस लिया, पार्किंग लाइसेंस, माइनिंग लाइसेंस और कोई भी लाइसेंस की फी मैंने गवर्नमेंट को दी तो उसके ऊपर gst लगेगा। Exclusion is only for liquor license. अब मैं डिटेल में करूंगी शेड्यूल 1। Is the speed okay? <laughs> अब मैं प्लीज मुझे फटाफट चार्ट नंबर बता देना। अब मैं शेड्यूल 1 करती हूँ, बार एपीआई करती हूँ। ओ my गॉड, 2 पॉइंट, हाँ तो it will go fast, perfect. अब मैं डिटेल में करती हूँ। अ, यहाँ पे क्या हो गया उनको, हम्म, इंपोर्टेशन पे आती हूँ, रुको पहले अभी बार एपी आई करते। अब सुनो, बार मतलब disposal of business asset. Business, ये आपको एक चीज हमेशा लॉजिक पता होनी चाहिए। अगर मैंने कोई भी असेट खरीदा और उसके ऊपर मैंने टैक्स पे किया और गवर्नमेंट ने मुझे आईटीसी दिया, तो मैंने एक वादा किया है गवर्नमेंट को कि मैं इस गुड्स को सप्लाई चेन में रखूंगा। पता है गवर्नमेंट आपको आईटीसी क्यों देती है? क्योंकि आप जब सेल करोगे तो गवर्नमेंट आपसे टैक्स लेने वाली, इसलिए आपको आईटीसी देती है। लेकिन अगर मैंने सेल ही नहीं किया और मैंने डिस्पोज ऑफ कर दिया, चमेली को देखते ही मोटा भाई ने उसको दुकान में से कुछ गिफ्ट कर दिया, या मोटा भाई ने उसको ये डोनेशन ऑफ लैपटॉप्स, अगर आपको याद होगा तो डोनेशन ऑफ लैपटॉप्स अगर आप करते हो तो you are disposing of your business assets. Now you are disposing of your business assets, यहाँ पे सी मिसिंग है, कंसिडरेशन मिसिंग है। बिना कंसिडरेशन के भी बार एपीआई सेटिस्फाई होने पे जो भी आएगा उस पे gst उस पे लगेगा। तो disposal of business asset without C will be treated as supply. And आपने इसमें सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन है that you have already taken ITC. हाँ, अगर मुझे पहले से ही पता था, ये भी एक चीज याद रखना, अगर मैं आईटीसी का चैप्टर पढ़ाऊंगी, आईटीसी के चैप्टर में आपको ये पढ़ाऊंगी कि गिफ्ट देने के लिए अगर मैं कुछ भी खरीदती हूँ, बाइंग और डिस्ट्रीब्यूटिंग एज फ्री सैंपल, तो it is a block credit. अगर मुझे पहले से ही पता है ये नया प्रोडक्ट है और नए प्रोडक्ट के लिए मुझे आ, ये सैंपल करके देना है, तो सैंपल करके देना है तो फ्री में देना है, तो पहले से ही इसको ब्लॉक क्रेडिट है, तो आपने आईटीसी लेना ही नहीं चाहिए। फिर आप उसको फ्री सैंपल दो तो हमको प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब मैं लेती, खरीदते वक्त मेरा मन में ऐसा नहीं था कि फ्री सैंपल करके देना है, मैंने खरीद लिया, मैंने gst पे किया, आईटीसी ले लिया और उसके बाद चमेली शॉप में आती है, फिर मेरा मन करता है कि उसको गिफ्ट दे दूँ, या फिर ये पता चलता है चलो ये फ्री सैंपल करके डिस्ट्रीब्यूट करो, ये प्रोडक्ट इतना बिक नहीं रहा है तो मुझे फ्री सैंपल देना है। अब because you have taken ITC, now this will be treated as supply under schedule 1. So इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है कि you are doing disposal of business asset, but there is सबसे important condition, you have already claimed ITC and then it will be treated as supply. And भले इस पे कंसिडरेशन ना हो, इसकी जो भी मार्केट प्राइस हो गई उसके ऊपर इसका वैल्यूएशन हमें इंटर में नहीं है, तो ये बेसिकली सप्लाई माना जाएगा। अब related person and deemed distinct person. Hmm deemed distinct person में अगर आपके दो रजिस्ट्रेशन नंबर है, gst नंबर, अगर आप स्टेट के अंदर हो तो आपके पास ऑप्शन रहता है आपको एक नंबर चाहिए या अलग नंबर चाहिए। अगर मेरे दो बिजनेसेस है within the same state, I can choose one number और I can take two numbers, the option is on me. But if I have branches in two different states, then it is mandatory for me to obtain separate registration. Moment you obtain separate registration within the same state और outside the state, it will be treated as, you will be treated as deemed distinct person. अगर इन डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन के बीच में स्टॉक ट्रांसफर होता है, कोई भी चीज का ट्रांसफर होता है बिना कंसिडरेशन के, उसके ऊपर gst लगाया जाएगा, it will be treated as supply. तो इसमें कोई डबल टैक्सेशन नहीं होता है। मैं सेल कर रही हूँ, मतलब मैं सेंड कर रही हूँ, मैं gst कलेक्ट करके गवर्नमेंट को पे करूंगी, जो स्टॉक ले रहा है उसके लिए परचेज होगा वो gst का सेट ऑफ लेगा, तो वैसे भी it is one and the same, तो इसमें प्रॉब्लम नहीं। यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट होता है रिलेटेड पर्सन। रिलेटेड पर्सन की डेफिनेशन यहाँ पे बहुत रेस्ट्रिक्टेड है। रिलेटेड पर्सन की जो डेफिनेशन है, इट इज आपके एक दूसरे के बिजनेस में इक्विटी शेयर होल्डिंग है, आप एक दूसरे के बिजनेस में कंट्रोल कर रहे हो, होल्डिंग सब्सिडरी कंपनी है, एक थर्ड व्यक्ति आपको दोनों को साथ में कंट्रोल कर रहा है, then you are treated as a related person. और अगर इंडिविजुअल का बात करें तो ये रिलेटेड पर्सन की डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। तुरंत आपने आपके रामबाण ओपन रखना चाहिए या रिलेटेड पर्सन की डेफिनेशन नहीं।
अब क्लियर है? क्लियर है?
मैम एक सेकेंड
हाँ क्लियर है, नाउ क्लियर है, आता फाइन है, नाउ क्लियर पक्का? नहीं, काफी देर, अ, लैग तो था, ठीक है। तो आई वाज टेलिंग यू, जिन्होंने मिस किया होगा तो रिलेटेड पर्सन की डेफिनेशन आपने बिल्कुल पढ़ लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Yes, so you have to read the definition of related person. अब यहाँ पे एपीआई, अ, एपीआई क्या होता है? Agent and principal. Agent and principal को क्या, uh, ये भी एक agent, principal to agent and agent to principal. आप, अ, एजेंट के बिहाफ, प्रिंसिपल के बिहाफ पे गुड्स बेचते हो। Now it's very important whether you will be treated as agent if you enter the supply chain. आपको याद आ रहा है क्या? अगर आप सप्लाई चेन एंटर करते हो, अगर आप इनवॉइसिंग अपने नाम का बनाते हो, अ, प्रिंसिपल, अ, जब कस्टमर को सेलिंग करते हो, आप आपके नाम का इनवॉइस बनाओगे, that means you are entering the supply chain. And if you enter Uh, the supply chain, yes, I will tell you. And if you enter the supply chain, it will be treated as uh, supply chain आप एंटर करो, आपके नाम पे इनवॉइस डालोगे तो आपको शेड्यूल 1 वाला एजेंट माना जाएगा। और अगर आप शेड्यूल 1 वाले एजेंट बन गए तो प्रिंसिपल और एजेंट के बीच में भले ही कंसिडरेशन ना हो, उसको फिर भी सप्लाई माना जाएगा। It's a simple thing like a stock transfer. Principal अपना स्टॉक एजेंट को देता है और बोलता है you sell it on my behalf. तो भले ही मैं एजेंट से पैसे नहीं लूंगी, फिर भी इसको सप्लाई मान के प्रिंसिपल को gst पे करना पड़ेगा, उसको अपना सेल दिखाना पड़ेगा, एजेंट को इसको परचेज दिखाना पड़ेगा। तो एक बिल जाएगा प्रिंसिपल टू एजेंट, दूसरा बिल जाएगा एजेंट टू कस्टमर। ओके, दूसरा बिल जाएगा एजेंट टू कस्टमर। समझ में आ रहा है क्या? यस। उसके आगे क्या हो रहा है? ओके, अच्छा, इस एजेंट में आता है डेल क्रेडरे एजेंट भी आता है। कौन सा एजेंट आता है? डेल क्रेडरे एजेंट। अब डेल क्रेडरे एजेंट क्या होता है? मैं रामबाण से जाऊँ क्या, एक फ्लो में आएगा फिर, बिकॉज ये चार्ट्स ऊपर नीचे ऊपर नीचे होगा ना, फिर मैं डीसीए ढूंढूंगी, फिर यहाँ ढूंढूंगी, तो रामबाण में वो सीक्वेंस में चला जाएगा।
मैम रामानंद
ठीक है, तो मैं रामबाण से लेती हूँ। बीच में कहीं लगेगा समअप करने के लिए चार्ट देखना होगा तो यहाँ पे आ जाएंगे। You can keep both open, मतलब, फास्ट हो रही है क्या रिवीजन? बहुत
नहीं।
नहीं मैम,
स्लो चल रहा है। <laughs> ओके, कुछ चीजें वहां से अच्छी है, कुछ चीजें यहाँ से अच्छी है। ठीक है, चलो। हाँ, अब एजेंट एंड प्रिंसिपल की बात हो रही थी, राइट? एपी, यस। तो एजेंट एंड प्रिंसिपल में हमने बोला है कि अगर agent enters the supply chain then it is going to be treated as supply. अब एजेंट के इसमें आगे बात आती है एक डेलक्रेड्रे एजेंट की। Yes, agent enters the supply chain and he issues an invoice of his own, then he will be covered in Schedule 1 and therefore any transfer of goods between the agents and principal will be treated as supply, भले ही उसमें consideration ना हो, करेक्ट। अब उसमें आता है डीसीए। अब डीसीए में ये दो इंपॉर्टेंट बातें होती है। डेलक्रेडरे एजेंट ऐसा क्या अलग एजेंट होता है? वो एजेंट ऐसा होता है कि वो अपने प्रिंसिपल को प्रॉमिस करता है, ही promises the principal that look I will help you recover the money, आपके बैड डेट्स नहीं होंगे, मैं आपको पैसे दे दूंगा। सो जो डीसीए होता है वो तो कभी-कभी खुद ही पहले पैसे भी दे देता है। अब डीसीए देखो कैसा वाला एजेंट है, if he is entering, if he is again entering the supply chain then वो प्रॉपर एजेंट माना जाएगा। अब क्या होगा, अब जब वो पहले इनवॉइस बनाएगा सप्लाई ऑफ गुड्स का, पहला इनवॉइस बनेगा फ्रॉम प्रिंसिपल टू एजेंट, ये बनेगा 1 लाख का। फिर एजेंट कस्टमर को बनाएगा, वो 1 लाख का बनाएगा, प्लस वो एजेंट उसमें 10,000 का इंटरेस्ट लेगा। क्यों? क्योंकि, अ, एजेंट ने अप-, अ, पहले ही प्रिंसिपल को पेमेंट कर दिया है, तो वो ये इंटरेस्ट किससे रिकवर करेगा? कस्टमर से। क्योंकि अभी invoice G plus I interest का बन रहा है, यहाँ मेन मुद्दा किसका है? गुड्स का है, तो ये कॉम्पोजिट सप्लाई माना जाता है, इसलिए पूरे 1,10,000 पे gst अप्लाई होगा, इसलिए पूरे 1,10,000 पे gst अप्लाई होगा। समझ में आ गया क्या? क्योंकि this becomes a composite supply, क्योंकि मुद्दा किसका चल रहा है? गुड्स का चल रहा है, क्योंकि मुद्दा किसका चल रहा है? गुड्स का। लेकिन अगर एजेंट बोलता है प्रिंसिपल को नहीं नहीं नहीं, आप ही डायरेक्टली कस्टमर को बिलिंग कर दो, मैं नहीं सप्लाई चेन एंटर कर रहा हूँ, principal I will help you find a customer, I will sell the goods also, मैं पूरा काम करके दूंगा, लेकिन आप बिलिंग किसको करना? डायरेक्टली कस्टमर को करना। तो अगर डायरेक्टली एक ही बिल प्रिंसिपल टू, um, कस्टमर एक ही बिल बनता है, तो यहाँ पे क्या होगा, डायरेक्टली 1 लाख का ही बनेगा, वो गुड्स पे तो लग ही जाएगा, बट एजेंट क्या करेगा, अलग से बिल बनाएगा। अब जब एजेंट अलग से बिल बनाएगा और अपना इंटरेस्ट 10,000 का कस्टमर से रिकवर करेगा, अब ये प्योरली इंटरेस्ट हो गया। And giving on loans, loans advances और उस पर इंटरेस्ट लेना, ये एक एग्जाम्प्ट सर्विस होता है। ये कौन सा सर्विस होता है? एग्जाम्प्ट सर्विस होता है। तो बेटा यहाँ पे इस कस्टमर को इस 10,000 पे फिर gst नहीं लगेगा। अब ये कॉम्पोजिट है ही नहीं, क्योंकि एजेंट गुड्स का बिल नहीं रेस कर रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट का बिल रेस कर रहा है। समझ में आ गया क्या सबको? यस। अब इंपोर्टेशन ऑफ सर्विस, अब देखना इंपोर्टेशन ऑफ सर्विस में मैंने हमेशा आपको बोला है एजेंट को और इसको, अ, आई को बी या सी किसी एक का साथ जरूरी है। यहाँ किसने साथ छोड़ दिया? सी ने, क्योंकि ये शेड्यूल 1 है। शेड्यूल 1 मतलब बिना कंसिडरेशन के, बिना कंसिडरेशन हम बात कर रहे हैं बार ए पी आई की। अब जब आई की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे समझेंगे आप, रिलेटेड पर्सन से आपने करना चाहिए और यहाँ बी होना जरूरी है। So this should be in the course of business and it should be only from a related person. And importation, sorry, importation must be from a related person. Related person की definition is same that we just saw. It is yourself, your spouse, your children, and नीचे दिया है brother, sister, parents, grandparents only if they are financially dependent on you. तो यहाँ पे आपको इंपोर्टेशन का जब भी, भी क्वेश्चन आएगा कंफ्यूज मत होना। सबसे पहले आप देखना इंपोर्टेशन में सी है या सी नहीं है। अगर इंपोर्टेशन में सी मिसिंग है देन अप्लाई शेड्यूल वन। और शेड्यूल वन क्या बोलता है, सी क्रॉस हो गया तो बी होना जरूरी है, रिलेटेड पर्सन भी होना जरूरी है। अगर आप इंपोर्टेशन की बात कर रहे हो और इंपोर्टेशन में सी है तो आइदर बी हो सकता है या बी नहीं हो सकता है। दिस इज सेवन वन बी ऐसा है। और ये वाला है दिस इज शेड्यूल वन में। तो आपने हमेशा importation of service, importation of goods तो gst में कवर नहीं होता, इंपोर्टेशन ऑफ गुड्स कस्टम में कवर होता है। इंपोर्टेशन ऑफ गुड्स के ऊपर आपको लगता है बीसीडी प्लस आईजीएसटी, वो जो आईजीएसटी लगता है उसके ऊपर आपको ऑफकोर्स सेट ऑफ मिलता है। ये सही है क्या? तो ये कौन सा हो गया, इंपोर्टेशन बिना कंसिडरेशन के, लेकिन बी होना चाहिए और सी तो नहीं है, बी होना चाहिए और रिलेटेड पर्सन से होना चाहिए, करेक्ट। अब ये हमारा शेड्यूल वन हो गया। शेड्यूल टू मैं यहाँ से नहीं पढ़ूंगी, शेड्यूल टू मैं चार्ट से ही पढ़ूंगी, क्योंकि शेड्यूल टू में सिंपल सी एक लिस्ट दी है मुझे, फटाफट चार्ट नंबर बोलेंगे आप। शेड्यूल टू क्या बोलता है, अगर एक बार सप्लाई है, एक बार सप्लाई है तो उसको क्या माना जाएगा? If once it is a supply, एक बार रिलेटेड पर्सन में बस सेकंड पॉइंट में डिपेंडेंट चाहिए, दोनों में नहीं चाहिए, दोनों में नहीं चाहिए। हाँ, स्पाउस और चिल्ड्रन के आगे डिपेंडेंट वर्ड नहीं है, पेरेंट्स ब्रदर सिस्टर के वहां है। डिपेंडेंट वर्ड सिर्फ पेरेंट्स ब्रदर और सिस्टर के वहां है, ठीक है। हाँ, आगे जाएंगे और हम समझ के लेंगे, आगे जाएंगे और समझ के लेंगे। अच्छा, शेड्यूल टू क्या बोलता है? शेड्यूल टू बोलता है कि कौन सी चीजें, शेड्यूल टू बोलता है कि कौन सी चीजें ये होती है। हाँ, now let us understand schedule two, clear. What is the page number? 2.8 here.
प्लेन लगाना बैकग्राउंड। हाँ, म्हणजे माझा शर्ट पण असा असा है ना। हाँ प्लेन ठीक चालेल। चलो will start live. Okay, let's start guys. Anyways we had to shift the classroom, तो लैग हो रहा था तो we have shifted the classroom, तो यहाँ से अभी स्टार्ट करेंगे। तो let's continue. First I was teaching you right now schedule 2। Schedule 2 क्या बोलता है, अगर एक बार सप्लाई हो गया, अगर क्या हो गया बेटा, एक बार सप्लाई हो गया, it will be either supply of G और it will be supply of S, it can't be both. अब एक गुड्स की कैटेगरी में बहुत कम है, सबसे ज्यादा कहाँ है, सप्लाई सर्विस की कैटेगरी में। तो मैं आपको पहले गुड्स वाले बता देती हूँ। If there is transfer, चलो फटाफट फटाफट लेट्स गेट गोइंग नाउ। अगर there is transfer of title of goods, अगर transfer of title of goods होता है तो इसको सप्लाई ऑफ गुड्स माना जाता है। अच्छा, टाइटल आज ट्रांसफर हो या फ्यूचर डेट, फ्यूचर डेट मतलब दो केसेस, मतलब हायर परचेज सिस्टम हो सकता है, goods sold on approval basis हो सकता है, it is also called as sale और रिटर्न बेसिस, इसको भी गुड्स ही माना जाएगा क्योंकि हो तो रहा है ट्रांसफर ऑफ टाइटल, क्या सेल हो रहा है, ट्रांसफर ऑफ टाइटल ही हो रहा है। उसके बाद सेल ऑन रिटर्न बेसिस, उसके बाद क्या है, sale on return basis, approval basis, ये तो हो ही गया। डिस्पोजल ऑफ बिजनेस असेट्स, अगर मोटा भाई ने जैसे चमेली को डोनेशन दे दिया, ये कपड़े फ्री में दे दिए या उन्होंने लैपटॉप डोनेट किया, तो फाइनली दे तो गुड्स ही रहे ना, so it is supply of G. Disposal of business assets would be treated as supply of G. अच्छा, परमानेंट डिस्पोजल की बात हो रही है, टेम्पररी डिस्पोजल का मतलब होता है यूज करने के लिए, परमानेंट डिस्पोजल का मतलब होता है सेल कर दिया, राइट। इसके आगे लेट अस अंडरस्टैंड Saloni, I will tell you when to ask the doubts. क्या होता है, this is a, let me finish the concept and then you ask. मुझे पूरा चैप्टर करने दो फिर डाउट पूछो, क्योंकि क्या होता है मेरा एक फ्लो है, मैं बहुत फास्ट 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 पढ़ा रही हूँ, तो अगर आप बीच में बात करोगे तो क्या हो जाएगा, मेरा फ्लो डिस्टर्ब हो जाएगा। Yes, so please ask me doubts when I say supply is over, now ask your doubts. Yes, तो अब सुनो, disposal of business assets हो गया, stock in hand. हाँ, stock in hand during the closing of business और cancellation of registration. अब समझ के लो, अगर मैं रजिस्ट्रेशन कैंसिल करती हूँ, इसीलिए पता है मुझे वो फॉर्म भरना पड़ता है GSTR 10 cancellation वाला। क्यों? क्योंकि जब मुझे डिटेल्स ऑफ स्टॉक देने पड़ते हैं, क्योंकि ये पता है वो आईटीसी में ये स्पेशल केस आता है जहाँ पे आप टैक्स पेइंग मोड से नॉन टैक्स पेइंग मोड में जा रहे हो, तो आपका आईटीसी रिवर्स होता है। Yes, so stock in hand during the closing of business it is treated as deemed supply और इसको सप्लाई ऑफ जी माना जाएगा, है ना। उसके बाद होता है स्टॉक, ये जो भी स्टॉक है आपका उसको सप्लाई ऑफ गुड्स माना जाएगा। अब permanent transfer of intellectual property rights, अगर मैं कोई भी आईपीआर यूज करने के लिए देती हूँ तो वो रेंटिंग होता है, बट अगर मैं परमानेंट ट्रांसफर करती हूँ तो इसको सप्लाई ऑफ गुड्स माना जाता है। रेडीमेड सॉफ्टवेयर बना के लेना है supply of goods, but software tailor made करवा के लेना है सप्लाई ऑफ सर्विस, करेक्ट। अब let us understand supply of services. Supply of services में पहले होता है sale of undivided share. If you remember I always give you the example of Jay and Veeru. तो अगर जेसीबी है और दोनों ओनर है तो if I want to sell my share, मुझे अभी पैसे की जरूरत है तो I will sell my share to somebody. So this is selling the share in the title of the goods, so this is treated as supply of service, इसको सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाता है। दूसरा होता है राइट टू यूज। हमेशा याद रखना, लीजिंग, रेंटिंग, लीज पे देना, रेंट पे देना, इसको राइट टू यूज करना, टेम्पररी यूज करना, इसको हमेशा सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाता है। तो right to use, lease, rental of land, land rent पे देना, लैंड या बिल्डिंग सेल करना, सेल नहीं करना, सॉरी, रेंट पे देना, जॉब वर्क या प्रोसेस या treatment of goods of other person, आप दूसरे व्यक्ति के गुड्स ले रहे हो उस पर प्रिंटिंग करके वापस दे रहे हो, this is supply of service. तो आप शर्ट का कपड़ा ले रहे हो उस पर शर्ट स्टिच करके दे रहे हो, तो this is supply of service. फिर use of business asset for private purpose, मान के चलो कि डायरेक्टर ने कंपनी का जनरेटर लेके गया, कंपनी की कार यूज करी, तो this will be treated as use of company's asset, so this is supply of service माना जाएगा। इसको क्या माना जाएगा, सप्लाई ऑफ सर्विस। उसके बाद renting of land, renting of building, renting of other immovable property like telecom license, telecom sorry telecom towers, telecom towers rent पे दिया तो इसको भी सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा, करेक्ट। टैली का licence, lease, licence, rental, this is all supply of a service. Yes, sale of immovable property. Now immovable property का वो चार्ट है, मैं आपको दिखा दूंगी। अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी में दो पार्ट्स होते हैं, इमूवेबल प्रॉपर्टी शेड्यूल 3 में भी आता है और इमूवेबल प्रॉपर्टी शेड्यूल 2 में भी आता है। अगर सेल ऑफ लैंड आपको जो कंसिडरेशन है कंप्लीशन से पहले मिला तो इसको सप्लाई माना जाएगा, लेकिन अगर आपको ये पैसे, पूरे पैसे, टोटल पैसे कब मिले, कंप्लीशन के बाद मिले, तो फिर इसको सप्लाई माना नहीं जाएगा। In fact then such kind of building will be covered in schedule 3, and वो शेड्यूल 3 में कवर हो गई तो it is neither supply of G nor supply of S. अच्छा, लैंड तो किसी भी हालत में gst नहीं आएगा। ये बिल्डिंग की बात हो रही है बिफोर कंप्लीशन आफ्टर कंप्लीशन, ये बिल्डिंग की बात हो रही है बिफोर एंड आफ्टर कंप्लीशन, उसमें बिल्डिंग वाला कौन सा चार्ट है? हाँ इधर है, इधर है, इधर है, इधर है। हाँ, तो अगर हम, ये हमेशा किसकी बात हो रही है, सेल ऑफ लैंड की बात हो ही नहीं रही है। सेल ऑफ लैंड पे कभी भी gst नहीं लगेगा। अगर लैंड सेल किया तो इस पे कभी भी gst नहीं लगेगा। और अगर मैंने बिल्डिंग और फ्लैट सेल करी तो ये देखना है पैसे कब मिले, कंप्लीशन के पैसे मिले तो ये सप्लाई माना जाएगा और सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा, और कंप्लीशन के बाद पैसे मिले तो ये सप्लाई ही माना नहीं जाएगा। और what is completion? Completion is a completion certificate obtained from the respective authority और the first occupancy whichever is earlier, whichever is earlier, correct. तो ये हो गया सेल ऑफ बिल्डिंग, यहाँ पे मैंने कवर कर ही दिया इसी के साथ। अब मैं कंटिन्यू करूंगी आगे का शेड्यूल 2। अब मैं कंटिन्यू कर रही हूँ आगे का शेड्यूल 2। What's the chart number 2.8? Okay, here आगे का शेड्यूल 2 में here I am. Now liquidated, हाँ ये important, commitment charges, non compete fees and liquidated damages. ये लिक्विडेटेड डैमेजेस से रिलेटेड कुछ सीबीआईसी के सर्कुलर्स है, वो लास्ट टाइम की अमेंडमेंट वाले सर्कुलर्स है, तो वो वाला हमें बिल्कुल करना ही चाहिए, मतलब वी मस्ट डू दैट, वो मैं आपको करवाऊंगी। कमिटमेंट चार्जेस, बैंक को आपने प्रॉमिस किया मैं आपसे लोन लूंगा, लेकिन आप लोन नहीं लेते हो तो उसको हम क्या बोलते हैं, कमिटमेंट चार्जेस। तो ये जो कमिटमेंट चार्जेस होते हैं उसके ऊपर gst होता है और इसको सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाता है। Then there is non compete fees. Non compete fees मतलब ऐसी फीस आप किसी को देते हो कि आप मुझसे कम्पीट मत करना, उसके लिए उसको पैसे देते हो, ये नॉन कम्पीट फीस हम पीजीबीपी में बिजनेस इनकम मानते हैं और इस नॉन कम्पीट फीस पे gst भी लगाया जाएगा। इस नॉन कम्पीट फीस को सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा। अब टीडीएस की भी बात कर दूं तो नॉन कम्पीट फीस पे 10% TDS should be deducted under 194 J। तो नॉन कम्पीट फीस में आपको सारे एंगल से बता दी। नॉन कम्पीट फीस आपको जब मिलती है it is supply of service. आप अग्री करते हो कि मैं कुछ नहीं करूंगा, I will not do business in your building and for that you give me 50 lakhs. So कुछ नहीं करना ये भी इंपॉर्टेंट होता है, तो इसको सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा। जैसे लिक्विडेटेड डैमेजेस और पेनल्टी, लेकिन कुछ चीज़ों को सप्लाई ऑफ सर्विस नहीं मानेंगे, भले पेनल्टी लिक्विडेटेड डैमेजेस चार्जेस लगे। जैसे पुलिस वाले ने पीकेडी को पकड़ लिया नो एंट्री से आते वक्त, तो मैंने अगर उसको जो भी पैसे दिए, भले वो पेनल्टी या लिक्विडेटेड डैमेजेस हो, उसको सप्लाई माना नहीं जाएगा। <clears throat> वो डिटेल में मैं आपको कवर करा दूंगी।
आगे सेल ऑफ फूड, आप रेस्टोरेंट में खाना सेल करोगे या कोल्ड ड्रिंक सेल करोगे तो वहां पे उसको सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा और सर्विस वाला gst लगेगा। इससे सबसे बेस्ट एग्जांपल होता है आइसक्रीम पे जनरली gst का रेट बहुत हाई होता है और कोल्ड ड्रिंक पे भी gst का रेट लगभग 28% होता है। लेकिन जब आप रेस्टोरेंट वाला कोल्ड ड्रिंक खरीदेगा वो सब उसके लिए गुड्स होंगे, बट रेस्टोरेंट वाला जब कोल्ड ड्रिंक बेचेगा it will be treated as supply of service, तो उसको सर्विस वाला जो रेट है 18% या रेस्टोरेंट के जो अलग अलग रेट्स होते हैं 5% कॉम्पोजिशन वाला होता है कभी कभी, तो वो रेट अप्लाई हो जाएगा। अब टेम्परेरी ट्रांसफर ऑफ आईपीआर, मतलब आप आईपीआर क्या कर रहे हो, रेंटिंग ऑफ आईपीआर हो रहा है। क्या हो रहा है, रेंटिंग ऑफ आईपीआर। उसके बाद क्या हो रहा है, designing of software and customise software बना के ले रहे हो, this is supply of service. उसके बाद licence to use a software, क्या हो रहा है, licence to use a software. So licence to use a software, this is also treated as supply of service. अब इससे रिलेटेड हमारे रामबाण में कुछ क्लैरिफिकेशन है, हम पहले वो कर लेंगे। तो यहाँ पे क्वेश्चंस आते हैं। अच्छा, ऐसा मैं और एक चीज आपको बता दूं, हायर परचेज पे सेल किया तो पता है आपको क्या होता है, हायर परचेज पे सेल किया तो टाइटल फ्यूचर में जाता है लेकिन पोजेशन आज ही जाता है, but it is supply of goods ही है। और सेल करते हैं तो टाइटल भी आज ट्रांसफर होता है, पोजेशन भी आज जाता है, इसको सेल मानते हैं। हायर परचेज में title is transferred at a future date. अब मैं अगर सर्विस बोलूं, मैंने आपको यूज करने के लिए दिया तो पोजेशन दे देती हूं मैं आपको, मैंने जेसीबी रेंट पे दिया तो मैं आपको पोजेशन देती हूँ, लेकिन मैं जेसीबी का टाइटल ट्रांसफर नहीं करती, तो टाइटल ट्रांसफर नहीं होता लेकिन पोजेशन हो जाता है, इसको सप्लाई ऑफ सर्विस बोलते हैं। हाँ, इस टाइप का एक क्वेश्चन मॉडल के पीछे था, हमारे बुक्स में भी है, तो इसके लिए I just thought I will discuss that. अब ये जो क्लैरिफिकेशन है, मैं थोड़े से क्लैरिफिकेशन डिस्कस करूंगी। ये अब क्लैरिफिकेशन इसके बारे में कि sometimes not to do something, to refrain from something, and when you get money, now some of this will be treated as supply but some of it can't be treated as supply. Ma'am how do we decide? I tell you one thing, क्या हो रहा है यहाँ, दो व्यक्ति है, यहाँ क्या इन्वॉल्व है, दो लोग इन्वॉल्व है, so there are two people involve, और ये दो दो लोग इन्वॉल्व है, इनके बीच में एक जन क्या दे रहा है कुछ, अरे so one person is giving what, see this one person is giving what, he is either giving him some services or he is saying not to do something, that I will refrain from doing something, and this other person is giving consideration. But just because there is consideration, there should be supply and there should be GST, ऐसा जरूरी नहीं है। यहाँ पे सबसे important part होता है contractual obligation. क्या आपके दोनों के बीच में contract बना है क्या? So is there a contractual obligation? So contract होना भी बहुत जरूरी है। एक आपको either service मिल रहा है, पैसे मिल रहे हैं, सॉरी आपको गुड्स मिल रहे हैं, सर्विसेज मिल रहे हैं, या नॉट टू डू समथिंग, कोई रिफ्रेन भी कर रहा है, लेकिन कंसिडरेशन uh, भी है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ क्या होना चाहिए, कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशन। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे Agreement to obligation to refrain, हाँ मतलब यहाँ पे देखो non compete agreements, non compete agreement बिल्कुल हम बकायदा एक कॉन्ट्रैक्ट बनाते हैं कि आप आके मेरे साथ कम्पीट नहीं करोगे, तीन साल तक कम्पीट नहीं करोगे, प्रेस्टीज पॉइंट पे आके आप क्लासेस नहीं लोगे, या मैं इस टाइप का कुछ अगर किसी के साथ नॉन कम्पीट अग्रीमेंट करती हूँ then it will be treated as a supply and it will be liable for GST. या शॉपकीपर जो है एक कोई, अ, हॉकर है, जैसे दाबेली का स्टॉल है या कुछ उस, अ, हॉकर दाबेली वाला है, तो वो उसका फुटपाथ यूज कर रहा है, वो थोड़ा सा इनकन्वीनियंस तो कॉज हो ही रहा है क्योंकि उसके कस्टमर्स अंदर आ नहीं पा रहे, बट ऐसे नहीं कोई बात नहीं, साइड में काफी जगह है, I am allowing that hawker to use the footpath, but I say that you have, you will have to give me five thousand every month. So here हम बाकायदा कॉन्ट्रैक्ट बना रहे हैं कि भाई तू आ जा, मेरा फुटपाथ यूज कर दे और मुझे पाँच हज़ार दे दे। So there is a contractual obligation and hence this five thousand that I get will be liable for GST. उसी के तरीके से एक ये होता है कि आप agree to do an obligation, जैसे कि हाँ ये इंपॉर्टेंट बहुत एक होता है कि टॉलरेट करना, जैसे वो शॉपकीपर है उस हॉकर को टॉलरेट कर रहा है, इसके लिए वो पैसे ले रहा है, ठीक है, to tolerate, that is also very important. I am tolerating your non performance, इसलिए हम पेनल्टी लेते कभी कभी, ठीक है। अब देखो इंडस्ट्री बाजू में कोई सोसाइटी है, सोसाइटी वाले बोलते हैं कि यार तुम, अ, बहुत तुम्हारा केमिकल वेस्ट जा रहा है, तुम एडिशनल, अ, पोल्यूशन कंट्रोल कर दो सो that पानी एकदम क्लियर और साफ हो जाएगा। तो ये इंडस्ट्री को ऑब्लिगेशन नहीं है, वो बोलता है एज पर इंडस्ट्री नॉर्म जो है मैं कर रहा हूँ, आपको एडिशनल चाहिए तो मैं आपसे पैसे लूंगा। तो सोसाइटी बोलते ले यार पैसे, हमको हेल्दी रहना है। तो ये जो पैसे एक्स्ट्रा लिए जाएंगे ये कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है और इसको gst माना जाएगा। अब ऐसे कुछ कुछ चीजें जहां पे कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता है, सो दो पार्टीज के बीच में either they do something, are they tolerating, और ये रिफ्रेन, रिफ्रेन मतलब not to do, either do something not to do और टॉलरेट। इसके लिए अगर पैसे आ रहे हैं और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है दैट क्या होना चाहिए, कॉन्ट्रैक्ट होना जरूरी है। अब देखना, अ, इसमें क्या होता है, कंसिडरेशन, ये तीन चीजें। अभी सबसे इसमें एग्जाम्पल अगर मैं आपको दूं, यहाँ पे मार्किंग किया हुआ है, हाँ, तो अगर सबसे इंपॉर्टेंट मैं आपको ये एग्जाम्पल्स दूं, यहाँ पे ये वाला होता है पीकेडी एंड पुलिस वाला। अगर पीकेडी और पुलिस वाला के बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, हाँ पीकेडी को चार्ज क्यों लगा, because I did not, I broke the rule and इसलिए मुझे पैसे देने पड़े, तो मैंने पैसे दिए, पैसे भी है और मैंने रूल ब्रेक किया इसके लिए पैसे लगे, लेकिन फिर भी इस पे gst नहीं लगेगा। रीजन बीइंग यहाँ पे कोई कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशन नहीं है, there is no contractual obligation. मैंने और पुलिस वाले ने एग्रीमेंट नहीं बनाया कि सात बजकर दस मिनट पे आप आएंगे और यहाँ से नो एंट्री में जाएंगे, दिन में तीन बार गई तो आपको इतना इतना पेनल्टी लगेगा, ऐसा कुछ भी हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। So there are certain thing जिस पे gst लगेगा और जिस पे gst नहीं लगेगा। You must revise this, you must go through it, because generally we have observe that, um, ICAI likes to ask this clarifications होते हैं ना, उस पर भी उनको सवाल पूछना पसंद आता है। अब क्लैरिफिकेशन में यहाँ पे बोला है लिक्विडेटेड डैमेजेस, अब यहाँ पे कब उसको कंसिडरेशन मानेंगे और कब उसको कंसिडरेशन नहीं मानेंगे। तो यहाँ पे क्या बोला है, payments that constitute as consideration, okay, और payments that do not constitute as consideration. तो कौन सी चीजें कंसिडरेशन नहीं है? अगर रेंट फॉर शॉप है, आपको पता है आप डिपॉजिट देते हो, आप डिपॉजिट देते हो इसलिए देते हो कि यार तुम मेरी शॉप डैमेज कर लोगे तो उस डिपॉजिट आई विल एडजस्ट ना। डिपॉजिट एडजस्ट रेंट के अगेंस्ट नहीं हो रहा है, डिपॉजिट एडजस्ट डैमेज के अगेंस्ट होता है। तो मैंने ऐसा नहीं बोला हाँ हाँ तू तो मेरी शॉप डैमेज कर ही दे, मैं तो डिपॉजिट लूंगा, चल एग्रीमेंट बनाते हैं, तू मेरा सोफा इतना खराब करना, दीवार इतनी खराब कर देना तो मैं तुमसे पंद्रह हजार ले सकूं, ऐसा एग्रीमेंट बन रहा है क्या? नहीं, ये तुमने डैमेज किया एज अ पनिशमेंट तुमको दे रहे हैं। हम नहीं चाहते कि हम पैसे लेके आपको बोले कि हाँ मेरी दीवार खराब कर दो, that's not the intention. So this kind of deposit, अगर मैंने डिपॉजिट रेंट के अगेंस्ट एडजस्ट किया, आपका रेंट पेंडिंग है एक महीने का, आपने दिया नहीं, तो I said I adjust from deposit, then I am adjusting it towards rent, then this is liable for GST. But if your deposit is getting adjusted for damages done to the property, that will not be treated as a consideration. So similarly, penalty stipulated for a contract for delayed construction of the house. Builder ने बोल दिया हम आपको घर देंगे, रेरा में रूल होता है कि आपने जो अग्रीमेंट अग्री किया है उतने टाइम में घर देना चाहिए, अगर डिले हो गया तो बिल्डर पे क्या लगेगा, पेनल्टी। तो बिल्डर बोलता है जाने देना यार, पेनल्टी दे देते ना, एग्रीमेंट कर लेते, चलो तुम पेनल्टी लो और इसके बदले में तुम अग्री करो कि तुमको घर टाइम पे नहीं मिलेगा। यार वो कस्टमर रहने वाला आदमी बोलेगा I am not interested in that fifty thousand ten thousand penalty, I want my house in time. But ये एक पेनल्टी इसलिए लगा है कि बिल्डर ये हो जाए कि नहीं हमने ये घर टाइम पे देना चाहिए, तो इस पे gst नहीं लगता। Also forfeiture of earnest money, forfeiture of earnest money in case the seller, forfeiture of earnest money in case there's a breach of agreement to sell an immovable property to a local uh, local government or authority को अगर आप सेल कर रहे हो और earnest money deposit होता है, अगर वो आपका forfeit किया जाता है तो इस पे gst नहीं लगेगा। सबसे even another best example is cheque dishonour charges. मेरे एक लाख के चेक पे बेटा हजार रुपए का डिसऑनर चार्जेस लगता है। Do you think I will enter into an agreement? हाँ हाँ थाउजेंड रुपीज लग रहा है ना, लगने दे, now let's enter into an agreement for thousand rupees I enter into an agreement that you will not honour my cheque. I don't want that. I want my cheque to be honoured. That thousand is just as a punishment. समझ में आ रहा है? तो इस पे gst नहीं लगता क्योंकि कोई कॉन्ट्रेक्चुअल अग्रीमेंट नहीं है। यस, सो यहाँ कोई कॉन्ट्रेक्चुअल एग्रीमेंट नहीं है। अब कौन सी चीजों पे लेकिन लगेगा? अगर आपके कॉन्ट्रैक्ट में ना लेट पेमेंट, लाइक ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है टूर चार्जेस। टिकट लेते हैं ना हम, रेलवे का टिकट, टूर की टिकट, अगर हम हॉलीडे में होटल बुक करते हैं तो जो टूर ऑपरेटर होता है ना उसने सामने वाले होटल वाले को कुछ पैसे दिए होते हैं, तब जाके आपका रूम ब्लॉक होता है। तो इसलिए ये जो कैंसिलेशन चार्जेस होते हैं कि अगर आपने टूर कैंसिल किया, आपने पैसे दे दिए लेकिन आपकी बुकिंग आपने दस दिन पहले बोल दिया कि नहीं जा पा रहे, तो वहां पे आपका क्लॉज होता है कि ये पैसे रिफंड नहीं होंगे, तो उसने फोरफिट कर दिए पैसे। तो ये जो पैसे फोरफिट किए because he is tolerating, he is you had agreed to do it but now you are not doing, तो ये जो पैसे होंगे इस पे gst लगेगा और इसको सप्लाई माना जाएगा, तो इस पे gst लगेगा। और ये काफी लॉजिकल भी है क्योंकि हम बोलते हैं कि यार सामने वाले आगे मैंने उसको पेमेंट कर दिया होगा, मैंने ब्लॉक कर दिए होंगे, तो ये जो होता है ना कॉन्ट्रैक्ट फॉर पैकेजेस या पैसेंजर की tickets, contract for transport of passenger, tour का पैकेज होता है, या इमूवेबल प्रॉपर्टी हम बोलते हैं कि तुमने आ, ये एग्रीमेंट हम एंटर करते हैं for two years, we enter into a rent agreement for how much time, two years, और तुम <clears throat> दो साल खत्म होने से पहले ही बोल देते हो कि मुझे छोड़ना है प्रॉपर्टी, ऐसे no you can't, we have entered into lock in period, आपको कुछ भी हो जाए दो साल का रेंट तो देना ही पड़ेगा। तो ये दो साल का रेंट जो आएगा उस पर आपको gst भी देना पड़ेगा, गवर्नमेंट उस पर आपसे gst लेने वाली है, ठीक है। Ma'am security deposit paid with rent उस पर भी gst आएगा क्या? नहीं, सिक्योरिटी डिपॉजिट अभी बोला ना, इज इट कंसिडरेशन की डेफिनेशन में पड़ता है, अगर वो डिपॉजिट रिफंडेबल होता है तो gst नहीं आता है, लेकिन अगर वो डिपॉजिट रेंट के अगेंस्ट एडजस्ट होगा तो gst लगेगा, अगर वो डिपॉजिट डैमेजेस के अगेंस्ट एडजस्ट होगा तो gst नहीं, डैमेजेस के अगेंस्ट होगा तो नहीं लगेगा। मतलब मैं नहीं बोल रही हूँ, मैं चाहती हूँ क्या अरे डिपॉजिट है ना तेरा, चल हम एग्रीमेंट बनाते तो मेरी वॉल डिस्ट्रॉय कर दे, नहीं, हम ऐसा नहीं करेंगे। आगे हम्म ये आपको बोल दिया cheque dishonour charges and fine, ये पेनल्टी है for discouraging the act and it is not taxable. हमारा इंटेंशन हजार रुपए में gst लेने का नहीं है, मेरे दस लाखों का या लाखों का चेक है, I am not entering into any kind of agreement. उसके बाद ये डिसऑनर वाला पेनल्टी, इस पे gst नहीं लगेगा। Penalty impose for violation of law such as traffic laws, fine and penalties for mining department, कि आप बहुत ज्यादा माइनिंग कर रहे हो तो आपको दस हजार पेनल्टी, तो हम बोलते हैं यार गवर्नमेंट दस हजार ही ले रही है ना, चलो और माइनिंग कर लेते हैं, इट्स नॉट अ कॉन्ट्रैक्ट कि दस हजार पे करने से मुझे और परमिशन मिल गई, नहीं। ओके, ट्रैफिक रूल्स ब्रेक करना, गवर्नमेंट के माइनिंग रूल्स ब्रेक करना, उसके ऊपर आपको पेनल्टी लगी तो इस पे gst नहीं लगेगा। It is not a consideration, there is no agreement. सबसे इंपॉर्टेंट होता है can you enter into a contract like this. आप एग्जाम में दो मिनट सोचना, can for breaking a traffic rule हम एग्रीमेंट करते हैं क्या? नहीं, तो उसके ऊपर gst नहीं लगेगा, है ना। हम्म, उसके बाद लेट पेमेंट फीस, ये आ गया इलेक्ट्रिसिटी का। सो लेट पेमेंट फीस अगर इलेक्ट्रिसिटी के लिए है और उसके साथ लेट पेमेंट फीस है तो ये कॉम्पोजिट सप्लाई माना जाएगा। इलेक्ट्रिसिटी पे gst नहीं लगता तो इस लेट फीस पे भी gst नहीं लगेगा। लेकिन अगर आप गुड्स सेल कर रहे हो और गुड्स की डिलीवरी लेट हो गई, उसके साथ आपने लेट फी लगाई, तो बेटा then that is liable for GST. In fact we studied in TOS also कि ये एडिशनल फी जो आएगी उसके लिए TOS will be date of receipt of money, और ये जो एडिशनल फी होगी उसके लिए हमने वीओएस में भी देखा this additional fee should be added in the value of supply, तो हमने ये भी पढ़ा हुआ है। तो अगर गुड्स के लिए है तो of course it is a composite supply and it will be liable for GST. तो इलेक्ट्रिसिटी के लिए अगर आपको ये जो चार्जेस मिलते हैं, इलेक्ट्रिसिटी एग्जाम्प्ट होता है gst से, इसलिए एडिशनल चार्जेस, वेरिएबल फीस ये भी एग्जाम्प्ट ही होगा। कैंसिलेशन ये मैंने आपको बोल दिया, कैंसिलेशन जनरली होटल के लिए है, टूर के लिए है, ट्रैवल के लिए है, टिकट्स के लिए है, then it will be treated as a supply और इस पे gst बिल्कुल लगेगा। जो gst का रेट ट्रैवल वाले, अ, प्राइसिंग पे लगता, होटल का जो gst का रेट होगा वही gst का रेट आपके कैंसिलेशन चार्जेस के लिए भी अप्लाई करेगा। यस, रेलवे वही है, रेलवे के लिए भी टिकट लगेगा। Here are some of the things I had noted down फटाफट अंडरस्टैंडिंग के लिए। Damages for penalty, property damage किया तो no GST, penalty for delay in construction no GST, check dishonour no GST, penalty for breaking traffic rules no GST, penalty for violating mining rules no GST, damages paid for accident. हाँ, आपने रोड पे किसी का एक्सीडेंट हो गया तो आप, अ, बोलते हो यार सॉरी कार खराब हो गई तुम्हारी, तो उसको ठीक करने के लिए ये लो 15,000। इस पे gst का सवाल नहीं आता क्योंकि हमारे बीच में एग्रीमेंट नहीं था कि तुम मेरी गाड़ी पीछे से ऐसे बम्पर पे ठोकोगे और ऐसा हो जाएगा तो मुझे पैसे इतने देना, देयर वाज नो एग्रीमेंट, ऐसे ही हो गया वो। ओके, तो इसको कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा और इसके ऊपर gst नहीं आएगा, इसके ऊपर gst नहीं आएगा। समझ में आ गया क्या? अब following are taxable, payment of goods plus late fee, अभी बोला ये 15(2 में आता है और ये वैल्यू ऑफ सप्लाई के जैसे होता है और इसके ऊपर, अ, हमने सीखा है कि gst ऐड होता है। अगर, अ, गुड्स के लिए है और लेट फी है, वेरी इंपॉर्टेंट, किसका रेट लगेगा? गुड्स का रेट लगेगा। ऐसे ही आप ध्यान में रखना, अगर आप गुड्स बेच रहे हो, गुड्स पे gst का रेट 5% है और आप ट्रांसपोर्टेशन के चार्जेस भी ऐड कर रहे हो, क्वेश्चन जानबूझ के आपको कंफ्यूज करने के लिए देता है, ट्रांसपोर्टेशन का चार्जेस 12% है, गुड्स 1 लाख के है और ट्रांसपोर्टेशन 10,000 है। Now they will tell calculate GST, please understand it is a composite supply, पूरे 1,10,000 पे प्रिंसिपल सप्लाई का रेट अप्लाई होता है। This is a composite supply, then you should treat it as a principal supply का रेट लगता है। समझ में आ गया क्या? यस, तो डोंट मेक दैट मिस्टेक। तो पूरे 1,10,000 पे क्या gst का रेट लगेगा? 5%, एब्सोल्युटली। नाउ इलेक्ट्रिसिटी कॉम्पोजिट ये है तो ये एग्जाम्प्ट हो जाएगा। Cancellation charges of 2 tickets ये टैक्सेबल माना जाएगा। Prepayment charges by bank for prepayment of loan is taxable. Few things you will have to learn and go also, keep it in mind and go.
Now ticket charges are forfeited, railways taxable. Penalty for terminating lease, आप प्रॉपर्टी जल्दी छोड़ रहे हो लेकिन मैंने पेनल्टी लगाई है, हमारा अग्रीमेंट था, तो yes that is going to be taxable. And tour charges forfeited is also going to be taxable. समझ में आ गया क्या आपको? यस yes. अब इसमें और कुछ सर्कुलर्स है, पहले वो कवर करती हूँ और फिर आखिरी में बचेगा, अ, शेड्यूल 3 कवर करना और फिर एट ए और एट बी। तो another 20 minutes I will try and finish the chapter of supply, then फटाफट वीओएस कराती हूँ और उसके बाद मैं पहले आपके साथ आरटीपी सॉल्व करूंगी। तो थोड़ा सा प्रॉब्लम सॉल्विंग करना भी जरूरी है। Yes, now over here I will discuss some other circulars which ICAI generally likes to ask. Uh, these circulars I think मेरे चार्ट में एक जगह पे बहुत अच्छे से दिए हुए हैं, बट, uh, मैं यहाँ से भी करके ले लूँगी, ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको याद आ रहे कुछ circulars, you know buy one get one free, अगर आपको वो कोलगेट पेस्ट का एग्जाम्पल अगर याद होगा तो।
Three seven
रामबाण में सर्कुलर कहाँ है, या तुम कहाँ का बोल रहे हो मुझे पेज नंबर?
point one start.
चार्ट में एक ही जगह पे है क्या सारे?
हाँ,
तो ब्रेन मैपिंग से लेती हूँ।
टू पॉइंट वन
2 पॉइंट,
वन।
ये एग्जिस्टिंग इंटर की बैच होगी, आवाज कर रहे हैं दो लेक्चर्स के बीच में। हम्म, अब सुनो, हाँ ये इंपॉर्टेंट सर्कुलर्स है, जनरली यहाँ से वो सवाल पूछे जाते हैं। तो ये इस टाइप का जब आप डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन करते हो तो अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत ही आसान हो जाता है, अदरवाइज जो मॉड्यूल की लैंग्वेज है वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होती है। अब देखो buy one get one free, अगर मैं सिंगल कोलगेट पेस्ट बेचूंगी तो 100 रुपये में बेचूंगी, लेकिन मैं कभी-कभी buy one get one free promotion के लिए करती हूँ, तो मैं दो कोलगेट पेस्ट कितने में बेचूंगी, एक ही प्राइस पे 100 रुपीज़ पे बेचूंगी। अच्छा, let me tell you one thing, ये मैं आईटीसी एंगल से बताऊंगी, सब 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 एंगल से कवर करूंगी। सबसे पहले क्या इसको सप्लाई माना जाएगा? हाँ, I am this is this buy one get one free में एक वर्ड है, आपको याद ही रखना है, आपको लर्न हो गया रहेगा। It appears to be free but it is not free, it just appears to be free but it is not free. I am selling it for less price just to promote the goods. तो, अ, अ, दो goods are being sold at a price of 1। Now जो भी मैंने ये दो पेस्ट खरीदे होंगे तो उसके ऊपर मैंने आईटीसी पे किया होगा, अ, जो भी इनपुट टैक्स, तो क्या उसका आईटीसी मिलता है? Yes, ITC is available when buy one get one free goods are sold. तो मैं दो कोलगेट पे 100 रुपए के लिए बेचूंगी, वो मेरा सेल होगा, उस पर gst लगेगा, और जो भी मैंने ये कोलगेट पेस्ट खरीदे होंगे उसका जो भी इनपुट टैक्स है उसका आईटीसी मिलेगा। So buy one get one free पे आईटीसी मिलता है। It appears to be free but two products are sold at one price, as there is consideration it is treated as a supply. अब दूसरी बात होती है फ्री सैंपल एंड गिफ्ट्स, ये मैंने आपको बता दिया। Permanent disposal of business asset होता है ये। अगर आप, अ, खरीदते के टाइम आपको पता नहीं है कि आप फ्री सैंपल देने वाले हो तो आप खरीदते हो, उसका आईटीसी ले लेते हो, लेकिन आईटीसी लेने के बाद चमेली जैसे ही शॉप में आती है आप उसको दे देते हो गिफ्ट, तो this is disposal of business asset. या तो आप गिफ्ट कर रहे हो या तो फ्री सैंपल करके डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो, तो इस पे इसको डीम सप्लाई मान के आपको गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन अगर आपको खरीदने के टाइम ही पता है ये I am going to use it as free sample, and I'm going to distribute as gift, then it is a block credit under section 17(5 of the CGST Act. Then it is a block credit under section, uh, 17(5 of the CGST Act. उसके बाद ये दो ये इंस्टीट्यूट को बहुत ही पसंद आते हैं। अगर आप देखोगे this is an example between deemed distinct person. अगर आप ध्यान से देखते हो Uh, क्या हो, uh, यहाँ पे क्या हो रहा है, अगर ये वाला देखते हो सबसे पहले डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन में आप अगर डायग्राम में देखोगे ट्रक कितने वैल्यू का है, 20 लाख का है, गुड्स कितने वैल्यू का है, 2 लाख का है। ओहो, ये ट्रांसफर किसके बीच में हो रहा है, डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन के बीच में। ये शेड्यूल 1 में कवर होता है। शेड्यूल 1 में कवर होने की वजह से इसको सप्लाई माना जाता है, लेकिन डर इस बात का है वो खड़ूस पीओ जो होता है वो बोलेगा ओहो you will have to pay GST not on 2 lakhs but you will have to pay GST on 22 lakhs. But then we tell him no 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 no, there is a CBIC circular, it says the गाड़ी जो व्हीकल वो गुड्स कैरी कर रही है वो सप्लाई में नहीं जाएगा, जो गुड्स है उस पे gst लगेगा। So the conveyance that is carrying, अब मैंने ट्रक ड्रॉ किया है यहाँ पे, बट यहाँ पे ये एयरक्राफ्ट भी हो सकता है, कोई भी कन्वेंस हो सकता है, शिप भी हो सकता है, वेसल भी हो सकता है, एयरक्राफ्ट भी हो सकता है, या ट्रक भी हो सकता है, या रेलवे भी हो सकता है। Anything that is moving, any conveyance which is carrying the goods, उस कन्वेंस की वैल्यू पे gst नहीं लगेगा, लेकिन उस गुड्स की वैल्यू पे gst लगेगा। This is a supply between deemed distinct person बिना कंसिडरेशन के, शेड्यूल 1 में आता है, बार एपीआई वाला। ऐसे ही अगर दो लोगों के बीच में क्रेन रिपेयर सर्विसेज है, जैसे यू नो नीता वॉल्वो का खुद का अपना गराज ऑन व्हील्स है, तो उनकी बस कहीं एक स्टेट में कभी दूसरे स्टेट में अटक गए है, तो फिर ये लोग अपना क्रेन भेजते हैं, वहां पे सर्विसिंग कराते हैं। तो this is a supply between deemed distinct person. तो ये मान लो अगर हम बाहर से रिपेयर कराते तो इस पे 20,000 लगता है या 30,000 लगता, तो उस 30,000 पे gst लगेगा। पर वो जो पूरी क्रेन मूव कर रही है, इक्विपमेंट्स मूव कर रहे हैं, उनकी वैल्यू 20 या 25 लाख है, उस 20 या 25 लाख पे gst नहीं लगेगा। वो जो सर्विस की वैल्यू है 20,000 की, उसके ऊपर gst लगेगा। Do you understand that? So the conveyance पे नहीं लगेगा। इसी तरीके से अगर, अगर ये जो कन्वेंस है, एक और डायग्राम था ना, अच्छा मैं बोलती हूँ, अगर ये जो ट्रक है ना, ये ट्रक गुड्स नहीं कैरी कर रहा है, ये क्या कैरी कर रहा है, गाड़ी कैरी कर रहा है। उसका डायग्राम है एक, कहाँ है?
Three point three point three next नीचे बस वो वाला पहला डायग्राम पहला वाला।
हाँ इधर, गॉट इट गॉट इट। ये देखो, अगर ये जो कन्वेंस है अब गुड नहीं कैरी कर रहा है, कन्वेंस क्या कैरी कर रहा है, car, but it is carrying this car for further sale. Now the car which is going will also be treated as a goods. तो क्या इस पे gst लगेगा? हाँ। तो जैसे मैंने कार मैन्युफैक्चर करी और मेरी शोरूम दूसरे स्टेट में, I am a deemed distinct person, एक ही पैन है लेकिन gst नंबर अलग है, तो मैं बन जाऊंगी डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन। तो ये जो होता है, ओके, ये जो होता है, ये जो कार है 50 लाख की गाड़ी है और जो ट्रक है जो कैरी कर रहा है वो 20 लाख का है तो 20 लाख पे gst नहीं लगेगा, लेकिन 50 लाख की ऐसे मिलके आपने 10 गाड़ियां 5 गाड़ियां ट्रांसफर करी तो इन गाड़ियों पे gst लगेगा, because these are not cars, this is a car which is for further sale, तो इस पे gst लगेगा। क्यों? ये कार कहाँ जा रही है? देखो डायग्राम में ये शोरूम के लिए जा रही है, तो supply is there because the movement of conveyance is for further supply. अगर गाड़ी मूव हो रही है for further supply then it will be treated as a supply and it will get covered in schedule 1। So on car there will be GST होगा। अब आगे सप्लाई अंडर gst, अगर आप बुक्स प्रिंटिंग के लिए देते हो तो पीकेडी ने अगर कुछ मटेरियल दिया और प्रिंटिंग करवा के लिया, वो जो प्रिंटर है वो अ, नहीं बोलेगा कि ये किताब भी मेरी है, इसका कंटेंट भी मेरा है, कंटेंट पीकेडी का है, तू सिर्फ प्रिंटिंग का काम करके दे रहा है। प्रिंटिंग करने के लिए तुझे पेपर यूज करना पड़ता है, वो अलग बात है, बट मेन काम क्या है? सर्विस का। So this will be treated as a supply of service. लेकिन अगर मेरा होटल है और होटल बोलता है कि मुझे एनवेलप्स चाहिए, यू नो एनवेलप्स चाहिए और उस पर आप नैपकिन है, टिश्यू पेपर है, आप उस पर मेरे होटल का नाम प्रिंट करके दे दो। अब आप मुझे क्या दे रहे हो? टिश्यू पेपर दे रहे हो, नैपकिन दे रहे हो, now you are supplying goods, तो इसको सप्लाई ऑफ गुड्स बोला जाएगा, क्योंकि मैं आपसे टिश्यू पेपर ले रही हूँ, मैं आपसे गुड्स ले रही हूँ, सिर्फ आप एडिशनल उसमें काम क्या करके दे रहे हो, मेरा नाम प्रिंट करके दे रहे हो, पर्सनलाइज्ड गुड्स हो गई है, तो this is treated as supply of goods. समझ में आ रहा है क्या? यस। एक्टिविटी ऑफ बस और बॉडी बिल्डिंग, बहुत से बार आप ये पार्ट्स बनाते हो लेकिन उसको असेंबल करने का काम किसी और को देते हो, तो यहाँ पे उन्होंने आपके ऊपर छोड़ दिया, ये सप्लाई ऑफ जी भी हो सकता है या सप्लाई ऑफ एस भी हो सकता है। This can be supply of G also और this can be supply of S also, ये डिपेंड करेगा फ्रॉम सिचुएशन टू सिचुएशन। ठीक है, ये कौन से नोट है? I think one batch मई को नहीं दिया था क्या मैंने? ऐसी बुक दी थी क्या तुमको? नहीं, तुम्हारे बाद बनाई थी। हाँ हाँ हाँ, तो your batch was the first. Yes, November 23 के स्टूडेंट को फर्स्ट टाइम मिला था, उसके पहले हमने हाथ से बना के ली थी। हम्म, हाँ, यस। अब सुनना, और एक रीट्रीडिंग ऑफ टायर्स। सुनो, अगर आप टायर्स की सर्विसेज को रीट्रीडिंग करके दे रहे हो, मतलब आप उस पर रबर कोटिंग करके देते हो, तो ये एक सर्विस होती है। This is supply of service. तो भले उसमें रबर यूज हो रहा है but doesn't matter, goods use हो रहे तो भी मैटर नहीं करता। I tell you the best example, salon services. You go for a head massage, oil भी कंज्यूम होता है उधर, बट फिर भी it is treated as a service because the main thing is service. तो वैसे ही retreading of tyres, this is supply of service, भले ही उसमें कुछ हद तक रबर कंज्यूम होता होगा, लेकिन मैं अगर रिट्रीटेड रिट्रीडेड टायर्स को सेल करूंगी then it will be treated as supply of goods, फिर इसको सप्लाई ऑफ गुड्स माना जाएगा। उसके आगे और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, Thank you Dhiren. अभी और एक इंपॉर्टेंट बात है वो कंगना रनावत वाला, कि कंगना रना, अ, कंगना इज गिविंग, कंगना होगा सिर्फ वहां पे, कंगना इज गिविंग डोनेशन, वो ट्रस्ट को डोनेशन देती है और, अ, ट्रस्ट क्या करती है, अ, यू नो एक हॉल वो देती है या कबर्ड देती है या कुछ ब्लैक बोर्ड देती है या कुछ डोनेट करती है। तो मैंने अगर ये, अ, क्लासरूम का फर्नीचर डोनेट किया ट्रस्ट के लिए, ओके, रूम बनवा के दिया, तो ट्रस्ट वहां पे क्या करती है, ओ this, uh, the infrastructure the furniture of this room has been donated by Kangana और it is in the late, in the memory of late Kangana के फादर के नाम पे। तो ये अंडरस्टैंड करो जब आप डोनेशन देते हो। अ, मैम बुक पब्लिकेशन और होटल नैपकिन पर gst आएगा ना? ऑफ कोर्स सलोनी, हम ये देख रहे हैं कि वो सप्लाई ऑफ जी है या सप्लाई ऑफ एस है। अगर हम बुक्स पब्लिश करते हैं it is supply of service, अगर हम नैपकिन खरीदते हैं हमारे नाम के साथ it is supply of goods, बस वही है। अब देखना यहाँ पे, हाँ अब देखना यहाँ पे मैं क्या बोल रही थी आपको, हाँ कंगना, ऐसे वो फ्लो ही हो जाता है ना, कंगना रनावत याद आ गई, ठीक है। अब कंगना ने डोनेशन दिया, कंगना ने डोनेशन दिया, डोनेशन देने पे इसको कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा, इस पे, अ, gst नहीं लगेगा, क्योंकि कंगना जब पैसे दे रही है she is not getting anything in return, उसको सिर्फ थैंक यू मिल रहा है, thank you for your donation, gratitude दिखाने के लिए सिर्फ उसका नाम लिख के दिया है। लेकिन अगर वही ट्रस्ट अगली बार कंगना को अप्रोच करते हैं और बोलते हैं हम हमारा मैगजीन निकाल रहे हैं, ट्रस्ट अभी गणेश फेस्टिवल है तो गणपति के बारे में कुछ लिख के हम ऐसा ट्रस्ट का मैगजीन बना रहे हैं, तो क्या आप आपका, अ, वन पेज एडवर्टीजमेंट हम दे सकते हैं आपके बिजनेस के बारे में या आपकी कंपनी का नाम देंगे। अब, अब जब कंगना ट्रस्ट को पैसे दे रही है, is she getting something in return? Yes, and what she is getting something in return is advertisement, उसका प्रमोशन हो रहा है। This will be treated as, this will be treated as, uh, this will be treated as supply और इसके ऊपर gst लगेगा। और कौन से सर्कुलर और क्लैरिफिकेशन है क्या? एक टेनेंसी राइट्स है। अगर आप टेनेंसी राइट्स बेचते हो, okay, if you sell tenancy rights, रामबाण में है ये, हाँ पेज नंबर 56 पे, अगर आप टेनेंसी राइट्स सेल करते हो, अ, टेनेंसी राइट्स बेचना मतलब टेनेंट इज गिविंग अवे, ये कैपिटल गेन्स में मैंने आपको पढ़ाया है कि सेल्फ जनरेटेड असेट्स होता है, तो मैं मेरी टेनेंसी राइट्स बेचूंगी तो, अ, ये कैपिटल गेन्स होता है। बट अगर मैं मेरी टेनेंसी राइट्स देती हूँ और, अ, मुझे उसके बदले पैसे मिलते हैं तो उसको gst लगाया जाएगा, ये लैंड नहीं माना जाएगा और ये सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा, सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा। This will be treated as supply of service. मैं सिर्फ मेरी राइट गिव अवे कर रही हूँ, I am just giving away my rights, okay. Tenant को बिल्डिंग में राइट्स मिल जाते हैं तो उनको भी क्या दिया जाता है, उनको भी प्रॉपर्टी में हिस्सा दिया जाता है, तो to give away the rights tenant को हम पैसे देते हैं। Tenancy rights is supply of service. अब आता है शेड्यूल 3।
शेड्यूल 3 क्या बोलता है? Uh, neither supply of G nor supply of S. ECG ठीक नहीं तो फ्यूनरल, मरने के बाद प्रॉपर्टी और लॉटरी का क्या करोगे? E stands for employee employer. Salary, uh, मुझे सिर्फ याद दिलाना, एम्प्लॉई एम्प्लॉयर वाला मैं वो चार्ट एक बार रिवाइज करूँगी क्योंकि उसमें कुछ पॉइंट्स है, just, just remind me. Uh, employee employer मतलब सैलरी अगर जो होता है उसके ऊपर आपको gst नहीं लगता। सो, uh, इससे डिटेल में और बात हम करेंगे कहाँ पे, इन, uh, the chart के थ्रू मैं आपको बता दूँगी। तो सैलरी के ऊपर there is no GST, on salary there is no GST. Then C stands for court fees, आज ही बताया कोर्ट और ट्राइब्यूनल की जो फीस होती है, but that is only for legal fees, मतलब कोर्ट की फीस जो होती है उस पर gst नहीं लगेगा। आज ही देखा, ये छोड़ के अगर वो कुछ रेंटिंग वाली सर्विस देते हैं तो then it gets covered under RCM। हाँ बिल्कुल सही, इसको हम, अ, ये बोलते हैं, नेगेटिव लिस्ट बोलते हैं। ओके, किसी की क्वेरीज रह गई होंगी तो रुकना, मैं सप्लाई के चैप्टर के एंड में आप एक ही साथ क्वेरीज पूछ लेना। उसके बाद functions perform by members of parliament. हाँ, G stands for government, government post जो होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट बनाई गई है, chief justice of India, government की पोस्ट, गवर्नमेंट की बॉडी कॉर्पोरेट्स, उनके आप डायरेक्टर बनाते, बनाए जाते हो, आपको जो रेम्यूनरेशन दिया जाता है उस पर हम gst नहीं लगाएँगे। तो okay, so there is chief justice of India, C N A G होता है, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट है, कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट, उनको जो भी पैसे दिए जाते हैं उनके ऊपर gst नहीं लगेगा। So G stands for government post. ECG, ECG ठीक नहीं तो क्या होगा, फ्यूनरल, तो फ्यूनरल वाली जो सारी सर्विसेज है उसके ऊपर gst नहीं लगेगा। ईसीजी ठीक नहीं तो फ्यूनरल, मरने के बाद प्रॉपर्टी और लॉटरी का क्या करोगे? तो प्रॉपर्टी में मैंने आपको ऑलरेडी बोल दिया, वो चार्ट बना दिया। अगर, अ, आपको कंसिडरेशन कब मिला, प्रॉपर्टी के कंप्लीशन के बाद, then it is not treated as supply. अच्छा, और लैंड सेल किया, लैंड के पैसे बिफोर आफ्टर का सवाल, लैंड में कुछ कंप्लीशन होता ही नहीं है, लैंड पे वैसे भी gst नहीं लगता। हाँ, उसके बाद यहाँ पे लॉटरी उल्टा है, सिर्फ लॉटरी पे gst लगता है। इनफैक्ट आपको, अ, चैप्टर 1, आज आप घर जाते ही चैप्टर 1 जो बेसिक है उसमें से ये पक्का लर्न करके जाना, कौन से टैक्सेस सबज्यूम हो गए, कौन से टैक्सेस सबज्यूम नहीं हुए, कितनी यूनियन टेरिटरीज है, 8, उसमें से 3 U-, UTs are having, uh, legislature, so they are treated as state. उतना उस चैप्टर 1 में से ज़्यादा नहीं पढ़ना। कॉन्स्टिट्यूशन, अ, gst काउंसिल के फंक्शंस पढ़ के जाना, कब वो कॉन्स्टिट्यूट हुआ, उसके फंक्शंस क्या है, वोटिंग 1/3 2/3, वहाँ पे gst काउंसिल और टोबैको एंड ओपियम पे वो डबल टैक्सेशन है, वो वाला पार्ट आपने करना, तो मतलब वहाँ से भी एक आध दो मार्क्स आते तो वो भी आपका कवर हो जाएगा। अब एक्शनेबल क्लेम, लॉटरी की बात करेंगे तो बेटा लॉटरी पे gst लगता है, लॉटरी वाला टैक्स सबज्यूम हुआ है, लॉटरी वाला टैक्स सबज्यूम हुआ है मतलब लॉटरी पे पहले टैक्सेस लगते थे, वो सबज्यूम हुआ है, सबज्यूम होने के बाद अभी उसके ऊपर लगता है gst वाला टैक्स। तो यहाँ पे हम फोकस करेंगे एक्शनेबल क्लेम्स होते हैं। अब एक्शनेबल क्लेम का भी मैंने बहुत अच्छा एक, अ, चार्ट बना के दिया है ब्रेन मैपिंग बुक में। If you are very quick enough to tell me the number that will be very good. 2.9। So if I open this, oh my god, actionable claim 2 point, ओके, हाँ, देन कैसा है, फ्लो फटाफट बना रहेगा। एक्शनेबल क्लेम में एक चीज है, actionable claims under CGST act it is defined in the definition of goods. Contract act में आपने सीखा होगा इसको गुड्स नहीं माने जाते, तो ये कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का है। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है, gst बोलता है, हमारे यहाँ एक्शनेबल क्लेम्स को हम गुड्स मानते हैं। इसको गुड्स मानने के बाद इनको दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, लॉटरी, बेटिंग और गैम्बलिंग, इस पे ऊपर gst लगता है। In fact earlier state government use to levy taxes, but now this taxes have been subsumed और उसकी जगह पे आ गया है gst. अब अदर एक्शनेबल क्लेम माने अनसिक्योर्ड डेट, एडवांस देना। एक्शनेबल क्लेम मतलब ऐसा क्लेम जिसके अगेंस्ट आप कोर्ट ऑफ लॉ में क्लेम फाइल कर सकते हो। हाँ, आपके नेबर ने आपकी विंडो ब्रेक करी और उसके लिए आप कोर्ट में जाओगे तो कोर्ट आपके केस को एंटरटेन नहीं करेगा। कोर्ट ने डिफाइन किया हुआ है कौन से केसेस को एक्शनेबल माना जाता है और कौन से को एक्शनेबल नहीं माना जाता। लेकिन मैंने किसी को एडवांस दिया, किसी को लोन दिया और वो मुझे पैसे वापस नहीं कर रहा है, can I go in the court of law? Yes, it's an actionable claim. ये जो है अनसिक्योर्ड डेट और इन चीज़ों पे हमको gst नहीं लगाना, इसलिए हमने इसको शेड्यूल 3 में कवर किया। तो बोलते वक्त हमने सिर्फ ऐसा लर्न किया प्रॉपर्टी और लॉटरी का क्या करोगे, बट है वो उल्टा, लॉटरी पे gst लगता है और बाकी के एक्शनेबल क्लेम पे gst नहीं लगता। सो वी वर स्टडिंग कौन सी चीजों पे gst नहीं लगता। हाथों हाथ इधर एम्प्लॉय एम्प्लॉयर का, अ, आ गया है, तो इधर भी एक लास्ट टाइम अमेंडमेंट हुआ था तो इसलिए मुझे बताना है। तो एम्प्लॉय एम्प्लॉयर का 2.10 पे चार्ट बना हुआ है। इसके पहले वाले मेरे जो बच्चे हैं, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आपके पास अगर ये प्रिंटेड, अ, ब्रेन मैपिंग बुक नहीं है तो आपके बनाए हुए ब्रेन मैपिंग बुक से ही मैंने ये बुक बनाई है। तो absolutely it is in the same flow and in the same sequence. Okay, so please understand employee employer. अगर एम्प्लॉई एम्प्लॉयर को कोर्स ऑफ सैलरी एम्प्लॉयमेंट के दौरान, एम्प्लॉयमेंट के दौरान salary, retirement benefits, perquisite, just like a employee, ये शेड्यूल 3 में कवर होता है। ई वाला एम्प्लॉई एम्प्लॉयर, इसके ऊपर फिर gst नहीं लगता। लेकिन अगर उसको परक्विजिट्स मिलते, अब इसमें क्लैरिफिकेशन आया है, ये लास्ट अटेम्प्ट में हुआ था अमेंडमेंट्स में, अगर आपको ये perquisites in the course of employment मिलते तो, तो सैलरी है, you get perquisite in the course of employment तो, तो ये क्या है, सैलरी है। But if you get perquisites not in the course of employment, आपके एम्प्लॉयमेंट टर्म्स में नहीं था, आपको एडिशनली दे रहे, ये तो गिफ्ट हो गया, फिर ये गिफ्ट हो गया और it will be treated as a gift, तो गिफ्ट वाला प्रोविजन अप्लाई होगा, माने, अ, शेड्यूल 1 अप्लाई होगा। एम्प्लॉई एम्प्लॉयर को बिना कंसिडरेशन रिलेटेड पर्सन माने जाते हैं, इनको कुछ भी देगा तो वो गिफ्ट में आता है। अब अगर not in the course of employment, जैसे आपको नॉन कम्पीट फीस दिए, आपने एक्स्ट्रा काम किया आपकी कंपनी के लिए नहीं दूसरी कंपनी के लिए, तो इसको, अ, ये सैलरी में नहीं आएगा, ये टैक्सेबल होगा। उसी तरीके से अगर गिफ्ट देते हैं, गिफ्ट मतलब बिना कंसिडरेशन के, with over and above the terms of employment, employee and employer are related person as per schedule 1, और इनको विदाउट सी अगर आप कुछ भी दोगे तो वो शेड्यूल 1 में कवर होगा। शेड्यूल 1 में क्या कवर होता है? बार एपीआई। बार का B is business assets, R is related person and deemed distinct person, तो वो जो रिलेटेड पर्सन है उसमें एम्प्लॉई एम्प्लॉयर आता है।
Bar API, bar B A disposal of business assets, मतलब वो आ, मोटा भाई ने चमेली को कपड़े दिए या डोनेशन ऑफ लैपटॉप दिया। और आर इज रिलेटेड पर्सन या डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन, उसमें आता है स्टॉक ट्रांसफर या रिलेटेड पर्सन के बीच में कोई भी ट्रांजैक्शन होता है, एम्प्लॉय एम्प्लॉयर भी आता है। रिलेटेड पर्सन बाकी लोगों को पचास हजार का एग्जम्पशन नहीं है, पचास हजार का एग्जम्पशन किसको दिया है? सिर्फ एम्प्लॉय को। Gift up to fifty thousand will be exempt. अगर गिफ्ट पचास हजार के ऊपर है तो फुल्ली टैक्सेबल। तो माने अगर एम्प्लॉयर ने फिफ्टी फाइव थाउजेंड का गिफ्ट दिया तो पूरा फिफ्टी फाइव थाउजेंड टैक्सेबल हो जाएगा। ये जो फिफ्टी थाउजेंड का बेनिफिट है ये सिर्फ एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय को दिया है, बाकी लोगों को नहीं दिया है। ये हो गया एम्प्लॉय एंड एम्प्लॉयर वाला पार्ट। तो बार एपीआई आपके दिमाग में भी आ गया ना, एजेंट प्रिंसिपल भी आ जाता है और उधर आई इम्पोर्टेशन आता है। तो ये पांच चीजें बिना कंसिडरेशन के, schedule one bar API, schedule three is ECG ठीक नहीं तो फ्यूनरल, मरने के बाद लॉटरी और प्रॉपर्टी का क्या करोगे, ध्यान में आ गया कि आपके। शेड्यूल टू में some things are G, some things are S. फिर क्लैरिफिकेशन थे कौन से कौन से वो पेनल्टी वाले नहीं लगेंगे, फिर एडिशनल क्लैरिफिकेशन, वो ट्रक है गुड्स कैरी कर रहा है, सर्विसेज दे रहा है तो उस पर नहीं लगेगा, buy one get one free के बारे में बताया, ये कुछ क्लैरिफिकेशन मैंने आपको करवाया। तो आई थिंक ये सप्लाई हुआ। अभी उसमें आता है एट ए और eight B, that is mix supply and composite supply. उसका भी आई थिंक चार्ट बहुत ही अच्छा बना है। तो tell me the page number two point, thank you, two point one four, बढ़िया। Here I think one chart will finish everything. So ये एक ही चार्ट में आपका कंप्लीट होता है। मैम एम्प्लॉयर एम्प्लॉय गिफ्ट्स को भी हो सकता है ना मॉनेटरी? हाँ कोई भी monetary non monetary anything, gift can be anything ना बेटा, ऑफ कोर्स। चलो आगे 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 जाएंगे। कंबाइंड सप्लाई सुन के लो, इसके साथ ही मैं वीओएस भी एक ही साथ अभी कर लूंगी, सप्लाई ब्रेक नहीं दूंगी। वीओएस के बाद चाहिए तो दस मिनट का ब्रेक लेंगे और फिर हम लोग क्या सॉल्व करेंगे, आरटीपी। फिर जितना एनर्जी होगा उतना करेंगे, फिर आईटीसी करके लेंगे, ऐसा करेंगे, because RTP will also take some time to solve. Yes, combined supply. तो इनफैक्ट अगर आपका शेड्यूल मुझे पता नहीं कैसा होगा तो कल आपने खुद से मॉक टेस्ट पेपर वन एंड टू आप gst का तो सॉल्व कर ही दो, तो हाथों हाथ हो ही जाएगा। तो मैं पेपर अगर मुझे डिस्कशन का टाइम मिल गया तो मैं भी कर दूंगी, तो या अगर मुझे टाइम नहीं मिला तो मैंने अगर सॉल्व किया हुआ सोल्यूशन होगा वो पीडीएफ फाइल शेयर कर दूं मैं। देखो अगर मैंने नहीं किया तो मैं सॉल्व कर दूंगी, इफ पॉसिबल मैं मेरे आईपैड का रिकॉर्डिंग भी ऑन कर दूंगी and I will send it as a file. So मैं जैसे सॉल्व करती जा रही हूँ आपको दिखेगा, तो I can record my iPad screen and I can share that file with you all. क्या <laughs> ऐसा चलेगा ना? कौन सा पेपर डिफिकल्ट है, मॉक टेस्ट वन डिफिकल्ट है या टू डिफिकल्ट है?
टू का लेवल अच्छा है तो फिर पहले मॉक टेस्ट टू करते हैं फिर, है ना? तो टू का लेवल अच्छा है तो अपन क्या करेंगे, मॉक टेस्ट टू कर लेंगे, ठीक है, ओके। अब सुनो, इनकम टैक्स का भी आरटीपी, एक्चुअली इनकम टैक्स का मैंने सॉल्व कर दिया है, उसके एमसीक्यूज का मैं सोल्यूशन शेयर करूँ क्या आपके साथ? तुम एक काम करो, जब जैसे ही हो जाता है ना ब्रेक में इधर आके मेरे साथ मैम ये शेयर करो ये शेयर करो सब बोल दो तो इधर ही कर देंगे, नहीं तो मैं एक बार ऑफिस पे चली गई और ऑफिस के काम में घर में चली तो वो उधर का ही सब। हाँ चलो अब सुनते हैं, अब सुनते हैं कॉम्पोजिट सप्लाई के बारे में, ठीक है। यस, कहाँ पे अपलोड करूंगी? अच्छा हाँ, अपना जो है विजया बैच नहीं, आपका फेब न्यू फेब बैच है आपका। क्या हो गया? Last batch of old syllabus, okay yes, ठीक है भाई, चलो आगे जाएंगे। अब सुनो, ए कॉम्पोजिट सप्लाई का एग्जाम्पल तो मैंने दे ही दिया। ये कॉम्पोजिट और मिक्स सप्लाई जनरली आपको क्वेश्चन में आते ही है, जैसे कि शर्ट के साथ, अ, आपने टाई वो तो मिक्स्ड हो गया, लेकिन शर्ट के साथ ट्रांसपोर्टेशन देना, देखो ना मैंने ना, अ, आपने शॉप में मैन्युफैक्चरर को बोला है, मैन्युफैक्चरर को बोला है कि शर्ट मैन्युफैक्चर करके दे दो, ठीक है, लेकिन आप बोलते हो कि आप आके पिकअप करके जाना शर्ट, हम आपको ये नहीं देंगे, अ, ट्रांसपोर्टेशन या बॉक्स नहीं देंगे, अपना बॉक्स लेके आना, पैकेजिंग खुद करना, ऐसा थोड़ी होता है। When I am giving a shirt I am also expected to give you, uh, the box, the packing, delivery, transportation. So this is a composite supply. But with a shirt, it is not mandatory to give a tie. So if shirt and tie का मैंने combo बनाया promotion करने के लिए, this is a mixed supply. But mind you, mixed supply just doesn't make, mean making combos. Mixed supply तब, तभी होता है when it is sold for a single price. That's a very important thing, and that's a key factor which ICAI always wants to check the students that अगर, uh, yes, अच्छा PKD channel पे डाल दूंगी। अरे वाह, Prasanna is here, good. These are all some face to face students, uh, who are attending. Okay, so PKD channel, uh, Telegram channel is there, so I'll post it on that also. Okay, now let us understand here, shirt and tie, this is a mixed supply. अगर mixed supply होता है तो highest rate लगता है। अब सुन के लेना, अगर मैं डीमार्ट में जाके शॉपिंग करती हूँ, डीमार्ट में, डीमार्ट में सिंगल प्राइस नहीं होता है, हर एक की अमाउंट अलग-अलग होती है और हर एक की अमाउंट क्या होती है, अलग अलग होती है, और उस अलग अलग अमाउंट पे क्या लगता है, gst के रेट्स लगते हैं अलग अलग। So this is going to be a not a mix supply. Okay, ये मिक्स सप्लाई नहीं है, ये जनरल सप्लाई होता है। सो प्लीज अंडरस्टैंड, ये जो बंडल होता है ये नेचुरल कॉम्पोजिट होता है या आर्टिफिशियल होता है। सो यू अगर जो नेचुरल है, आइडेंटिफाई द प्रिंसिपल सप्लाई, जो प्रिंसिपल सप्लाई उसी का रेट सभी जगह अप्लाई किया जाएगा। तो ये बहुत बार आता है बेटा, जैसे कि बोर्डिंग, um, यू नो स्कूल, uh, ये होता है ना बोर्डिंग स्कूल, वहां पे मेन काम क्या होता है स्कूल का, पढ़ाने का। तो स्कूल और एजुकेशन पे gst नहीं है, तो खाने के बिल्स हॉस्टल के प्लस आपके रहने का, उस पर भी gst नहीं लगेगा क्योंकि ये कॉम्पोजिट सप्लाई बन जाता है। You can go to boarding school and say no I don't like your school but I like your hostel, I like your mess, so let me go and stay there. You can do that. So this is a composite supply, आपको ये अलग से नहीं मिलेगा। सो प्लीज अंडरस्टैंड दैट। हाँ, मोबाइल के साथ चार्जर अभी आजकल नहीं मिलता है, आईफोन को नहीं मिलता है अभी सब में। वो एक बार एप्पल ने भी कर दिया तो फिर एवरीबडी विल फॉलो, तो आपको भी नहीं मिलता है आईफोन। बाकी के फोन्स पे भी अभी आईफोन, मतलब बाकी के इस पे भी चार्जर नहीं मिलता है, मिलता है मोस्टली नहीं मिलता है। ठीक है ठीक है ठीक है। अब सुनो, ए ये तुमको आ गया क्या? ये ना क्वेश्चन के फॉर्म में पक्का आता है, कॉम्पोजिट एंड मिक्स सप्लाई। अब DMart is not a mix supply because it's not a single price, various और different GST rates will apply. तो कॉम्पोजिट और मिक्स में आपको तीन एग्जाम्पल याद रखने हैं। पहला natural bundle, laptop plus charger, bag मिलना लैपटॉप का, ये आपको मिलेगा ही, this is a natural bundle. And second is a gift hamper. Gift hamper Starbucks में आप जाके गिफ्ट हैम्पर खरीदते हो पांच हजार का, अब वो अलग बिलिंग नहीं करेगा। आप अगर ऐसे सोचते हो कि यार ये गिफ्ट हैम्पर पांच हजार का है, फिर तुम जाके देखते हो यहाँ मग कितने का मिल रहा है, ये कितने का मिल रहा है, फिर मैं अलग प्राइस देखूँ क्या, वो तुम देखो, तुमको वैसा करना है तो आपको पैकिंग करके लेना पड़ेगा। बट स्टारबक्स वाला जब एक गिफ्ट हैम्पर देगा पांच हजार का, तो he will just say gift hamper five thousand, वो ब्रेकअप नहीं देगा। उसमें क्या कॉफी मग है, कॉफी बीन्स है, बिस्किट्स है, कुकीज है, he will not give a breakup, he will just say five thousand. This is single price, this is mix supply. तो उसमें जो भी प्रोडक्ट्स है उसमें जो भी हाईएस्ट रेट है वही रेट अप्लाई होगा। लेकिन डीमार्ट वाला आप, आपको सेपरेट बिलिंग करेगा, एंड में टोटल लेगा, हर चीज का उधर प्रोडक्ट लिख के देगा, शर्ट खरीदा, बुक्स खरीदे, ग्रोसरी खरीदा, फलाना फलाना फलाना, ऐसे हर एक का अलग देगा। सो वो सिंगल प्राइस नहीं होगा, तो वो मिक्स सप्लाई नहीं होगा। अब क्या बचता है इस चैप्टर में? चेक रे बाबा। हाँ ये देखो एक मिनट, ऐसे मैंने नया चार्ट बनाया था टू और मोर, एक मिक्स सप्लाई और एक independent supplies, two independent supplies not at a single price. हाँ क्या है इसमें? देखो सप्लाई में क्या बचता है? हाँ, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट। ओके, जब वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं ना, इमूवेबल प्रॉपर्टी का वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट होता है, मतलब मैंने बिल्डिंग रिपेयरिंग का कॉन्ट्रैक्ट लिया, बिल्डिंग को रिपेयर करने का कॉन्ट्रैक्ट लिया, सीमेंट वगैरह खरीदा उसके लिए, रिपेयर किया। वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, उसमें मटेरियल भी होता है और सर्विस भी आता है। तो अगर मैंने वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट लिया for immovable property, it is supply of service, ऐसा कौन बोलता है? शेड्यूल 2 बोलता है। लेकिन अगर मैंने एसी रिपेयरिंग का वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट लिया मूवेबल प्रॉपर्टी का, देन आपको सेक्शन 8 के हिसाब से डिसाइड करना पड़ेगा कि आपने एसी का कॉन्ट्रैक्ट दिया, उसी में आपको बोला कि ये एसी का कोई पार्ट भी खराब हो गया तो तुमको चेंज करने का है, then this is becomes a composite supply. But if my works contract says only service करके देंगे, तो आप सिर्फ सर्विसिंग का बिल दोगे और मटेरियल दोगे तो वो गुड्स माना जाएगा, तो आपका बिलिंग भी अलग होगा। जी वाले पार्ट पे गुड्स का रेट लगेगा, एस वाले पार्ट पे एस का रेट लगेगा। समझ में आ गया क्या? और कुछ? सबसे इंपॉर्टेंट है इजी लगने वाला मिक्स्ड और कॉम्पोजिट, बट ये क्वेश्चन में कभी किस फॉर्म में आ जाता है आपको ध्यान में नहीं चलता, तो वहां आपका एक्सीडेंट नहीं होना चाहिए। ओह ओह हो हो हो, अल्कोहलिक लाइसेंस बोल दिया शिवानी, अल्कोहल लाइसेंस पे gst नहीं लगता है और बाकी के लाइसेंस पे gst लगता है। I think I have covered everything, but just check कर लो। हाँ हो गया क्या? वीओएस करा दूं? वैल्यू ऑफ सप्लाई, चलो चार्ट है क्या अच्छा इसका? हाँ वीओएस कराती हूँ, उसके बाद आरटीपी करती हूँ, वीओएस के बाद आरटीपी कराऊंगी, ठीक है। रेस्टोरेंट सर्विस सप्लाइंग अल्कोहल हो गया ना, restaurant services is S and alcohol is outside GST, alcohol पे तो वैट ही लगेगा, ये तो पता है। Ma'am is a architect in Chennai, his brother is settled in London, well known lawyer. ये अपने क्वेश्चन एग्जाम क्वेश्चन वाले ले रही है तू, किया है ना। वेल नोन लॉयर और सेटल्ड है तो he is not a relative because he is not dependent. हाँ तो ये रिलेटिव नहीं है इसीलिए फिर फैमिली, uh, हाँ तो इंपोर्टेशन फॉर कंसिडरेशन में बी, ये क्या है? विदाउट कंसिडरेशन है, विदाउट कंसिडरेशन है, सी नहीं है तो बी होना चाहिए और रिलेटेड uh, पर्सन होना चाहिए, रिलेटेड पर्सन नहीं है तो नहीं आएगा। हाँ सेक्शन सेवन वन ए ये बोल दिया ना, ए ये भी बोल दिया ना, ये क्या सेवन वन ए बोल दिया ना, अगर सप्लाई है तो it is supply of G और एस, और सेवन टू ए ये सब कर दिया। ड्यूटीज गवर्नमेंट पहले स्टार्टिंग में किया, सीजीएसटी ड्यूटीज परफॉर्म करती है तो उस पर gst नहीं लगेगा, लिकर ये सब हो गया, ठीक है। ब्रेक मिलेगा क्या? अभी नहीं मिलेगा, फ्लो ब्रेक होगा। हाँ वीओएस खत्म करेंगे फिर ब्रेक मिलेगा, अभी नहीं लेंगे ब्रेक। डन है क्या?
क्या हो गया? मैं भी ओ माय गॉड, चलो मुझे वीओएस का एक चार्ट ही होगा, बेस्ट होगा वो, एक पूरा एक चार्ट में वीओएस कर देंगे। चला बेस्ट है, चला बसूयात। ओ my God, oh no, oh no, क्या हो गया, क्या हो गया तुमको? एग्जाम में पास में कुछ ये हो गया, दिमाग पे असर हो गया क्या? ज्यादा पढ़ रहे हैं? <laughs> Can you please tell me the page number for the chart? 4.1. Oh my God. 4 point? यार मेरे पास नहीं है कंप्लीट, तुम्हारे पास है? मैं टीचर्स कॉपी में ढूंढती हूँ, है क्या? मिल गया, मिल गया। Are we here? Yes, चलो clap your hands and get charged everybody. Happy birthday. ठीक है, हाँ हाँ, वीओएस में गवर्नमेंट सब्सिडी तो बताने वाली हूँ, वो तो मतलब मेरा जान खाते वो क्वेरी आपकी। अच्छा, मैंने दो तीन ये तीन चार दिनों में क्वेरी सॉल्विंग किया ही नहीं है। आई विल स्टार्ट. आपके अगर कुछ क्वेरीज मेरे मोबाइल के व्हाट्सएप पे आए होंगे तो मैं करूंगी, बट आपसे रिक्वेस्ट है try and send queries on the Telegram group, वो इजी होता है। सिंगल सिंगल वो मैसेजेस आते हैं ना Telegram पे, खो जाते हैं मैसेजेस, बहुत से मैसेजेस आ जाते हैं, तो I miss out, that's the reason. अगर आप ग्रुप पे डालोगे तो अच्छा होगा, बट चलो स्टार्ट करते हैं अभी।
मैम टैक्स वाला डायलॉग
क्या वाला डायलॉग बोल दो? टैक्स इज इजी। ठीक है, बोलते हैं, आखिरी में बोल देंगे, है ना? आरटीपी के बाद बोलेंगे, आरटीपी सच्ची में इजी है। हाँ <laughs> चलो, Are we ready? Yes. Sit straight, spine cord straight, eye contact with your teacher. Now let's understand. I am on section 15. Section 15 को मैंने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। तो section 15 is 15(1 की ट्रांजैक्शन वैल्यू पे मैं थोड़ा यहाँ पे आपको फटाफट लिख के बताती हूँ तो समझ में आता है, सिर्फ ऐसे देखने से ना इतना समझ में नहीं आता है। When I write then you understand it better, so I will write it now. Okay, okay. ये सेशन कब तक चलेगा? Oh my God, जब तक है जान। ओके <laughs> हाँ, देखना उसको काट डालेंगे तो फिर जान ही नहीं बचेगी, फिर सेशन ही नहीं होगा फिर। <laughs> चलो 15-1 15(1), come on come on focus. 15(1 is transaction value, है ना। अब कैसे रे बिना ब्रेक के बिना कुछ किए बैठने को रेडी, तब इतना लाड करना पड़ता था 3 घंटे, बाबा तुम पढ़ो, 2 मिनट का सॉन्ग ब्रेक ले लो, 2 मिनट का पुशअप ब्रेक ले लो, 2 मिनट का, कितना लाड कर करके तुम्हारे नखरे सब, अ, ये करते थे और फिर जाके तुम 3 घंटे की क्लास करते थे। और अब उल्टा है, आप बोलोगे नहीं नहीं मैम ये भी करा दो वो भी करा दो, we are waiting ma'am, we are sitting, we are sitting <laughs> ना
अभी आदत हो गई।
अभी आदत हो गई है। ठीक है चलो अब सुनते हैं। इधर आ गया, इसको भूख लग गई है। <laughs> 15(1, चलो 15(1 बोलता है ना, no time pass, come on. 15(1 is transaction value. 15(1 बोलता है अगर बायर एंड सेलर एक दूसरे से रिलेटेड नहीं है and price is the sole consideration and price is the sole consideration, price is the sole consideration, then the transaction value, जिस वैल्यू पे ट्रांजैक्शन हुआ उसी को क्या माना जाएगा, उसी को आपका वैल्यू, उसी से स्टार्ट करेंगे, उस वैल्यू से स्टार्ट करेंगे ट्रांजैक्शन वैल्यू। उस ट्रांजैक्शन वैल्यू में होंगे ऐड एंड लेस करेंगे कुछ चीजें जो आएगा सेक्शन 15(2 में। थोड़ा सा एग्जामिनर को अच्छे से इंप्रेस करना और वो बोलना इंसिडेंटल चार्जेस, पैकिंग चार्जेस, ऐसे जो एडिशनल फ्रेट है आप कुछ भी ऐड करोगे, एक नीचे एक मस्त नोट लिख देना, as per section 15(2 of the CGST act, these incidental charges, anything done by the supplier on और before the delivery of the good should be added in the taxable value. ऐसा बोला है ना तुमको, मैंने बोला है ना पहले ही, तो वो लिखना, तो उससे आपका पेपर को, अ, इंप्रेशन आपके एग्जामिनर पे अच्छा पड़ जाएगा। अब देखना ये जो 15(2 है इसमें बहुत सी चीजें आती है, इंसिडेंटल चार्जेस, तो मैं आपको बताती हूँ एक एक करके। और 15(3 टॉक्स अबाउट डिस्काउंट। ओहो, 15(3 किसके बारे में बात करता है? डिस्काउंट के बारे में। सो 15(3 जो है टॉक्स अबाउट डिस्काउंट। अब ध्यान से समझेंगे और सुन के लेंगे। 15(2 में क्या क्या कवर होता है। इतना, इतना सा तो ये एक्ट है, इनकम टैक्स जैसा नहीं है कि प्रोवाइजो भी आ गया, स्पेशल केस भी आ गया। ये लर्न करने के लिए घूम फिर के 4 या 5 उतने तो पॉइंट से वही वही घूम फिर के वही पूछते हैं। अब सुनना, 15(2 में अदर टैक्सेस, अगर gst वाले टैक्सेस होंगे तो वो टैक्सेबल वैल्यू में ऐड नहीं करेंगे, अदर टैक्सेस होंगे तो वो बिल्कुल ऐड करेंगे, वो ऐड करेंगे फिर वैल्यू निकालेंगे, फिर उसके ऊपर gst लगाएँगे। Sometimes they will tell you taxes are levied by municipal, uh, corporation, local authority के कोई टैक्सेस है, और कोई भी टैक्सेस होगा तो हमें ऐड करना है, लेकिन टीसीएस होगा तो ऐड नहीं करना। आजकल टीसीएस बन गया है आईसीआई का लेटेस्ट वाला फेवरेट वाला एडजस्टमेंट। टीसीएस जो इनकम टैक्स वाला हम गुड्स बेचने, बेचते और कलेक्ट करते हैं ना, तो टीसीएस कलेक्ट करते हैं, उस टीसीएस पे हमको gst नहीं लगाना है, टीसीएस ऐड नहीं करना। और एक केरला में फ्लड हुआ था तो केरला फ्लड से ऐसे वो अभी फिलहाल नहीं है, बट जब था तब हम ये ऐड नहीं करते थे। तो ये बात हो गई पहले टैक्सेस की। ये किसकी बात हो गई? टैक्सेस की। अगर टैक्सेस के बाद अगर मैं बात करूं सब्सिडी की, ये आ गया तुम्हारा सबसे वाला फेवरेट वाला एडजस्टमेंट। ओ my God. अब इस सब्सिडी में दो टाइप की सब्सिडी होंगी, एक होती है गवर्नमेंट की सब्सिडी और दूसरी होती है नॉन गवर्नमेंट की सब्सिडी। अब गवर्नमेंट की सब्सिडी जो होती है वो टैक्सेबल वैल्यू में ऐड नहीं होती, नॉन गवर्नमेंट की ऐड होती है, बट उसमें एक कंडीशन होती है, it should be link to the price of the goods. ये link to the price of the goods से होना चाहिए। ओहो, किससे लिंक्ड होना चाहिए? प्राइस ऑफ द गुड्स से। इसके एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस आते हैं वो मैं आपको समझाती हूँ। आपको दिया जाता है, यार बहुत अच्छे से सुन के लेना, ये इसमें गलती मत करना, बहुत ध्यान से समझ के लेना। अब देखो इसमें क्या आता है। क्वेश्चन में दिया जाएगा मशीनरी की प्राइस, मशीनरी की प्राइस एक लाख है, मशीनरी की प्राइस एक लाख है और सब्सिडी है ट्वेंटी, गवर्नमेंट की सब्सिडी है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और नॉन गवर्नमेंट सब्सिडी है ट्वेंटी थाउजेंड, एक पच्चीस हजार है और एक बीस हजार है। अब बच्चों को क्वेश्चन में दो चीजें बताई जाती है, ये दो तरीके होते हैं बताने के। ऑप्शन वन होता है बोलना कि ये जो प्राइस है, this price is net of subsidy, ये एक तरीका है वर्डिंग्स का। दूसरा तरीका होता है so price is net of subsidy, ये एक तरीका है। और दूसरा तरीका ये होता है, पता है पता है वो ऐड करना है लेस करना है समझ में नहीं आता है, मुझे पता है, इसके लिए मैं वही कर रही हूँ, वही प्रॉब्लम तुम्हारा सॉल्व कर रही हूँ, रुको पूछो मत, ध्यान दो। प्राइस इज नेट ऑफ, ये कौन ये इतना शांत है ऐसा बीच बीच में बातें कौन, हाँ एकदम दिखता है ऐसा शांत वैसा है नहीं वो, हाँ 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 नहीं आए वो फेस से ऐसा लगता है एकदम शांत और गरीब, एकदम चालू लड़का है वो। प्राइस इज, <laughs> अब सुनो, price is net of subsidy, बहुत ध्यान से सुनना, हाँ हाँ, price is net of subsidy या और they will tell you the price of machinery is after considering subsidy, price of machinery is, लेकिन एक चीज सब लोग मुझे प्रॉमिस करेंगे, ये मैं कॉन्सेप्ट बताने के बाद अगर आपने मुझे सब्सिडी वाले क्वेरीज भेजे होंगे व्हाट्सएप पे, वो डिलीट या अनसेंड कर देना प्लीज, फिर वो मुझे ना फिर से वो क्वेरी आंसर करने का काम जो है मेरा बच जाएगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है, अगर किसी ने मुझे सब्सिडी वाली क्वेरी भेजी होगी तो प्लीज उसको अनसेंड कर देना ये सुनने के बाद। अब सुनो, price is net of subsidy और price of machinery is after considering subsidy. Oh my God, After considering subsidy. अब बहुत ध्यान से सुनना बेटा, अगर मुझे पता है कि मुझे पच्चीस हजार गवर्नमेंट देने वाला है, मुझे पता है कि बीस हजार मुझे रिलायंस इंडस्ट्रीज देने वाला है, मुझे पता है मुझे फोर्टी फाइव <laughs> मुझे पता है मुझे फोर्टी फाइव थाउजेंड मिलने वाला है, मुझे क्या पता है कि मुझे फोर्टी फाइव थाउजेंड मिलने वाला है, तो मैं कस्टमर से फोर्टी फाइव थाउजेंड कम लूंगी ना, तो मैं प्राइस कम कर दूंगी। तो when I say net of subsidy, मान के चलो if there was no subsidy, अगर सब्सिडी नहीं होता तो शायद मेरे प्रोडक्ट का प्राइस होता वन लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड, तो मेरे सब्सिडी का प्राइस होता वन लाख फोर्टी फाइव। यार जब मैं बोलती हूँ this is net of subsidy, मतलब मैं सब्सिडी मिल रही है इसीलिए प्राइस कम करूंगी ना। मुझे रिलायंस ने पहले ही बता दिया कि हमारा सीएसआर का प्रोजेक्ट है, corporate social responsibility, we want to give some subsidy, हमें लैपटॉप्स खरीद के देने हैं पुअर स्टूडेंट्स को, विलेजेस में जाके, स्कूल में जाके हमको लैपटॉप देने का है, तो हम पच्चीस हजार देंगे तुमको। गवर्नमेंट ने वो बोला कोविड चल रहा है हम देने वाले, तो तुमने प्राइस कम कर दिया है, तो ये नेट ऑफ सब्सिडी मतलब इसमें ऑलरेडी प्राइस लेस हो गया। या जब हम बोलते हैं price of the machineries after considering subsidy, अयो आफ्टर कंसिडरिंग सब्सिडी मतलब सब्सिडी की वजह से मैं selling price to the customer कम ही करूंगी ना, मैं बढ़ाऊंगी थोड़ी। One forty five is my original price, but because I am getting subsidy मैं कस्टमर को बोलूंगी तू लकी है यार, तेरे लिए प्राइस एक लाख हो गया। क्यों? बीस हजार में गवर्नमेंट कौन देने वाला है, नॉन गवर्नमेंट देने वाला है, रिलायंस देने वाला है, this is non government subsidy, और गवर्नमेंट दे रहा है पच्चीस हजार, इसलिए तेरे लिए प्राइस क्या हो गया एक लाख। अब इसमें क्या करना है, अब इसमें सब्सिडी इंक्लूडेड नहीं होता है, नेट ऑफ सब्सिडी मतलब उसमें इंक्लूडेड नहीं है, आफ्टर कंसिडरिंग मतलब वो लेस हो चुका है, otherwise I would have sold it at one forty five. So now non government subsidy मुझे ऐड नहीं करना। अब इसमें आज हमने ये भी सीखा, वो गवर्नमेंट ने कमीशन पे किया क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड के लिए, वो भी अगर आया तो वो भी ऐड मत करना। अब ये नॉन गवर्नमेंट सब्सिडी ऐड नहीं, गवर्नमेंट वाली सब्सिडी ऐड नहीं करेंगे, बराबर है ना? हाँ हाँ, और नॉन गवर्नमेंट वाली सब्सिडी बीस हजार ऐड करेंगे, ये बीस हजार हमें टैक्सेबल वैल्यू में ऐड करना है। अब प्रॉब्लम में एक और ट्विस्ट होता है, कभी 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 वो ऐसे देते हैं कि ये जो नॉन गवर्नमेंट की सब्सिडी है उधर शब्द यू-, अच्छा ये कब ऐड करना है ये समझ में आ गया क्या पहले? तो गवर्नमेंट वाला पच्चीस हजार है वो ऐड नहीं करेंगे, और जो बीस हजार नॉन गवर्नमेंट वाला है वो वो ऐड करेंगे। पक्का समझ में आ गया? अब देखो, अब एक और अलग टाइप का क्वेश्चन आता है, नॉन गवर्नमेंट सब्सिडी देंगे कि पचास हजार मिला। दूसरा example, this is another example, don't get confuse. ऊपर वाला एग्जाम्पल हो गया, उसमें तुमको डाउट है क्या? अब another example, they will say कि नॉन गवर्नमेंट सब्सिडी मिल रही है पचास हजार, but this is because your company is following green energy, clean energy, your company has done some, वो क्या होता है, एनर्जी आपने कुछ सेव किया हो गया, पोल्यूशन आपने सेव किया, ये प्राइस से लिंक नहीं है। या कभी-कभी शब्द देंगे lump sum, it is not link to a particular product, then ये वाला सब्सिडी हम ऐड नहीं करते। नॉन गवर्नमेंट वाला सब्सिडी ऐड होता है, but if it is link to the price. But ये लिंक ऐसा रिलायंस ने ऐसा नहीं बोला तुम एक लैपटॉप बेचोगे तो हर लैपटॉप के पीछे बीस हजार हम देंगे, this is link to the price. But अगर रिलायंस ने ऐसा नहीं बोला, रिलायंस ने बोला यार हमारे सीएसआर के पैसे बचे, एक काम करते, एक चैरिटेबल ट्रस्ट है वो अच्छी है, वहां पे अच्छा काम चालू है, या एक और संस्था है वहां पे कुछ काम चल रहा है, उनको एक दो या तीन लाख ऐसे ही दे देंगे लमसम, तुम लैपटॉप बेचो या मत बेचो तुमको तीन लाख मिलेंगे। ये लिंक टू द प्राइस या प्रोडक्ट नहीं है, ये वाली सब्सिडी ऐड मत करना। एक चीज, गवर्नमेंट वाली सब्सिडी कुछ भी हो जाए तो हम ऐड नहीं करेंगे, नॉन गवर्नमेंट वाली ऐड तभी करेंगे when it is link to the price. अब आपको समझ में आया क्या, समझा क्या? Kamlesh, somebody is saying, Kamlesh is saying ma'am please repeat. पहला वाला please repeat what, but you tell me ना। पहला वाला मतलब what is what, तीन चार मैंने किए, कौन सा वाला पहला वाला है, I don't understand, you have to tell me. First example में दो केसेस, केसेस का एक ही आंसर है ना? हाँ एक ही है, पच्चीस हजार ऐड नहीं होगा और बीस हजार ऐड होगा, तो आंसर ये है कि वन लाख प्लस सिर्फ बीस हजार, ऐसा आंसर है। वन लाख प्लस ट्वेंटी थाउजेंड, ये पहले केस का आंसर है। ओह my गॉड, अभी डन? हाँ, but we are still not done, I have to explain here. Ma'am question में बोला है subsidy not considered in price. हाँ तभी भी ऐसा करेंगे, वही तो बोला है ना, सब्सिडी इज नॉट कंसिडर्ड। हाँ फिर हो सकता है, but generally don't, don't give you this kind of questions. Okay, VOS का सब्सिडी वाला, शिवानी दस मिनट वाला पार्ट फिर से नहीं एक्सप्लेन करूंगी, तू लेक्चर रिवाइंड करके फिर से देख ले, ऐसा हो सकता है ना। हाँ चलो आगे। मैम उसमें नेट दिया है तो बोला ना net of subsidy, net of subsidy मतलब माइनस करके दिया है, माइनस करके दिया है ऑलरेडी, उसमें इंक्लूडेड नहीं है। अच्छा है ना, गवर्नमेंट वाला वैसे भी इंक्लूडेड नहीं होना चाहिए और नॉन गवर्नमेंट वाला इंक्लूडेड नहीं है लेकिन होना चाहिए, इसीलिए उसको ऐड करेंगे। सिंपल सी बात है। जो पीजीबीपी का एडलेस कर सकता है इसको ये समझने में इतना प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए।
हाँ, prices do not have effect of subsidy, then आपको वो उल्टा थिंकिंग करना पड़ेगा। Prices do not have effect of subsidy मतलब वो इंक्लूडेड है, तो अब कौन सा इंक्लूडेड नहीं होना चाहिए, गवर्नमेंट वाला, फिर वो लेस करो। ये ऐसा नहीं आता है, बट, बट कम ऑन, जो पीजीबीपी का एड लेस कर सकता है वो ये तो समझ ही सकता है ना, गवर्नमेंट वाला एडेड होना नहीं चाहिए और नॉन गवर्नमेंट वाला एडेड होना चाहिए। अब आप देखो जो प्राइस है उसमें क्या दिया है, उसके हिसाब से आप एडलेस डिसाइड कर सकते हो। जो पीजीबीपी कर लेता है उसको ये थोड़ी मुश्किल है यार। एक्सक्लूसिव ऑफ जीएस सब्सिडी मतलब सब्सिडी इज नॉट इंक्लूडेड, उसमें माइनस करके दिया है, ठीक है। बस बस इससे ऊपर नहीं करेंगे, ज्यादा डिस्कशन करोगे तो it will lead to confusion. हाँ, ज्यादा भी नहीं करने का रे। अब सुनो, टैक्सेस हो गया, सब्सिडी हो गया। अगला फेवरेट पार्ट जो इनकम टैक्स को पसंद है, यू, आपको पता है क्या ये रेसिपिएंट है, ये सप्लायर है। ओहो, एक रेसिपिएंट और, और एक सप्लायर है। Recipient generally pays the money to supplier. Sometimes recipient pay will pay to third party on behalf of supplier. Sometimes recipient will pay to third party on behalf of supplier. तो ऐसे केस में भी हम इसको, अ, हम ऐड करते हैं। जो आपने यहाँ सी वन दिया होगा, यहाँ सी टू दिया, तो कंसिडरेशन या taxable value is C one plus C two. Taxable value में सी वन भी ऐड करेंगे, सी टू भी ऐड करेंगे। समझ में आ रहा है क्या? दोनों को दिया गया कंसिडरेशन ऐड करते। So payment done to a third party on behalf of the supplier. Supplier को पेमेंट करने के बजाय उसके बिहाफ पे आपने किसी और को पेमेंट किया, उसको भी कंसिडरेशन या टैक्सेबल वैल्यू में ऐड किया जाता है। फिर आते हैं other, other, uh, incidental expenses. Other incidental expenses, मैं कंफ्यूज नहीं था, आप कंफ्यूज हो गया। <laughs> That is why too much of, uh, doing that discussion also no. Just जितना मैंने बोला उतना करके छोड़ने का। ये जिन लोगों को वो फा-, ऐसी वो क्वेरीज आती है ना, उनका ही सब इशू हो जाता है वो। अब सुनो, ए लिसन, अच्छा सुनो आगे, अदर, अदर सी वन, हाँ उसमें अदर, अदर में क्या आता है, पैकिंग, पैकिंग चार्जेस ऐड होंगे, कमीशन चार्जेस ऐड होंगे, अ, फिर फ्रेट भी, फ्रेट में दो प्रकार होता है। अगर it was decided that freight की रिस्पॉन्सिबिलिटी इज ऑन द सेलर, तो सेलर इनकर कर रहा है तो वो ऐड करेंगे। अगर बायर करने वाला है तो वैसे भी आप उसको बिल, बायर इनकर कर रहा है तो आप उसको वीओएस में ऐड नहीं करोगे। तो फ्रेट हो गया, कमीशन हो गया, पैकिंग हो गया, देन, uh, कभी मोल्ड के चार्जेस हो सकते हैं, डिजाइनिंग चार्जेस हो सकते हैं, इंस्टॉलेशन चार्जेस होते हैं, वेमेंट चार्जेस होंगे, ये सब हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। समझ में आ गया क्या? हाँ। अब उसके बाद अंडरस्टैंड, हम्म, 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 हम्म। अब इसके बाद ये क्या हो गया, 15-2 हो गया। अब मैं डिस्काउंट वाला पार्ट कराती हूँ। अब यहाँ पे मुझे देखने तो कुछ मिस नहीं ना हुआ। अ, ये हो गया टीसीएस, ये कर दिया, payment on behalf, incidental expenses में सब कुछ, हाँ ये मिस हो गया था। इंटरेस्ट, हाँ ये बताना है, interest and penalty and late fees, interest penalty and late fees अगर लमसम दिया ब्रैकेट में then you assume it is inclusive, and कुछ नहीं दिया then you are free to assume both, you can assume it is inclusive और you can assume it is exclusive of GST. But interest, late fee ये सब दिया तो आपके पास दो चॉइसेस है, you can assume it is inclusive of GST और you can assume it is exclusive of GST. एक ही सेकंड ना, तुमने वो लेक्चर डाला है क्या हेमंत? आएगा ना, ऑल राइट। अब सुनना, interest penalty late fees should it be added? Yes. Subsidy मैंने आपको बता दिया, सीजीएसजी वाली सब्सिडी ऐड नहीं होगी, नॉन गवर्नमेंट वाली subsidy and link to the price ये ऐड होगा टैक्सेबल वैल्यू में। अब आता है डिस्काउंट। अब डिस्काउंट, ओ हो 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 हो, अब आता है डिस्काउंट। डिस्काउंट 15-3, डिस्काउंट में पहला डिस्काउंट होता है नोन एंड शोन। डिस्काउंट पता भी था, आपने इनवॉइस में शो भी किया, ऐसा वाला डिस्काउंट टैक्सेबल वैल्यू से माइनस होता है, नोन एंड शोन। दूसरा वाला डिस्काउंट होता है नोन होता है बट शोन नहीं होता। आपके टारगेट्स अचीव करने हैं, आपको उतना वॉल्यूम का सेल करना है, आप 1000 के ऊपर प्रोडक्ट बेचोगे तो आपको डिस्काउंट मिलेगा। ये ऑफर आपको पहले पता था लेकिन इनवॉइसेस पे अभी डिक्लेयर नहीं हुआ, क्योंकि जब आप 1000 के ऊपर उतना अचीव करोगे तो ही हम आपको वो डिस्काउंट देंगे। तो जैसे आप अचीव करते हो तो आपको ये डिस्काउंट दिया जाएगा। ये जो डिस्काउंट इनवॉइसेस में नहीं दिखाए जाते, ये क्रेडिट नोट के थ्रू आपको दिए जाते हैं। Debit note always is just like a invoice, it increases the value, but आपको इनवॉइस में डिस्काउंट देना है, उसकी वैल्यू कम करनी है, तो हम क्या इशू करते हैं, क्रेडिट नोट। मैंने इनवॉइस में ऑलरेडी डिस्काउंट दिखा दिया है, इसका तो सवाल ही नहीं आता, ये माइनस करके ही gst आता है, लेकिन मैंने डिस्काउंट दिखाया नहीं है। तो डिस्काउंट दो प्रकार के होते हैं। पहला, अगर नोन था, वाज द डिस्काउंट या the scheme known already at the time of supply, yes, then इस टाइप का जो डिस्काउंट होता है वो टैक्सेबल वैल्यू से माइनस होता है। ये वाला जो डिस्काउंट है हम एक एक इनवॉइस टू इनवॉइस से रिलेट कर सकते हैं, एक एक इनवॉइस टू इनवॉइस में relate, it can be linked with the invoices. And जो रेसिपिएंट है उसने प्रोपोर्शनेट आईटीसी रिवर्स करना चाहिए, और जो रेसिपिएंट है उसने प्रोपोर्शनेट आईटीसी क्या करना चाहिए, रिवर्स करना चाहिए। उसके बाद आपको ये समझना है, उम्म, हाँ, अगर डिस्काउंट नोन ही नहीं था सप्लाई के टाइम, जैसे बेकरी प्रोडक्ट्स है या आपके पास ऐसे ही स्टॉक पड़ा हुआ है, तो चलो एंड ऑफ द ईयर में हमने बोल दिया कि अरे तुमने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, हम आपको 1 लाख डिस्काउंट दे रहे हैं, ये पहले पता नहीं था, ये बाद में पता चला। इस डिस्काउंट में से ये डिस्काउंट हम टैक्सेबल वैल्यू से माइनस नहीं करते, ये वाला जो डिस्काउंट है वो टैक्सेबल वैल्यू से माइनस नहीं होता। समझ में आ गया क्या? डिस्काउंट के कितने प्रकार है? तीन। आज हमने अमेंडमेंट ये सीखा, एनसीबी वाला जो डिस्काउंट है, नॉन क्लेम बोनस वाला डिस्काउंट जो है वो टैक्सेबल वैल्यू से माइनस होगा। NCB will be deducted from taxable value, deducted from taxable value, NCB will be deducted from taxable value. ये क्या हुआ आपका? Value of supply, value of supply. Done है क्या? क्या हुआ ये हमारा वैल्यू ऑफ सप्लाई, करेक्ट है? Should we take exactly counting करके फाइव टू सेवन मिनट्स का break and will start with RTP. एक आरटीपी करा के लूं क्या? एमटीपी, एमटीपी टू करना है, ठीक है। अच्छा भेज दे। अच्छा एक पांच मिनट का अपन क्या लेते हैं, ब्रेक लेते हैं, फाइव टू सेवन मिनट्स का ब्रेक लेते हैं, ठीक है? टेन, टेन मिनट्स का ब्रेक लेते हैं, ओके।
Okay, let's start. आए ऑन है, चलो ए I am on, I am live. चलो lecture is on now, let's start. अब पहले एक मिनट, हाँ ये जो डिस्काउंट्स होते हैं ना बेटा, आपको पता है कि इनके अलग नाम होते हैं, यहाँ पे जस्ट सर्कुलर है तो वो कराती हूँ। हाँ आपको इनकम टैक्स के आरटीपी का पूरा सोल्यूशन नहीं है मेरे पास, मॉक टेस्ट बाकी तो मैंने ऐसे ही सॉल्व किया था, सिर्फ MCQ I thought I solve and keep, कभी शेयर करना पड़े तो फटाफट, तो मैंने बहुत लेकिन रफ में किया है, ऐसे शेयर करने जैसा नहीं किया है, but I hope you will understand. ठीक है, आप सुनो, चलो लेट्स स्टार्ट। ओके चलो फोकस। सर्कुलर सिर्फ डिस्काउंट की बात है ना, बता देती हूँ एक और। अगर स्टैगर्ड डिस्काउंट होता है ना, it is normally staggered discount is known and shown, मतलब पाँच हजार की शॉपिंग करोगे तो दस परसेंट डिस्काउंट, दस हजार की करोगे तो बीस परसेंट डिस्काउंट, ऐसा जो होता है स्टैगर्ड डिस्काउंट, ये नोन होता है। तो आप वो हिसाब से यू नो शॉपिंग में थोड़े पाँच सौ रुपये कम पड़ रहे हैं तो आप उतनी करके फिर वो डिस्काउंट ले लेते हो, तो that is known and shown also, तो ये डिडक्ट करते हैं। दूसरा होता है वॉल्यूम डिस्काउंट। क्या है volume discount? This is also known at the time of supply, और ये डिडक्टेड फ्रॉम टैक्सेबल वैल्यू होता है, और ये कहाँ से डिडक्ट होता है? टैक्सेबल वैल्यू से डिडक्ट होता है। तीसरा होता है secondary discount, this is not known at the time of supply, और ये टीवी से डिडक्ट नहीं करते। समझ में आ गया क्या? यस प्लीज, आपको ये वाला पार्ट है ना, शायद थ्योरी आपको ना gst में थोड़ी थ्योरी क्वेश्चंस भी आते हैं, तो प्लीज आपने वो पढ़ना चाहिए कभी कुछ पार्ट थ्योरी का। जैसे ये वाला आपको कंडीशंस पता होनी चाहिए, ये वाला कौन सा डिस्काउंट माइनस करते हैं, it is known at the time of supply, it is linked to various invoices and recipient has reverse the proportionate ITC. तो आपने क्या करना चाहिए, you should reverse the proportionate ITC. समझ में आ गया क्या? एक सेकंड ना, ये कहाँ चला गया, कहाँ चला गया मेरा, एक मिनट।
ओके, आगे वेयर आर वी? ओके, हाँ, तो ये आपको डिस्काउंट समझ में आ गया क्या? Staggered discount, volume discount and secondary discount. तो ये है staggered discount, volume and secondary discount. Clear to everybody? Yes. तो, बाय द वे आपका ये कैसा है, टीओएस ओके है क्या?
Yes
टीओएस एक दस मिनट में ऐसे रिफ्रेश करा दूं तो आप फ्रेश हो जाओगे, मतलब ऐसा टीओएस फटाफट रिफ्रेश कराती हूँ तो रिकॉल हो जाएगा, मतलब सप्लाई हो जाएगा, वीओएस हो जाएगा, टीओएस हो जाएगा, और फिर मैं आईटीसी तो पक्का कराऊंगी, ठीक है, बीच में। लेकिन मैं वही सोच रही थी, जैसे बोल रहा था मैम एमटीपी पहले वो टू वाला टफ है, तो मैं सोच रही थी एकदम टफ वाला नहीं कराऊंगी तो बच्चे थोड़ा ये हो जाते हैं, तो स्टार्ट विद आरटीपी से एंड देन फिर क्या होता है एकदम से आपने पढ़ा नहीं होगा और एकदम से फिर I don't want that block to come, but, uh, we will do that also. अगर एमटीपी टू टफ भी होगा तो मैं आपके साथ आज टाइम मिलेगा तो हाँ, अगर ऐसा होगा तो मैं आपके साथ करा भी दूंगी, लास्ट में करेंगे, मतलब अगर टाइम होगा तो विल डू इट, ऐसे नहीं बोल रही हूँ। और नहीं तो, uh, मैं आपको बोल रही हूँ Monday morning also I am free. अभी मंडे मॉर्निंग से मेरा बीसीआर का क्लास खत्म हो गया है, तो ग्यारह तक पूरा खत्म, I am really very glad. तो ग्यारह तक, uh, मतलब मेरा यहाँ क्लास होने से पहले, बट यहाँ क्लासरूम नहीं रहता ना अवेलेबल मॉर्निंग में, स्टूडियो से करना पड़ेगा। सो
मैम एक तो आ सकते हो। हमारा क्या है?
seven thirty to, uh, ten o'clock तक मेरा हो जाएगा ना मॉर्निंग में, एट टू टेन में दो घंटे में हो जाएगा अपना। हाँ, तो मंडे मॉर्निंग मैं करा भी सकती हूँ आपके साथ।
आज ही करा देना मैम।
अरे आज जितना हुआ मैं करा दूंगी, I am not sure but whatever I can do I will do. चलो आगे जाएंगे। किसी को थोड़ा रजिस्ट्रेशन चाहिए, किसी को थोड़ा कुछ और चाहिए तो वो भी करा दूंगी। हाँ, थोड़ा क्या होता है मेरे कराने से थोड़ा सा एक आपको, अ, हाँ, अब ये करेंगे सेक्शन थर्टी वन, अभी टीओएस बोलती हूँ, ये बहुत ही क्विक और फास्ट हो रहा है बट, uh, मैं, uh, अच्छा हो रहा है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। This is section thirty one. In fact मेरा टीओएस मेरी चार्ट बुक से अगर आप करोगे तो दो पेजेस में टीओएस हो जाता है, दो पेजेस में वीओएस हो जाता है। So around in four pages we finish the complete, uh, TOS VOS. Yes, अब देखना एचपी का प्री कंस्ट्रक्शन इंटरेस्ट करवा देना। <laughs> Muskan, don't worry about it, it's manageable. Formula में सब्सटीट्यूट करना है और जो भी इंटरेस्ट आएगा उसको डिवाइडेड बाय फाइव इयर्स करना है। इस बार रिजल्ट अच्छा आएगा। अच्छा एक चीज और, इस बार ऐसा मान के जाना है कि टैक्स का पेपर मैं बोल रही हूँ डिफिकल्ट आने वाला है। टैक्स का पेपर कैसे आने वाला है? डिफिकल्ट। आप क्या करके जाते हो, आप इजी सोच के जाते हो तो आपको फिर वो पहला टाइम उसको अब्जॉर्ब करने को जा रहा है। दस बार मैं आपको अभी बता रही हूँ टैक्स का पेपर डिफिकल्ट आने वाला है।
डिफिकल्ट आने वाला है, फिर भी टैक्स का लास्ट आइटम मतलब सीए का कोर्स खत्म नहीं हो रहा है, इंस्टीट्यूट को फर्क नहीं पड़ता है तो ओल्ड सिलेबस में पास बन हो रहा है या न्यू सिलेबस में हो रहा है। तो ये दिमाग मत वो यूट्यूब यूट्यूब और कोई रील्स बनाते हैं ना, ये लास्ट अटेम्प्ट है तो बहुत ही इजी रिजल्ट निकालेंगे। ओ my God, ABC analysis, all of this has to go to hell, let me tell you. हाँ, तो बिल्कुल इसके ऊपर आपको रिलाई नहीं करना है। टैक्स का पेपर ट्रिकी आने वाला है, डिफिकल्ट नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे, टैक्स का पेपर ट्रिकी आने वाला है, लेकिन हम एग्जाम हॉल में बहुत अच्छे से सॉल्व करके आएंगे, ऐसा मन आपका होना चाहिए। तो मन ऐसे मत बना के जाओ इजी पेपर आएगा और आने के बाद एकदम टफ आया था। हाँ नहीं नहीं नहीं, चलो आगे, come on, sit straight, spine cord straight, eye contact with your teacher. Oh my God, अब सुनते, अब आगे देखेंगे यहाँ पे time to issue an invoice. अगर गुड्स होते हैं तो इस पे भी सवाल आते हैं बेटा, generally they like to ask questions on this also, ठीक है ना। Now time to issue an invoice, now when movement of the goods is involve, कब करना चाहिए? When the movement is just before the movement starts, you know, before और at the time of removal of the goods. अगर मूवमेंट इन्वॉल्व है तो you should raise an invoice on और before the removal of the goods. अगर मूवमेंट इन्वॉल्व नहीं है, when the goods are made available. जैसे मैंने क्लासरूम uh, के बेंचेस सेल किए विद द क्लासरूम, तो मैं आपको क्लासरूम की चाबी दे दी, तो that is the day when the goods are made available. या बायर मेरे शॉप में आया, गुड्स आर मेड अवेलेबल। या मैंने सेलर के फैक्ट्री में जाके इंस्टॉलेशन किया, उसको दिखाया, देख ले सब सही है, अब मूवमेंट तो नहीं है, मशीनरी ऑलरेडी जा चुकी है उसके यहाँ, मैंने इंस्टॉलेशन कराया, असेंबलिंग किया, टेस्ट रन कराया और उसको बोला देख ले, टेस्ट रन के बाद the goods have been made available, so that's the day when the invoice should be issued. या third case where there is a continuous supply of goods through gas pipeline, periodical statement जब इशू किया जाता है, या अगर कोई पीरियोडिकल स्टेटमेंट नहीं है, पीरियोडिकल स्टेटमेंट नहीं है तो uh, क्या आना चाहिए, पीरियोडिकल पेमेंट। अगर सेल ऑन अप्रूवल बेसिस है, सिर्फ ये एक सिचुएशन है जहां पे which ever is earlier word है, बाकी कहीं पे भी अर्लियर वर्ड नहीं है। हाँ प्लीज ये ध्यान में रखना। फोर्थ वाले में बोला है व्हेन सप्लाई टेक्स प्लेस, मतलब मैंने गुड्स डिस्पैच कर दिया, आपका सिक्सटी डेज फिफ्टी डेज के बाद कॉल आया, ओहो आपका क्या फोर्टी या फिफ्टी डेज के बाद कॉल आया, कॉल करके आपने बोल दिया हाँ हाँ मुझे गुड्स पसंद आ गया मैं ले लेता हूँ, दिस इज सेल हुआ, so this is when the sale takes place और within six months from the dispatch और within six months from the dispatch.
Whichever is earlier, यहाँ whichever is earlier. एक मिनट, सलोनी बोल रही है मैम टेस्टिंग चार्जेस भी इंक्लूड होते हैं क्या? हाँ सलोनी, सिर्फ टेस्टिंग ही नहीं, कुछ भी ना माने दो, कुछ भी ना माने दो, inspection, installation, weighment charges, any any charges, any charges, any charges, any charges like they can say uh, anything, because 15(2 का लॉजिक ही यही है VOS में, anything done by the supplier, seller, before, on or before the delivery of the goods and in relation to supply. किसके relation में हो रहा है? Supply के. So anything that I do which is in relation to supply, so anything that is done which is in relation to supply and it is done on or before the delivery, it would be treated as, it should be added in the taxable value. Okay, now let us understand over here. ये हुआ हमारा सेक्शन 31(1, इन आई कब रेस करना है, आई कब रेस करना है। अब सेक्शन 31(2 बोलता है सर्विसेज के लिए आई कब रेस करना है। सर्विसेज के लिए generally I must raise the I within 30 days of providing the service, and if you are a banking and insurance then it is within 45 days. अगर सर्विस स्टॉप कर देते हैं, आपको बीच में आर्किटेक्ट की सर्विस पसंद नहीं आती, आप उसको बोलते हो कि यार तू बंद कर दे अभी डिजाइनिंग करना, जितना काम किया उतना आप उसको आई रेस करोगे, और कब करोगे? जैसे ही आपने सर्विस स्टॉप कर दिया। So moment the date when the service is ceased, मतलब स्टॉप्ड, सेसेशन मतलब स्टॉप करना। Continuous supply of service, continuous supply of services when a service is provided for more than 3 months. Please उधर अगर करेक्शन हो गया रहेगा ना क्लास में, 3.5 का 3 मंथ्स है वो। So it is the time within which the service is provided within 3 months, printing error था। अब अगर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, due date of payment is ascertainable, continuous service होती है। ओके, जैसे आपका कॉलेज है, कॉलेज अगर साल भर चल रहा है तो आपकी कंटिन्यूस सर्विस हो गई, तो ड्यू डेट फिक्स्ड है, फर्स्ट सेमेस्टर की फी आज देनी है, सेकंड सेमेस्टर की फी थर्ड दिसंबर को देनी है, तो ये due date is ascertainable, then that due date becomes the I वाला डेट। एंड अगर due date is not ascertainable then the actual payment जब करते हैं, then the actual payment जब करते हैं। अगर uh, ड्यू डेट इज असर्टेनेबल तो हमने ले लिया, अगर due date is not ascertainable then जिस दिन पेमेंट होता है तब। अगर payment is link to completion of event, जैसे कंस्ट्रक्शन के इसमें एक स्लैब हो गया तो 10% पेमेंट देना, फिर दूसरा, फिर तीसरा, तो ये हर इवेंट माने आपका आई डेट माना जाएगा। That every event will be treated as your I date, that every event will be treated as your I date, correct. नहीं, विच एवर इज अर्लियर तो एक्चुअल नहीं, विच एवर इज अर्लियर नहीं आता, वो टीओएस के केस में आता है। अब I date is equal to date of happening of the event, तो ये सिचुएशंस हो गए in case of continuous supply. और सर्विस के लिए it is within 30 days, insurance और बैंकिंग के लिए it is within 45 days. अब ये आई डेट है आपकी। अब ये जो चार्ट है, एक minute, I just open it from here, मेरे यहाँ, अब देखते हैं। तो this is a complete chart of TOS. In one particular chart I have finished the complete chapter.
यहाँ पे देखते हैं, बहुत important. Section 12 gives you the TOS. TOS is the time of supply. TOS is the time of supply, मतलब कौन से पॉइंट पे सर्विस टैक्सेबल होने वाली है, at which point of time the service या जो भी गुड्स है वो टैक्सेबल होने वाले। मेरा सिखाने का तरीका सिंपल सा मैं करती हूँ, TOS is equal to I वाला डेट और पी वाला date. What is TOS is equal to I वाला डेट और पी वाला डेट। आई और P whichever is earlier. Government हमेशा टैक्स पहले ही चाहेगी, so it is always I date और P date whichever is earlier. अब आई वाले डेट में दो डेट्स आती है, एक्चुअल डेट या date as per section 31 whichever is earlier. P वाली डेट में दो डेट्स आती है, पी वाली डेट में दो डेट्स आती है। पी मतलब पेमेंट। अच्छा, ये आप अगर गुड्स कर रहे हो तो सबसे पहले मैं एफसीएम बता रही हूँ ऑब्वियसली, और जब हम uh, यहाँ पे एफसीएम करते तो we think from whose view point, supplier. अब एक याद रखना, सप्लायर को पैसे मिलते हैं, that is why what is going to be the payment date, the date when the money gets credited in his bank or the date when it is recorded in the books, whichever is earlier, correct. अभी अगर आप अदर uh, हाँ, इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ये हमने जो पी और आई डेट किया, obviously this is for a composition supplier. अगर अदर सप्लायर होता है, जनरली क्वेश्चन में आपने अदर सप्लायर ही मानना चाहिए, कॉम्पोजिशन सप्लायर ऐसा अलग से पहले आपको खास मेंशन किया जाएगा। सिर्फ सप्लायर ऑफ गुड्स बोला तो आपने हमेशा उसको अदर देन कॉम्पोजिशन ही मानना पड़ेगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और यहाँ आता है वो नोटिफिकेशन नंबर, अदर सप्लायर होता है तो this is very very important. जानबूझ के आपको पेमेंट का डेट देंगे, जानबूझ के एडवांस देंगे, लेकिन TOS is simply equal to I date, TOS is simply equal to I date. और ये कौन बोलता है, नोटिफिकेशन नंबर 66/2017 डेटेड 15 नवंबर 2017। ये बोलता है for a supplier of goods TOS is only equal to I date. माने अगर बाय चांस किसी को एडवांस में पैसे मिले होंगे तो भी उसको टैक्स देने की जरूरत नहीं है। बट ऐसा सर्विस में होता है क्या? नहीं। गुड्स में होता है क्या? हाँ, गुड्स में एडवांस पे टैक्स देने की जरूरत नहीं है। आगे आरसीएम वाला सिचुएशन, आरसीएम वाले सिचुएशन अगर गुड्स की बात करेंगे तो आपको एग्जाम में पता नहीं चलेगा, ये आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा whether goods are covered in RCM और नॉट कवर्ड इन आरसीएम, क्योंकि ये आर, ये आरसीएम और कॉम्पोजिशन स्कीम भी है।
कंपोजिशन
तुम बोलोगे तो वो करा दूंगी, इट्स इंपॉर्टेंट,
कंपोजिशन
इट्स, uh, आपको चाहे मैं करा दूंगी, आरसीएम और कॉम्पोजिशन स्कीम तो है ना। हम मैं तो ऐसे भूल ही गई थी एकदम से। हाँ <laughs> नहीं, मेरा भूलना ठीक है, <laughs> तुम नहीं भूल सकते। ठीक है चलो, जो भी है, अभी तो है सवा छह हुए, करते हैं फास्ट फास्ट। चलो अब सुनना, आरसीएम वाला आरसीएम में क्या होता है? आरसीएम में there is date of payment. RCM में you have to think from the view point of the recipient. अब सप्लायर वाला आई डेट नहीं चलेगा, सप्लायर इनवॉइस बनाता है तो रेसिपिएंट बोलता है यार मैं टैक्स दे रहा हूँ तो मेरा टीओएस देखना है, मेरे हिसाब से देखना है। तो टीओएस यहाँ होता है पेमेंट वाला डेट तो आता ही है, तो यहाँ आता है पेमेंट वाला डेट, लेकिन आई डेट से हम कितना टाइम देते हैं, थर्टी फर्स्ट। तो यहाँ पे होता है डेट ऑफ पेमेंट और thirty first date, thirty first day from the I date और date of receipt of goods. ना मेरे को, मुझे जनरली लगता है टीओएस वाला ये जो क्वेश्चन है ना, ये जनरली एमसीक्यू के फॉर्म में कहीं ना कहीं आता है। जो केस सिनेरियो वाला क्वेश्चन होता है ना, उधर डेट्स और आई देंगे और कौन सा टीओएस है, इस टाइप का आपको क्वेश्चन आता है। तो यहाँ पे date of receipt of goods. अब ये जो पेमेंट वाली डेट है बेटा, यहाँ टैक्स कौन पे कर रहा है, recipient. So think from the view point of the recipient. Recipient is the one who is making the payment. So date when the payment is recorded और the date when the payment is debited from his bank, whichever is earlier, correct. अब इसके आगे वाला जो पार्ट होता है ना, वाउचर, रेसिडुअल केस और additional consideration, it is same, it is same with the क्या बोलते हैं, three, four and five, it is same just for goods also. तो वो गुड्स और सर्विसेज का सेम है तो एक साथ करेंगे। अब सर्विसेज के केस में पहले आपको देखना है एफसीएम। एफसीएम मतलब you have to think from the view point of the supplier. यहाँ आपको ये देखना है कि आई जो है वो सप्लायर ही रेज करता है। अब I is raise within time, मतलब within thirty days, then TOS is equal to I वाला डेट और पी वाला date, whichever is lower, whichever is earlier. I is not raised. Of course P वाले डेट आपको समझ में आना चाहिए। यहाँ what do you mean by the P वाला डेट? P वाला date here is date when the payment is credited और date when the payment is recorded, whichever is earlier. TOS अगर I is not raised within time, then TOS is equal to P वाला डेट और S वाला date, whichever is earlier. S here means provision of service और S here means provision of service. अब पेमेंट पी वाला डेट मैंने बता दिया, पेमेंट इज रिकॉर्डेड और द पेमेंट इज डेबिटेड. अच्छा, अगर पेमेंट एक्सेस पेमेंट थाउजेंड के रुपीस तक है, ये जनरली सर्विस के लिए वैलिड है, गुड्स के लिए दिया है बट ठीक है। अगर अप टू थाउजेंड रुपीज आपको एक्सेस पेमेंट आता है, मतलब मेरा आय जो है, इनवॉइस जो है वो दस हजार ऐसा है, eleven thousand four hundred and forty three, but आप बोलते हो पेमेंट करते ये कितना ऐसा अमाउंट है, तो आप बोलते हो बारह हजार का इनवॉइस पेमेंट कर दो, तो मुझे एक्स्ट्रा पेमेंट आया, कितना एक्स्ट्रा आया, ट्वेल्व थाउजेंड माइनस सॉरी या twelve thousand minus eleven thousand four four three, कितना एक्स्ट्रा आया, फाइव फिफ्टी सेवन। तो ये जो फाइव फिफ्टी सेवन है, to that extent it will be the TOS will be taken as the TOS of the next invoice. Generally ऐसे मैं जिनके साथ बार बार डीलिंग करती हूँ तो मैं इतने अमाउंट का चेक नहीं निकालूंगी, मैं डायरेक्टली राउंड ऑफ करके चेक निकालूंगी। तो एक्स्ट्रा पेमेंट आया तो उसका टीओएस क्या होगा, उस एक्स्ट्रा पेमेंट का TOS will be the date of next invoice. This option is available only if that extra payment is up to thousand. अगर ये थाउजेंड से ऊपर होगा तो ओरिजिनली हम जाएंगे पी वाला डेट या आई वाला date, whichever is earlier, correct. अब आरसीएम में हम्म, सर्विसेज के आरसीएम में आपको याद करना पड़ेगा कौन सी सर्विसेज आरसीएम में आती है। क्या याद रखना पड़ेगा, कौन सी सर्विसेज आरसीएम में आती है। यहाँ आपको लर्न करके जाना पड़ेगा for associated enterprise. Associated enterprise ये थोड़ा सा मैकेनिकली लर्न करना पड़ता है, क्योंकि एसोसिएटेड एंटरप्राइज उससे रिलेटेड ये कुछ भी हमें बाकी थियोरी नहीं है, हमें सिर्फ डायरेक्टली उनका क्या दिया है, टीओएस। एसोसिएटेड मतलब related, holding company, subsidiary company, अ, ये एसोसिएटेड एंटरप्राइज है। एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस के साथ आप डीलिंग करते हो तो TOS is equal to date of payment और रिसीट ऑफ सर्विसेज। तो आपको ये मैकेनिकली लर्न करके जाना ही पड़ेगा, ये आईसीएआई को पसंद है, ये आरसीएम में आता है। So for associated enterprise TOS is equal to date of payment और date of receipt of services. यहाँ पे जनरली ये जो एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस है it is outside India, so ये काइंड ऑफ ऐसा इंपोर्ट वाला जैसा हो जाता है। इंपोर्ट वाला जनरली आईजीएसटी एक्ट में कवर्ड है, तो ये हमें बाकी सिलेबस में नहीं है, लेकिन इसका टीओएस आपको लर्न करके जाना पड़ेगा। अब अगर फॉर अदर्स, अदर्स मतलब 17 नोटिफाइड सर्विसेज, आपकी अभी 17 नोटिफाइड सर्विसेज है, उसमें अगर आरसीएम आ रहा है, ओहो उधर क्या आता है, आरसीएम आ रहा है, तो it is date of making the payment और sixty first day from the I. हम आई नहीं बनाते तो इसीलिए यहाँ पे क्या लेते हैं, sixty first day from the I date, we take sixty first day from the I date, ठीक है, यस। आगे वाउचर वाले केसेस में दोनों के लिए सेम है। वाउचर अगर आइडेंटिफाइबल है just like Domino's, then it is the date of issue of vouchers. लेकिन अगर वाउचर आइडेंटिफाइबल नहीं है अमेज़न, तो आप क्या खरीदोगे, क्रॉसवर्ड हमें पता ही नहीं है, तो we'll have to wait for date of redemption, then we'll have to wait for date of redemption. Residual case is very important. जहाँ अच्छा रेसिडुअल ऐसे तुरंत मत अप्लाई करना, रेसिडुअल तभी अप्लाई करना जब बिल्कुल भी पता है। जनरली आपसे क्या गलती होती है, आपको लगता है आई की डेट दी नहीं है, आई की एक्चुअल डेट नहीं दी होती है, बट आपको दिया होगा goods were removed on third August, then you know the I date, goods were removed on third August but no invoice was made, invoice तुमने नहीं बनाया बट I की डेट थर्ड अगस्त है, क्यों? Because it is third August और the actual date whichever is earlier. तो डेट एक्चुअल डेट और डेट अंडर सेक्शन 31, तो 31 बोलता है जब गुड्स रिमूव करते हैं उसी दिन आय बनाना चाहिए। तो आपने हमेशा सिर्फ एक्चुअल डेट नहीं, क्वेश्चन में आप सोचो समझो और ये वाली डेट भी ढूँढने की कोशिश करना, कौन सी वाली, the date under section 31, goods के लिए खास करके, ठीक है ना। हाँ, तो रेसिडुअल एंट्री में क्या बोला है, TOS is equal to date of return, due date of return. अगर आप रजिस्टर्ड हो तो आपकी जो रिटर्न की ड्यू डेट होगी वो आपका टीओएस होगा, और अगर आप, अ, रजिस्टर्ड नहीं हो, जिस दिन आप gst पे करते हो वही आपका टीओएस बन जाएगा, जिस दिन आप gst पे करते हो वही आपका क्या बन जाता है, टीओएस बन जाता है। Is that clear? Yes. अब एडिशनल कंसिडरेशन, एडिशनल कंसिडरेशन मतलब कोई पेनल्टी, इंटरेस्ट कुछ और आपको मिलता है, then TOS is equal to date of receipt of additional consideration, then it is TOS is equal to date of receipt of additional consideration. Hmm, this is same for Voucher, residual cases and additional consideration, same for G and same for S. अच्छा, कभी-कभी आपको ना ऐसा टाइप का एक मल्टीपल चॉइस भी आ सकता है, क्या टीओएस गुड्स और सर्विसेज के अलग-अलग है? हाँ, टीओएस गुड्स का is govern under section 12 and TOS for services is govern under section 13। TOS of goods is 12 and TOS for services is covered under section 13। इसीलिए गुड्स है या सर्विस ये जानना बहुत जरूरी है। उसके लिए हम शेड्यूल 2 देखते हैं कि गुड्स है या सर्विस, या सेक्शन एट ए एट भी हेल्प करेगा, कॉम्पोजिट सप्लाई और कॉम्पोजिट। अब देखो, मैं जब आपको कोचिंग सर्विसेज दे रही हूँ, उसके साथ अगर कोई बच्चा जीडी वाला है तो उसने, या पेन ड्राइव वाला है, मैंने उसको पेन ड्राइव भी सेल किया, कोचिंग भी दिया और मैंने बुक्स भी दिए, बट आप इसको सेल ऑफ गुड्स नहीं बोलोगे, आप इसको सेल ऑफ सर्विस बोलोगे, because coaching is a service. हाँ, वो सर्विस देने के लिए बुक्स देना जरूरी है। अब बुक्स एग्जाम्प्ट होती है, तुमको ध्यान में आ रहा है क्या? बुक्स पे gst नहीं लगता है, फिर भी मेरी जो पूरी फीस है उसमें पूरा gst लगेगा। Reason being it's a composite supply, तो मेन सर्विस अप्लाई करेंगे। मैंने सिर्फ सिर्फ और सिर्फ बुक्स सेल किए तो उस पर gst नहीं लगेगा। अच्छा, मैं पेन ड्राइव नहीं बेचती हूँ, पेन ड्राइव कोई आके बोलेगा कि मैम 10 पेन ड्राइव का ऑर्डर है, 100 पेन ड्राइव, ऐसे I don't sell pen drive. ये तो लेक्चर देने का सिर्फ मीन्स है of giving you the lectures, but yes, but this is what, this is a composite supply. समझ में आता है? और कॉम्पोजिट सप्लाई में प्लीज ये देखो, अगर गुड्स 1 लाख के है और इंटरेस्ट 5,000 का है तो टोटल एक लाख पाँच, एक लाख पाँच पे जो गुड्स का रेट लगता है वही लगेगा और वो टैक्सेबल होगा। सिर्फ इनका टीओएस अलग अलग होगा। टीओएस गुड्स के लिए होता है आई वाला डेट, सप्लायर ए गुड्स के लिए क्या होता है टीओएस आई वाला डेट, और इंटरेस्ट के लिए TOS is date of receipt, date of receipt होता है। सो टीओएस में बिल्कुल एक दिन पहले आपको लर्न करके, ये आपको लर्न करना ही है, इससे आपको डेफिनेटली हेल्प होगा। ठीक है, एक second, all right, hmm, are we done with this TOS? अब क्या करो, आरसीएम या कॉम्पोजिशन कराओ क्या बीच में? आरसीएम को भी टाइम नहीं लगेगा, फटाफट कर देते, चलेगा। आरसीएम करा देती हूँ और फिर चाहिए तो कॉम्पोजिशन, क्योंकि इस पे क्वेश्चंस आते ही है बेटा, है ना? यस, करे क्या? चलो, come on come on, will do it, will do it. क्या हो रहा है, क्या हो गया तुमको?
परेशान कर
<laughs> ओ माय गॉड, आरसीएम में बाय द वे ऐसा है कि आपको एक दिन पहले पढ़ के जाना पड़ेगा। वो सप्लायर कौन, रेसिपिएंट कौन, ये मेरे पास है एक आरसीएम वाला पार्ट। डोंट टॉक। 15-20 मिनट्स में आरसीएम हो जाएगा, 15-20 मिनट्स में कॉम्पोजिशन भी हो जाएगा। आई एम तो feeling hot in the class, गर्म हो रहा है ना? Will tell him. ठीक है चलो, कोई बात नहीं, चला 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 लवकर करा। चलो आरसीएम करते हैं फटा फटाफट। तुमको नाइन फोर आरसीएम भी मैंने करवाया है क्या? क्या तुम्हारा रह गया? करवाया रहेगा नाइन फोर करवाया ना?
Yes ma'am.
हाँ, बिल्डर वाला ना?
हाँ।
हाँ ठीक। Hot, it is very hot. Okay let's do ahead. हाँ लगा दोगे क्या? ये वाला है, यहाँ है क्या? थैंक यू, थैंक यू बेटा। ओके हाँ जीटीए भी बताऊंगी, सब बताऊंगी इधर, रुक जा। अभी अभी लिया ही है ना आरसीएम, तो जीटीए तो आएगा ही ना। जीटीए तो उसकी जान और शान है आरसीएम की। हाँ चला लवकर करा। क्या हो गया?
वाह भाई क्या है,
ए चलो चलो, something wrong with you all what today?
Drunk.
मैम डर लग रहा है ना,
Ma'am alcoholic.
बहुत पहले से।
मैम वो डर लग रहा है ना।
ठीक है ठीक है चलो अब स्टार्ट करते हैं। चलो पहले मैंने लिख के लिए एजेंसी सर्विसेज। चला चला फटाफट। आरसीएम में एक चीज याद रखना, आरसीएम बाय डिफॉल्ट हमेशा नहीं आता है, आरसीएम की कुछ कंडीशंस होती है। आरसीएम पे क्वेश्चन तो पक्का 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 आने वाला है ही, आरसीएम पे क्वेश्चन पक्का आने वाला है। टीओएस वीओएस भी पक्का आता है, वीओएस पे तो क्वेश्चन ही आने वाला है, ठीक है। हाँ अब सुनो, पहले एजेंसी सर्विसेज। अब एजेंसी सर्विसेज में क्या होता है, फटाफट ध्यान से समझ के लेना। पहले सारी मैं एजेंसी करा दूंगी। तीन पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं, सप्लायर कौन, रेसिपिएंट कौन, नेचर ऑफ सर्विसेज क्या। हाँ, तो क्या है, पहला कौन है, सप्लायर कौन, रेसिपिएंट कौन, सर्विसेज कौन सी कौन सी या क्या है, ये याद रखना। अगर ये तीन पॉइंट्स वन टू थ्री ये कंडीशन तीनों सेटिस्फाई हुए तो आरसीएम आएगा, वरना आरसीएम नहीं आएगा। आरसीएम नहीं आएगा तो बाय डिफॉल्ट क्या आता है, एफसीएम। अब आरसीएम में क्या होता है, इंश्योरेंस कंपनी ये रेसिपिएंट है, एजेंट्स उसका सप्लायर है, तो there is a supplier, there is a insurance company. मैं आपको बोलती हूँ आज से लेके अगर आप एग्जाम के डेट तक रोज आरसीएम के टेबल बना के लोगे, एक टेबल तीन लाइंस ड्रॉ कर लो, सप्लायर, रेसिपिएंट, सर्विसेज, और सत्रह सर्विसेज है, at least every alternate day make that table, तो आपका RCM will be sorted. And RCM sorted है ना, तो उस दिन के आपने आधे घंटे का टाइम तो पक्का, आधा पौन घंटा आज से इंपॉर्टेंट है, one day before the exam, one day before the exam फटाफट से आप, मैं बता भी रही हूँ तब तक आपने तीन कॉलम बना दो, सप्लायर, रेसिपिएंट, सर्विसेज, तीन कॉलम बना के फटाफट लिखने का। तो पहला वाला कौन है, सप्लायर कौन है, एजेंट है, इंश्योरेंस एजेंट। रेसिपिएंट कौन है, insurance company. Nature of services, this is common, मतलब ये एजेंसी सर्विसेज है। यहाँ पे आरसीएम लगता है क्या, लगता है। ये सबसे ईजी है, यहाँ पे ना ज्यादा कंडीशन है, ना कोई नखरे, ना कुछ है, directly insurance agents will always get covered under RCM. ओहो, they will always get covered under RCM. Oh my God. उसके बाद उसके बाद सेकंड होता है रिकवरी एजेंट। अब यहाँ पे जो होता है recovery agent, recovery agent is a supplier. यहाँ पे very very important recipient is bank, FI and NBFC. अभी एग्जाम में क्वेश्चन आया था कभी तो, exam, RTP, MTP, somewhere, recovery agent एक कार डीलर ने अपॉइंट किया था, रिकवरी एजेंट कार डीलर ने अपॉइंट किया था, कार का कुछ तो उसने लिया है और कार डीलर है, उससे कार खरीदा होगा सेकंड हैंड, और फिर उसने एजेंट रखा, तो उसको ये सर्विस आरसीएम में आएगा क्या? नहीं। ये सप्लायर कौन, रेसिपिएंट कौन और सर्विसेज कौन सी, तो यहाँ सप्लायर कौन ये इंपॉर्टेंट है। एजेंसी सर्विसेज में सर्विसेज कौन सी, ये इतने, ये इसमें इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो रिकवरी एजेंट और सप्लायर कंपल्स, रेसिपिएंट कंपल्सरी कौन होना चाहिए, बैंक, एफआई या NBFC. Then this service gets covered under RCM. अब तीसरी सर्विस देखो, तीसरी सर्विस इज डीएसए। अब चालू होता है रियल खेल। अब रियल खेल क्या है, supplier is a DSA, but कौन सा DSA, any person other than company, LLP and firm. So company और फर्म को छोड़ के, कंपनी फर्म मतलब एलएलपी, कंपनी फर्म और एलएलपी को छोड़ के अगर सप्लायर एक डीएसए एजेंट है, direct selling, it is selling loans for the bank, and recipient कौन है, बैंक, एफआई एंड एनबीएफसी, तो ये वाला क्या होगा, it will get covered under RCM, खत्म, दिस विल गेट कवर्ड। यहाँ सप्लायर कौन इंपॉर्टेंट है, कौन है सप्लायर बोलो, any DSA other than individual company, sorry other than company, LLP and firm. अगर इंडिविजुअल डीएसए है, तो आरसीएम लगेगा, अगर कंपनी डीएसए है तो आरसीएम नहीं लगेगा, क्योंकि डीएसए लगने के लिए supplier should be other than, other than company, firm and LLP. यही एग्जांपल दिया है, डीएसए इंडिविजुअल है तो आरसीएम लगेगा, bank is liable. But DSA अगर फर्म है, चंपा चमेली का firm, then RCM is not applicable, then the bank, uh, sorry, bank will not pay DSC, but the supplier that is DSA will have to pay the GST under FCM. तो आपको इस टाइप का क्वेश्चन आता है कि who is liable to pay, is RCM applicable और नो, एक या दो मार्क्स का ऐसा आरसीएम वाला क्वेश्चन आता है। करनी आपको सत्रह या अट्ठाईस सर्विसेज है, बहुत सिंपल है, उसमें सिर्फ एक ही सर्विस लंबी और ज्यादा बड़ी है, and that is the GTA service, बाकी सर्विसेज इतनी डिफिकल्ट नहीं है। अब फोर्थ वाली सर्विस देखो, चलो सप्लायर कौन है? Business facilitator. Business facilitator is a intermediary, business facilitator is a intermediary. ये किसको सर्विस दे रहा है? ये सर्विस दे रहा है बैंक को या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को। क्या ये आरसीएम में कवर्ड होगा? यस। उसके साथ ही मैं कर रही हूँ एग्जम्पशन। हमेशा एग्जम्पशन और आरसीएम वाला चैप्टर साथ साथ में करना, एग्जम्पशन कर लेना फिर आरसीएम करना, या आरसीएम करने के बाद जनरली उल्टा एग्जम्पशन करके आरसीएम किया तो बेटर है। अब देखो बिजनेस फैसिलिटेटर किसको सर्विस दे रहा है? बैंक या सप्लायर कौन है? बिजनेस फैसिलिटेटर। रेसिपिएंट कौन है? बैंक या FI. Is this service covered under RCM? Yes. लेकिन अगर बिजनेस फैसिलिटेटर बैंक को सर्विसेज दे रहा है, इंश्योरेंस की या, अ, इंश्योरेंस कंपनी को या बैंक को, कहाँ दे रहा है? रूरल एरिया में, देन एग्जम्पशन के चैप्टर में ये सर्विस क्या है? एग्जम्प्ट है। ओहो, ये सर्विस क्या है? एग्जम्प्ट है। ये डीएसए में एफआई भी आएगा ना, तुम बैंक्स, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, जहाँ बैंक बोला है तो आप, हाँ, अरे which is okay, but bank financial institutions are allowed, that's okay, not a problem. हाँ हाँ, same, no no problem. Bank FI भी चलता है। Bank is always will include an FI, okay. तो यहाँ पे हम देखेंगे business correspondent. Business correspondent is also agent या इंटरमीडियरी। अब बिजनेस करस्पॉन्डेंट किसको सर्विस दे रहा है? बैंक या एफआई को। ये आरसीएम में कवर्ड नहीं है, ये एफसीएम में कवर्ड है। तो मैम आप क्यों बता रहे हैं? क्योंकि बिजनेस फैसिलिटेटर भी एजेंट है और बिजनेस करस्पॉन्डेंट भी बैंक का एजेंट है। लेकिन अच्छा, ये बिजनेस करस्पॉन्डेंट रूरल एरिया में बैंक्स को सर्विसेज देगा तो ये एग्जाम्प्ट होगा। ये देखो, मैंने एक नीचे आपको कहीं तो ये नोट लिखा के दिया होगा कि business facilitator and business correspondent both are agents of bank, but business correspondent has more power. Business correspondent is like a mini bank, इसलिए उनको आरसीएम देने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे आरसीएम यहाँ लगता है, ओहो हो हो, ये बहुत ध्यान से देखना, बिजनेस करस्पॉन्डेंट ने एजेंट अपॉइंट किए। किसने एजेंट अपॉइंट किए? Business correspondent. यार बिजनेस करस्पॉन्डेंट खुद बैंक का एजेंट है, लेकिन उसके और बैंक के बीच वाली जो सर्विस है, बैंक और बिजनेस करस्पॉन्डेंट वाली जो सर्विस है, इनके बीच में आरसीएम नहीं है, इस ट्रांजैक्शन पे आरसीएम नहीं है। अब बिजनेस करस्पॉन्डेंट ने अपने एजेंट अपॉइंट किए, ये अलग सर्विस हो गई, ये क्या हो गई, एक अलग सर्विस हो गई। तो अगर बिजनेस करस्पॉन्डेंट ने अपने एजेंट्स अपॉइंट किए तो ये वाली सर्विस आरसीएम में कवर होती है। एजेंट सप्लायर होता है, receiver is a business correspondent. तो लिखा आपको पांच ये कॉलम बनाने, सत्रह सर्विसेज है एवरी डे और alternate day. Make this list, फटाफट आप लिस्ट बनाते जाओ तो आपकी, आ, आपको आरसीएम कभी भी डिफिकल्ट नहीं लगेगा। तो यहाँ पे ये हो गया। अब supplier other than body corporate, supplier other than body corporate is providing registered person को, रजिस्टर्ड पर्सन तो रेसिपिएंट यहाँ पे अंडरस्टैंड, रेसिपिएंट कौन है, रजिस्टर्ड पर्सन। सप्लायर कौन है, any person other than a body corporate. Body corporate means only company, nothing else. Body corporate is a fancy word use only for company. भले वो प्राइवेट लिमिटेड हो, तुम्हारे ओपीसी हो, तुमने जो भी शब्द सीखे मुझे मत बताना कंपनी एक्ट वाले, वो अपने कंपनी एक्ट में रखो। कंपनी एक्ट वाली हाँ सारी कंपनीज क्या है, body corporate. Body corporate is a fancy word use for a company, that's it. So supplier other than body corporate providing these services to a registered person, any registered person. कौन सी सर्विसेज? हाँ, इधर नेचर ऑफ सर्विस भी इंपॉर्टेंट है, इसके लिए नेचर ऑफ सर्विस के कॉलम में लिखना पड़ेगा सिक्योरिटी सर्विसेज, लेकिन लोगों का, पर्सन्स का। सिक्योरिटी के लिए डॉग्स भी होते हैं, बहुत सी एजेंसीज है वो डॉग्स भी रेंट पे देते हैं, उनकी बात नहीं हो रही है। We are talking about personnel. हाँ, पर्सनल मतलब सिक्योरिटी, ये जो प्रेस्टीज पॉइंट में आपको परेशान करने वाले होते हैं ना, जो सिक्योरिटी वाले, एक एजेंसी है वो लोग प्रोवाइड करते हैं। अच्छा, गुरुकुल वाले, ठीक है। आपको जो गुरुकुल में सिक्योरिटी गार्ड आपको परेशान करते हैं या प्रेस्टीज पॉइंट पे करते हैं, उल्टा होना चाहिए, आप उनको परेशान करते हो, ऐसा मुझे लगता है, बट ठीक है। आरसीएम <laughs> आईपीपी वाले नहीं करते, आईपीपी वाले फिलहाल खुद परेशान है। हाँ, अब सुनो, चलो चलो, अब रे सिक्योरिटी पर्सन में ये याद रखना है, सिक्योरिटी पर्सन में ये याद रखना है कि डॉग की सर्विसेज नहीं, डिटेक्टिव एजेंसी की सर्विसेज नहीं, डिटेक्टिव की सर्विसेज नहीं, वो नहीं आ रहा है, सिर्फ सिक्योरिटी गार्ड पर्सनल की सर्विसेज यहाँ पे कवर हो रही है। अब ये कहाँ कवर होती है, this gets covered under RCM. तो अगर X Y Z private limited है, ये बॉडी कॉर्पोरेट है, it is giving the services to a registered person. यार ये एफसीएम में कवर्ड होगा, आरसीएम में होने के लिए उन्होंने बोला है supplier should be any person other than a body corporate. Ma'am ये कैसे याद रहेगा ना, कहाँ ये नहीं, इसके लिए एग्जाम के एक दिन पहले ही आपको देख के जाना पड़ेगा। ये body corporate, not a body corporate, सब जगह नहीं है, दो या तीन ही सर्विसेज है जहां पे ये आपको याद रखना पड़ेगा। ना तो वो इंश्योरेंस में है, बहुत सी जगह पे नहीं है, दो तीन ही जगह पे है, आपको वो लर्न करना पड़ेगा। उसके आगे देखेंगे ये सिक-, अ, मतलब एजेंसी की मैंने कितनी सर्विसेज कवर कर दी, 6। अब ये 6 सर्विसेज के बाद मैं लेती हूँ स्पॉन्सरशिप वाली सर्विस। अब स्पॉन्सरशिप सर्विसेज में याद रखना, स्पॉन्सरशिप सर्विसेज है और सप्लायर कौन हो सकता है, एनी पर्सन। लिखो सप्लायर कौन है, एनी पर्सन। रेसिपिएंट कौन है, बॉडी कॉर्पोरेट फर्म और एलएलपी। कंपलसरी रेसिपिएंट कौन होना चाहिए, बॉडी कॉर्पोरेट फर्म या एलएलपी। अब यहाँ पे जिस तरीके से वर्डिंग्स दिए जाते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपको बोला कि mister X provided sponsorship services, mister X provided sponsorship services, then X is the supplier. He provided sponsorship services, he is the supplier. लेकिन कभी-कभी ऐसा दिया जाता है जैसे जियो हैज स्पॉन्सर्ड फिल्म फेयर, तो मैंने आपको हमेशा एक हिंट दिया है, जिस व्यक्ति को पैसे मिलते हैं वो सप्लायर होता है, जिस व्यक्ति को पैसे मिलते हैं वो सप्लायर होता है। उसको पैसे मिले क्योंकि उसने गुड्स या सर्विस दी है, इसलिए उसको पैसे मिल रहे हैं। तो अगर आपको स्पॉन्सरशिप सर्विस में कंफ्यूज हो जाता है कि यार सप्लायर कौन है, तो आपने देखना पैसे किसको मिले, जिसको पैसे मिले वो सप्लायर है। So Jio sponsored Filmfare, so Jio gave money to Filmfare, so Filmfare is the supplier and Jio is the recipient. यहाँ आपको याद रखना पड़ेगा supplier can be any person but recipient has to be a firm, company, uh, a firm, a company or a body corporate. Then yeah, this service will be covered under RCM. But अगर मैंने wording change किए, Filmfare provided sponsorship services, Filmfare provided sponsorship services, तो Filmfare is the provider. हाँ, तो हमेशा जरूर नहीं आपको पैसे के हिसाब से देखना पड़ेगा। अगर क्वेश्चन में स्ट्रेट अवे दिया है Filmfare provided sponsorship services to Jio and for that Jio gave 20 lakhs या 2 crores. क्यों दिए? क्योंकि, अ, फिल्मफेयर सब जगह अपना जब उनका शो टेलीकास्ट हो रहा है सब जगह जियो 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 का एडवर्टीजमेंट किया उन्होंने, ठीक है, यस। अब आपको अगला सर्विस है ये फिफ्थ वाला, ये इसमें ये गवर्नमेंट वाला इंपॉर्टेंट है। सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय, ये देख लो जिस तरीके से लिखा है ये बहुत अंडरस्टैंडिंग के लिए ईजी होता है। सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय, या मैंने एक जगह सब जगह लिखा है क्या, ठीक है ठीक है, यहीं पे करेंगे। Services provided by government, so services कौन प्रोवाइड कर रहा है? Services are provided by C G S G U T L A. चला चला सर्विस प्रोवाइडर, प्रोवाइडर के कॉलम में लिखोगे C G S G U T L A, लिखो प्रोवाइडर। सप्लायर के नाम कॉलम में लिखोगे C G S G U T L A. Recipient business entity है, मतलब बिजनेस एंटिटी मतलब कंपनी होना चाहिए क्या? No, business entity is any person who is doing business, any person who is doing business. Now business entity अगर है, इसमें भी दो प्रकार है। अगर बिजनेस एंटिटी का टर्नओवर लास्ट ईयर का turnover crosses the threshold limit, threshold limit is that limit above which you have to do registration, threshold limit is that limit above which you have to do registration. So if the it crosses the threshold limit, ओहो it crosses the threshold limit, then it is taxable and it is covered under RCM. But ऐसी बिजनेस एंटिटी है जिसका turnover does not cross the threshold limit in the last year, then it is not liable for, it is exempt and there will be, it is not liable for tax basically. अगर अच्छा, ये services C G S G U T L A, ये जो एग्जम्पशन है, आरसीएम है, इसमें हमेशा एक एक्सेप्शन रहेगा। However services covered in entry number six A, six B, six C, always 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 these are will always be taxable and in cases में कभी भी आरसीएम नहीं लगेगा, इसमें हमेशा एफसीएम होगा। मैम ये कौन सी सर्विसेज है? Six A is providing services in relation to aircraft and vessels, B is transportation of goods and transportation of passengers, and one is department of post. Department of post की सारी सर्विसेज टैक्सेबल है एक्सेप्ट वो एनवेलप का कितना साइज होना चाहिए, ग्राम कितना, टेन ग्राम है, टेन ग्राम्स है। हाँ, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की सारी सर्विसेज एग्जाम्प्ट होती है एक्सेप्ट एनी एनवेलप या एनी पोस्ट, आप जो भी बुक पोस्ट, पोस्ट करने वाले हो, लेकिन उसका size is up to ten grams. Okay, ten grams वाला एग्जाम्प्ट होगा, उसके ऊपर टैक्सेबल होगा। ये, ये तीन सर्विसेज गवर्नमेंट की हमेशा टैक्सेबल होगी और इसमें एफसीएम ही आएगा। अब अगर गवर्नमेंट सर्विसेज दे रही है, यहाँ पे प्लीज सुन के लेना, C G S G U T L A में अभी क्या ऐड हो गया, कोर्ट्स एंड ट्राइब्यूनल। इधर क्या ऐड हो गया अभी, courts and tribunal. Courts and tribunal अगर बाकी की सर्विसेज दे रहे हैं कोर्ट वाली फीस छोड़ के, ये बीई को देंगे up to threshold limit, exceed threshold limit, it will come under RCM. It will give it to business entity where threshold limit is less than, sorry, where the turnover is less than the threshold limit, then it will be exempt. तुम सुन भी रहे हो क्या? मेरा बहुत फास्ट हो रहा है क्या? ऑल राइट, नहीं तो मुझे ऐसा लग रहा है जस्ट मैं बड़ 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 कर रही हूँ। अच्छा ठीक है। अब दूसरा C G S G U T L A, यहाँ पे और क्या ऐड हो गया अभी आज के अमेंडमेंट हमने देखा, कोर्ट्स एंड ट्राइब्यूनल। जो बच्चे अभी ज्वाइन हो गए तो शॉक मत होना, कोर्ट वाली कोर्ट फीस और ट्राइब्यूनल वाली फीस पे gst नहीं है, ये अदर सर्विसेज है, रेंटिंग वाली सर्विसेज होती है। तो कोर्ट एंड ट्राइब्यूनल वाली ये जो सर्विस है और C G S G U T L A वाली सर्विसेज है, कौन सी वाली, रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। ये किसको देते हैं लेकिन, only to a registered. Do you realise यहाँ पे जो व्यक्ति कवर्ड है इस केस में उसका रजिस्टर्ड होना जरूरी है। अगर गवर्नमेंट ने राधे को प्रॉपर्टी रेंट पे दी और राधे का बिजनेस जस्ट ही स्टार्ट हुआ है, उसने रजिस्टर ही नहीं किया gst में, क्योंकि उसका टर्नओवर जब पाँच सात आठ लाख उतना ही है, जस्ट ही स्टार्ट किया उसने बिजनेस और उसने रजिस्टर नहीं किया, तो फिर इस केस में आरसीएम नहीं होता है। Do you understand that? Okay, do you understand that? Okay, अब सुनना आगे। Uh, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, five B not important. Supplier is, लिखो एनी पर्सन, और एक सर्विस है सप्लायर इज एनी पर्सन, और ये किसको सर्विसेज दे रहे हैं, बिल्डर और प्रमोटर को। ओहो, ये किसको सर्विसेज दे रहे हैं, ये क्यों इसका मैसेज क्यों पिन किया है? गलती से पिन किया, हाँ ना। प्रसन्ना का मैसेज है मैम जादू मंत्र बता दो कोई मैम, और ये मैसेज, अ, इन्होंने पिन कर दिया है <laughs> स्वप्न पटने के। हाँ कौन कर सकता है? तुम लोग पिन कर सकते हो? नहीं, यू कांट, यूट्यूब पे रे। हाँ ठीक है, अब सुनना आगे, श, श, चलो अब सुनो। Supplier is any person, development rights है, डेवलपमेंट राइट्स है तो ये कहाँ कवर होता है? अंडर आरसीएम। अब बिल्डर वाला जनरली आपको एप्लीकेबल नहीं है। अब आगे जाएंगे, आगे आगे आगे, हाँ any person, next is supplier is any person. ये not so important, not so important है, ये वाला भी नॉट सो इंपॉर्टेंट है। सप्लायर कौन है? एनी पर्सन। वो लॉन्ग लीज पे दे रहा है, industrial land is given on long lease, उसके लिए आप उसको क्या दे रहे हो? रेंट दे रहे हो। कौन रेंट दे रहा है? रेसिपिएंट इंपॉर्टेंट है, बिल्डर है। ये दो केसेस किसके लिए? बिल्डर और प्रमोटर, मतलब कंस्ट्रक्शन बिजनेस के लिए। इसलिए मैंने बोला ये इंपॉर्टेंट नहीं है। जनरली बिल्डर और कंस्ट्रक्शन बिजनेस वाला प्रोविजन कहाँ पे फोकस दिया जाता है? फाइनल में। तो यहाँ पे बिल्डर और प्रमोश-, प्रमोटर को आपने रेंट दिया, लॉन्ग टर्म लीज पे लैंड दिया, then this gets covered under RCM, this gets covered under RCM. हाँ, डायरेक्टर वाला इंपॉर्टेंट है। अब डायरेक्टर देखना, उसको दो प्रकार की सैलरी। डायरेक्टर को अगर पेमेंट करते, सुनो ना, डायरेक्टर को अगर सैलरी पे किया तो उसका टीडीएस अंडर सेक्शन 192 सैलरी वाला कट होता है। लेकिन डायरेक्टर को अगर सिटिंग फीस, प्रोफेशनल फीस दिया तो आपको पता है विदाउट एनी थ्रेशोल्ड लिमिट 10% से टीडीएस कट होता है अंडर सेक्शन 194 जे। अब डायरेक्टर को अगर नॉन कम्पीट फीस वगैरह मिला, नॉन कम्पीट फीस वगैरह मिला तो gst उस पर लगेगा, because it is not in the cost. Non compete, sitting fees, professional fees, ये अदर देन सैलरी मिला, then it will be liable for GST. और सैलरी मिला तो उस पर gst नहीं लगेगा। और अगर ये डायरेक्टर को gst लग रहा है तो this gets covered under RCM. Supplier यहाँ पे डायरेक्टर है, उसको पैसे मिल रहे हैं, वो किसको सर्विसेज दे रहा है? रिलायंस इंडस्ट्रीज को। So Mukesh Ambani is giving services to Reliance को, तो जब मुकेश अंबानी को सैलरी मिलेगा उस पर gst का सवाल नहीं आता, but if you get sitting fees, some other fees, उसके ऊपर gst रिलायंस इंडस्ट्रीज ने एज अ, रेसिपिएंट पे करना चाहिए। तो सप्लायर कौन है? डायरेक्टर। रेसिपिएंट कौन है? कंपनी, बस। एंड नेचर ऑफ सर्विसेज क्या है? Other than salary, other than salary. तो हो गया सप्लायर कौन, रेसिपिएंट कौन, नेचर ऑफ सर्विसेज क्या है? Other than salary. So this is getting covered under RCM. Oh my god. उसके बाद एलआईसी हो गया, ये हो गया ऑथर वाला। अब यहाँ से मैं बताती हूँ, फिर जीटी और दो लास्ट में बताती हूँ। कभी भी तुमने ना थोड़ा साइकोलॉजिकली करना चाहिए रे बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है। रुको, रेंटिंग वाला यहाँ से भी बताती हूँ। अब सुनना, हाँ, रेंटिंग वाला प्रॉपर्टी का और एक सुन के लो, गवर्नमेंट नहीं, यहाँ पे सप्लायर कौन है? एनी पर्सन, ओए सप्लायर कौन है? नेक्स्ट सर्विस। सप्लायर कौन है? एनी पर्सन। और रेसिपिएंट कौन है? Registered person. रेसिपिएंट कौन है? Registered person. क्या दे रहे हैं हम उसको? घर दे रहे हैं। For what purpose? Residential purpose. Then it is taxable and it gets covered under RCM. Then it is taxable and it gets covered under RCM. उसमें आज अमेंडमेंट में एक एक्सप्लेनेशन आ गया है। अगर ये रजिस्टर्ड पर्सन एक प्रोप्राइटर है और वो खुद के पर्सनल पर्पस के लिए, पर्सनल पर्पस के लिए लोन, सॉरी, पर्सनल पर्पस के लिए घर रेंट पे ले रहा है, then it is not liable for GST, then it is not liable for GST. समझ में आया? ये प्रोप्राइटर के लिए अमेंड, एक्सप्लेनेशन दिया है। अगर यही renting of property any person किसी भी व्यक्ति को कर रहा है, ये क्लासरूम रेंट पे दिया, ऑफिस रेंट पे दिया, ये कमर्शियल हो गया, इस पे टैक्स लगता है और ये तो हमेशा एफसीएम में ही कवर्ड हुआ है। सिर्फ renting for residence purpose it's getting covered under RCM, that too if you give it on rent to a registered person. तो एक मिनट, अगर किसी को उसी फॉर्मेट में लिखना है तो आप लिखोगे supplier is any person. Supplier कौन है? Any person. रेसिपिएंट कौन है? Registered person. Registered person. Supplier any person, recipient, sorry, correct बोल रहे हो ना, supplier any person, recipient registered person. And किस पर्पस के लिए दिया है? रेंटिंग ऑफ रेसिडेंशियल हाउस, मतलब renting of a house for residential purpose to be use for business purpose. Business purpose, renting of house for business purpose. ओहो, एक मिनट, एक minute, renting of house, renting of house for residential purpose to be used by business, मतलब कौन यूज कर रहा है? हाँ, नहीं तो वो वर्डिंग में गड़बड़ हो जाएगा, अवघड़ है। अरे समझा क्या नहीं? सप्लायर एनी पर्सन, जाना गड़बड़ नहीं करेंगे। Supplier any person, recipient is registered person. क्या रेंट पे दिया है? हाउस फॉर रेसिडेंशियल पर्पस, बस ऐसा। इसमें सिर्फ हम एक्सप्लेनेशन ऐड कर देंगे, ये अमेंडमेंट है। If this house is given for personal use of proprietor, then exempt from GST. समझा क्या? So now no confusion. घाई घाई करने के इसमें ऐसा नहीं कि वर्डिंग्स थोड़े गलत होते गड़बड़ हो जाएगी।
Supplier is any person, recipient is registered person, ठीक है, और house is given for residential purpose, then this is getting covered under RCM. Amendment ये आया है, आज के लेक्चर में सिखाया, ये एक्सप्लेनेशन आया कि अगर वो registered person is a proprietor, क्या अमेंडमेंट आया है आज? अमेंडमेंट क्या आया है? If the registered person is proprietor, then आपने चेक करना चाहिए कि वो बिजनेस पर्पस के लिए ले रहा है, मतलब अपने स्टाफ के लिए ले रहा है घर, उनको रेंट पे देने के लिए। So it is taken for business purpose, business के लिए मतलब अपने एम्प्लॉइज के लिए रेंट पे ले रहा है, then this is taxable, it will come under RCM. But अगर प्रोप्राइटर अपने खुद के पर्सनल पर्पस के लिए ले रहा है, then it is exempt. अब कोई कंफ्यूजन नहीं, अब क्लियर है। रोहित अब तो क्लियर है क्या? रोहित को थोड़ा कंफ्यूजन हो गया था, अब क्लियर क्लैरिटी आ गई क्या बेटा? देख ले, आ गई क्या? यार it's hot, you are not feeling hot क्या?
हाँ, फीलिंग।
क्या आएगा तो बोलती हूँ उसको। थर्टीन है वो तो, मुझे लग रहा है बंद करके ऑन करेंगे क्या एसी? उधर तेरह दिख रहा है टेम्परेचर तो।
ये पंखा भी चलो।
ए रोहित आंसर करना। यस मैम, हाँ फिर ठीक। क्या हो गया, क्या हो गया? चलो should we go ahead? हाँ अब कंफ्यूजन नहीं है ना? हाँ अब आगे जाएंगे। हाँ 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 एक सेकेंड ना, सैलरी हो गया, ये हो गया, आखिरी में ये करेंगे, ऑथर वाला करे क्या? हाँ अब सुनो, आर्टिस्ट टेंथ वाला जो मेरे यहाँ लिखा हुआ है, जो मैं अभी पढ़ रही हूँ, ये देखो, ए आर रहमान कौन है? आर्टिस्ट है। आर्टिस्ट इज द सप्लायर, तो सप्लायर के कॉलम में लिखोगे आर्टिस्ट। और रेसिपिएंट कौन है? प्रोड्यूसर। तो ए आर रहमान ने म्यूजिक बना के दिया, ए आर रहमान ने क्या बनाया? म्यूजिक। म्यूजिक का ओनर कौन है? A R Rahman. बट वो किसको दे देता है? He sells the rights to, gives it to the producer. तो, um, A R Rahman is composing the music for the producer. तो आर्टिस्ट लोगों को बोला है तुम अपने मस्त आर्ट पे फोकस करो, you will get covered under RCM, तुम gst टैक्स वगैरह पेमेंट का झंझट मत रखो। तो यहाँ पे this will get covered under RCM. So tenth point ये क्या है? ए आर रहमान जो आर्टिस्ट है, supplier, and he is making the music and he is the owner, he is giving making the music for the producer. Producer आगे ये म्यूजिक सेल करेगा, तो this will get covered under RCM. This will get covered under RCM. Okay. Now after that 10B में क्या हो रहा है अब देखते हैं। 10B में it is for author. Okay, 10 में किसके लिए है ये? ऑथर, उसी के पॉइंट है। अब ऑथर इज द सप्लायर, तो अभी लिखो सप्लायर के कॉलम में क्या लिखोगे? ऑथर। ऑथर। रेसिपिएंट कौन होता है? Publisher. Publisher is the one who publishes the books. Publisher is the one who publishes the books. Author के पास ऑप्शन होता है। Author has been given an option that if he wants, he can pay the tax under FCM. He wants, he can pay the tax under FCM. अगर ऑथर ने डिक्लेयर कर दिया, ओके, चेतन भगत ने डिक्लेयर कर दिया, वो अगर बुक लिख रहा है टू स्टेट्स और व्हाटएवर और three idiots and half girlfriend, no girlfriend फिलहाल, हाँ फिलहाल breakup mode is more important, हाँ ओके, व्हाट ब्रेक? अच्छा टेम्पररी ब्रेकअप, ऐसा भी सीन होता है क्या?
तो हमको पता था
<laughs>
शौकीन लगते हैं।
चलो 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 अब सुनो, ऑथर जो है, ए सुन के लो, चलो ऑथर जो है ये कौन है? ये तो एक, हाँ ऑथर जो है ये कौन है? ये तो एक सप्लायर है। अब ये पब्लिशर को बुक्स लिख के दे रहा है, है ना, और वो पब्लिशर पब्लिश करेगा। दिस पहले यहाँ पे ऑथर को चॉइस है, if you want you can go under FCM and then author will pay tax. अगर ऑथर ने डिक्लेरेशन नहीं दिया, अच्छा ऑथर ने डिक्लेरेशन नहीं दिया, then it publisher will pay tax under RCM. अब आपने सप्लायर के कॉलम में क्या लिखा? ऑथर। रेसिपिएंट के कॉलम में क्या? पब्लिशर। और नेचर ऑफ सर्विसेज में आप लिखोगे राइटिंग ऑफ बुक्स, लेकिन वहां पे आप दोगे it will get covered in RCM only if author does not give declaration. RCM में कब आएगा? Only if author does not give declaration. हाँ, अगर उसने डिक्लेरेशन दिया कि मैं टैक्स भरेगा तो तुम ही भर देना एफसीएम में। अगर वो डिक्लेरेशन नहीं देता then it will get covered under RCM. झेपता है? हाँ, ओके। वॉइस लैग हो रहा है, बता दो जरा बाकी के बच्चे। हाँ, आगे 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 टेन बी भी हो गया। अब क्या बचा? हाँ, आरबीआई की ओवरसीइंग कमेटी, यहाँ पे कौन सप्लायर के लिस्ट में लिखो, सप्लायर के लिस्ट में लिखो ओवरसीइंग कमेटी। रेसिपिएंट कौन है? RBI. Supplier is overseeing committee, recipient है RBI. And what are they doing? They overview the loans. They overview the loans. This service is getting covered under RCM. This service is getting covered under RCM. Oh, this service gets covered under RCM. DSA हो गया, बिजनेस फैसिलिटेटर हो गया। हाँ, हर्षद सर का करेंगे अभी।
फिर दो ही बचेंगे क्या? GT and that motor vehicle renting. हाँ पहले सेबी का, हाँ एडवोकेट लीगल सर्विसेज, यस पहले अभी वो नीचे की सर्विसेज कर लेते हैं जो है। हाँ here let me do this now. चलो लिसन, सप्लायर कौन है? लेंडर। ओके, सप्लायर के कॉलम में लिखोगे लेंडर ऑफ शेयर्स। जनरली जो लेंड जो पैसे दे रहा है लेंडर होता है, वो पैसे देता है, बट यहाँ लेंडर क्या दे रहा है? शेयर्स दे रहा है। सो लेंडर ऑफ शेयर्स, जैसे कि हर्षद सर के पास शेयर्स है, रिलायंस के शेयर्स पड़े हुए हैं, वो ऊपर नीचे प्राइसेस होते हैं, वो कुछ नहीं करते, उन्होंने सोचा ये इन्वेस्टमेंट के लिए है, लेकिन उनका दोस्त बोलता है कि सर आप मुझे शेयर्स दे दो, आ, मैं उसमें ट्रेडिंग करूंगा, at the end I will give you back those shares, don't worry, पांच हजार शेयर्स दे तो मैं तुमको वापस पांच हजार शेयर्स दे दूंगा। तो हर्षद सर लेंडिंग करते, किस चीज का लेंडिंग करते हैं? शेयर्स का। और रेसिपिएंट कौन है? Any person. So lender can be any person, recipient can be any person. Nature of service क्या है? Lending of shares. This is as per the SEBI की स्कीम। Then Harshad sir lend कर रहे शेयर्स तो फ्री में नहीं करेंगे, उनको कुछ तो पैसे मिलेंगे। इसके ऊपर gst कौन पे करेगा? RCM. This gets covered under RCM. Any person, any person. Nature of service क्या है? लेंडिंग ऑफ शेयर्स। ठीक है, ओके। और क्या है? लीगल सर्विसेज लेते हैं अभी, and then I'll come to GTA वाली service. Oh my God. Okay, here we are. Do you see this? Oh beta, do you see this?
Yes ma'am.
अब देखो क्या है. There's an advocate, there's a senior advocate, and there is an arbitral tribunal. Arbitral tribunal is not a court. Arbitral tribunal is a private person. Arbitral tribunal is a private person. Okay. So like, uh, you can decide anything, uh, anybody. If two brothers can decide कि हमारे बीच में dispute हुआ तो we'll go to our mother, or they can decide we'll go to any relative or anybody, and then that person will become the arbitral tribunal. ये कोर्ट नहीं है, क्योंकि कोर्ट अगर जस्टिस वाली सर्विसेज देता है तो it is exempt, वो शेड्यूल थ्री में कवर होता है। ठीक है, अब देखते हैं आर्टिस्ट में एफसीएम का ऑप्शन है क्या? नहीं है बेटा, आर्टिस्ट में एफसीएम का ऑप्शन नहीं है। ये मैंने आंसर किया लेकिन उसने क्वेरी अनसेंड कर दी। तो आर्टिस्ट में एफसीएम वाला ऑप्शन नहीं है, वो सिर्फ ऑथर के लिए। ऑथर में भी क्यों दिया तुमको पता है क्या यार? वो पब्लिशर बेच क्या रहा है? बुक्स। बुक्स पे gst लगता ही नहीं है। वो बोलता है वो आरसीएम के चक्कर में मुझे रजिस्टर करना पड़ रहा है।
फिर वो लोग गवर्नमेंट के पास गए और गवर्नमेंट को बोला यार ऐसा मत करो। फिर उन्होंने बोला ठीक है यार ऑथर को ऑप्शन देंगे, अगर उसी को करना है तो वो रजिस्टर कर दे और वो कंप्लायंस करे, अगर ऑथर मना कर देगा तो हम तुमसे ले लेंगे। तो पब्लिशर को क्यों हमने निकाल दिया, हटाया वहां से? रीजन है क्योंकि पब्लिशर क्या बेच रहा है, बुक्स बेच रहा है, तो बुक्स पे वैसे भी gst नहीं होता। बोलते हैं उस आरसीएम के चक्कर में, आरसीएम में आ जाते हो तो आपको कंपलसरी रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। Any recipient who is covered under RCM has to do compulsory registration. तो बोलता है यार मेरी बुक्स तो एग्जाम्प्ट है, मुझे आरसीएम के चक्कर में रजिस्ट्रेशन करना पड़ रहा है, तो उसके लिए ये उन्होंने छूट दी है, इसके लिए वो लॉजिक है उसका, समझे? अब advocate, senior advocate, arbitral tribunal. Arbitral tribunal is the arbitrator, they are providing justice वाली वो जो होता है ना, हेल्प करना किसी को, जस्टिस ये करना या लीगल सर्विसेज। हाँ, लेकिन यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है तीन बातें। सप्लायर कौन? लॉयर्स, सीनियर एडवोकेट्स और arbitral tribunal. And recipient is business entity, ऐसा business entity whose turnover exceeds the threshold limit. ऐसी बिजनेस एंटिटी लिखो, business entity whose turnover exceeds threshold limit, only then you are covered in RCM, but provided you provide legal services. तुमको पता है क्या, अगर लॉयर प्रॉपर्टी ओन करता है और शॉप रेंट पे देता है, that is not covered under RCM. Advocate providing services to business entity, ऐसी business entity whose turnover exceeds threshold limit and nature of service is legal services, only then it gets covered under RCM. Advocate, advocate, advocate under RCM ऐसा लर्न नहीं करते बीकॉम के बच्चों के जैसा। हम सीए के बच्चे तो हम पूरा लर्न करेंगे। Advocate providing legal services gets covered under RCM and that too to a business entity whose turnover exceeds the threshold limit. माने ऐसी बिजनेस एंटिटी जिसका turnover does not exceed the threshold limit shall be exempt from GST, exempt होगा, and not a business entity. अगर मैंने चमेली को बिजनेस एंटिटी का मतलब होता है ऐसा कोई भी व्यक्ति जो बिजनेस कर रहा है, you may do it as a proprietor, you may do it as a firm, you may do it as a company, corporate assessee, any any type of assessee, but non business entity म्हणजे काय, जो बिजनेस नहीं कर रहा है, जैसे चमेली सैलरीड पर्सन है, उसको लॉयर के पास क्यों जाना है, उसका पर्सनल डिस्प्यूट होगा, डिवोर्स केस होगा, या प्रॉपर्टी का सेटलमेंट का केस होगा, या प्रॉपर्टी का हंसी आ रही तुमको, या प्रॉपर्टी का मैटर होगा, पर्सनल डिस्प्यूट होगा, तो इसके केस में वो बिजनेस एंटिटी नहीं है, तो इस पे उसको gst पे करने की जरूरत नहीं है। ये एग्जाम्प्ट होता है बेसिकली। ये क्या होता है, एग्जाम्प्ट होता है। समझ में आ गया क्या?
हाँ, अब आरसीएम में क्या बचा बाबा, मेन तुम्हारा। अब देखो, मैं अगर आरसीएम स्टार्ट ही जीटीए से करती तो हम जीटीए जीटीए करते रहते। तो क्या होता है, जो इजी लगता है पहले फिनिश करो, देन यू फील चलो सब हो गया, अभी दो ही सर्विसेज बचे। Everything is a psychological game, everything is a game of your brain. This last 20-25 days में वही जीतेगा जो मेंटली स्ट्रांग होगा। So stay strong and stay positive, very important. Okay, क्या हुआ? GTA, ओ माय गॉड, कौन है ओ माय गॉड वाला, किधर है वो? नहीं, और ये अपने क्लास में एजे। चलो रेडी है क्या तुम? अरे बाबा रेडी है का? चला चला, मैं माइंड बहुत एग्जॉस्ट हो गया, तो तुम ब्रेक लेके फिर से थोड़ी देर से देख लो। मुझे तो चॉइस नहीं है ब्रेक देने का, मुझे तो बिना ब्रेक के अभी पढ़-, पढ़ाना ही है। हाँ चलो पहले आरसीएम तो करते हैं अभी। चलो लेट्स कंटिन्यू। जीटीए, अ, जीटीए सर्विसेज में अलग-अलग एंगल्स हैं, बहुत ध्यान से सुन के लेंगे। पहले तो समझ के लो बेटा, अगर GTA services of goods by road है, सादा टेम्पो वाला, टेम्पो वाला ही ड्राइवर है और वही ओनर है, वो सर्विस देता है तो इट इज एग्जाम्प्ट। फिर मैम ऐसा क्या है, जीटीए भी तो रोड से ही दे रहा है, अग्रीड, लेकिन जीटीए और नॉर्मल व्यक्ति में एक फर्क है कि they issue consignment notes, GTA issues consignment note. एक सादा टेम्पो ड्राइवर है, वही ओनर है और वही चलाता है और वही आपके गुड्स ट्रांसपोर्ट करके देता है, वो कोई आपको कंसाइनमेंट नोट वगैरह नहीं देता, वो आपके गुड्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेता, वो सिंपल सा आपको सिर्फ बस डिलीवरी करके देगा। अनऑर्गेनाइज सेक्टर है। GTA is a little bit organise sector, वो आपको कंसाइनमेंट नोट देते हैं। अब जब वो जीटीए कंसाइनमेंट नोट देता है तो वो जीटीए बन जाता है, और वो अगर जीटीए बन जाता है तो उसको टैक्सेबल हो जाती है, और उसकी सर्विसेज टैक्सेबल होने के बाद there are chances that you may, may come under RCM. इसमें अमेंडमेंट हुआ था मे, अ, इसमें अमेंडमेंट हुआ था क्या, अवघड़ है, जाने दो। इसमें अमेंडमेंट हुआ था कब, मई 23 में। अब क्या अमेंडमेंट हुआ था सुन के लेना। मैंने क्या बोला, आरसीएम के लिए आपको तीन कंडीशन ध्यान में रखने, क्या सप्लायर कौन, रेसिपिएंट कौन और सर्विसेज कौन। सबसे इंपॉर्टेंट तो मज्जा यही होता है कि इस-, इसमें रेसिपिएंट कौन है ये जानना भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यहाँ तीन लोग इन्वॉल्व होते हैं, there is a consignor, there is a GTA and there is a consignee. तो यार इसमें से मैं किसको रेसिपिएंट मानूं? एक फैक्ट्री है, फैक्ट्री जीटीए को बुलाता है, इधर आ, ये गुड्स हमारे कस्टमर को दे के आ। यार फिर इसमें से रेसिपिएंट कौन हुआ? जीटीए तो सर्विस दे रहा है, जीटीए तो सर्विस दे रहा है, सप्लायर तो मुझे पता है, रेसिपिएंट कौन है आरसीएम में टैक्स करने के लिए? Recipient is a person who pays the freight, it can be the consignor और it can be the consignee. So any person who agrees to pay the freight becomes the Recipient. So any person who agrees to pay the freight will become the recipient. Any person who is the, who agrees to pay the freight becomes the recipient. तो अगर जो फ्रेट पे करेगा वो रेसिपिएंट बनेगा। अब इंपॉर्टेंट देखो मुद्दा क्या है, सप्लायर कौन है, यहाँ, यहाँ जीटीए के पास भी ऑप्शन है। अगर जीटीए, यहाँ दो ऑप्शन है, जीटीए अगर डिक्लेरेशन देना चाह रहा है, अगर जीटीए बोलता है कि मैं ही टैक्स पे करूंगा under FCM, then he will be liable to pay tax under FCM. अगर जीटीए डिक्लेरेशन नहीं देता और ये 1 2 3 कंडीशन सेटिस्फाई हुई तो आरसीएम, वरना आरसीएम अप्लाई नहीं होगा। अब please understand, if GTA says कि I will only pay it under FCM, then you pay it. If he says no I am not paying, then I have to check this. What is this? Supplier कौन है? ऐसा जीटीए जिसने डिक्लेरेशन नहीं दिया। दूसरा रेसिपिएंट कौन है? Specified recipient. रेसिपिएंट सिर्फ कौन है? रेसिपिएंट वर्ड नहीं है, क्या वर्ड है? Specified recipient. उसके बाद बोला है सर्विसेज कौन सी है? ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स, जहां पे आप कंसाइनमेंट नोट दे रहे हो। अब ma'am who is a specified recipient? Specified recipient के दो कैटेगरीज है। अब अगर आप ऑब्जर्व करोगे स्पेसिफाइड रेसिपिएंट में, ओ my god, society, factory, LLP firm, AOP, body corporate, cooperative society, CTP सब आ गए अदर देन इंडिविजुअल और HUF. And very important, they may be registered और they may not be registered. माने अगर क्वेश्चन में आया, सुन के लो अभी, GTA not paying under FCM, उसने डिक्लेरेशन दे दिया, मैंने बोला not, I am not gonna pay under FCM, मैंने डिक्लेरेशन, uh, बोल दिया कि मैं नहीं पे करने वाला एफसीएम में, ठीक है। वो एक फर्म को सर्विसेज दे रहा है, पार्टनरशिप फर्म, ये partnership firm is not registered, I really don't care. Supplier कौन? GTA, who is not paying tax under FCM. Services कौन सी है? ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स वाली। रेसिपिएंट कौन है? स्पेसिफाइड। क्यों स्पेसिफाइड के यहाँ ये जो 1 2 6 है इसके आगे रजिस्टर्ड शब्द नहीं है, ये रजिस्टर्ड हो या रजिस्टर्ड ना हो, ये वाली service will always come under RCM. But अगर ये जीटीए सर्विस एक रजिस्टर्ड इंडिविजुअल को दे रहा है तब आरसीएम में आएगा, और अगर यही जीटीए ये सर्विस सिर्फ इंडिविजुअल शब्द है जो अनरजिस्टर्ड है, आरसीएम में आने का सवाल ही नहीं आता, ये सर्विस एग्जम्प्ट होती है। इंडिविजुअल और एचयूएफ का रजिस्टर्ड होना जरूरी है। यहाँ शब्द क्या है? रजिस्टर्ड। इन 1 टू 6 में शब्द कौन सा नहीं है? रजिस्टर्ड। तो ये रजिस्टर्ड हो या रजिस्टर्ड ना हो, ऑफकोर्स रजिस्ट्रेशन मतलब अंडर सेक्शन 22 और 24 ऑफ द, uh, CGST Act. तो प्लीज अंडरस्टैंड, अगर GTA services unregistered individual, unregistered HUF को देता है तो ये एक एग्जाम सर्विस है, और जीटीए सर्विसेज गवर्नमेंट को देता है तो भी ये क्या होता है? एग्जाम सर्विस है। जीटीए सर्विस किसको देता है? गवर्नमेंट को देता है, तो भी ये क्या सर्विस होता है? एग्जाम सर्विस होता है। समझ में आ गया क्या आपको? पक्का?
Ideally this is wrong. CTP मतलब you are compulsory registered. This is a loophole in the law. It's a drafting error. How can you say कि CTP, uh, unregistered है? CTP बन गए मतलब you have to be registered. CTP comes under compulsory registration. NRTP, CTP, they come under compulsory registration. So this is a loophole. This is a drafting error. यहाँ पे उन्होंने CTP बोलना ही नहीं चाहिए था. CTP के आगे CTP unregistered हो ही नहीं सकता. बट ठीक है ना, मैंने GTA ने CTP को सर्विस प्रोवाइड की तो CTP को RCM लगेगा। हो गया क्या? Explain firm once again. Okay, मैंने Arun, was your message you still CTP is casual taxable person. CTP is casual taxable person who doesn't have a permanent place of business in that state. मतलब मोटा भाई महाराष्ट्र में, बट मुझे कहाँ जाना है? uh, मुझे दिल, दिल्ली में एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट करना है। Mota Bhai is in Maharashtra, but he wants to go to Delhi. 20 days he wants to participate in an exhibition in Delhi. So he will go to Delhi and sell goods within Delhi. So he should register himself in Delhi as a CTP. CTP को compulsory registration होता है, उसका turnover zero हो कितना भी हो, compulsory registration. NRTP is a person who is non resident taxable person, मतलब आर्किटेक्ट है, इंडिया में आके दो होटल डिजाइन करके देने वाला है, या मुकेश अंबानी ने उसको अपना घर डिजाइन करने के लिए बुला दिया। Is he coming here to India only for a limited purpose? Yes, he doesn't have a business place in India. Such person will be treated as NRTP, non resident taxable person. CTP, NRTP both have to register before commencing the business. It is compulsory for them. उनको 90 डेज का ही वैलिडिटी मिलता है रजिस्ट्रेशन का, उससे ज़्यादा नहीं मिलता। आ, अगर वो बोलेंगे कि मुझे 30 डेज का चाहिए तो 30 डेज का मिल जाएगा, वो बोलेंगे मुझे 150 डेज का चाहिए तो नहीं मिलेगा। उनका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट पहले 90 डेज का बनेगा, उनको चाहिए तो और 90 डेज का एक्सटेंशन मिल जाएगा। CTP, NRTP इनको रजिस्ट्रेशन के समय ही एडवांस में टैक्स पे करना कंपलसरी है। इन दोनों को कंपलसरी रजिस्ट्रेशन लेना होता है। CTP, NRTP दोनों कॉम्पोजिशन स्कीम अप्लाई नहीं कर सकते। एंड NRTP का रिटर्न जाता है GSTR 5 में, CTP का नॉर्मल जाता है। यस, हाँ बोलो।
GTA वाले में सप्लायर का जो आपने बोला था कब नहीं बनेगा वो आज
हाँ, अब मैं आपको एक चीज बोलती हूँ, देखो GTA में क्या है, अच्छा मैं आपको एक चीज बोलती हूँ, ओके ओके अथर्व, अब देखो मैं आपको एक चीज बोलती हूँ। पहले क्या था, जीटीए वेदर एफसीएम लेगा या आरसीएम, ये रेट ऑफ टैक्स पे डिपेंड करता था। जीटीए को ना दो टैक्स रेट्स के ऑप्शन होते, एक 12% और एक 5%। पहले ना वो कौन सा परसेंटेज चूज करता है वो डिसाइड करता था कि वो आरसीएम में जाएगा या नहीं जाएगा। इसके ऊपर अमेंडमेंट आ चुका है, तो वो कोई भी रेट ले, 5% वाला। I tell you one thing, ये कम रेट वाला क्या फंड है, तुम्हारा इनकम टैक्स में प्रिजम्पटिव बेसिस नहीं है क्या? प्रिजम्पटिव लो, खर्चा मत लो। कॉम्पोजिशन क्या है, gst का प्रिजम्पटिव ही तो है। What is composition scheme? You pay tax at lesser rate and you don't claim ITC. You do the same in income tax. When you opt for presumptive basis, you don't claim expenses. Directly 8% या 6% हम प्रॉफिट दिखाते हैं, वही तो है ना कॉम्पोजिशन स्कीम। तो जीटीए को हमने ऑप्शन दिया है कि तुझे 5% चाहिए या 12% चाहिए। पहले जीटीए के टैक्स रेट पे डिपेंड करता था वो आरसीएम में आएगा या नहीं आएगा, बट ये ओल्ड बात है, ये ऑलरेडी चेंज हो गया है। तो मैंने तो आपको ऐसे पढ़ाया ही नहीं है, और मई वाले बच्चों को पढ़ाया तो उनको मैंने वैसा अमेंडमेंट का लेक्चर मई में लिया हुआ है। तो आपको जीटीए का रेट देखना ही नहीं है, आपको जीटीए का रेट देखना ही नहीं है। जीटीए को ऑप्शन दिया है, भाई तुझे डिक्लेरेशन देना है तो तू ही टैक्स पे करेगा तो दे दे, तो तू ही भर दे, तो आरसीएम में जाना ही नहीं है। तू डिक्लेरेशन नहीं देगा कि मैं एफसीएम में नहीं पे करूंगा तो फिर हम कहाँ जाएंगे, आरसीएम में जाएंगे। लेकिन आरसीएम में जाने के बाद मुझे तीन कंडीशन है, सप्लायर कौन, रेसिपिएंट कौन, सर्विस कौन सी। सप्लायर कौन होना चाहिए, ऐसा GTA who is not paying tax under FCM. Recipient कौन होना चाहिए, स्पेसिफाइड रेसिपिएंट। अब वो रेसिपिएंट में भी इशू आता है, एक कंसाइनर होता है, एक कंसाइनी होता है। जो फ्रेट पे करेगा वो रेसिपिएंट, उसमें भी तुम सादे सुधे रेसिपिएंट नहीं है, तुम कौन से रेसिपिएंट है, स्पेसिफाइड। सो स्पेसिफाइड रेसिपिएंट की ये लिस्ट है, इसमें तुम फिट हुए तो आरसीएम हो गया। इतना ही है जीटीए का।
डिक्लेयर किया तो एक्चुअली नहीं डिक्लेयर किया।
क्या डिक्लेयर कर रहे हो वो देख लेना। If I am declaring that I want to pay tax under FCM, then pay under FCM.
Default क्या है? अगर नहीं डिक्लेयर किया।
नहीं, ऐसा नहीं, you have to give a declaration, ऐसा डिफॉल्ट कुछ नहीं है। When I register, apply, when I see, if I am going to pay tax under FCM, so I have to register myself. When I am registering, I will say I am registering because I am paying tax under FCM. Moment I am registered, so registration के टाइम तुमको ऑप्शन आता है, do you want to pay tax under FCM? You said yes, then you have to pay it.
So it will be given
Yes, it of course it will be given to you in the question. वैसा पूछना, हाँ एग्जाम में दिया जाएगा जीटीए कौन सा वाला जीटीए, ऑप्टिंग और not opting. And generally जनरली अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं दिया, एग्जाम व्यू पॉइंट से पूछा, मैं देखो प्रैक्टिकल। अच्छा अब एग्जाम व्यू पॉइंट से सुन, अगर क्वेश्चन में दिया कि जीटीए है and provided services to a firm, you assume that GTA is not paying tax under FCM. इसीलिए तो आपको सिलेबस में आया ये क्वेश्चन कि आपको आरसीएम वाला पता है कि नहीं, वो पूछने के लिए। सो, आपने क्वेश्चन में कुछ नहीं दिया, if question is silent then assume that GTA is not paying tax under FCM. GTA is not paying tax under FCM. Ma'am individual और एचयूएफ अनरजिस्टर्ड है तो एग्जाम्प्ट होगा ना? हाँ इधर बोला ना, देख अनरजिस्टर्ड है तो एग्जाम्प्ट होगा, गवर्नमेंट को दिया तो एग्जाम्प्ट होगा। अब एक बचा है, कौन सा? मोटर व्हीकल। उधर वो पांच और बारह परसेंट का तामझाम है। ए आरसीएम और जी, ये बता दो ना मुझे। इधर something is biting over over here. Anurag, wait I tell you that also, रुक जा मैं बताती हूँ। What is the rate of tax under RCM? Normal rate होता है जो जीटीए का 12, but you will not get questions on that. उस टाइप से तुमको नहीं आएगा क्योंकि आपको रेट्स ऑफ टैक्स आपके सिलेबस में नहीं है, इसलिए मैं नहीं बताऊंगी। वो अननेसेसरली क्या होता है, एक्स्ट्रा बताने से फिर आपका कंफ्यूजन क्रिएट होता है। I don't want to create confusion now, very close to the exam. नहीं भावी, you need to watch lectures of May 23 amendment. वो पांच और 12% वाला यहाँ नहीं है, जीटीए में नहीं है। अब अपन किधर है? ए मोटर व्हीकल का इधर अच्छा चार्ट है, फटाफट बोलो ना, चार्ट का नंबर बताओ। कौन है रे निक, इसको क्या हो गया? मैम आज लास्ट क्लास है तो फेस टू फेस बच्चों को आज कोल्ड कॉफी। कौन है इधर, कौन है ये, कौन डाल रहा है ये? निक पेरिस। <laughs> बाहर गए वो, बाहर जाके करके। <laughs> ऑनलाइन वालों को जी पे कर। हाँ कहाँ है? थ्री पॉइंट
वन वन
टेन, ठीक है। ओ गॉड, एम टी आई है।
हम्म, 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 हम्म। अब ये ले लो, renting of motor car. Renting of motor cars में दो रेट्स है, सुन के लो। रेंटिंग ऑफ मोटर कार में क्या होने वाला है, आप पे कर रहे हो at 12%, you are paying it at what rate, 12%, then you will always come under FCM. Renting वाले में वो रेट वाला अभी भी है, अगर आप 12% से पे करते हो तो आपको आरसीएम वाला चॉइस ही नहीं है। आप ज्यादा ऐसे याद रखो, आप ज्यादा टैक्स दे रहे हो तो आप ही से ले लेगी गवर्नमेंट। आपने 12% का चूज कर दिया, माने गवर्नमेंट बोलते इधर आ, तू इधर है ना 12 से, आके दे दे, एफसीएम में आ जा। अगर आप 5% वाला चूज करते हो तो sometimes there are chances of RCM. RCM के लिए तीन कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, सप्लायर कौन, रेसिपिएंट कौन, नेचर ऑफ सर्विसेज कौन सी। अब सुनो क्या बोलते हैं ये, हाँ सप्लायर कौन है, any person other than body corporate, अवघड़ है। एंड इधर रेसिपिएंट कौन है, बॉडी कॉर्पोरेट। ओके, आपको लिस्ट में लिखना है क्या, ये आपकी लिस्ट में फॉर्मेट में लिखना है, तो सप्लायर के नीचे क्या लिखोगे, supplier is any person other than body corporate plus paying tax at 5%. Supplier is any person other than body corporate. Supplier is any person other than body corporate. Supplier is any person other than body corporate and क्या रे, paying tax at, paying tax at 5%. Paying tax at 5% and recipient कौन है, body corporate. And service कौन सा है, renting of motor vehicles along with fuel cost. Renting of motor vehicle along with fuel cost. हो गया, बस तीन सिंपल कॉलम बनाने हैं आपको आरसीएम में ऐसा ही। तो हो गई क्या आरसीएम वाली सर्विसेज। अच्छा बताओ, अगर आरसीएम वाला जो टैक्स मुझे पे करना पड़ा कभी, तो how should I pay it, can I use the bucket? Input tax credit ledger नहीं यूज कर सकते। How should I pay it by cash? Cash में आरसीएम वाला टैक्स पे करना है तो हम बकेट यूज करते हैं। बकेट मतलब क्या, क्रेडिट लेजर। तो हम क्रेडिट लेजर यूज नहीं करते। आरसीएम वाला टैक्स पे करने के लिए कंपलसरी मुझे कैश में ही पे करना होता है। जब भी, भी मेरी gst की लायबिलिटी आ रही है, मान के चलो 2 लाख, और उसमें से आईटीसी मैंने लिया 120, बचा हुआ मैंने किस में पे किया, कैश। इसको बोलने का तरीका ये होता है, 120 is paid by utilising credit of 120 and balance twenty eighty thousand by cash. अब ऐसा करना आरसीएम के लिए अलाउड नहीं है। आरसीएम वाला टैक्स पे करने के बाद आप उसका सेट ऑफ ले सकते हो। तो आरसीएम वाला टैक्स आपका इनपुट सर्विस होता है, you can very much take the set off. RCM वाला टैक्स का आपको सेट ऑफ मिलता है, लेकिन आरसीएम वाला टैक्स का प्रॉब्लम सॉल्विंग करते वक्त दो इंपैक्ट आते हैं सेम।
Add it in the liability, पहले पे करना पड़ेगा, फिर उसका सेट ऑफ लेना। आईटीसी में भी ऐड करना पड़ेगा, लायबिलिटी में भी ऐड करना पड़ेगा। लेकिन लायबिलिटी में ऐड करते वक्त ये याद रखना कि क्रेडिट लेजर से उसको पे नहीं करना है, जस्ट इतनी सावधानी रखना। आईटीसी, अ, में ऐड कर सकते हो और ऊपर लायबिलिटी में ऐड करना होता है। मेरी लायबिलिटी मेरे सेल पे आती है और मेरे आरसीएम टैक्सेस आते हैं, और ये टोटल मेरी लायबिलिटी होती है। लायबिलिटी पे करने के दो तरीके होते हैं, एक यूटिलाइजिंग आईटीसी, दूसरा थ्रू कैश। आरसीएम वाला tax can't be paid through ITC, you have to pay it through cash. And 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 हाँ, and you can claim ITC of that, correct? RCM, RCM, RCM. एक इको वाला भी आरसीएम होता है, बट वो बहुत इजी है। इको वाला सही, ओके कर लोगे ना खुद इको वाला चलेगा क्या रे? उफ, क्या हो गया अपना? अब तक क्या क्या किया? अमेंडमेंट्स किए, फिर हमने क्या किया? सप्लाई, सप्लाई के बाद क्या किया? वीओएस, वीओएस के बाद टीओएस, टीओएस के बाद आरसीएम। अब कॉम्पोजिशन कराती हूँ। कॉम्पोजिशन के बाद मैं बीच में प्रॉब्लम सॉल्व कराती हूँ यार, थोड़ा सा ये हो जाएगा, और फिर लास्ट में आईटीसी, बस फिर और नहीं होगा, बहुत इसमें ही टाइम निकल जाएगा, टाइम लगेगा। आईटीसी इज आल्सो बिग ना, आईटीसी कराऊँ ना?
हाँ मैम।
हाँ हाँ
आप कुछ भी बोला माइक बोल
<laughs> ठीक है, यहाँ से अलग ही लिस्ट आएगी देखना ऑनलाइन वालों की।
वो उनको मॉड्यूल टू।
हाँ of course Abhishek, penalty and interest also paid in cash. Composition कराओ क्या अभी बीच में? अभी आरटीपी कराओ क्या? नहीं तो एक
मैम पहले
कॉम्पोजिशन के बाद आरटीपी,
हाँ।
ठीक है। रजिस्ट्रेशन चाहिए इसको,
वेबसाइट खुली।
ठीक है। अरे रजिस्ट्रेशन तो इतना इनफैक्ट सिंपल है। वो रजिस्ट्रेशन के दो पार्ट्स है ना, एक प्रोसीजरल पार्ट पे इतना फोकस मत करो, फोकस मोर ऑन कंपलसरी कब है, रजिस्ट्रेशन कब कराना है, उसके तो इतना अच्छा टेबल बना के एक टेबल में हो गया वो 22, 23 एंड 24। तू है क्या? नहीं।
नहीं बोलते भाई, नहीं बोलते।
<laughs> अमर को फोन करती हूँ, मेरा पानी भी खत्म हो गया। चलो कॉम्पोजिशन ओपन करो यार, कॉम्पोजिशन बहुत बड़ा है। ठीक है,
फटाफट करेंगे, रिकॉर्ड बना।
रिकॉर्ड बनाएंगे। अमर मला पानी पानी पाहिजे। हाँ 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 हाँ, ये आनंद सर की क्लास चल रही है क्या ऊपर? तुम लोगों को आनंद सर तो अकाउंट्स बाद में लेते थे ना, साढ़े सात के बाद,
नहीं नहीं, हमारे दोस्त
और फिर अ, साढ़े सात के बाद कंटिन्यू करते थे, बीच में उनका ये था ना।
मैम सबसे नाइंसाफी हमारे साथ हुआ। आप सेवन फोर्टी फाइव को लेते थे सुबह। अरे मैम मेन क्लास अरे मैम मेन क्लास में आप सेवन फोर्टी फाइव को लेते थे, हर्षद सर साढ़े आठ तक लेते।
हाँ हाँ हाँ, अभी ये लोग लेट आते हैं ना थोड़ा।
नहीं, आज सुबह तो आज
आज जल्दी आया स्वप्निल स्टार्टेड लॉ, सो आज आठ बजे बुलाया उनको, आज आठ बजे चालू किया। मुझे लेक्चर टाइम पे मिला ग्यारह बजे। क्या इतनी जल्दी? हाँ, ही स्टार्टेड ना एट एट टुडे।
इतनी जल्दी मैम स्वप्निल सर की क्लास।
<laughs> अभी दिसंबर में मैं gst चालू करूंगी तो मेरी मॉर्निंग वाली पौने आठ की क्लास है फिर।
बच्चे
चलो रे, कॉम्पोजिशन किधर है? ओ my God, किधर है किधर है कॉम्पोजिशन का टेबल बताओ जल्दी से।
टेबल बता दे क्या
चलो टेबल तो बताओ कॉम्पोजिशन का। यार सेक्शन बता रहा है मुझे।
ये देख, हाँ थ्री पॉइंट वन टू मैम। हाँ नीचे और नीचे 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 वन टू मैम, थ्री पॉइंट वन
चलो कॉम्पोजिशन के बाद मैं आरटीपी करने वाली हूँ, इधर बहुत आरटीपी आरटीपी चल रहा है। हाँ कराती हूँ कराती हूँ। थ्री पॉइंट क्या बोले तुम?
वन टू
वन टू।
ऊपर चला गया, चश्मा देख के भी मुझे नहीं दिख रहे। चलो अब ये वाला स्कीम है। ओके, हम्म, पहले मैं ऐसे ही एक्सप्लेन करूँ क्या लिख के फटाफट फटाफट? हाँ मुझे वैसा ही पसंद है। रेडी है क्या तुम? एक सेकेंड ना, ठीक है चलो सुनते हैं अभी। <clears throat> All right, pay attention. Composition में कोई भी अमेंडमेंट नहीं है, there is no amendment in composition. Okay, how are you? I am fine Sujit, I am all fine. हाँ पानी संपले आणून दे रे बाबा। हीर, अरे वाह, हेलो। ओके अब सुनते, रेडी? <laughs> चलो अब सुनो, कॉम्पोजिशन में there section 10(1 and 10(2। 10(1 and 10(2 is called as composition of goods. इसको क्या बोलते हैं? Composition scheme of goods. So this is composition scheme of goods. इसमें तीन ऑप्शंस होते हैं। आप एक्सक्लूसिवली जी सेल कर रहे हो तो ये आएगा, या आप क्या सेल कर रहे हो जी प्लस थोड़ी सी सर्विसेज, और या आप रेस्टोरेंट सर्विसेज दे रहे हो तो आप इस 10(1 10(2 में फिट होते हो। या आप कौन सी सर्विसेज दे रहे हो, restaurant services, then you fit into 10(1 and 10(2। अगर आप गुड्स के साथ सर्विसेज दे रहे हो तो you are allowed to give only marginal services, and marginal मतलब very small services which is only equal to 10% of turnover in the state in the last year. उतना आप ये आईसीएआई को पूछना पसंद है। So 10% of turnover in the state of last year, last PY और 5 lakhs whichever is higher, इतनी आप मार्जिनल सर्विस दे सकते हो। अगर आपने इससे ज़्यादा सर्विसेज दी तो आप कॉम्पोजिशन स्कीम से बाहर आ जाओगे, तो आप कॉम्पोजिशन स्कीम से बाहर आ जाओगे। कॉम्पोजिशन स्कीम में जनरली पूछे जाने वाले जो सवाल है, पहले तो ये 10(1 10(2 ही बता रही हूँ। 10(1 10(2 के लिए एटीओ का क्राइटेरिया कितना होता है, 1.5 CR, 75 lakhs in special category states. So it's 75 lakhs in special category states. Last year का एटीओ देखते हैं, अगर इस साल आपका एटीओ 1.5 करोड़ तक है तो बढ़िया है, आप कॉम्पोजिशन के हिसाब से टैक्स देना। अगर आप उसके बाहर चले गए, क्रॉस कर दिया तो आपको नॉर्मल रेट लगेगा, नॉर्मल रेट लगेगा तो आपको आईटीसी मिलेगा। कॉम्पोजिशन में आपको ये याद रखना है, कि कोई भी वर्किंग में जो इंटरेस्ट होता है लोन वाला, इंटरेस्ट होता है लोन वाला, वो ना तो एटीओ की काउंटिंग में ऐड किया जाता है, ना तो वो टेन परसेंट मार्जिनल सर्विस में काउंट नहीं किया जाता है। इंटरेस्ट ऑन लोन जो होता है ये एग्जाम सर्विस होती है, ये काउंटिंग नहीं किया जाता है। कहाँ काउंट नहीं किया जाता? एटीओ के लिमिट के लिए भी काउंट नहीं किया जाता और ना ही ये टेन परसेंट मार्जिनल सर्विसेज में काउंट किया जाता है। कॉम्पोजिशन स्कीम में आप इंटरस्टेट ट्रांसफर आउटसाइड सेल नहीं कर सकते, इंटरस्टेट सेल नहीं कर सकते, इंटरस्टेट परचेज कर सकते हैं क्या? हाँ, तो मैं इंटरस्टेट परचेज कर सकती हूँ लेकिन मैं इंटरस्टेट सेल नहीं कर सकती। So I can't do interstate sale, I can do interstate पर हाँ हाँ correct correct. I can I can do interstate purchase, I can not do interstate sale. I can't sell through eco, I can't sell notified goods like those goods which are notified goods भी नहीं, नॉन टैक्सेबल गुड्स भी नहीं। Composition scheme is not applicable if you are a manufacturer, manufacturer of notified goods. Notified goods में क्या आता है? Ice cream, uh, edible ice, then you get tobacco pan masala, and you have those uh, uh, bricks and roofing tiles, and you have that ash uh, fly um, fly ash bricks and fly ash products जो है वो है उसमें। तो अब ये अगर आप इसके मैन्युफैक्चरर हो तो कॉम्पोजिशन स्कीम नहीं मिलेगा, इसके ट्रेडर हो तो चलेगा। अच्छा, इंटरस्टेट सेल में इस साल नहीं कर सकती, लास्ट ईयर कर सकती हूँ क्या? हाँ, लास्ट ईयर कर सकते, इस साल नहीं कर सकते। इस साल मैं इको के थ्रू सप्लाई नहीं कर सकती। अगर मेरा डेढ़ करोड़ क्रॉस हो गया तो मैं इसके बाहर आ जाऊंगी। प्लस अगर आप एक एक ब्रांच से बाहर आ गए मतलब आप सारी ब्रांचेस से बाहर आ गए। मुझे यूनिफॉर्मली अप्लाई करना है और दोनों आ, सब जगह का एटीओ मतलब पैन बेस्ड एटीओ चेक करना होता है, सब जगह का टर्नओवर मुझे ऐड करके चेक करना होता है। भले ही मैं कॉम्पोजिशन स्कीम लेती हूँ, मेरे सेल पे मुझे कम रेट अप्लाई होगा, वेरी इंपॉर्टेंट है, मेरे सेल पे मुझे कम रेट अप्लाई होगा, लेकिन मैं कॉम्पोजिशन सप्लायर हूँ और मैंने लॉयर से सर्विसेज ली तो लॉयर की सर्विसेज मेरे लिए आरसीएम में कवर होगी और उस पर मुझे 18% टैक्स देना पड़ेगा। What is the rate under composition scheme? Manufacturer के लिए 1% ऑफ टोटल टर्नओवर, ट्रेडर के लिए 1% of taxable turnover and restaurant services के लिए 5%। ऑल दिस इज टोटल, मतलब बोल रही हूँ अगर 1% बोल रही हूँ तो 0.5 प्लस 0.5 और 5% बोल रही हूँ तो 2.5 प्लस 2.5। सो ये आपका कॉम्पोजिशन स्कीम है। एक मिनट, और मैंने क्या मिस किया होगा तो यहाँ से मैं आपको देख के बताती हूँ कुछ पॉइंट्स। ओके, एटीओ मैंने लास्ट ईयर का बोला, सम स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स के लिए 75 लैक्स, आईटीसी नहीं मिलेगा, ये तो हमको पता है। टैक्स इनवॉइस भी इशू नहीं कर सकते, you have to issue bill of supply, you can not collect the tax during the year. आप इंटरस्टेट आउटवर्ड सप्लाई नहीं कर सकते, इंटरस्टेट इनवर्ड सप्लाई कर सकते, इको के थ्रू सप्लाई नहीं कर सकते। मार्जिनल सर्विसेज करना है, मार्जिनल सर्विसेज 10%, ये जनरली आपको आता है केस स्टडी में। लास्ट ईयर उसने इतना टर्नओवर किया, उसको सर्विसेज देनी है, रिपेयर सर्विसेज देनी है, तो वो कर सकता है या नहीं कर सकता। He has purchase goods from neighbouring state, allowed. He wants to sell goods to the neighboring states, then not allowed. अच्छा, तुमको सेल करना है तो उस दिन से आप कॉम्पोजिशन स्कीम से बाहर आ जाओ, है ना।
अब उसके बाद ब्रांचेस है तो आपको यूनिफॉर्मली अक्रॉस पैन अप्लाई करना पड़ेगा। Then you cannot manufacture notified goods, you can be a trader of notified goods. Then you cannot supply non-taxable goods, that is liquor and 5 petroleum products. Mm, a person buying from a composition supplier cannot claim ITC, of course. CTP, NRTP cannot opt for composition. हाँ, and then we know taxpayer can remain in composition only up to 1.5 CR और and after that you will have to pay tax at normal rate. याद रखना, आप अगर composition scheme में हो और composition scheme से बाहर आ रहे हो तो you are moving from tax paying mode, no no composition scheme में हो तो you are as good as moving from non tax paying mode to tax paying mode. तो आपका जो भी स्टॉक है उसको आगे जब सेल करोगे तो आपको नॉर्मल टैक्स लगेगा, क्योंकि नॉर्मल टैक्स लगेगा तो ये जो भी स्टॉक है उसका आप आईटीसी क्लेम कर सकते हो। और अगर आप रजिस्टर्ड हो, क्योंकि आप कॉम्पोजिशन स्कीम में हो तो आप रजिस्टर्ड हो, तो आप इवन कैपिटल गुड्स का, अ, रिड्यूस्ड आईटीसी क्लेम कर सकते हो। अगर आप एक्सक्लूसिव सर्विसेज है, जस्ट हैव वाटर, ऑल राइट, अगर आप ना कॉम्पोजिशन स्कीम ऑफ सर्विसेज बेटा, हाँ करेक्ट, क्वार्टर रिडक्शन अगर आपको याद है क्या, क्वार्टर 60 क्वार्टर हमने ऐसा लर्न किया था। हम्म। अब सुनो, कॉम्पोजिशन स्कीम फॉर सर्विसेज, अगर आप सिर्फ सर्विसेज में हो तो आपका एटीओ कितना है, 50 lakhs, this is for all the states, only services, हाँ only services. Now rate of GST here will be 6%, 3% CGST, 3% SGST. No ITC, you cannot collect tax from recipient, cannot issue tax invoice, ये सब सेम है। आउटवर्ड सप्लाई नहीं कर सकते, इनवर्ड सप्लाई परचेज कर सकते हो अदर स्टेट से। अच्छा, आपका other branches internal stock transfer भी हुआ ना एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, वो भी डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन में, वो भी अलाउड नहीं है। All branches should uniformly apply composition और you uniformly come outside composition. And you should not be in supply of non taxable G और एस, मतलब जनरली नॉन टैक्सेबल गुड्स आपने वो जो 5 पेट्रोलियम प्लस 6 लिकर प्रोडक्ट्स है ये आपने सेल नहीं करना चाहिए। Tax payer can remain in composition till he attains a turnover of 50 lakhs and after that he will come in normal and he should not supply notified goods and services, but आज अभी तक कोई नोटिफाइड सर्विसेज ऐसी नहीं है, करेक्ट है। कॉम्पोजिशन में और क्या है जनरली आपको और ऐसे क्या लग रहा है, मतलब आपको ऐसे ही आएगा can he apply for composition, can he not apply for composition. और, अ, आपको ये मा-, मार्क कर लो ना, 75 लैक्स का क्राइटेरिया कहाँ है generally, how many special category states, Generally are 11, no, but here, here for this purpose there are 8. कौन नहीं है? एच नहीं, नहीं, यहाँ कौन नहीं है? 75 lakhs is only for 8 states. You have to learn that and go. I think यहाँ पे कौन नहीं है? JK, HP and Assam. So HP, J, हम ऐसे लर्न करते थे ना, AP, H नहीं, अ, JK, AP and Assam, correct. तो आपको ये लर्न करना पड़ेगा 75 लैक्स के लिए। एक मिनट, हम यहाँ से चेक कर लेते हैं। रामबाणी ओपन कर दो, सेफर साइड। नहीं वही है, no no, but it's always safer side. Composition scheme कहाँ गया? 75 लैक्स किसके लिए है वो चेक कर रहे हैं हम। रामबाण में देखो पेज नंबर क्या है, 100। और रजिस्ट्रेशन के लिए तीन चार ही स्पेशल कैटेगरीज है। M M N T, that Tina मामी, वी रिमेम्बर ना, वो चार ही सिर्फ स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स है, ऐसा है। तो आपको वो इस तरीके से लर्न करना पड़ेगा। तो अभी आप लिख के लो, ये देखो कौन नहीं है, ये देखो who is not there, J K, H P and Assam. AP नहीं, एपी नहीं, J K, H P and Assam, J K, H P and Assam. So these three states के लिए, अ, 1.5 ही होगा। 11 स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स है, लेकिन कॉम्पोजिशन के लिए कितने स्पेशल कैटेगरी है? 8। एंड रजिस्ट्रेशन के लिए कितने होंगे? 4। टीना मामी, टी फॉर त्रिपुरा, ना फॉर नागालैंड एंड मा फॉर मणिपुर। टीना मा मी, मी फॉर मिजोरम। समझ में आया? तो ये चार स्पेशल कैटेगरी माने जाएंगे इन रजिस्ट्रेशन। कॉम्पोजिशन में कितने स्पेशल कैटेगरी? 8। एंड टोटल ओरिजिनली जो gst काउंसिल ने अनाउंस किए वो 11 है। Total they have announced is 11 and here there will be how many? 8। And in, uh, registration there will be 4। समझ में आ गया क्या? हाँ, एक मिनट, कॉम्पोजिशन में हाँ एटीओ कैसे निकालते हैं ये इंपॉर्टेंट है मुझे। एटीओ का चार्ट बता दो कहाँ है। 3.11, ओके, 3.11, ध्यान से सुनो रे।
Here. अच्छा, ये एग्जाम में आता है, मैंने आपको वहां पे लिखवा के दिया हुआ है ऑलरेडी। एग्जाम में आपको एटीओ कैलकुलेट करने का एमसीक्यू क्वेश्चन आते हैं। सो हाउ टू कैलकुलेट, या आपको क्वेश्चन दिया जाएगा और आपको बोलेंगे कि एटीओ कैलकुलेट करो। एटीओ में सब कुछ आता है, सब कुछ, टैक्सेबल, एग्जाम, नॉन टैक्सेबल, बहुत ध्यान से देखना, ये इंपॉर्टेंट है। एटीओ में टैक्सेबल सप्लाई जो होता है, सप्लाई जिसपे टैक्स लेवी किया जाता है, taxable supply is a supply on which tax is levied. Exempt, exempt supply क्या होता है? एग्जाम्प्ट सप्लाई होता है nil rated, wholly exempt, nil rated, wholly exempt and non taxable. इसमें एग्जाम्प्ट मतलब इसमें gst नहीं लग रहा है। क्यों नहीं लग रहा है? क्योंकि इसका रेट ही जीरो है। इसमें gst नहीं लग रहा है क्योंकि ये एग्जाम्प्ट कर दिया है नोटिफिकेशन के थ्रू, जैसे हेल्थ केयर सर्विस, जैसे हेल्थ केयर सर्विसेज, या इसमें gst नहीं लग रहा है क्योंकि ये नॉन टैक्सेबल है, ये gst में अंदर इसको अलाउड ही नहीं है, लिकर और पांच पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स। एग्जाम्प्ट मतलब जिसपे gst नहीं लग रहा है। अब एक्सपोर्ट्स भी इसमें कवर होते हैं, एक्सपोर्ट भी मेरा सेल ही है और, अ, इंटरस्टेट सप्लाई भी मेरा सेल ही है। तो मैम आप, अ, कॉम्पोजिशन के लिए इंटरस्टेट कैसे काउंट कर रहे हो? अरे ये एटीओ लास्ट ईयर का काउंट हो रहा है, लास्ट ईयर इंटरस्टेट करना अलाउड है, करंट ईयर में इंटरस्टेट सेल करना अलाउड नहीं है। तो जो एटीओ काउंट हो रहा है वो इस तरीके से काउंट हो रहा है। समझ में आ रहा है कि आपको? एटीओ काउंट करते वक्त आप gst के अमाउंट कभी भी ऐड नहीं करोगे टर्नओवर में। His turnover is 11 lakhs including GST. Please exclude GST को बाहर हटाओ, फिर एटीओ का टोटल करना। फिर उसके बाद ATO is always PAN basis all over India, सारे ब्रांचेस का मिला के आपको काउंटिंग करना है एक व्यक्ति का। उसके बाद काउंटिंग एटीओ करते वक्त ये बहुत इंपॉर्टेंट है, interest on loan and advance ये काउंट नहीं किया जाएगा। Outward supply on which tax is payable, हाँ अच्छा आउटवर्ड सप्लाई मेरा सप्लाई है लेकिन मैं टैक्स नहीं पे कर रही हूँ क्योंकि रेसिपिएंट पे कर रहा है, जाने दो, I don't care, my sale is my sale, my input से input, my input on which I don't, I pay tax under RCM, don't count it as sale. ATO म्हणजे nothing but sale. Exempt वाला हो, एक्सपोर्ट वाला हो, इंटरस्टेट वाला हो, ओहो डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन के बीच में स्टॉक ट्रांसफर हो, ये भी सेल ही है। तुम टैक्स पे कर रहे हो, नहीं पे कर रहे हो, सेल तुम्हारा सेल ही है। एटीओ ऐड होगा, PAN based all over India का टोटल काउंट किया जाएगा। समझ में आ गया क्या? तो ATO counting is also very very important. I am a supplier who opts for composition scheme under 10 2A, 2A मतलब service, supply of goods along with service. One question में अलाउड है क्या? क्या बेटा तू गुड्स बेच रहा है तो उसके साथ ऊपर जा सकता है। जी प्लस एस मतलब टेन वन टेन टू है, उधर मार्जिनल सर्विसेज है, रेस्टोरेंट है, बाकी सर्विसेज जैसे सलोन है, ब्यूटी पार्लर है, ब्यूटी पार्लर में थोड़े गुड्स तो लग ही रहे मुझे, थोड़े गुड्स तो लग ही रहे मुझे, बट अंडरस्टैंड ओनली अगर मैं सर्विस दे रही हूँ तभी मैं टेन टू ए, टेन टू ए में आ सकती हूँ। मैं ओनली, मैंने ये चार्ट बना के दिया है ना, किधर गया वो चार्ट बना के दिया है ना मैंने आपको, ये देखो, ये देखो, अगर आप एक्सक्लूसिव गुड्स करते हो तो आप जी इधर आओगे, आप गुड्स प्लस एस कर रहे हो तो आपको इधर ही आना है, लेकिन आपकी सर्विसेज कितनी होती है मार्जिनल। नहीं नहीं मैम मेरी सर्विस और गुड्स लगभग इक्वल इक्वल है, तो बेटा तुम नहीं फिट हो रहे कॉम्पोजिशन स्कीम में, बात ही खत्म हो गई। हर व्यक्ति कॉम्पोजिशन में फिट होगा ऐसा जरूरी नहीं है। अगर तुम सिर्फ रेस्टोरेंट सर्विसेज दे रहे हो तो तुम फिट हो गए। ये छोड़ के नीचे वाला जो टू ए है it is only for services, इसका नाम ही है स्कीम फॉर सर्विसेज, इधर और कोई नहीं कवर होता है, यहाँ सिर्फ सर्विसेज आएगा। समझ में आ रहा है क्या आपको? हाँ, अब कॉम्पोजिशन में क्या डाउट है क्या तुमको? हाँ ना अनुराग, कौन सा क्वेश्चन किया था उसमें अलाउड है? तू हमको फैक्ट्स अच्छे से बता, फिर हम तेरे को बताएंगे। हाँ, ten two is only for services other than restaurant. Yes Anurag, तेरा क्या उसमें सवाल है? It is two different PAN then your two different persons, your different person, that is why your PAN is different. अलग व्यक्ति हो गए, अलग अलग हो गए सब उनका कैलकुलेशन। चलो थोड़ा आरटीपी सिंपल वाला जो है अभी आरटीपी थोड़ा कर लेते हैं, थोड़ा सा प्रॉब्लम सॉल्विंग हो जाएगा एंड then आगे जाएंगे। क्या ब्रेक चाहिए? नहीं ना, हाँ हाँ अभी नहीं ब्रेक लेंगे, अभी आरटीपी ओपन करते। चलो ओपन आरटीपी, आपके पास आरटीपी होगा ना? हाँ चलेगा। अनुराग तो भेज दे मुझे क्वेश्चन। भेजी क्या? इधर मेरा व्हाट्सएप वेब हो रहा है क्या? चलो देखती हूँ, सभी भेज, मैंने ये देखना है। मैं देखती हूँ आरटीपी पे क्वेश्चंस इतने आंसर्स अगर दिख नहीं होंगे तो मैं इरेज या तो फिर इसका ले लूँ। क्या बेटा बोलो?
एग्रीगेट टर्नओवर में जैसे आपने बोला gst एक्सक्लूड है, तो मैम जो पुराने टैक्सेस हैं जो सब्सिक्वेंट नहीं हुए वो ऐड होंगे या नहीं?
हाँ होंगे ना। कौन से वो तुम सेल में रिकॉर्ड करोगे? कौन से टैक्सेस है? तुझे जो भी टैक्स लगता है जनरली इनडायरेक्ट टैक्सेस सेल के थ्रू रूट ही नहीं होते, बैलेंस शीट में रूट होते हैं। हाँ, my routing doesn't happen through PNL. हाँ बट अगर बाकी कोई टैक्सेस है जैसे बीसीडी है तो ऐड वो होंगे, सिर्फ gst वाला टैक्स एक्सक्लूड होगा ऐसा। बट प्रैक्टिकली ये डाउट वैलिड नहीं है बिकॉज ऐसा मेरे को सिचुएशन आता ही नहीं है। नहीं नहीं, बाकी के टैक्सेस है, but I don't want to answer it right now, let's not create confusion, तो don't worry, it will not be there. Oh, can a, uh, can a composition supplier switch out? Uh, on his own? Yes, he can switch out in middle of the year, no problem. Or when he doesn't fulfill the conditions. But if I want to get in composition, I have to wait for the next year. I can do it only at the beginning of the next financial year. I can't get in in middle of the year. Okay? चलो आरटीपी देखते हैं अभी। मैंने ये देखो आरटीपी के ऐसे आंसर्स है इनकम टैक्स के, ये कितने क्वेश्चंस है मॉक टेस्ट वाले, ये ऐसे आंसर्स आरटीपी के समझेगा क्या तुमको इनकम टैक्स का? देखो नहीं, क्या नहीं, कौन है रे, कौन है रे?
मैम स्क्रीन
नहीं देख के ही नहीं बोल रहा है तू, देखने की तो कोशिश, सॉल्व करने की तो कोशिश कर। सब किया इधर, मार्जिनल रिलीफ, ये सब टैक्स, एएमटी, हाँ।
मैं बादाम खा के बैठी बादाम खा के बैठी हूँ,
<laughs> वैसे you are suppose to solve it on your own, this is just for cross checking if you go wrong. हाँ
हो गया
तो आपके
ये क्या है, चलो अब मैं कौन सा सॉल्व करती हूँ, किधर हूँ मैं, आरटीपी। अब ये किसका सॉल्व करेंगे? रजिस्ट्रेशन बहुत बड़ा है और बहुत अमेंडमेंट है। बहुत अमेंडमेंट नहीं है, उन्होंने फिर से जस्ट वो प्रोसेस दे दिया है, कोई अमेंडमेंट नहीं है आयुष, अमेंडमेंट दो ही है। आयुष मीना, ज्यादा अमेंडमेंट नहीं है, मैंने कवर कर दिया अमेंडमेंट्स। ये करूँ क्या मैं तुम्हारे साथ अभी? चलो तुम्हारे पास आरटीपी है क्या? ओपन कर लो आरटीपी। क्या
ये यार सही डाउनलोड कर सकता ग्रुप पे हम ग्रुप पे भेजो।
ग्रुप पे भेजा है?
नहीं नहीं नहीं, वैसे नहीं रोक नहीं नवंबर भी करेंगे हम लोग को बोलते हैं। इसको कुछ बताया नहीं तो मिला मिला किसको।
चलो मैंने कॉपी इधर ही कर लिया, इसी को मैं इरेज कर देती हूँ, मेरे लिखे हुए आंसर को फिर से करेंगे। अभी रेडी? किसी ने आरटीपी तुम लोगों ने पढ़ा है क्या? इसने किया एक, और किसी ने आरटीपी देखा है क्या? नहीं देखा है, ठीक है। लाइव स्ट्रीमिंग तुम लोगों ने देखा है क्या? ओ हो हो, नहीं नहीं वैसे नहीं, तुम्हारे लिए नहीं, मैं, मैं थक गई थोड़ा आज, थ्रोट स्पिनिंग। कितना कॉफी, हाँ लेकिन पीऊंगी अभी, कितना पीने का ना, काढ़ा। चला स्टार्ट करते हैं। Question number here, I erase this, जो मैंने मार्किंग किया मैं इरेज कर देती हूँ, नहीं रखू उधर, करते ना सॉल्व साथ में करने का ना, मार्किंग का क्या ही करोगे तुम देख के, क्या रे हद, मतलब ये मार्किंग भी चाहिए, सजेस्टेड आंसर बाजू में भी चाहिए, साथ में सॉल्व भी करना चाहिए। ओ my God, exam paper देने भी आ जाती हूँ मैं।
चलेगा मैम।
<laughs> नहीं रे, रैंक आने का चांस बहुत कम है, क्योंकि सिर्फ टैक्स याद है ना, बाकी याद नहीं है अभी मुझे।
हाँ
<laughs>
बाकी का
अच्छा सिलेबस में ऑडिट का सिलेबस ज्यादा है या टैक्स का?
ऑडिट
मतलब वही ना, बच्चे ऐसे ऑडिट के लिए बोल रहे तो मैं बोले ऐसे क्यों बोल रहे हैं, ऑडिट से भी टैक्स ही ज्यादा होगा नहीं? अच्छा चलो एक एक करके सॉल्व करते, तुम आंसर्स चेक करना। One minute, I just talk to my son, he had a dentist appointment. एक second, I just talk to him. हाँ बोल। ओके, भार्गव येतोय का आता? काय म्हटलं? बरं, ऑन the way ना, ठीक आहे। मग कुठे जाणार आहे तुम्ही? Okay sir, bye. Okay, bye bye bye. चलो let's start. Okay, Bali Bells Limited, referred to as Bali Bells, a private limited company registered in Chennai, provides the following, come on, let's focus, provides the following, provides the following outward supplies in the month of September. तो ये सब कौन से मंथ का हो रहा है? सितंबर। ये बहुत जरूरी होता है हमेशा gst में मंथ मार्क करने का। फटाफट करेंगे, आप रफ में लिखना चालू करो रे बेटा, नोटबुक में रफ में करना है, रफ में सॉल्व करना है, ज्यादा फेयर नहीं। क्वेश्चन देखने नहीं होते प्लीज, बहुत फर्क पड़ता है देखने और सॉल्व करने में। Never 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 just have a look at it. Raj भैया मुझे कॉफी ला के देंगे क्या?
चलो आगे, now pay attention and listen. यहाँ पे इंट्रा स्टेट सप्लाई किया है 40 लैक्स का टैक्सेबल, ये एग्जाम्प्ट है। इंटर स्टेट सप्लाई किया है 30 लैक्स का। Bali Bells Limited sold land for 2 crore exceeding GST, excluding GST. खैर इस पे gst आता ही नहीं है, एक्सक्लूडिंग बोल दे तो आप कंफ्यूज। एक मिनट, सबसे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन एग्जाम में, never let the question dominate you, you must always dominate the question. ये मैं आपको हमेशा क्लास में बोलती हूँ, क्योंकि गलती क्या होती है, पढ़ लिया अरे एक्सक्लूडिंग gst, अच्छा तो इस पे जी, आप वो फ्लो फ्लो में इस पे भी gst ले लेते हो, नहीं होता है ऐसा, it's common. Please understand, question आपको एक मिसगाइड करने की कोशिश कर रहा है, क्वेश्चन ने आपको डोमिनेट नहीं करना चाहिए, you must always dominate the question. Yes, आगे अब देखो, Bali Bells purchase one, purchase किया है, परचेज इनवर्ट परचेज है ये, इनवर्ट सप्लाई, उन्होंने 1 लाख का मशीनरी परचेज किया है excluding GST. Bali Bells capitalise the value of machinery, focus, Bali Bells capitalise the value of machinery and paid along with GST. ओहो हो, तो ये जो प्लांट एंड मशीनरी है नोट कर लो, 1 लाख पे ये जो gst है इन्होंने इसको कैपिटलाइज कर दिया, यहाँ पे नो आईटीसी। ये आपकी रफ वर्किंग होगी, बिल्कुल आप ये रफ वर्किंग करोगे एमसीक्यू क्वेश्चन में। आइडियली सबसे पहले आप एमसीक्यू का क्वेश्चन पढ़ने से पहले, केस स्टडी पढ़ने से पहले उसके नीचे दिए गए क्वेश्चंस पढ़ोगे, तो आप प्रिपेयर हो जाते हो कि ऊपर मुझे ढूंढना क्या है हमेशा, तो आपका टाइम कम होता है, सेव होता है हमेशा। पहले नीचे के क्वेश्चंस पढ़ना, फिर ऊपर का आंसर पढ़ना, क्वेश्चन पूरा पढ़ना। अब देखो ये इस पे तो नहीं मिलेगा gst, यस क्लेम डेप्रिसिएशन। आगे, apart from this Bali Bells has a tax invoice, has a tax invoice dated 25 July of last FY. उसके पास टैक्स इनवॉइस है लास्ट एफवाई का है 25 जुलाई, with respect to which an inward supply of 50,000 excluding GST, the company has not availed ITC yet. Last year का है, लास्ट जुलाई का, लेकिन अब कौन सा महीना चल रहा है, रफली सितंबर चल रहा है, तो can he still claim it? Yes, अगर you have missed out an ITC 50,000 का प्लस उसके ऊपर 18% मतलब 9,000 gst है, आईटीसी ये लास्ट ईयर का बिल है, लास्ट ईयर का बिल है, no ITC claim, can I claim it? Yes I can claim it till thirtieth November और actual date of filing the annual return. I don't know yet the date of filing the annual return. मैं सिर्फ important facts लिखती जा रही हूँ। आइडियली अगर आप क्वेश्चन पढ़ लोगे तो आपको बहुत आसानी होगी। पहले तो आपको बोला है एटीओ निकालना है, उसके बाद आपको बोला है avail ITC, he wants to avail ITC on the heavy steel machinery purchase in September, जिसपे डेप्रिसिएशन ले वो नहीं ले सकता है।
Whether Bali Bells can avail ITC on free samples distributed in the month of October. Free sample पे लेना ही नहीं है वैसे भी। Bali Bells can claim ITC on inputs received in July of preceding FY. Up to what date in the current year? 30th November और we don't know answer. Annual return की डेट ढूंढनी है हमें ऊपर, whichever is earlier. शायद आंसर 30 नवंबर हो सकता है। Compute the value of supply VOS under section 15 made by Bali Bells in the month of November. माने मुझे ये समझा कि क्वेश्चन में सितंबर अलग, अक्टूबर अलग, कुछ जैन, कुछ नवंबर, ऐसा अलग-अलग डेट दिया, तो मुझे मंथ्स पे फोकस करना जरूरी है when I read the questions. तो ये पांच ही क्वेश्चंस है इस पे एमसीक्यू में। तो अब हम क्वेश्चन पढ़ते हैं, यहाँ पे स्टार्ट करेंगे, यहाँ थे हम लोग। तो कंपनी हैज अवेल्ड आईटीसी हो गया, Bali Bells uh, distributed free sample goods in the month of October to its customer to promote its sales. Free samples of goods in October, लेकिन क्या इस पे आईटीसी मिलेगा? नहीं मिलेगा, इस पे आईटीसी हो जाएगा क्रॉस, तो सैंपल पे आईटीसी नहीं मिलेगा। ये मेरा अगला फैक्ट्स होगा कि जो सैंपल मैंने डिस्ट्रीब्यूट किए उस पे मुझे आईटीसी नहीं मिलेगा, इट्स अ ब्लॉक क्रेडिट। अब Bali Bells made a supply during November, नवंबर में उन्होंने सेल किया है, मेड अ सप्लाई मतलब सेल है, सेल इनवर्ड आउटवर्ड क्या है ध्यान से देखना। Basic price is 45,000, TCS is 2500, 2500 TCS VOS में ऐड करते क्या? नहीं। तो ये देखो फोर्थ पॉइंट, मुझे वीओएस निकालना है, मुझे बेसिक प्राइस मिला वो क्या है 45,000, टीसीएस है बट वो मुझे ऐड नहीं करना। I received a subsidy of 3,500 from Bharat Foundation for usage of green, Bharat Foundation मतलब नॉन गवर्नमेंट है, for usage of green energy and the subsidy was linked to the units of energy saved, linked to the energy saved but not to the product. So product से linked नहीं है, तो ये जो सब्सिडी है मुझे ऐड नहीं करना। हाँ ठीक है, तो आगे Bali Bells has not furnished its annual return, अच्छा till end of November and it will furnish in December. तो यहाँ पे मुझे ये पता चल गया filing of annual return is going to happen in December, so whichever is earlier. तो यहाँ आंसर मिल गया 30 नवंबर। अगर कोई भी बच्चा आप मैकेनिकली बिना लिखे क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हो तो you are making the biggest mistake of your life, you are going to waste double time. Treat it like a question that we do it and solve. भले पहले 5 मिनट आपको लगेगा ज्यादा लग रहा है, बट हर क्वेश्चन एक दूसरे से लिंक्ड होता है, आपको वो, uh, you need it written, write it in rough, uh, page. आपका जो आंसर शीट आएगा उसके आखिरी पेज पे आप सॉल्व करो। अब देखना हो गया क्या क्वेश्चन में कुछ बचा है। Assume that there is no other outward supply from above in the months of September, October, November, इतना ही दिया है। All the amounts are exclusive of taxes. Read the facts and write down. Determine the aggregate turnover. ATO में सब कुछ आता है, टैक्सेबल, एग्जम्प्ट, इंटर, इंट्रा, तो ये सब ऐड करना पड़ेगा। लो 40 plus 30 plus 15 plus 10,
Ninety five.
40 plus क्या था,
Fifteen.
30, 15 एंड 10। तो कितना हो गया? Is 95 lakhs the correct answer? Somebody just check the MTP का आंसर ना, please. Please keep checking the answer.
Ninety five thousand, ninety five lakh.
हाँ, 95 lakhs is the correct answer. Okay, done. आगे, Bali Bells wants to claim avail ITC on heavy steel machinery. याद नहीं आया तो ऊपर फिर से देख लो हेवी स्टील क्या है, मार्क्स नहीं गंवाने, 2 मिनट पढ़ लो। हेवी स्टील मशीनरी वो मशीनरी है जिसपे gst की अमाउंट उन्होंने कैपिटलाइज करके डेप्रिसिएशन लिया है। Which of the following statement is true? ITC on machinery cannot be availed since depreciation has been claimed. This is the first thing is the correct one. A. MCQ का आंसर देखो, सेकंड का आंसर ए है क्या? हम्म। Whether Bali Bells can avail ITC on free samples? No, it is not available because it is without consideration. नहीं, नहीं, नहीं. ITC is not available because it is a block credit under section 17(5. Done. आगे, Bali Bells can claim ITC on inputs. It can claim ITC on inputs in July up to 30th November or due or actual date of filing the annual return, which they have told us will be in December. So whichever is earlier. So it is obviously 30th November. एक correct answer हम MCQ से मैच करना आपका काम है. हाँ ठीक है. Uh, determine the value of supply under section 15. हमने जस्ट निकाला 45,000. क्यों TCS ऐड नहीं होता, सब्सिडी ऐड नहीं किया because it is not linked to the product. वो ग्रीन एनर्जी के लिए आपको इंसेंटिव जैसा मिला, प्रोडक्ट से लिंक्ड नहीं है। आगे हो गया six question. Chill Limited Delhi, a registered supplier manufacturing machineries has made a taxable supply for the, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो भी पीरियड है पहले उसको सर्कल करो। You are doing it for the month, very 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 important, first circle the period. You are finding out the liability for the month of March. आपको लिस्ट प्राइस, सब्सिडी वगैरह वगैरह सब दिया, वीओएस पे ही है, एडिशनल प्राइस और ये सब दिया है, पढ़ के लेते हैं। यहाँ पे आपको क्या कंप्यूट करने को बोला है, क्वेश्चन में क्या है?
Net GST payable in cash.
आ, अच्छा ये भी है क्या उसी का part, compute GST pay, thank you. अच्छा कंप्यूट GST पेएबल इन, ठीक है कोई बात नहीं, कोई बात। Compute GST payable in cash by Chill Limited. Okay, GST payable in cash. तो पहले मुझे, हाँ मुझे सेल की अमाउंट डायरेक्टली नहीं दिए, वैल्यू मुझे निकालना है। अच्छा जब भी GST पेएबल आता है तो आप 3 स्टेप्स में वर्किंग करना। पहले कैलकुलेट uh, tax on out, output tax on sales, then calculate ITC, then third you do the set off and then calculate. ना पहले मुझे सेल निकालना है, सेल ही पता नहीं है, सेल निकालने के लिए मुझे वैल्यू ऑफ, अच्छा क्वेश्चन में और एक बात हिंट दूं, कभी-कभी क्या करेंगे, ये एक मशीनरी की वैल्यू देंगे और नीचे क्वेश्चन में बोलेंगे he sold 10 such machineries, then multiply by 10, then get the sale, and then when you get the sale you should, then when you get the sale you should calculate the liable output tax, then calculate the input tax and then take the set off. Correct है क्या? Okay, अब देखो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ऐसा होगा, list of machinery exclusive of taxes, ठीक है, तो ये 10 लाख यहाँ लिखो बाजू में 10 लाख, आप रफ वर्किंग करो। चलो, subsidy receive from central government, subsidy का वो क्वेश्चन रहेगा ही, अभी हमें पढ़ना पड़ेगा। The list price of machineries after considering the two subsidies, after considering मतलब हमको सब्सिडी मिल रही है ये पता है, ये पता है, इसलिए हमने प्राइस कम कर दी है। आफ्टर कंसिडरिंग मतलब कस्टमर से मैं कम ही लूंगी प्राइस क्योंकि मुझे पता है मुझे सब्सिडी मिल रहा है। हाँ ओके, एंड दूसरा सब्सिडी कौन सा है?
एनजीओ से मिला है।
हम्म, दूसरा सब्सिडी एनजीओ से मिला है। एंड हम्म, हम्म,
दूसरी मशीन का है।
हाँ एक minute, for supply of machinery to government, ये गवर्नमेंट वाला हम ऐड नहीं करेंगे। Subsidy from NGO for supply of an machinery to an old age home, exclusively related to supply. So is it exclusively related to supply? Yes. So because it is relating to supply, it's NGO का हम 2 लाख ऐड करेंगे। Tax levied by municipal authority भी हम लोग 2,50,000 ऐड करेंगे। पैकिंग चार्जेस हम 1,25,000 ऐड करेंगे। और कुछ दिया है क्या? फिर ये रिसीव्ड है, ये आईटीसी के लिए दिया है। एक मिनट, यहाँ पे ये वीओएस कितना आएगा, वैल्यू ऑफ सप्लाई कितना आएगा, 15 लाख। अच्छा क्वेश्चन में कभी-कभी आपको डिस्काउंट वगैरह होगा तो ध्यान से करना। नीचे आपको दिया जाएगा ऐसी 10 मशीनरी बेची इंटू 10 करना, फिर सेल निकालना, ऐसा ध्यान देना तुम, ठीक है। अब इस पे आउटवर्ड पे gst कितना आएगा, 18%। How much is 18% of 15,75,000? 283,500। So what is therefore my outwards, क्या बोलते हैं अपन, आउटपुट टैक्स लायबिलिटी,
Two eighty three
Two eighty five hundred.
Correct है क्या? हाँ, पहले ये वैल्यू के लिए एग्जाम में नोट्स लिखना, Notes, government subsidy is not added as per section 15(2). Government subsidy is not added. Non-government subsidy and linked to the price is added. Then packing and additional charges, other taxes are added. यहाँ पे थोड़ा सा नोट्स एंड में आपको लिखना जरूरी है। अब उसके बाद इनपुट, अब इनपुट के लिए आईटीसी का कॉन्सेप्ट रिकॉल करने का। Raw material to be received in April, अवघड़ है, हम वर्किंग कर रहे हैं for the month of March, इसलिए मैंने ऊपर बोला वो पीरियड नोट करना जरूरी है। अगर गुड्स रिसीव होते हैं तो आपको gst मिलता है on receipt of last instalment. आप आईटीसी कब क्लेम कर सकते हो? On receipt of last instalment. April में मिल रहा है तो इसका आईटीसी नहीं आएगा। ऊपर क्वेश्चन में ध्यान से देखना, ये एक्सक्लूसिव अमाउंट दिया है या gst का अमाउंट है। यहाँ कौन सा अमाउंट है? ये टैक्स का अमाउंट है, तो ये नहीं आएगा। Membership of a club, club membership is a block credit, employees के लिए है, लेकिन अगर एम्प्लॉइज के लिए कोई भी चीज होता है, it is allowed as a credit if it comes under a statutory obligation, if it comes under a statutory obligation. समझ में आ रहा है क्या सबको? हाँ, आगे जाएंगे, आगे। हो हो हो, inputs to be used received in 6 slots, out of which first slots were received during this first आया है तो ये नहीं मिलेगा, ये ब्लॉक क्रेडिट है। हाँ, trucks use for transport is allowed. पता है कौन सी गाड़ी नहीं अलाउड होती है? Motor vehicle up to 13 seater. 13 seater मतलब कैसा? ड्राइवर का एक, पैसेंजर का 12, तो टोटल कितना हो गया? 13 seater. Motor vehicle up to 13 seater is a block credit. Ma'am तो फिर ट्रांसपोर्ट फॉर गुड्स, गुड्स सीटर थोड़ी होता है, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स के लिए तो हमेशा आईटीसी मिलेगा। अब capital goods out of 3 items, invoices of 2 items is missing, मतलब आपके पास टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट नहीं है, and GST paid on those is 282। So ये 3,50,000 में से आपको 282 पे नहीं मिलेगा, तो कितना आएगा? 68,000। मतलब आपको आईटीसी मिलेगा सिर्फ और सिर्फ दो लाख अठारह। यहाँ पे फिर आपके क्या आएंगे? नोट्स। आपको थोड़ा एग्जामिनर को बताना पड़ेगा कि as per section 16(2, as per section 16(2 you can claim ITC only when goods are received, लेकिन गुड्स रिसीव्ड होने के लिए only on the receipt of last instalment. कभी-कभी आपको ऐसा देंगे क्वेश्चन में, he didn't receive the goods, on his behalf the goods were delivered to somebody else, चलता है क्या? हाँ। Bill to ship to model, कौन सा model? Bill to ship to model. Goods में भी चलता है, सर्विसेज में भी चलता है। समझ में आ गया? यस। अब ये हो गया 2,18,000। देयरफॉर थर्ड स्टेप, ये आपका सेकंड स्टेप आएगा। थर्ड स्टेप आएगा liability. Liability is equal to output tax minus input tax. Output tax is 2 lakh Eighty three five hundred less. कुछ कुछ चीजें सीखना बेटर होता है, प्रॉब्लम सॉल्विंग के थ्रू सीखना, it's a better way of learning. Indirectly थोड़ा थोड़ा आईटीसी का चैप्टर हुआ कि नहीं ब्लॉक क्रेडिट में, एम्प्लॉयज के लिए membership, membership is also block credit, but अगर वो स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन के अंदर होगा तो वो अलाउ होता है। ओ my God, trucks is eligible. तो लायबिलिटी कितनी आई बेटा? आंसर मैच कर दो। 65। Check the module, uh, RTP answer. Somebody keep a track of the answer, please. Correct है?
सही है मैम।
So it is 65,500. Is that okay? आगे जाएंगे। ओ हो हो हो, आगे जाएंगे। 7A आप रीड करो। Read A and B and then I'll discuss the answer. अब बताओ पहले केस में क्या सेंटेंस वैलिड है? Should he, so it is not required to issue e-invoice. You are not required. The statement is comment validity, so invalid बोलेंगे। हो गया, आप लिखोगे इनवैलिड, कोई मार्क्स नहीं मिलने वाले। क्या मार्क्स मिलेंगे इनवैलिड लिख के आओगे तो? आंसर सही होने दो। पहला provision of law, provision of law लिखो, अंडरलाइन, ये हेडिंग है। तुमको लगता है बहुत टाइम पास है मैम, पेपर प्रेजेंटेशन के पॉइंट्स बहुत फालतू और ये थे, लिख के दिखाओ अभी ये आंसर।
समझ में आ रहा है क्या? अब प्रोविजन ऑफ लॉ लिखो, as per the GST provisions, as per the GST provisions, e-invoicing is mandatory. As per the GST provision, e-invoicing is mandatory. E-invoicing is mandatory if क्या? E-invoicing is mandatory if the aggregate turnover in any of the preceding years, short form नहीं लिखना है, if aggregate turnover, short form नहीं लिखना है, if aggregate turnover in any of the preceding years starting from 17-18 exceeds, exceeds how much?
Ten crore.
Exceeds 10 crores. हाँ, सेक्शन नहीं लिखेंगे तो चलेगा। तूने लर्न किया है क्या? अब 20 दिन में लर्न नहीं, अभी नहीं किया है तो नहीं याद आया तो लिखेंगे, नहीं याद आया तो नहीं लिखेंगे, खत्म हो गई बात। जितना पढ़ा है, जिसके जितने बेसिस पे कुछ भी करके उधर पासिंग, पहले एक घंटे की स्ट्रेटेजी आपकी पेपर की, 40 मार्क्स लेके आने का है, उसके बाद का बाद में सोचो। See to it that in first one and half hour पहले तुम तुम्हारा पासिंग सिक्योर कर दो, उसके बाद वो एडिशनल शायद ये गलत हो गया, वो मुझे थोड़ा सा मार्जिन चाहिए, डाउट चाहिए, थोड़ा सा ये करना है, वो बाद में। पहले तुम क्या करो, पासिंग सिक्योर करो। चला प्रोविजन ऑफ लिखा क्या, it should exceed how much, 10 CR। क्या होगा, it should exceed 10 CR। उसके बाद क्या, राहुल बोल रहा है मैम इस आईटीसी के क्वेश्चन में एक्सक्लूसिव gst लिया है तो परसेंटेज क्यों नहीं लगाया? लगाया ना फिर।
सेकंड वाले इसमें इनपुट बताया तो डायरेक्ट टैक्स वाला कॉलम था ना।
हाँ, सेकंड वाले क्वेश्चन में डायरेक्टली gst के अमाउंट दिए है, इसलिए मैंने ऊपर क्वेश्चन में बोला भी कि देखो ये टैक्सेबल अमाउंट दिए या gst के अमाउंट दिए, वो बोला ना मैंने gst के अमाउंट दिए। हाँ, अब सुनो, प्रोविजन ऑफ लॉ क्या बोलता है, हमने लिख दिया it if it exceeds 10 crore. Now second in this question, second क्या है, हम आप क्या हेडिंग देते हो लॉ में, क्या हेडिंग देते हो उसको, analysis. Analysis of the question, मतलब analysis is nothing but the facts of the question. Okay, so this is analysis और this is the facts of the question.
क्या है एनालिसिस में? इस क्वेश्चन में इस व्यक्ति का टर्नओवर कितना है? Turnover of Eden Limited is 18 crore. The aggregate turnover, TO नहीं लिख के आने का, फुल में फुल लिखने का, no short form. Aggregate turnover of Eden Limited is 18 crore which exceeds 10 crores. अच्छा, इवन दिस थोड़ा सा आप थोड़ा एडिशनल उधर बोल दोगे, इवन प्रोविजन ऑफ लॉ में आपको बताती हूँ ना। सुन, क्वेश्चन क्या है? Question says, uh, you are required to comment, तो ही saying you are less than the threshold limit, तो ई इनवॉइसिंग की जरूरत नहीं है। उसके बाद आप, आप बोल सकते हो एडिशनल, अगर आपको याद आया कि e invoicing required only for B to B, there is no need of doing e invoicing for B to C. अगर ये एडिशनल पॉइंट आपको ध्यान में आ गया तो आप नोट करके आ जाओ, तो आंसर ऐसा। अच्छा, ये कोई आपका बीकॉम का एग्जाम नहीं है तो इतने, अ, इतना पेज लिखना है या इतना पॉइंट, ऐसा कुछ नहीं। प्रोविजन ऑफ लॉ अच्छे से एक्सप्लेन करो, फैक्ट्स लिखो, कंक्लूजन अच्छे से लिख के आओ। तो अब यहाँ पे कंक्लूजन लिखो, कंक्लूजन आप लिख सकते हो। Eden Limited will be required to, Eden Limited will be required to issue e-invoices for all Eden Limited, conclusion में Eden Limited will be required to issue e-invoices for all its B2B, for all its B2B invoicing. No need of e-invoices for B2C. अब इतना आपने लिखा कि नहीं है, फिर भी यार मेरे हिसाब से इतना सही नहीं है। एक और नीचे कंक्लूजन में आपको लिखना पड़ेगा। फाइनल आंसर आपने दिया है कि नहीं, कंक्लूजन के बाद एक लाइन छोड़ो और कंक्लूजन दे दो। क्या कंक्लूजन है, या तो एकदम ऊपर में या तो यहाँ नीचे अलग से आना चाहिए। क्या the statement given is invalid, the statement given is invalid, hence the statement given is, एक लाइन छोड़ के इसको अलग से लिखो, स्टेटमेंट गिवन इज इनवैलिड। अब जब एग्जामिनर को ये फाइनल आंसर दिखेगा, ये अंडरलाइन किया हुआ अलग से दिखेगा, वो खुश हो जाएगा। उसको पता है कि आपने एग्जामिनर को सामने फाइनल आंसर पता है। ट्रू और फॉल्स में एग्जामिनर सजेस्टेड में पहले देखेगा क्या दिया है, इनवैलिड, तो वो ढूंढेगा इनवैलिड है क्या, टिक हो गया। इधर ही द अप्रोच चेंजेस। उसी एक आंसर में एक बच्चे को 3 मार्क्स मिल सकते हैं, उसी में किसी को 2 मार्क्स मिल सकते हैं। समझ में आता है क्या? तो यहाँ पे स्टेटमेंट वैलिड है कुणाल, वैलिड है ना? क्या हो गया, मैं गलत बोल रही हूँ?
नहीं मैम सही है।
आप गलत हो ही नहीं सकते।
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है। अरे बट देखो ना क्या बोला है, ये क्यों ऐसे बोल रहे हैं? You are required to comment on the validity, एक मिनट एक मिनट, हाँ एक minute, you are required to comment upon the validity of advice given by tax consultant. तो टैक्स कंसल्टेंट ने क्या व्यू दिया है?
टैक्स कंसल्टेंट बोला है कि करना नहीं
Not required correct है मैम।
टैक्स कंसल्टेंट
एक minute, advice to issue invoice, the tax consultant of Eden, हाँ tax consultant of Eden Limited advice to issue e invoice is mandatory in the correct. हाँ तो फिर उनका एडवाइस क्या है? वैलिड है। हाँ पॉइंट है देखो, हाँ, देखा सब कुछ सही होके फिर देखो क्वेश्चन में एग्जैक्टली क्या पूछा है ये जानना बहुत जरूरी है।
यही बोले।
Yes, so tax consult, however Eden Limited is of the view that they are not required to, so give comment upon the validity of advice given by tax consultant. Very good, very good. So please understand the statement is valid, the statement of tax consultant is valid, मतलब कंफ्यूजन नहीं होगा। देखो सब आते हुए भी आप मार्क्स हम मिस आउट कर देते कि नहीं? या it's really very very important. समझ में आया? नको रे ऐसे बोलो, ऐसा नको। चलो आगे जाएंगे। अब बाकी के थियोरी क्वेश्चन में ऐसे नहीं लिखवाऊंगी, अभी आपको आइडिया आ गया ना कैसा लिखना है। हाँ आगे, Government department is registered under GST. Its aggregate turnover in the preceding FY is 22 years. You are required to comment with the help of relevant provisions whether the said department is required to issue e-invoices. अभी सेम, पहले ए क्या होगा? प्रोविजन, प्रोविजन ऑफ लॉ यही है। बी क्या है? गवर्नमेंट का टर्नओवर इज 22। लेकिन एक मिनट, प्रोविजन में सिर्फ उतना नहीं लिखेंगे, प्रोविजन में ये लिखेंगे however certain businesses are not required, uh, are not covered under the provision of e invoicing. उसमें कौन कौन आता है? एसईजेड आता है। अरे वो सब याद आ गया तो लिखना, नहीं याद आया तो एटलीस्ट ये तो याद आना चाहिए government is getting covered under that exceptions. Insurance, banking, SEZ, government, passenger, cinema movie का, uh, exhibition of cinema movies, in insurance, इन लोगों को ट्रांसपोर्ट, इन लोगों को ये एग्जाम्प्ट है। लेकिन तुमको याद है मई 23 में एक अमेंडमेंट आया है, आपके नोट्स में ऑलरेडी कवर्ड है। वो अमेंडमेंट ये है कि अब आपका आंसर है कि गवर्नमेंट को इशू करने की जरूरत नहीं है, लेकिन उनको अपने ई इनवॉइस, अपने इनवॉइस पे एक डिक्लेरेशन देना पड़ता है कि though our turnover is exceeding the threshold limit, we are exempt from issuing e invoice. और ये रामबाण में आपको दिया हुआ है, आप इसका पेज नंबर ढूंढ के मुझे जल्दी से केवाइन करके बताओगे फास्ट में। डेबिट नोट्स, क्रेडिट नोट्स, और आप लोग अगर मई 23 के हो तो आपको अमेंडमेंट के लेक्चर में, अमेंडमेंट के नोट्स में मिलेगा।
हाँ मैम मैम
हाँ दिया है अमेंडमेंट के नोट्स में है,
टू वन थ्री
पेज नंबर 213 में आपको दिया है कि even if you are exempt you must mention that your turnover is crossing it, but you are not required to issue a e invoice because you are covered under the exemption. ऐसा डिक्लेरेशन देना। तो देखो आप ये नहीं लिख के आओगे और जो बच्चा लिख के आएगा, क्या आपके दोनों के मार्क्स में डिफरेंस होगा? यस, भले ही आपका वैलिड इनवैलिड या एडवाइस करो वो सब सेम आ गया, बट एक्सप्लेनेशन में ये पॉइंट होगा तो सही मार्क्स मिलेंगे, नहीं होगा तो कुछ मार्क्स कटेंगे। Is that okay? तो कंक्लूजन क्या हुआ? गवर्नमेंट को इशू करना है या नहीं करना है? Not required, not required to issue. ये वाला जो फाइनल आंसर है आपका अंडरलाइन होना चाहिए, you are not required to issue and you must give a declaration that though the turnover is exceeding, they are exempted from, the turnover is exceeding 10 crores, they are exempted from issue of e-invoicing. दिखा क्या आपको ये? ये डिक्लेरेशन को स्टार मार्क वगैरह होगा आपके नोट्स में देखना।
यस
हाँ अमेंडमेंट है ना इसमें। हाँ आगे जाएंगे। Eighth question, read eighth question, read the eighth question, 8 9 10, पहले 8 करो।
मैम ये मॉड्यूल में ऐसा मॉड्यूल।
हाँ मॉड्यूल में हमने किया है ये सर ना। हाँ so do you agree with the stand? ये क्या बोल रहा है? He suggested that he has to file either annual return और file final return. Now no, it's not there. Final return is also to be filed and annual return is also to be filed. Final return is filed because you are cancelling registration and annual return is applicable for everybody. And annual return is applicable for everybody. Annual return सिर्फ कौन नहीं फाइल करता देखना जरा, मुझे केवाइन करके बताओ। रिटर्न्स ओपन करो। एनुअल रिटर्न कौन नहीं फाइल करता जरा देख के बताओ। इसको बोलते हैं, इस टाइप की पढ़ाई होनी चाहिए। आप सिर्फ बोलो रिटर्न्स रिटर्न्स रिटर्न ऐसे पढ़ते जाओगे, ऐसे पढ़ाई नहीं करते। इस टाइप की पढ़ाई से याद रहता है आपको।
मैम चार पाँच
Casual taxable person normal taxable three one five.
और नहीं तो मैंने वो ब्रेन मैपिंग में ऐसे सेक्शंस बना के भी दिए। आपकी रिवीजन के टाइम पे मैंने बहुत अच्छे से लिया वो मैराथन में।
Page number three one five Ramban.
Page number 315 of Ramban,
हाईलाइट भी है।
हाईलाइट भी है पहले से ही है, ठीक है।
पहले
अच्छा, किसको नहीं भरना एनुअल रिटर्न? सीटीपी एंड एनआरटीपी। और एनुअल रिटर्न की ड्यू डेट क्या है?
थर्टी फर्स्ट दिसंबर नेक्स्ट
31 दिसंबर है, ईयर के बाद नेक्स्ट फाइनल। अब एनुअल रिटर्न की लेट फी में अमेंडमेंट है, वहां पे मार्किंग करो, मार्किंग करो उधर नोट्स में कि late fee of annual return में there is amendment, see from amendments note. वो देखना बहुत जरूरी है। अमेंडमेंट्स के नोट्स अलग से देख के जाना बहुत ही जरूरी है बेटा। ये मार्किंग नहीं करोगे, अमेंडमेंट्स के नोट मैंने दे दिए लेकिन एग्जाम में से रामबाण में से पढ़ के गए बिना अमेंडमेंट वाला, तो क्या फायदा होगा? ये सब ऐसे सीन होते हैं, पता है क्या, ऐसे हादसे होते हैं फिर आपके साथ। <laughs> No problem Harshit, no problem. चला झाला का तुमचं? ये तुम्हारे पास ये ऐसा लिखा हुआ है क्या? एक सेकंड मैं दिखाऊं क्या आपको? यार मैंने लास्ट टाइम मैराथन लिया था ना, तो बहुत अच्छे से कहीं लिखा हुआ है, कहाँ है मुझे मिल नहीं रहा है।
लेट फीस क्या?
Late fees are amended for annual return up to 5 CR, up to 5 CR 50 rupees per day or 0.04% of turnover, and above 5 to, uh, 20 CR 100 rupees per day or 0.04% of turnover, whichever is lower, and above 20 crores 200 rupees per day or 0.5% of, हाँ हाँ 0.5 total, 0.5 मैं 2.5 point 0.25 plus 0.25, हाँ अरे बट मैं टोटल बोल रही है ना। Oh my god, oh my god, यार मेरे पास ना एक रिटर्न्स का बहुत अच्छा लिखा हुआ, जाने दो। चलो अब आरटीपी पे ही पहले कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे किधर हूँ मैं, रिवीजन नवंबर, उसमें किधर है आरटीपी। चलो एट्थ क्वेश्चन हो गया। What is the eighth question? Let's see how the module has answered it. No, the stand taken by the tax consultant of, नहीं एट्थ ही पढ़ना है। Tax consultant of Batra is not correct. Annual return is required to be filed by every registered person uh, paying tax as a normal taxpayer. Final return is filed by a person. ये provision of law ही हो गया। ये पॉइंट क्या दिया है? प्रोविजन ऑफ लॉ कि लॉ के हिसाब से हर व्यक्ति other than NRTP and CTP have to file annual return. Every person who is cancelling his registration has to file the final return in GSTR 10. और ये कब तक फाइल करना है उन्होंने सब ड्यू डेट दिया है। GSTR 10 की ड्यू डेट क्या है पता है क्या? 10, 3 months, 3 months from the date of cancellation और ऑर्डर वाली डेट, कैंसिलेशन के ऑर्डर का डेट विच एवर is later. मेरा कैंसिलेशन आपने 5 अक्टूबर को कर दिया, लेकिन मुझे ऑर्डर ही मिला 12 अक्टूबर को, तो मुझे तो टाइम 3 महीने का कहाँ से मिलना चाहिए? 12 अक्टूबर से। मुझे टाइम फाइनल रिटर्न भरने का 3 महीने का मिलता है, which is from order of cancellation और the date of cancellation whichever is later. In the given case, ये इन द गिवन केस क्या हो गया? क्वेश्चन के facts. In the given case, Batra Limited, a registered person, is winding up his business and has thus applied for cancellation. Therefore, it is required to file both annual return as well as final return. और आप जो आंसर है कि स्टैंड इज नॉट करेक्ट, ये आइदर बिगनिंग में दे दो या आप एंड में दे दो। एंड में दोगे तो भी चलेगा, बट अलग से दिखाओ, उसमें स्पेस छोड़ो, एक लाइन छोड़ो। तो ये कौन सा हो गया?
एट।
अब आगे कौन सा है? 9, रीड द 9। हाँ ईवे, अच्छा। और ये पता है ये कहाँ से है? 10th वाला तो मई अमेंडमेंट से आया है, मई 23 के अमेंडमेंट। आपको मई 23 के अमेंडमेंट्स के नोट्स देती हूँ, अलग से पढ़ के ही जाना बेटा। वो आपके बुक्स में कवर्ड है, कवर्ड नहीं है ऐसा नहीं है, बट अलग से एक बार हो जाता है ना, अवघड़ है। Ma'am are you registered under GST? नहीं है, नहीं है, I am below threshold limit. <laughs>
सबसे रेट क्या है?
Are you are you writer?
लिमिट से कम नहीं होता। अच्छा
चलो अब सुनो, Mister Shyam registered person has cause movement of e-way bill. E-way bill एक बार जनरेट किया तो हम उसमें करेक्शन नहीं कर सकते। I have to cancel it within twenty four hours और कितना, हाँ seventy two hours I have to wait for approval. हाँ, so I have to cancel it within twenty four hours, but इसमें करेक्शन करना पॉसिबल नहीं है, है ना। Then I can generate a new e way bill.
New.
ऐसा ही दिया क्या आंसर? <laughs> नहीं रे बाबा, एक बार देखते देखते देखते, लॉग इन विद इन, हाँ twenty four hours and generate a new one.
करेक्ट।
हाँ,
ये मैं मार्टिन।
अब टेंथ वाला देखो, आपको लगेगा ओ माय गॉड, मैंने आपको बोला ना ICAI loves asking question on circular. अब ये सर्कुलर सुनना क्या है, ये देखो आपको लगेगा जो हम मैं बोल रही हूँ। टेंथ वाला जो क्वेश्चन है देखो वो क्या है, किधर गया, examine the implications of GST on payment of honorarium to the guest anchors. अच्छा एक और बात, एग्जम्पशन में ये कहीं नहीं है। गेस्ट एंकर्स मतलब जो टीवी शो पे जाके गेस्ट एंकरिंग कर रहे हैं और वहां पे ये कर रहे हैं, तो उनका ये जो होता है gst वो टैक्सेबल है। अगर मैं आपको दिखाऊं अमेंडमेंट्स, आपके नोट्स में भी है ये, लेकिन मैं आपको बताना चाह रही हूँ ये gst के अमेंडमेंट्स में से है। यहाँ सर्कुलर आया है, एग्जम्पशन के चैप्टर में है ये, आपके एग्जम्पशन के चैप्टर में दिया हुआ है ये, इसलिए मैंने आपको बोला सारे सर्कुलर्स आपको पढ़ के जाना है। इसलिए आज सप्लाई के सर्कुलर्स मैंने बहुत अच्छे से लिए कि नहीं, क्योंकि आईसीआई को जनरली सर्कुलर्स पे क्वेश्चन पूछना बहुत पसंद है। अब ये अमेंडमेंट्स पार्ट वन, अमेंडमेंट्स पार्ट टू किधर है मेरे पास? हाँ इधर मिल जाएगा अभी। Three sixty eight, three sixty eight page number खोलो एग्जाम्पशन के चैप्टर में, थ्री सिक्सटी एट है क्या?
Yes ma'am.
Page number three sixty eight of Ramban.
Yes ma'am है।
यहाँ पे दी गया
मैम वही है।
point nine, okay here. So clarification relating to, ये देखो क्लैरिफिकेशन अमेंडमेंट के तौर पे आया था लास्ट टाइम मे एग्जाम में, और ये क्लैरिफिकेशन मैंने ऑलरेडी आपके रामबाण में इंसर्ट कर दिया था। अमेंडमेंट्स मैंने मेजरली आपके साथ ऑलरेडी कवर कर दिए, इस बार के स्टैट्यूटरी अपडेट में भी है। Compulsory you have to go through the amendments notes of May 24 अलग से एंड नवंबर 20, नहीं May 23 and November 23. It is a <laughs> all right. So honorarium regarding GST on payment, एक सर्कुलर है. The circular clarifies the applicability of GST on honorarium paid to guest anchors. The Sansad TV and other TV channels invite guest anchors to participate. Services provided by guest anchors in lieu of honorarium attract GST liability. अच्छा मैम, और बाय चांस हमें ये याद नहीं आया, एक चीज एग्जाम में स्किप नहीं करना है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी है। जो एग्जाम्प्ट वाली सर्विस नहीं है बची हुई सब कुछ टैक्सेबल ही होगी, ऐसी कोई चीज नहीं है जिसपे gst नहीं लगता है, हर चीज पे gst लगती है। It is taxable, it's such service is not exempt. At least वो टैक्सेबल कंक्लूजन के लिए आधा मार्क तो मिल जाएगा, एक मार्क तो मिल जाएगा अगर पूरा नहीं मिलेगा तो। समझ में आ गया क्या? So as per a clarification or circular issued by GST, such services are taxable. Am I getting simple? Supply का लॉजिक सोचो, मुझे पैसे मिल रहे क्या? Is there a consideration? Yes, there is honorarium. Is the guest, uh, anchor providing services? Yes. So there is supply of service and I am receiving honorarium. There is consideration. All conditions of supply satisfied. This is a supply and it should be liable for GST. It is not a exempt service. खत्म। लॉजिक कुछ भी करके आंसर छोड़ के नहीं आना है, कहीं से ना कहीं से तो ढूंढ के उसको सॉल्व करके लाना है। समझ में आता है क्या आपको? आपको समझ में आ रहा है क्या सबको ये? यस। तो क्या कंप्लीट हो गया अपना आरटीपी। तो हम लेंगे फाइव मिनट्स का ब्रेक, ठीक है?
इसके बाद मैम एमटीपी।
एमटीपी कराती हूँ या आईटीसी कराती हूँ? आईटीसी वो ब्रेक लगा दो, आईटीसी करते हैं। हाँ मुझे भी वही लगा, उसके आंसर्स होते हैं और मैंने कर भी दिए तो हो जाएगा, एक आईटीसी रिवाइज हो जाएगा।
आ जाएगा ना
थोड़ा थोड़ा
वो आ, आ रहा है इसके लिए।
थोड़ा
मैम हमने एक्स्ट्रा प्लस दो घंटे हमारे साथ।
मैम लाइव मत
अभी कर दिया उसने।
एक टाइम
आई एम लाइव लाइव। चलो यूट्यूब वाले बच्चे आप वापस आ गए क्या? चलो
यस।
आ गए। अब मैं क्या कराती हूँ, आईटीसी।
I
बस हाँ, मेरे को भी चैप्टर्स के नाम मत बोलो। और एडिशनल रजिस्ट्रेशन,
registration payment
Payment
ITC payment
invoice debit credit note
exemption
basic
introduction
एग्जाम्पशन का तो नाम ही नहीं लेना अभी, वो बहुत बड़ा टॉपिक है, ढाई तीन घंटे का लेक्चर है।
ma'am basic
अगला जो लास्ट मैराथन जो है मई 23 के लिए लिया हुआ, एग्जैक्टली वही, उसमें एग्जाम्पशन में एक ही अमेंडमेंट है कि एन्यूटी वाला जो एग्जाम्पशन था वो अभी विड्रॉ हो गया। That's the only change that you have to remember in the exemption वाला चैप्टर। समझ में आ गया क्या? चलो क्या हो गया?
मैं भी कह रही हूँ प्रोग्रेस है।
Basic
entropy
हाँ मैं तो वही स्टार्ट करने वाली हूँ, gst इंट्रोड्यूस किया क्यों किया वो बताती हूँ अभी तुमको।
history होती है।
हाँ
history
हाँ वही करेंगे अभी अपन। जी टी जी टी। चलो क्या हो गया?
अभी gst का फुल वो कह रहा है गवर्नमेंट सर्विस टैक्स।
क्या खरा नहीं है। चलो फास्ट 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 आईटीसी कराती हूँ।
यस
चलो हाँ I will tell you like this best step.
ये आईटीसी पे एक बड़ा कॉमन चार्ट होगा, मुझे नंबर बताओ, उसके बाजू में मैं लिख के बताती हूँ तो आपको आईटीसी बहुत फटाफट समझ में आ जाएगा।
Five point
हम्म
five point
5.2। गर्मी हो रही है यहाँ पे एक तो बहुत ज्यादा।
ITC को कंपनी
ओके, ये पूरा चार्ट ये है, चलो सिंपल है। No, I first explain from here. Now let us understand. Ready है क्या?
Yes, ma'am.
Okay, now listen. आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट लेना है। अब इनपुट टैक्स क्रेडिट रेसिपिएंट लेगा। यहाँ पे हम सब कुछ जो सोचेंगे वो रेसिपिएंट के व्यू पॉइंट से सोचेंगे। आईटीसी लेने वाला रेसिपिएंट होता है, तो अब रेसिपिएंट को बोलते हैं you have to satisfy some conditions. तो what are the conditions that you have to satisfy? So I have to satisfy certain conditions given under section 16(2। 16(1 section क्या बोलता है? ओ पेन ये चार्जिंग है, एक second. Okay, 2 minutes, the charging of this is gone. No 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 break, will start continue only. Break के बाद भी ब्रेक चाहिए।
ब्रेक के बाद Any time ready for a break. Break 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 के लिए ब्रेक।
ओके चलो लिसन लिसन, चलो लेट्स फोकस, बहुत ध्यान से सुनेंगे और समझेंगे। अब देखो आईटीसी में मुझे सेट ऑफ चाहिए रेसिपिएंट को। सबसे पहला सेक्शन होता है section 16(1, that says that a person should be a registered person. मतलब आप रजिस्ट्रेशन नंबर आने से पहले आईटीसी नहीं ले सकते, ये याद रखना। आप आईटीसी तभी ले सकते हो अगर आप एक रजिस्टर्ड पर्सन हो। उसके बाद आता है सेक्शन 16(2। सेक्शन 16(2 बताता है कि आपको रजिस्ट आईटीसी अगर आपको क्लेम करना है तो कुछ कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। पहले तो आपके पास tax paying document on record होना चाहिए। तो इसलिए अगर आज हमने जो क्वेश्चन किया टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट्स, क्या होना चाहिए आपके पास? Tax paying document on record होना चाहिए। तो आपका tax paying document on record होना चाहिए, मतलब क्या, आपके पास इनवॉइस खो नहीं गया है, अगर आपका खो गया तो आपने डुप्लीकेट कॉपी मंगाना चाहिए। आज हमने अभी जो क्वेश्चन किया इस टाइप का क्वेश्चन आया कि आईटीसी उसके पास 3 कैपिटल गुड्स के बिल्स थे, लेकिन उसको आईटीसी उसमें से 2 बिल्स खो गए, फिर भी फिर हमने उसने 2 बिल्स का आईटीसी नहीं लिया। अच्छा वो खो गए तो उसका आईटीसी वो कब लेगा? जब वो डुप्लीकेट बिल्स मंगाएगा। और जब डुप्लीकेट बिल मंगाएगा लेकिन उसका करेक्शन करने का टाइम कितना होगा?
30 नवंबर तक। हाँ, आखिरी डेट क्या है आईटीसी लेने का? बिल खो गया। अब देखो बिल क्या हो गया, खो गया। बिल खो गया तो क्या होगा, उसको डुप्लीकेट मंगाएगा। डुप्लीकेट मंगा के बिल आते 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 अगर टाइम लग गया तो कोई बात नहीं, जब आएगा तब लेना, लेकिन आखिरी चांस क्या है आपका, 30 नवंबर और एनुअल रिटर्न का डेट which ever is earlier. तो देखो tax paying document should be on record. दूसरा बोलो, दूसरा क्या है? Assessee at the recipient has received the goods और सर्विसेज। अब तीसरा, supplier has paid the taxes. Supplier has paid the taxes to the government. तो supplier has paid the taxes to government. Fourth, recipient has filed the return. Recipient has to file the GSTR, मतलब gst का रिटर्न भरना चाहिए। उसके बाद सप्लायर ने ये जो भी फाइल किया, he should updated in his GSTR 1, वहां से वो जाएगा GSTR 2B। तो जो भी GSTR 2B में दिखेगा उसका आईटीसी वो ले सकता है। Six point, it should not be a restricted, it should not be restricted under section 38। अब बहुत ध्यान से सुनना, इसी में बहुत सिंपल सी बातें हैं, इसी में बहुत सिंपल सी बातें क्या है, इसी में बहुत सिंपल सी बातें ये है, एक ये देखना, tax paying document on record. अब एग्जाम में ये कैसे आता है, अभी रिवीजन ले रहे हो तो कुछ हटके अलग से लेना पड़ेगा, सिर्फ mechanically I don't want to teach you. Exam में ये आता है कि यहाँ पे आपके पास क्या नहीं है, डॉक्यूमेंट नहीं है, तो आपको उसका आईटीसी नहीं लेना है। हाँ, जैसे इस क्वेश्चन में पहले मॉक टेस्ट के, अ, आरटीपी में एक क्वेश्चन आया, पुराना बिल है, वो उसके पास आया है बिल, लेकिन उसने आईटीसी नहीं लिया था। क्यों नहीं लिया था? शायद उसके पास तभी रिकॉर्ड पे नहीं था, लेकिन वो लास्ट कब तक ले सकता है, जिस ईयर में वो बिल बिलोंग करता है उसके अगले थर्टीएथ नवंबर तक या फाइलिंग ऑफ एनुअल रिटर्न, तब तक आप कर सकते हो। अब रिसीव्ड गुड्स, यहाँ पे generally they like to ask question on that instalments. अगर गुड्स इंस्टॉलमेंट्स में मिलते तो you get ITC on receipt of last instalment. Same is for services. Received वाले गुड्स में आइदर गुड्स आपको मिले या किसी और को मिल सकते, that is bill to ship to model. तो bill to X ship to Y, this is called as. तो गुड्स मुझे नहीं मिले, मैंने बोला मुझे मत दो, मेरे जॉब वर्क करवाना है मुझे, उस पर मुझे कुछ काम करवाना है, तो गुड्स मुझे मत भेजो डायरेक्टली, उस जॉब वर्क वाले को भेजो, वो कर देगा, या मेरे कस्टमर को भेज दो directly. So I didn't receive the goods, my customer received on my behalf, चलेगा क्या? हाँ, तभी भी आईटीसी लोगे लोगे। ओके, उसके बाद supplier has paid to government, इसमें अमेंडमेंट आया है। इसमें अमेंडमेंट क्या आया है, आज ही हमने देखा, सप्लायर हैज पेड। अगर मान के चलो सप्लायर ने पे नहीं किया, if not paid माने उसने क्या नहीं किया, that is not filed three B, उसने थ्री बी फाइल नहीं किया, तो तुरंत आपने आईटीसी रिवर्स नहीं करने का। Don't reverse ITC immediately, don't reverse ITC, wait, wait till how much time, thirtieth September, wait till thirtieth September. अगर थर्टीएथ सितंबर तक उसने जीएसटीआर थ्री बी भर दिया तो कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है, तो आप उसको आईटीसी आपको जैसा है वैसा मिलेगा। अगर थर्टीएथ सितंबर तक सप्लायर ने थ्री बी नहीं भरा तो आप उसको रिवर्स कर देना अलॉन्ग विथ इंटरेस्ट। रेसिपिएंट मतलब आप खुद, आपने आपका जीएसटीआर रिटर्न, मतलब रिटर्न भरोगे तो आईटीसी क्लेम करोगे, आप रिटर्न ही नहीं भरोगे तो आपको आईटीसी कहाँ से मिलेगा। सप्लायर ने वन में डालना चाहिए, वन से थ्री बी में आना चाहिए, परफेक्ट है। ये क्या होना चाहिए, आपके पोर्टल पे, ये सिस्टम पे दिखना चाहिए, मतलब सप्लायर के ऊपर आपका डिपेंडेंट है। सप्लायर ने देखो क्या क्या भरना चाहिए, सप्लायर ने एक तो थ्री बी भरना चाहिए और दूसरा सप्लायर ने क्या फाइल करना चाहिए, सप्लायर ने जीएसटीआर वन फाइल करना चाहिए। अब इसी से रिलेटेड कुछ और पॉइंट्स होते हैं, ये आईटीसी से रिलेटेड ही मुद्दे हैं। पहला सिक्सटीन वन बोलता है रजिस्टर्ड पर्सन, सिक्सटीन टू क्या देता है, कंडीशन। अब अगर आपको आईटीसी लेना और वो कैपिटल गुड्स है, ये देखो ये फर्स्ट पॉइंट, ये सेकंड पॉइंट, थर्ड पॉइंट, अगर कैपिटल गुड्स है, कैपिटल गुड्स का आईटीसी आपको मिलता है, तुरंत मिलता है, कोई कितना भी वैल्यू हो उससे घबराने का नहीं एग्जाम में। पचास लाख की मशीनरी है, उस पर एटीन परसेंट मतलब नाइन कितना आएगा, nine lakhs. Can you claim ITC? Yes, immediately. But capital goods के टाइम याद रखना, यहाँ पे गवर्नमेंट ने आपको दो ही ऑप्शन दिए, आइदर आप क्या लो, आईटीसी लो, या इस नाइन लैक्स को कॉस्ट में ऐड कर दो, मतलब आपका cost of plant and machinery आपने कितना लेना चाहिए, fifty nine lakhs, and then you claim depreciation on fifty nine lakhs. So you have this option. What is the option? Either you claim ITC और you claim depreciation. Can I claim both? No. So ये थर्ड पॉइंट किससे रिलेटेड हो गया, कैपिटल गुड्स से रिलेटेड, करेक्ट है क्या?
Yes.
अब आपको आईटीसी लेने के लिए आपको ये और कुछ चीजें ध्यान में रखनी पड़ेंगी। एक हो गया डेप्रिसिएशन, गुड्स इंस्टॉलमेंट्स में आते हैं, बिल टू शिफ्ट मॉडल बोल दिया, रेस्ट्रिक्टेड जीएसटीआर वन थ्री बी इसके अमेंडमेंट बोल दिया। अब आपको और एक चीज ध्यान में रखनी है, अगर आप हर्षद मेहता वाली स्टोरी, रेसिपिएंट, सारा जिम्मा सिर्फ सप्लायर का है क्या? What about the recipient? क्या रेसिपिएंट पे कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है क्या? हाँ, रेसिपिएंट पे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जब ये सप्लायर है और ये कौन है, recipient. This is Harshad Mehta story. What am I trying to clear? Harshad Mehta story. मैं एक ही चार्ट में आपको पूरा आईटीसी कवर कर रही हूँ। एक चार्ट है हमारी फ्लो चार्ट बुक में, वो ही चार्ट मैं लिख के बता रही हूँ, क्योंकि देख के ना इतना समझ में नहीं आता है, जब मैं लिखती हूँ तो आपका ध्यान रहता है बेटा। तो अब देखो ये सप्लायर है, अब जो सप्लायर होता है यस, अब ये सप्लायर है, सारा जिम्मा क्या वो बेचारे सप्लायर का है क्या? टैक्स भी पे कर, तू ये भी कर, वो भी कर, वो होता है वो रेसिपिएंट मुझे पैसे नहीं दे रहा है, तुम सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे ऊपर डाल रहे हो। मैंने सप्लायर ने क्या किया, 50 लैक्स का बिल रेज किया, ये इनवॉइस है, और इसके ऊपर मैंने gst कितना लगाया, 9 लैक्स का। अब ये इनवॉइस गया, रेसिपिएंट ने ये पेमेंट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? यस, तो recipient should pay, should pay within 180 days. तो रेसिपिएंट के ऊपर क्या responsibility, you pay within 180 days. क्या पे करना चाहिए? आई प्लस टैक्स के amount, value plus GST. If not then reverse ITC, and reverse ITC along with, along with interest. हाँ, अब ये डिटेल में अभी हम देखेंगे एक एक करके। तो ये आपको कब रिवर्स करना है? Along with ITC. अगर आपने प्रोपोर्शनेट पेमेंट किया, अभी आज ही अमेंडमेंट आया, क्या आया, आपने क्या किया, प्रोपोर्शनेट पे किया। आपने कैसे पेमेंट किया, प्रोपोर्शनेट पे किया। प्रोपोर्शनेट पे किया तो क्या करना पड़ेगा आपको, प्रोपोर्शनेट रिवर्सल करना पड़ेगा। जो जितना आपने पे किया उतना आईटीसी मिलेगा, बचा हुआ प्रोपोर्शनेट आईटीसी आपको रिवर्स करना पड़ेगा। यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है आईटीसी। अब देखो दो चीजें होती है मेरे पास, जैसे मैं खरीदती हूँ कोई भी चीज, मैं उसका अकाउंटिंग करती हूँ। When I purchase something I will record that machinery in the खर्चा, एंड उस मशीनरी का जो टैक्स है वो मैं बकेट में डालती हूँ। हम बकेट में पानी भरते जा रहे, भरते जा रहे, भरते जा रहे, इसको बोलते हैं अवेलिंग। लेकिन अगर थर्सडे के दिन पानी नहीं आने वाला है, now I will start utilising it. तो आप जब अवेल कर रहे हो मतलब आप सिर्फ बकेट में भरते जा रहे हो। यूटिलाइजिंग करना मतलब जब आपकी लायबिलिटी अराइज होगी तब हम उसमें से यूज करते हैं। यूटिलाइजेशन करोगे तब से इंटरेस्ट स्टार्ट होता है। इंटरेस्ट डजंट स्टार्ट कि बकेट में पानी भर के रखने से कुछ नहीं हो रहा है, आप जब यूटिलाइज करोगे तब से इंटरेस्ट का मीटर चालू होगा। तो यहाँ पे भी ये जो रिवर्स करना है आपको, this is reverse will, interest will be counted from the date you have utilize the ITC, the date I have utilize the ITC. ये कौन सा स्टोरी हो गया, हर्षद मेहता वाला, ये हर्षद मेहता। अब यहाँ पे एक और मुद्दा आता है जो आईसीआई को बहुत पसंद है, 1 2 3 4 एंड 5। फिफ्थ मुद्दा ये है, फिफ्थ मुद्दा ये है कि रेसिपिएंट का अकाउंटेंट है, उसने गलती कर दी यार, वो आईटीसी क्लेम करना ही भूल गया, या उसकी बहुत इच्छा है क्लेम करने की, ऑडिटर ने मना कर दिया, ऑडिटर ने बोला तेरे पास बिल ही नहीं है, मैं अलाउ ही नहीं करूंगा। बोलता है वो सामने वाली पार्टी बहुत खड़ूस है, डुप्लीकेट कब मांगूँगा कब मिलेगा। तो I say don't worry, there is lot of time. So question is what about I forget to claim ITC. It's you know this chapter is everything about ITC. Condition क्या है मेरे ऊपर, आईटीसी का chapter is everything from the view point of the recipient. तो अब ये है कि what if I forget to claim ITC, So what if what is happening here? What if I forget to claim or forget or I am I don't claim. I don't claim because my auditor didn't allow, I didn't have the bill and whatever, whatever. I didn't, I don't claim ITC. So what do I do? No need to worry. What is the last date? अगर मुझे मेरा कोई डेबिट नोट्स रिकॉर्ड करना है, मैं कब तक ये आईटीसी क्लेम कर सकती हूँ? The last date for claiming the ITC, ये आईसीआई क्वेश्चन में बहुत पूछती है इनपुट टैक्स क्रेडिट के। Last date of claiming ITC क्या होता है? आ, अभी ये बिल कौन से ईयर का है, अब ध्यान से देखना। आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा this belong bill belongs to FY, last year का बिल दिया जाएगा 20, आप कौन से ईयर है आपके लिए? 22 23 है ना आपके लिए। पीवाई क्या है आपका? 22 23, एवाई 23 24। तो आपको बिल दिया जाएगा 21 22 का एक बिल है, जनवरी 22 का इनवॉइस है। अगर आप करंट ईयर में आपको क्वेश्चन आया एंड अगर करंट ईयर में आपको क्वेश्चन दिया जाता है कौन से महीने का, दिसंबर 23 का, हो गया, यू मिस द बस। उस पुराने बिल का हम आईटीसी ले ही नहीं सकते, क्योंकि ये कौन से ईयर को बिलोंग कर रहा है, उसके अगले साल के 30 नवंबर, अगला साल मतलब कौन सा ईयर, मैंने तुमको इधर दिसंबर 22 देना चाहिए, हाँ ओके, हाँ एफ वाई 21-22 का आपको क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन आप, आपको सॉल्व करने के लिए आ रहा है दिसंबर 22 का, क्वेश्चन कौन से मंथ का आ रहा है, दिसंबर 22 का, उधर दिया जाएगा ड्यूरिंग द मंथ इतना परचेज किया, बेस्ट है, उसका आईटीसी ले लो। During the year capital goods लिया, उस पर डेप्रिसिएशन ले लिया है, उसका आईटीसी नहीं लेने का। नीचे एक दिया जाएगा, एक one old bill is found on record, the old bill relates to Jan 22, Jan 22 मतलब लास्ट ईयर, लास्ट ईयर का आईटीसी मैं कब तक ले सकती हूँ यार, किसी भी ईयर का आईटीसी मैं कब तक ले सकती हूँ, जो ईयर है उसके अगले ईयर के 30 नवंबर तक। तो इस साल का आईटीसी लेने का डेट है थर्टीएथ नवंबर 22। क्या डेट है देखो, थर्टीएथ नवंबर 22। यार पेन मेरा, तो I can take ITC till thirtieth November 22, लेकिन I am solving the question for December, so you will have to write a note that date is already over. या क्वेश्चन में ऐसा कर दिया 30 नवंबर में आया, देन डोंट क्लेम आईटीसी। क्यों? बिकॉज आखिरी डेट क्या है, नवंबर 22। अगर आपको क्वेश्चन एग्जाम में आता है और आप सॉल्व कर रहे हो अप्रैल 22 का, then can you claim it? Yes. पुराने लास्ट ईयर का है फिर भी हम आईटीसी ले सकते हैं क्या? Yes yes. क्यों? आईटीसी लेने का लास्ट डेट क्या है, थर्टीएथ नवंबर और filing of annual return whichever is earlier. जैसे आज हमने एक क्वेश्चन नहीं किया था एमसीक्यू का, वो पूछता ही है, इसी टाइप का क्वेश्चन आता है। फिर इसके बाद इस आईटीसी में दो और पार्ट्स है, there is rule 86A and 86B। Commissioner can, इस पे थ्योरी क्वेश्चन आ सकता है। कमिश्नर जो है आपको बोलेगा कि आपको आईटीसी क्लेम करने से मना करेगा, he can stop you. Bucket में पानी है फिर भी आपको बोला है यूज मत करना, उसको लग रहा है आपने चोरी करी है, आपने गलती से ये सब जमा किया है, या जो व्यक्ति आपको आईटीसी दे रहा है वो बिजनेस ही नहीं कर रहा है, वो आपको फेक बिल्स दे रहा है, वो आपको गुड्स ही नहीं दे रहा है, तो ही कैन रेस्ट्रिक्ट। बकेट में पानी है लेकिन वो आपको बोलेगा यूज मत करो। So can the commissioner stop you from using the bucket? Yes, he can stop you from using the bucket. ITC chapter is important बेटा, if you want to score in tax, focus on GST, खत्म करो उसको अच्छे से, छोटा लिमिटेड सिलेबस है एज कंपेयर टू टैक्सेशन। तो यहाँ पे can he restrict? Yes, he can restrict you. That is rule 86A. Learn those. इस पे थ्योरी क्वेश्चन आएगा, चार मार्क पांच मार्क का क्वेश्चन आ सकता है, gst में थ्योरी क्वेश्चन आते हैं। फिर रूल 86B है। रूल 86B अगर उसी को एप्लीकेबल है जिसका taxable value of supply in a month exceeds 50 lakhs. यार आईटीसी मतलब हम बकेट के बारे में बात कर रहे हैं पूरा, कब अब तुम आईटीसी ले सकते हो, तुमने क्या करना चाहिए, सप्लायर ने क्या करना चाहिए, तुम्हारे टू बी में होना चाहिए, तुमने 180 डेज में पेमेंट करना चाहिए। अब 86B क्या बोलता है, some cases we want people to pay something in cash at least. So 86B is applicable if your taxable sale in a month exceeds 50 lakhs. In that case, we tell you what? We tell you in that case, what should you do? You should discharge 99% of your liability using the bucket. Bucket में बहुत है पानी, बट पूरा यूज नहीं करना है। हम बोलते हैं 99% यूज करो। Why we want you to pay something in cash. उससे पता चलता है कोई फ्रॉडुलेंट व्यक्ति, और ऐसा नहीं कि हम आपके साथ बहुत अत्याचार कर रहे हैं। अगर आपकी टैक्स लायबिलिटी 50 लाख आ रही है या आपकी टैक्स लायबिलिटी 18 लाख आ रही है, 18 lakhs, What is 1% of 18 lakhs? 18,000. We are saying out of, if my liability is 18 lakhs, 86 भी क्या बोलता है, मेरी लायबिलिटी कितनी है, 18 lakhs. It says मेरे बकेट में ITC available is 20 lakhs. It says don't use it completely. Compulsory 18 lakhs को पे करने के लिए compulsory only 99% of the bucket should be used. बचा हुआ 1% you should pay in cash compulsory. भले ही मेरे पास बैलेंस पड़ा है 20 लैक्स का, I can use only 17 lakhs, कितना आएगा 82,000, बराबर है क्या टोटल? हाँ, तो I am nineteen ninety nine percent of 18 lakhs is going to be 17 lakhs, correct है क्या? 82,000। हाँ, तो हम क्या बोलेंगे कि यार 99% of the liability should be discharge using ITC, at least 1% should be paid in cash. इस रूल के एक्सेप्शंस है। इसके एक्सेप्शंस क्या है? अगर आपने कभी भी आपका इनकम टैक्स लास्ट 2 इयर्स में 1 लाख से ज्यादा इनकम टैक्स पे किया होगा तो आपको ये रूल अप्लाई नहीं करेगा। या क्यूमुलेटिव अब तक आपने ऑलरेडी, आप अभी कहीं दिसंबर मंथली होता है कि नहीं gst का वर्किंग, आपने साल के पहले 6-8 महीने में ऑलरेडी बहुत कैश पे कर दिया है, ऑलरेडी अब तक की लायबिलिटी में से आपने सारी की सारी कैश में पे कर दी है। क्यूमुलेटिव लायबिलिटी from April to till now already more than 1% is paid in cash, then उस महीने में आपको ये प्रोविजन ऑफ रूल 86 भी अप्लाई नहीं करेगा। Also this rule will not apply if आपका इनकम टैक्स है, अगर आप कंपनी हो और उसके डायरेक्टर्स या अगर आप फर्म हो उसके कोई भी पार्टनर्स ने खुद का पर्सनल इनकम टैक्स 1 लाख से ज्यादा पे किया है। तो gst में फ्रॉडुलेंट ट्रांजैक्शन बहुत हो रहे हैं, इसलिए ये टाइप के रूल्स हम इंट्रोड्यूस करना जरूरी है।
Yes.
समझ में आया क्या? तो अगर आप अभी ये वाला एक पेज आपका देखोगे, ये वाला आपका चार्ट है, ये लगभग आपके सारे कंडीशंस, एक minute I open the student copy में, आई थिंक मैंने आ, कौन सा पेज नंबर है ये चार्ट नंबर 5 पॉइंट, हम्म, कुछ अमेंडमेंट वो 5.4 था ये, नहीं कौन सा था ए पेज नंबर क्या था,
फाइव पॉइंट टू
हाँ 5.2। ओके देखो तो यहाँ देखो मैंने क्या क्या पढ़ा है आपको, 16.1 क्या बताया, only a registered person can claim. Then did I give you these conditions? Yes, ये सब कंडीशंस मैंने बताए। अब मैंने बताया सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, अगर गुड्स इंस्टॉलमेंट में आते हैं तो last instalment, bill to X ship to Y model बोला, हाँ। उसके बाद मैंने आपको 16.3 बोला, मतलब either you can claim depreciation और यू कैन क्लेम आईटीसी। उसके बाद मैंने हर्षद मेहता की स्टोरी बोली, that is you must pay it within 180 days. ना अगर आप क्लेम करना भूल गए, अगर आप एफ वाई 22-23 का परचेजेज है तो आखिरी कब तक सॉल्व कर सकते हो, थर्टीएथ नवंबर या एनुअल रिटर्न। ऐसे ही अगर आप विच एवर इज अर्लियर, अगर इससे पहला है एफ वाई 21-22 का है तो you can claim it up to thirtieth November 22 और actual date of filing the A R whichever is earlier. Ma'am आप क्या ऐसे बोल रहे हो actual date of A R whichever is earlier, annual return की तो डेट 31 दिसंबर है, तो थर्टीएथ नवंबर ही हमेशा पहले आएगा। It is not saying due date of AR, it is saying actual date of filing the AR. किसी ने एआर अगर जल्दी फाइल कर दिया, सितंबर में ही कर दिया, तो आपका chance of correction gets over in September only. समझ में आ रहा है? यस। अब ये देखो रूल 36(4 ये वही बोलता है पोर्टल वाला कि 1 में जाना चाहिए, 1 से पोर्टल पे जाना चाहिए, पोर्टल के टू बी में आना चाहिए, टू बी में होगा तो ही आपको आईटीसी मिलेगा। हाँ, अब ये देखो रूल 86 बी, ये थियोरी है कि 99% of the liability should be in by claiming ITC. उसी को एप्लीकेबल जिसका टर्नओवर बहुत ज्यादा है, महीने का टैक्सेबल सेल का टर्नओवर एक्सीड्स 50 लैक्स, 1 मंथ का, महीने का 50 लैक्स मतलब 12 महीने का कितना हो गया, 6 करोड़। हाँ, और अगर ये लोग बड़े क्लाइंट्स हैं लेकिन इन्होंने अगर लास्ट टाइम इनकम टैक्स पे किया होगा 1 लाख से ऊपर लास्ट 2 इयर्स में, ईच साल में, तो फिर उनको ये सेक्शन एप्लीकेबल नहीं है। अब 86 से कमिश्नर आपकी बकेट यूज करने से आपको मना कर सकता है, अब कौन सी चीजें बकेट में नहीं जा सकती वो ब्लॉक क्रेडिट है। कौन सी चीजें बकेट में नहीं जा सकती वो क्या है, वो ब्लॉक क्रेडिट है। That is covered under section 17(5। So we are simply talking about the bucket. Now एक मिनट, मैं ये रूल में से पहले हर्षद मेहता वाला रूल एक बार फटाफट ब्रीफ में कर लेती हूँ, फिर आपको ब्लॉक क्रेडिट बता देती हूँ, ठीक है। हो गया इतना सा, इस, ये बहुत छोटा सा चैप्टर है, ऐसा कुछ इसमें कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। वो आप ब्राह्मण लेके बैठते हो और फिर पूरा ये पढ़ू कि वो पढ़ू, समझ में नहीं आता। इसलिए पहले पढ़ने से पहले क्वेश्चन सॉल्व करने के एमटीपी ये करो, याद नहीं आएगा तो उसको देख देख के फिर से करो, इट्स ओके, क्योंकि फिर आपको आइडिया आता है कि किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। फिर मुझे कॉन्सेप्ट आ रही है क्या, फिर बढ़िया है, फिर क्या ही प्रॉब्लम है आपको। अब देखो हर्षद मेहता की स्टोरी है, बहुत सिंपल है। क्वेश्चन में ये दिया जाएगा अगर इनवॉइस आपका 8 मई का है, देखो आपको क्या दिया, इनवॉइस 8 मई का है, तो आपने पेमेंट कब तक करना चाहिए, 4 नवंबर तक। तो ये आपको काउंटिंग खुद करना पड़ेगा एग्जाम में। आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा आय 8 मई का है, पेमेंट दिसंबर में किया है, तो आपको काउंट करना पड़ेगा 180 डेज खत्म हो गए, 180 डेज खत्म हो गए तो अभी आईटीसी हमें रिवर्स करना पड़ेगा। अब आईटीसी रिवर्स करना पड़ेगा, ये कब करना पड़ेगा, मेरे 180 डेज कहाँ खत्म हो गए, 4 नवंबर को। 4 नवंबर के बाद अगला रिटर्न कौन सा जाता है, हमेशा थ्री बी 20 तारीख को जाता है कि नहीं, थ्री बी कब जाता है, 20 तारीख को। तो अगले जो 20 तारीख है, 4 नवंबर के बाद अगली 20 तारीख कौन सी आ रही है, 20 नवंबर। 20 नवंबर को तुम कौन सा आईटीआर भरोगे, अक्टूबर वाला। हाँ, थ्री बी जीएसटीआर थ्री बी भरोगे, बट अक्टूबर वाला, अक्टूबर वाला कब भरते हो, 20 नवंबर। उस आईटीआर में आप रिवर्स कर दो। तो 20 नवंबर को जो आप gst रिटर्न भरोगे, that time you should reverse the ITC, so you should reverse. अब ये रिवर्सल वाली कंडीशंस कहाँ अप्लाई नहीं करते, ये भी थियोरी क्वेश्चन आ सकता है। You write there it is theory and you have to learn. बेटा यहाँ से लर्निंग सुनने से काम नहीं चलेगा, अभी बैठ के आपको लर्निंग करना है तो आप रिकॉल कर पाओगे। समझ में आ रहा है क्या? तो यहाँ क्या होता है, इसमें क्या एक्सेप्शन है, supplies on which tax is payable under RCM, जिसका आरसीएम में आपने टैक्स पे कर दिया उसमें 180 डेज का कंडीशन अप्लाई नहीं करता, क्योंकि टैक्स आप खुद ही पे कर रहे हो आरसीएम में। डीम्ड सप्लाईज विदाउट कंसिडरेशन, उधर कंसिडरेशन होता ही नहीं है। शेड्यूल 1 डीम सप्लाई म्हणजे शेड्यूल 1, उधर कंसिडरेशन ही नहीं है, तो मैं क्या ही 180 डेज में पे करूंगा। Then additions made to the value of supply on account of supply, हाँ नहीं नहीं, here I'll tell you, payment is made to a third party on account of supplier. आपको पता है ना, ये जो रेसिपिएंट है, ये सप्लायर है, तो पेमेंट रेसिपिएंट किसको कर रहा है, सप्लायर को नहीं कर रहा है, वो किसको कर रहा है, थर्ड पार्टी को कर रहा है। तो ये वाला जो पेमेंट है इसके लिए भी 180 डेज का क्लॉज अप्लाई नहीं करेगा। सो 180 डेज वाले के एक्सेप्शन है, आरसीएम वाला टैक्स 180 डेज के लिए आपने अगर थर्ड पार्टी को पेमेंट किया या कंसिडरेशन बिना कंसिडरेशन के, इन तीनों के लिए 180 डेज का कंडीशन अप्लाई नहीं करेगा। समझ में आ रहा है कि आपको? यस। और ये जो आप इंटरेस्ट काउंट करोगे, इट विल बी नॉट, यहाँ पे आपको क्वेश्चन में स्ट्रेट अवे दिया जाएगा कि आपने बिल ले लिया 8 मई को, सुनना, 8 मई को आपको बिल आ गया, तो आपने उस महीने में आईटीसी ले लिया होगा, बकेट में तो डाल दिया होगा, बट शायद मई में आपकी लायबिलिटी जीरो आई तो आपने यूटिलाइज नहीं किया, आपने यूटिलाइज कहीं जाके आगे अगस्त सितंबर में किया, तो आपका इंटरेस्ट का कैलकुलेशन आगे से काउंट होगा। अब देखो मैंने बकेट में ये 180 का पैसा ले लिया, 180 डेज का मैंने पैसा आईटीसी ले लिया, मई में बिल आ गया, गुड्स भी आ गए, तो मैंने 180 का क्या कर दिया, आईटीसी कहाँ डाल दिया, बकेट में। कहाँ डाल दिया, बकेट में। अब मई महीने क्या मेरा सेल जीरो है, तो मेरा आउटपुट लायबिलिटी जीरो है, मैं इस बकेट को हाथ लगाऊंगी क्या, वैसा ही पड़ा है पानी, यूटिलाइज नहीं किया मैंने, मैंने जून में किया, जुलाई में नहीं किया, अब मान के चलो अगस्त में किया, तो इंटरेस्ट का कैलकुलेशन कहाँ से होगा, अगस्त से। आपसे ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन कैलकुलेट इंटरेस्ट इसके आने के चांसेस कम है। आपसे ये कॉन्सेप्ट देखा जाएगा आपको आता है कि नहीं कि आईटीसी का इंटरेस्ट आप इंटरेस्ट आप कब से ले रहे हो, अवेलिंग वाली डेट से या यूटिलाइजिंग वाली डेट से। आपको कब लेना है, यूटिलाइजिंग। यूटिलाइजेशन मतलब आप बकेट यूज कर रहे हो, कब यूज करोगे, जब मुझे लायबिलिटी आएगी। समझ में आया कि आपको? Yes, so that is very important. अब आगे देखेंगे, ब्लॉक क्रेडिट है। अभी ब्लॉक क्रेडिट बता दूं क्या, ये ब्लॉक क्रेडिट बहुत बढ़िया से डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है, क्लैरिटी इमीडिएटली आ जाती है आपको। ब्लॉक क्रेडिट में समझ के लेना, ब्लॉक क्रेडिट में क्या हो रहा है, ब्लॉक क्रेडिट में motor vehicle up to 13 seater, कौन सा मोटर व्हीकल है, up to 13 seater, motor vehicle up to 13 seater is a block credit, बराबर है क्या ना। मोटर व्हीकल अबाव 13 सीटर उसका आईटीसी मिलेगा, तो बसेस वगैरह एम्प्लॉयज को लेके जाने आने के लिए 20 सीटर 25 सीटर इसका आईटीसी मिलेगा।
अब एमवी, अब यहाँ पे बहुत सिंपल है, अप टू थर्टीन सीटर मतलब बारह पैसेंजर और एक ड्राइवर, ड्राइवर की सीट को काउंट करके थर्टीन सीटर हुआ तो वो ब्लॉक क्रेडिट है, ठीक है। हाँ, थर्टीन के ऊपर हो गया आईटीसी मिलेगा। ये देखो MV use for transportation of G, ITC मिलेगा, टिक मिलेगा। अब मोटर व्हीकल में तीन बिजनेसेस में आईटीसी मिल सकते हो। अगर मेरा बिजनेस ही ड्राइविंग स्कूल का है, क्या का बिजनेस है, driving school, so I am into driving school, यही मेरा मेन है, इस पे आईटीसी आपने देना चाहिए, सो ड्राइविंग स्कूल को मिलेगा। अगर मेरा कार बेचने का ही बिजनेस है, सेलिंग ऑफ मोटर व्हीकल, तो भी मुझे आईटीसी मिलना चाहिए। उसके बाद I am into business of transportation of passengers, exactly identical is aircraft and vessel. Aircraft and vessel is a block credit. जैसे कि अगर Mukesh Ambani purchase aircraft for attending a business meeting, is it a block credit? Yes, it is a block credit, it is a block credit. It's important for him but it's a block credit. फिर किसको ये मिलेगा? एग्जैक्टली वही तीन business. If you are into navigation, आप सिखा रहे हो कि ड्राइविंग कैसे करना है, एरोप्लेन उड़ाते कैसे, आप वो इसमें हो, या अगर आप ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर है, एयरलाइंस है, तो वो क्लेम कर सकते हैं। You are into training और फ्लाइंग नेविगेशन, या you are into sale of aircraft and vessel, ये तीन सेम बिजनेसेस में मिलेगा। अगर मोटर व्हीकल में याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, what is not a motor vehicle? Railways is not a motor vehicle. When I say it's not a motor vehicle, मतलब रेलवेज के ऊपर का जो भी टैक्सेस पे किया उसका आईटीसी आपको मिलेगा, मिलेगा। मोटर व्हीकल हुआ तो ब्लॉक क्रेडिट है, अगर वो मोटर व्हीकल नहीं है तो उसका क्रेडिट मिलेगा। What is not a motor vehicle? Railways is not a motor vehicle, मतलब उसका आईटीसी मिलेगा। और टू व्हीलर और three wheeler, oh my god, is कहाँ मिलने वाला है? इंजन कैपेसिटी अप टू 25 सीसी, इसका आईटीसी आपको मिलेगा। या bicycle, your cycle basically, you are going to get a ITC, you are going to get an ITC, okay. अगर बहुत ध्यान से सुनना, अगर जो ऊपर गाड़ी है, बहुत ध्यान से सुनना, ऊपर जो गाड़ी है, कौन सी गाड़ी है? एरोप्लेन, कार एंड वेसल, वो खुद एक ब्लॉक क्रेडिट है, खुद क्या है? ब्लॉक क्रेडिट है। तो उसका रिपेयर मेंटेनेंस, उसका इंश्योरेंस, उसके ऊपर जो gst पे करोगे वो भी एक ब्लॉक क्रेडिट है, वो भी एक ब्लॉक क्रेडिट है। समझ में आ रहा है क्या? तो वो भी क्या होगा? वो भी एक ब्लॉक क्रेडिट होगा। अगर ट्रक है या ऐसी गाड़ी है जो खुद ब्लॉक क्रेडिट नहीं है, अगर वो व्हीकल ब्लॉक क्रेडिट नहीं है तो उसके ऊपर का रिपेयर मेंटेनेंस, उसका इंश्योरेंस, ये ब्लॉक क्रेडिट नहीं है, उसका आईटीसी आपको मिलेगा। अगर एयरलाइंस के बिजनेस है, उनको वही, एरोप्लेन का आईटीसी मिलता है, हाँ, उसका रिपेयर मेंटेनेंस किया तो उसका आईटीसी भी मिलेगा। व्हीकल अगर खुद ब्लॉक क्रेडिट है तो उसका रिपेयर इंश्योरेंस भी ब्लॉक क्रेडिट, अगर वो खुद ब्लॉक क्रेडिट नहीं है तो रिपेयर इंश्योरेंस भी ब्लॉक क्रेडिट नहीं है। उसके आगे ये इंश्योरेंस का एक चार्ट है, but before that one minute, I will just go in the sequence. यहाँ पे ये व्हीकल का हो गया। हाँ, अब देखना लाइफ इंश्योरेंस, हाँ यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट फोर्थ वाला, food and beverages, food beverages outdoor, ये ध्यान में सुनना। केटरिंग सर्विसेज, एसपीसी ने अवार्ड फंक्शन किया, रिलायंस इंडस्ट्रीज ने अवार्ड फंक्शन किया, बोर्ड मीटिंग किया, खाना प्रोवाइड किया, भले ही वो बिजनेस के लिए होगा, food and beverages is always a block credit. Food beverages block credit, catering block credit, beauty treatment, health services, cosmetic, plastic surgery. ये जो एक्टर और एक्ट्रेसेस है उनका बिजनेस ही है to look good, they have to do beauty treatment, they have to take gym services, भले ही वो उनके बिजनेस से रिलेटेड हो फिर भी it is a block credit. तो याद रखना club membership, beauty services, plastic surgery, cosmetic, food beverages, catering, this is always a block credit. Similarly ये फिफ्थ पॉइंट वही बोला, membership and health club facility. So they have, they pay huge membership for gym services, all actor actresses, they pay GST on that. The GST that they pay is a block credit, उसका ITC आपको नहीं मिलेगा। So membership fees is a block credit. अब सिक्स पॉइंट देखो, लाइफ इंश्योरेंस। अब लाइफ इंश्योरेंस दो चीजों की होती है। अब लाइफ इंश्योरेंस से रिलेटेड यहाँ पे देखेंगे, इसमें आता है लाइफ इंश्योरेंस और हेल्थ इंश्योरेंस, और तीसरा leasing, renting and hiring of motor vehicles. तो यहाँ पहले मैं इंश्योरेंस का बात आपको बताती हूँ। इंश्योरेंस में देखो वन चीज, लाइफ इंश्योरेंस का प्रीमियम है, उसके ऊपर आपने gst पे किया, it is a block credit. Life is personal ना, उसके ऊपर का gst काई को अलाउ करेंगे? ऑफकोर्स नहीं अलाउ करेंगे, logical. Health insurance also block credit. हाँ, अगर आपने ये हेल्थ इंश्योरेंस आपके एम्प्लॉयज का करवाया, और एम्प्लॉयज का इसलिए करवाया because it is required under a statutory obligation, then उसका क्रेडिट आपको मिलेगा। If it is not under a statutory obligation then आपको उसका क्रेडिट नहीं मिलेगा। एम्प्लॉयज के लिए आप कुछ भी करो, अंडरस्टैंड, एम्प्लॉयज का ट्रैवलिंग का खर्चा, एम्प्लॉयज के लिए फैक्ट्री, एम्प्लॉय के लिए खाना देना, ये सब ब्लॉक क्रेडिट है। हाँ, लेकिन एम्प्लॉय को खाना देना अगर फैक्ट्री एक्ट के तहत बोला जाता है कि you should provide food, you should provide this facility to them, जो भी है ये जो फैसिलिटीज अंदर आप स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन के अंदर देते हो, फिर उसके ऊपर जो gst आता है it will be eligible for ITC, because act ही बोल रहा है आपने ये फैसिलिटी देना चाहिए। तो उसके बाद अब इंश्योरेंस की बात, life insurance block credit, health insurance block credit. लेकिन अगर हेल्थ इंश्योरेंस आप एम्प्लॉय के लिए वॉलंटरीली करते हो ब्लॉक क्रेडिट, लेकिन स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन में है तो मिलेगा। अब जनरल इंश्योरेंस, जनरल इंश्योरेंस किसका लिया? ऐसी गाड़ियों का जो खुद एक ब्लॉक क्रेडिट है तो उसका इंश्योरेंस भी ब्लॉक क्रेडिट है। ऐसी गाड़ियां जो खुद एलिजिबल फॉर आईटीसी है तो उसका इंश्योरेंस भी एलिजिबल फॉर आईटीसी होगा, करेक्ट।
अब रेंटिंग, अच्छा ये फूड केटरिंग, जो केटरिंग वाला बिजनेस है और रेंटिंग ऑफ कैब वाला होता है, renting of cab and motor vehicles ये ब्लॉक क्रेडिट होता है। तो जैसे मुकेश अंबानी के यहाँ रिलायंस में जेन्युइनली कुछ बिजनेस का काम था, बिजनेस की मीटिंग थी, बहुत गेस्ट आए, तो उन्होंने कैब्स बुलवा ली, तो कैब्स बुलवा ली और कैब्स रेंट पे रखी कि जहाँ से लोगों को उनकी घर से या होटल से ऑफिस लेके आए, बोर्ड मीटिंग हुई, अगले दिन उनकी फैक्ट्री विजिट हुई, तो गाड़ी उनके साथ थी, तो उन्होंने बहुत 100 से 50 गाड़ियां रेंट करी, रेंटिंग ऑफ कैब, उसके ऊपर उन्होंने gst पे किया। This is a block credit. Renting of cabs, motor vehicles is a block credit. Club membership, ये सब block credit. Food beverages, catering, ये सारा ब्लॉक क्रेडिट है। लेकिन आपको याद रखने दो इंपॉर्टेंट चीज है। अगर खाने वाली जो सर्विसेज है, केटरिंग सर्विसेज, अगर उसकी inward services use to provide the same outward service, then it is eligible for ITC. तो जैसे मुकेश अंबानी ने केटरिंग का काम, अ, एक केटरर वन को दिया, केटरर वन ने वो काम आगे उसमें से डेजर्ट बनाने का काम दूसरे केटरर को दिया, तो डेजर्ट वाले का जब मुझे बिल आएगा, मैं केटरर हूँ, मेरी इनपुट सर्विस क्या है, डेजर्ट केटरिंग, मेरी आउटपुट क्या है, catering. So is my input and output same? Yes. Then can I claim ITC? Yes. ऐसा input which is used for providing same output, it is eligible. ये डायरेक्टली या इनडायरेक्टली सेम हो सकता है। जैसे एयरलाइंस, अगर कोई भी एयरलाइंस केटरिंग का खाना जो और, अम, आपको फ्लाइट पे खाना देते हैं, तो केटरिंग का खाना ताज होटल से उन्होंने बुक कर दिया और उन्होंने ताज होटल ने उनको बिल दिया। Generally food and beverages and, uh, catering is a block credit, but airlines is has to do it because that input is a part of its output. क्या मैम एयरलाइंस का आउटपुट क्या है? अरे एयरलाइंस का कॉम्पोजिट सप्लाई, जब main supply is transportation but a part of it is also providing food. So अगर कोई भी generally food and catering is a block credit, but if that input is used to provide the same output then it is eligible. Same is the case for, uh, renting of cab. अगर कैब वाला एंड कैब वाली, मैंने वही एग्जांपल दिया है, अगर देखो कैब वाला ने जी, uh, रिलायंस को दिया तो वो ब्लॉक क्रेडिट है, तो वो क्या है, ब्लॉक क्रेडिट। लेकिन कैब वाला ने इतना रिलायंस का उसको ऑर्डर आया कि उसकी खुद की गाड़ियां कम पड़ रही है, उसने ये काम किसको आउटसोर्स किया, कैब वाली। अब कैब वाली कैब वाला को बिल देगा, कैब वा-, देगी बाबा, ठीक है, कैब वाली कैब वाला को बिल देगी, उस बिल के ऊपर जो gst होगा क्या उसका सेट ऑफ मिलेगा? हाँ मिलेगा। लेकिन जब कैब वाला रिलायंस को बिल देगा उसका मुझे सेट ऑफ नहीं मिलेगा। झेपता है क्या?
ये देखो एम्प्लॉइज के लिए कुछ भी फैसिलिटी करो, हेल्थ वाली, अदर फैसिलिटी, अगर वो स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन है तो आईटीसी मिलेगा, अगर वो स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन नहीं है तो उसका आईटीसी आपको नहीं मिलेगा, करेक्ट। उसके बाद ट्रैवल एक्सपेंसेस और LTC for employees is a block credit. So अगर Mukesh Ambani is travelling somewhere and Reliance company is booking it as travelling expenses, the travelling expenses के ऊपर जो भी gst है it is going to be a blocked credit. Okay, अब आता है वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट। ये बहुत सिंपल सी बात है, यहाँ मैं एक्सप्लेन करती हूँ आपको। इसके वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है, वो बताती हूँ। सबसे पहले यहाँ पे कुछ और चीजें पहले वो बता देती हूँ। वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट में आपको ये समझना है, ओ my God, यहाँ पे आ गए क्या नीचे, हम्म, अब देखो ये एनआरटीपी, जब एनआरटीपी गुड्स खरीदता है, when you purchase goods in India it is a block credit. NRTP जब इंडिया से बाहर गुड्स इंपोर्ट करेगा तब हम उसको आईटीसी अलाउ करते, वरना हम एनआरटीपी को आईटीसी अलाउ नहीं करते। Any purchases you do from composition supplier, किससे करते हो आप? Composition supplier, it is a block credit. Ma'am हम कहाँ टैक्स पे करते हैं? अरे कोई व्यक्ति बोलेगा वो कॉम्पोजिशन सप्लायर टैक्स पे कर रहा है, अलाउ करो, नहीं, कॉम्पोजिशन सप्लायर से कुछ भी खरीदा तो it is a block credit. अब आता है ये इंपॉर्टेंट बात, देखो परचेजेस फ्रॉम कॉम्पोजिशन सप्लायर ये ब्लॉक क्रेडिट है। उसके बाद ये इंपॉर्टेंट है, अगर आप गुड्स सेल्फ कंजम्पशन के लिए यूज करते हो तो ब्लॉक क्रेडिट, गिफ्ट देने के लिए, फ्री सैंपल के लिए करते हो तो ब्लॉक क्रेडिट। ये याद है आपको, अगर मैंने खरीद लिया और बाय चांस आईटीसी ले लिया तो बाद में जब आप चमेली को फ्री में दे दोगे तो उसको सप्लाई मानेंगे और आपसे आपका टैक्स रिकवर किया जाएगा, तो इसलिए हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। But generally gifting, free sample distribution, personal consumption should be a block credit. Similarly अगर कोई टैक्स, आपने टैक्स का इवेजन किया, टैक्स की चोरी की, फिर डिमांड आई, उसके बाद आपने टैक्स पे किया और उसके बाद तुम पूछते हो अब तो पे कर दे, अब आईटीसी दे दो, तो गवर्नमेंट बोलती है अब आईटीसी नहीं मिलेगा। एक तो ये नोटिस डिमांड है, हम बोल रहे हैं कि पेनल्टी लगा रहे हैं काइंड ऑफ कि चलो पे करो, टैक्स का इवेजन कर रहे हो, फिर पे करने के बाद पूछते हो अब आईटीसी लूँ क्या, नहीं नहीं कोई आईटीसी नहीं मिलेगा तुमको। समझ में आ रहा है क्या? यस। अब यहाँ पे देखना, अब दो ही बचा, वो कौन सा बचा, ये वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट वाला। अब बहुत सिंपल सी बात है, ये वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट वाले में Oops. How much you are understanding from my handwriting, I don't know. Now pay attention. Everything. Okay. Works contract. सुनो ना, मैंने वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट का काम दिया किसी को और बोला कि मेरी फैक्ट्री, बहुत ध्यान से सुन के लेना, यहाँ पे क्या एग्जाम्पल दिया है वैसा ही देती हूँ। हाँ, अब देखो, मैंने एक कॉन्ट्रैक्टर को बुलाया और बोला मुझे गुरुकुल कंस्ट्रक्ट करके दो।
What is this? It is a immovable works contract है। Works contract is a block credit. तो मैंने वो कॉन्ट्रैक्टर ने बोला कि आप दो करोड़ दो, मैं गुरुकुल बना के देता हूँ, दो करोड़ के ऊपर मैं gst लगाऊंगा, वो तो gst लगाएगा। मेरे लिए that GST is a block credit. तो any works contract for immovable property is a block credit. लेकिन अगर मैं गुरुकुल नहीं चला रही हूँ, लेकिन मैं बिल्डिंग के बिजनेस में हूँ, हाँ, my works contract is use for providing sale, मैं बिल्डर हूँ, where I am into construction business, तो मैं आपसे वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट लूंगी और कस्टमर को फ्लैट बेचूंगी, then is this works contract allowable expenditure? Yes. अच्छा, एसपीसी ने गुरुकुल कंस्ट्रक्ट करके लिया, दो सीआर में, तीन सीआर में हमने गुरुकुल अगर कंस्ट्रक्ट करके लिया, उस गुरुकुल के लिए मुझे वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट का बिल आया, उस बिल को मैंने बुक्स में कैपिटलाइज किया है, ये इमूवेबल बन गया, तो इसके ऊपर मुझे gst नहीं मिलेगा। अब कंस्ट्रक्शन होने के बाद थोड़ा सा रिपेयर वर्क है, कहीं वाटर लीकेज है, वाटर प्रूफिंग है, मैंने उसी कॉन्ट्रैक्टर को फिर से बुलाया, मतलब इधर आ, ये रिपेयर करके दे। अब वो जो मुझे बिल देगा पांच लाख का दिया, दस लाख का दिया, और उसने बोला रिपेयर मेंटेनेंस, अब मैंने बुक्स में उसको कैपिटलाइज नहीं किया, देन दैट रिपेयर मेंटेनेंस का जो भी आईटीसी होगा मुझे सेट ऑफ मिलेगा। अगर उस वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट को आप बुक्स में इमूवेबल करके कैपिटलाइज करते हो तो आईटीसी नहीं लेना, लेकिन अगर आप उसको रेवेन्यू या रिपेयर मेंटेनेंस दिखाते हो तो उस चीज का आईटीसी आप ले सकते हो। एसपीसी ने गुरुकुल बनवाया तो हमको आईटीसी नहीं मिलेगा, किसी ने फैक्ट्री बनवा के ली तो उसको आईटीसी नहीं मिलेगा, लेकिन बिल्डर वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट के लिए बिल्डिंग बना के लेता है तो आईटीसी मिलेगा, हाँ मिलेगा। अगर एसपीसी सोच रहा है कि मुझे एक और गुरुकुल बनाना है या गुरुकुल कंस्ट्रक्ट करना है, तो बोलता है नहीं नहीं वर्क्स कॉन्ट्रैक्टर क्यों चाहिए, हम ही बनाते हैं। तो हमने सीमेंट ले लिया, हमने स्टील ले लिया, अब मैंने वर्क्स कॉन्ट्रैक्टर नहीं, मैं इनपुट्स खरीद रही हूँ, किसके लिए, बिल्डिंग बनाने के लिए। तो मैंने सीमेंट पे gst पे किया, मैंने स्टील, स्टील पे किया, इस ये जो gst पे किया ये एक ब्लॉक क्रेडिट होगा। ये जो gst है, ये जो, अ, gst है वो क्या है, ये ब्लॉक क्रेडिट है। समझ में आ रहा है? हाँ, लेकिन यही अगर बिल्डर बोलता है मुझे खुद बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करना है तो अब मैं उसको बेच दूंगा, तो वो जो सीमेंट और स्टील खरीदेगा इनपुट्स, वो क्रेडिट एलिजिबल है। अच्छा, बिल्डर ने, हमने एसपीसी ने गुरुकुल बना दिया, हमने सीमेंट खरीदा, सब खरीदा, ये ब्लॉक क्रेडिट हो गया, चलो ठीक है। अब मैं सीमेंट खरीदती हूँ लेकिन मुझे वाटर प्रूफिंग करने के लिए खरीदती हूँ। अब ये जो सीमेंट खरीदूंगी मैं उसको एंट्री डालूंगी रिपेयर एंड मेंटेनेंस, तो मैं बुक्स में उसको कैपिटलाइज नहीं करूंगी तो उसका आईटीसी मुझे मिलेगा। कभी-कभी प्लांट एंड मशीनरी के लिए भी मुझे I have to lay a foundation, I have to lay a foundation so that it doesn't vibrate. Laying of a foundation मैं कॉन्ट्रैक्टर से करा के लूंगी या मैं खुद सीमेंट वगैरह खरीद के एक बेस बना लूंगी, उसके ऊपर मशीनरी लगाऊंगी। Laying a foundation for machinery, fixing it to the ground is eligible for ITC. इसका आईटीसी मिलता है, इसका आईटीसी मिलता है। और द मेन रीजन इसका आईटीसी मिलता है वो इस डेफिनेशन की वजह से कि प्लांट एंड मशीनरी की डेफिनेशन में इक्विपमेंट आता है, अपैरेटस आता है, Machinery fix to earth by laying a foundation. तो भले ही वो foundation machinery fix to the earth किया है, वो इमूवेबल प्रॉपर्टी नहीं बना। gst का सिंपल लॉजिक है, क्योंकि हम लैंड पे gst नहीं लेते तो जो भी चीज़ इमूवेबल बन जाती है उस पर हमने gst नहीं लेना चाहिए। बट प्लांट एंड मशीनरी को ग्राउंड पे फिक्स करने का इंटेंशन ये नहीं है कि उसको इमूवेबल बना दो, ये है कि उसका वाइब्रेशन फ्री प्रोडक्शन हो सके, उसका यूज हो सके। अब इस प्लांट एंड मशीनरी में से क्या एक्सक्लूड किया जाता है? लैंड, बिल्डिंग, तो ये प्लांट एंड मशीन नहीं है इसलिए ये ब्लॉक क्रेडिट है। Land, building, civil structure, telecommunication towers and pipelines outside the factory, this is all a block credit. तो इसके ऊपर आप gst पे करोगे तो उसका आईटीसी आपको नहीं मिलेगा, तो ब्लॉक क्रेडिट हो गया। Ma'am, if construction contractor is doing construction of own business unit, factory, SPC Gurukul, नहीं मिलेगा। हाँ, अगर मैं बिल्डर हूँ, कंस्ट्रक्शन बिजनेस में हूँ, फिर मैं वो बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट कर रही हूँ और फिर उसको बेचूंगी तो मुझे उसका आईटीसी मिलेगा। झेपता है क्या तुमको? अब आईटीसी इन स्पेशल केसेस, हाँ ना, वो पांच स्पेशल केसेस है और फिर आईटीसी का वो सीक्वेंस है, सेट ऑफ कैसे लेते हैं, बस ये दो ही पॉइंट्स बचे हैं ना, हाँ ना, हाँ, फिर आईटीसी का चैप्टर हो गया। <laughs> थैंक यू अक्षय। <laughs> चलो करूँ क्या repeat? I mean start, repeat मतलब start. Let's start. Okay, so ITC in special cases, I think इसके लिए बहुत ही अच्छा चार्ट है। आ, मुझे चार्ट नंबर बोलोगे आप?
5.8.
5.8, ओके। सो एक ही चार्ट में आ, मैंने बहुत ही आई थिंक आईटीसी के जो चार्ट से जो कंबाइंड वाले हैं इसमें एक ही इसमें बहुत अच्छे से आपकी पढ़ाई हो जाती है। तो अब आपको ये समझना है, ओके, अब आपको ये समझना है ITC in some special cases. Situation 1, now see your shifting. ये देखो लॉ में ऐसा नहीं बोला, ये मेरा सिखाने का तरीका है। तो मैं क्या आपको बोलती हूँ, नॉन टैक्स पेइंग मोड से आप कहाँ शिफ्ट कर रहे हो? Tax paying mode. So I am shifting from non tax paying mode to tax paying mode.
Non tax paying mode to tax paying mode मतलब पहले मैं अनरजिस्टर्ड थी या मैं कॉम्पोजिशन स्कीम में थी या मेरे गुड्स एग्जाम थे, अब मेरे गुड्स टैक्सेबल हो गए, या मैं अनरजिस्टर्ड थी और अब मैं रजिस्टर कर रही हूँ। तो जिस दिन आप रजिस्टर करते हो आपने हमेशा किसका सोचना चाहिए? फ्यूचर का सोचो। आपने किसका सोचना चाहिए? फ्यूचर का। तो आज अगर मैं रजिस्टर कर रही हूँ, मेरे पास आज जो भी स्टॉक है मैं फ्यूचर में सेल करूंगी तो गवर्नमेंट मुझसे क्या लेगा? टैक्स लेगा। तो मैं बोलूंगी यार इसके परचेस करने का आईटीसी दे दो, तो गवर्नमेंट बोलती है सही बात है, कोई गलत बात नहीं है, दे दो आईटीसी, दे देंगे। तो आपका जो भी स्टॉक होता है on the date of conversion, can you get the ITC? Answer is yes, you can get the ITC. तो आपका जो भी स्टॉक है क्या आपको उसका आईटीसी मिल जाएगा? आंसर इज यस, आपको उसका आईटीसी मिल जाएगा। अब आप आईटीसी क्लेम कर पाओगे, लेकिन याद रखना बिल्स आपके एक साल से पुराने नहीं होने चाहिए। तो आज अगर आपका कन्वर्जन हुआ है, मैक्सिमम बिल्स कितने आज के पास स्टॉक है, लेकिन ऐसा नहीं कि बहुत पुराना स्टॉक है, आज जो स्टॉक है उसके बिल्स जो है एक साल से पुराना नहीं होना चाहिए। अगर what about capital goods ma'am, मैंने कैपिटल गुड्स पहले खरीदे और वो मशीनरी अभी यूज होगी, अब तो मैं टैक्स पेइंग मोड में चला गया, लेकिन आपने जब कैपिटल गुड्स खरीदा था, अगर आप रजिस्टर्ड थे, मतलब आप कॉम्पोजिशन स्कीम में थे मान के चलो, तो आप रजिस्टर्ड थे। अगर आप रजिस्टर्ड थे तो उस चेक, हेलो, ऑलराइट, सो अगर मैं ऑलरेडी रजिस्टर्ड हूँ, जैसे कि मैं कॉम्पोजिशन स्कीम में हूँ, if I am already registered under composition scheme, I am थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ा देंगे क्या? अगर मैं रजिस्टर्ड पर्सन हूँ और ऑलरेडी मैं कौन सी स्कीम में हूँ, कॉम्पोजिशन स्कीम में हूँ, तो माने मैं रजिस्टर्ड थी, तो इसलिए मेरा जो भी कैपिटल गुड्स के ऊपर gst है उसका मुझे आईटीसी मिलेगा, बट रिड्यूस्ड आईटीसी मिलेगा, ठीक है। और रिडक्शन कैसे होगा? क्वार्टर बेसिस पे, याद रखना क्वार्टर सिक्सटी क्वार्टर, पांच सिचुएशन, तो कैसे याद रखेंगे? क्वार्टर सिक्सटी क्वार्टर, तो यहाँ पे रिडक्शन विल बी फाइव परसेंट क्वार्टरली। उसके बाद सिचुएशन टू में उल्टा हो रहा है, you are shifting from tax paying mode to non tax paying mode, आप रजिस्ट्रेशन कैंसिल करवा रहे हो, आपको GST आर टेन भरना पड़ेगा, उसमें आपके स्टॉक के डिटेल्स देने पड़ेंगे। तो जो भी स्टॉक है उसका आपने सुन के लेना, फ्यूचर का सोचो। आप रजिस्टर्ड मोड में थे, मतलब अब तक आपने जो भी खरीदा उस पर आईटीसी ले लिया, बट अभी आपने रजिस्ट्रेशन कैंसिल किया तो आप जो भी बेचोगे उस पर तो टैक्स मिलेगा नहीं गवर्नमेंट को। गवर्नमेंट बोलेगा चलिए खरीदने वाला जो टैक्स है उसका आईटीसी रिवर्स कर दे, तो आपको उसका आईटीसी रिवर्स करना पड़ेगा। ओके, फिर रिवर्स करना पड़ेगा, कैपिटल गुड्स का भी रिवर्स करना पड़ेगा। कैपिटल गुड्स का रिवर्स ऐसे करेंगे, we will assume its useful life is sixty months, और आपने कितने दिन यूज किए वो आपके पास रहेगा, जितना बैलेंस है उसका आपको क्या करना पड़ेगा, रिवर्स करना पड़ेगा। सी, ये ऐसे पढ़ने से मेरा एक फ्लो बन रहा है, एक आध दो एग्जाम्पल सॉल्व करना, तुरंत आपने आईटीसी कर लेना, ये बहुत जरूरी है। ऐसा मत समझो मैंने आईटीसी करवाया तो आपका चैप्टर हो गया, ऐसा नहीं है। यस, ओके। अब इफ देयर इज, हाँ, रिमेनिंग लाइफ आपका आईटीसी रिवर्स होगा। यहाँ पे ये यूजफुल, यूजफुल लाइफ सिक्सटी मंथ्स के हिसाब से होती है। अब third one is simple. Third one क्या बोलता है, जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा। आपने मशीनरी खरीदी पचास लाख की और उस पर आईटीसी कितना आया, नौ लाख। मशीनरी फिफ्टी लैक्स की आईटीसी आया नाइन लैक्स, तुरंत आपने आईटीसी ले लिया, तुम बेस्ट है। छह महीने हुए नहीं कि मशीनरी बेच दिया तुमने, फिर नौ लाख आईटीसी दिया हमने तुमको, ये मान के कि तुम मशीनरी यूज करोगे, तुम बेच रहे हो मशीनरी। तो अब फिर से आईटीसी रिवर्स होगा। कितना रिवर्स करोगे, जितने क्वार्टर्स है उसका फाइव परसेंट। तो आपने पूरा ले लिया तो जितने क्वार्टर यूज किया उतने आप रखो, जितने क्वार्टर अभी तक बचा हुआ है उसका क्वार्टर आपने हार्डली छह महीने यूज किया, आपने सिर्फ दो ही क्वार्टर मशीनरी यूज किया, दो क्वार्टर का आपको रखना है, बाकी के क्वार्टर्स का आपको क्या करना है, रिवर्स करना है। सो फाइव परसेंट पर क्वार्टर के हिसाब से होता है यहाँ पे। अब यहाँ पे रिवर्सल इज आईटीसी रिवर्सल, या नहीं नहीं मैंने छह महीने नहीं, मैंने सात आठ साल के बाद मशीनरी बेचा, मुझे पचास हजार मिला। कैसा गवर्नमेंट है देखो, स्क्रैप जैसा तुमने पचास हजार में बेचा है, गवर्नमेंट बोले इधर पचास हजार पे अठारह परसेंट। एक second, hello, my son has gone out with his friend, so watchman is calling. वो इतनी रात को अभी बाहर गया, आपने परमिशन दिया है क्या? मैंने बोला हाँ मैंने दिया है। वॉचमैन इज वंडरिंग कि वो अभी नौ बजे कहाँ बाहर गया है। ओके, दस बजे अभी अभी गया है फिर, अयो अभी निकला है।
I am under the impression it's nine o'clock. अच्छा दस बजे गए, अभी मुझे कॉल करना पड़ेगा उसको, कहाँ गए। उसको पता चला मेरा आज मैराथन है, आज फ्राइडे है, कल उसको स्कूल नहीं है, तो उसने फ्रेंड को घर पे बुलाया स्टे ओवर के लिए और दोनों डिनर के हम बाहर जा रहे हैं, बाहर जा रहे हैं मतलब अभी दस बजे अब भी बाहर जा रहे हैं, तो हम आराम से लेके लेक्चर लो, मैं आराम से मैं बाहर हूँ। मैंने कहा अब भी बाहर।
मैराथन का वही बेनिफिट
<laughs>
यही तो ऐसी जिंदगी चाहिए।
फ्यूचर क्या
मैराथन का वही बेनिफिट
अवघड है। No wonder that watchman he called me दस बजे। हम्म,
वो भी सोच रहा रहेगा किधर जाना है।
हाँ उसको पता है मैं भी घर पे नहीं हूँ और ये बाहर जा रहा है। ठीक है अब सुनो,
मौका मिला है।
चलो चलो सुनो अभी तुम, लेट्स फोकस। हम्म, अब सुनते हैं आईटीसी यहाँ पे क्या करेंगे, जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा। तो गवर्नमेंट क्या करता है, what does the government do, government says reverse the ITC. और ये वाला ना इंपॉर्टेंट है और ये सिचुएशन ना सॉल्व करने के लिए भी आसान है। So you must go through the question. तो आपने क्या करना चाहिए, इसका जो क्वेश्चन करवाया ना मैंने, एक फर्नीचर है, मोल्ड है, रामबाण में है, तो आपने ये सॉल्व करना चाहिए और बिल्कुल इसको आप सॉल्व करो। ये सिंपल वाला है, ये इस पे क्वेश्चन आ सकता है, ये मैनेजेबल है। अब अगर मोल्ड, डाइज, जिग्स और फिक्सचर्स होता है, दे सोल्ड एज स्क्रैप, तो directly you have to pay tax on transaction value, reversal नहीं, डायरेक्टली ट्रांजैक्शन वैल्यू पे टैक्स पे करना है। सिंपल सा पार्ट है, आप मैनेज कर सकते हो। सिचुएशन फोर, सिचुएशन फोर में आप बिजनेस बेच रहे हो, you are selling all assets and liabilities, और there is a change in constitution, you are a proprietor converted into private limited, और आपने एक्स लिमिटेड ने अपना बिजनेस वाई लिमिटेड को दिया। तो देखो हमने क्या लिखा है, असेट ले जा, लायबिलिटी ले जा, बकेट भी ले जा, मतलब बकेट में जो बैलेंस है आईटीसी का वो भी आज से तेरह हो गया। सीए सर्टिफिकेट लगता है यहाँ पे, तो मैंने एक आध दो केसेस में हम देते हैं जहाँ पे as a CA I have certified कि इतना, अ, पहले का बैलेंस है, अमालगमेशन हुआ तो एक्स लिमिटेड का जो आईटीसी का बैलेंस है उसका बेनिफिट अभी किसको मिलेगा, वाई लिमिटेड को मिलेगा। So there is transfer of asset and liabilities, the unutilised e credit ledger balance can be transferred. उसके बाद सिचुएशन 5, सिंगल रजिस्ट्रेशन है बट आप सोच रहे हो मल्टीपल रजिस्ट्रेशन करने का, तो आपका एक नागपुर में ऑफिस है, एक पूना में ऑफिस है। पहले आपने एक ही रजिस्ट्रेशन लिया था, अब आपका मन कर रहा है नहीं नहीं I will do separate registration, can I do? Yes, it's at your option. तो मैं करती हूँ अलग रजिस्ट्रेशन। अब पहले रजिस्ट्रेशन एक ही था तो आईटीसी का बैलेंस तो एक ही था, तो अब मैं क्या करूंगी, I will divide this bucket. तो आप अगर डायग्राम देखोगे द बकेट इज स्प्लिट. ये स्प्लिट क्या बेसिस पे होगा? On the basis of in the proportion of assets held. अब इसमें से जो पुणे ब्रांच के असेट्स है और जो नागपुर ब्रांच के असेट्स है, अगर उसका रेशियो 60-40 है तो it will, the ITC will also be split in the ratio of 60-40। तो इसमें सिंपल टाइप के एमसीक्यू, ऐसा नहीं कि ये बहुत ही डिफिकल्ट है, ये बहुत मैनेजेबल है। आपने बिल्कुल ये इसके जो क्वेश्चंस है आपने गो थ्रू करना चाहिए, क्योंकि आईटीसी से रिलेटेड जो बाकी वाले क्वेश्चंस है ब्लॉक क्रेडिट वाले, वो तो हमने अच्छे से कर ही ली, मतलब वो सिंपल है ब्लॉक क्रेडिट है या नहीं, बट ये वाला पार्ट आपने स्किप नहीं करना चाहिए, आपने बिल्कुल सॉल्व करना चाहिए। अब बात आती है आपका यूटिलाइजेशन। तो आईटीसी हम कैसे यूटिलाइज करते हैं, तो सिंपल मैं यहीं पर लिख देती हूँ। जो आईजीएसटी होता है, आईजीएसटी का टैक्स होता है, कौन सा बेटा, कौन सा आईजीएसटी का tax, I will use it to first pay IGST की liability. I will use it to first pay what? IGST की लायबिलिटी। तो मैं उसको यूज करूंगी टू पे आईजीएसटी की लायबिलिटी, बाद में हम उसको यूज करेंगे फॉर सी, ये मैं नंबर 2 ही लिख रही हूँ, देखो सीजीएसटी की लायबिलिटी, एसजीएसटी की लायबिलिटी या यूटीजीएसटी की liability, in any order and any proportion. अच्छा, आपको अगर इस टाइप का क्वेश्चन आता है जहां पे आपको सॉल्व करना है, आपने 2-3 मेथड से रफ में साइड में एटलीस्ट एक और मेथड से आप ट्राई करके देखो, क्रॉस चेक करो कि आपने जो किया वो सही बेस्ट वाला मेथड है क्या और करेक्ट वाला है क्या। हाँ, मिनिमम आंसर आना जरूरी नहीं है, पहले जरूरी है कि आपके रूल्स करेक्ट होने चाहिए। तो आईटीसी की लायबिलिटी, आईजीएसटी की लायबिलिटी के लिए आपने फर्स्ट आईजीएसटी का टैक्स कैसे पे करना चाहिए, IGST liability, CGST, SGST, UTGST in any order and any proportion, in any order and any proportion. अब आपने बकेट में से कंपलसरी पहले आई निकालना चाहिए, बाद में क्या निकालना चाहिए, सीजीएसटी। सीजीएसटी निकालने के बाद use it for CGST liability first and then for IGST. पहले खुद की मदद करो फिर दूसरों की मदद करो। अब मैं निकालूंगी बकेट में से एसजीएसटी, एसजीएसटी मैं यूज करूंगी फर्स्ट एसजीएसटी, बाद में I will use it for IGST. समझ में आ रहा है क्या? आईजीएसटी की लायबिलिटी पे करनी होगी मुझे, आईजीएसटी की liability compulsory I should use what, IGST का tax, then I should use CGST का tax, then I must use SGST का टैक्स, कंपलसरी आईटीसी। इस तरीके से मुझे ये इन, इनका जो टैक्स इनपुट टैक्स है ऐसे यूज करना है।
पहले बकेट में से आईजीएसटी का टैक्स खत्म करो, फिर सीजीएसटी निकालो और एसजीएसटी निकालो। तो ये ऑर्डर और प्रोपोर्शन यूज करके आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग करना इस टाइप से चाहिए। समझ में आ रहा है क्या आपको? किसी को कोई प्रॉब्लम है क्या यहाँ पर? पक्का नहीं है? अच्छा, अब सुनो एक मिनट, अब मैं आपको एक चीज सिर्फ बताती हूँ। ये रजिस्ट्रेशन का मैं आपको ब्रीफ देती हूँ तो आपको करने आ जाएगा। अब रजिस्ट्रेशन का आपको ब्रीफ देती हूँ, सुन के लेना। रजिस्ट्रे आईटीसी खत्म हो गया क्या? आईटीसी में कुछ बचा है क्या?
नहीं मैम सब।
हो गया, ठीक है। अब देखो रजिस्ट्रेशन में मैं जस्ट ब्रीफ दूंगी आपको। रजिस्ट्रेशन में क्या होगा? ओके, अब सुनो, रजिस्ट्रेशन में बेटा ये आप चार्ट करोगे ना तो सच्ची में कुछ डिफिकल्ट नहीं है। आपको बोलूं क्या, रजिस्ट्रेशन के चैप्टर को दो पार्ट्स में डिवाइड करना। पहले रजिस्ट्रेशन का सेक्शन 22, 23, 24, दूसरा है उसका प्रोसीजरल पार्ट। यार उस प्रोसीजरल पार्ट में पता है क्या, आधे से ज्यादा तो ये है कि रजिस्ट्रेशन अलग-अलग होना चाहिए। आपने अलग नंबर लिया तो आप क्या बन जाओगे, डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन। एसईजेड और डीटीए का अलग रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है। अगर आप, अ, वो यूएस एम्बेसी वगैरह हो तो आपके पास आपका यूआईएन नंबर लेना जरूरी है। रजिस्ट्रेशन में पहले आप सीटीपी और एनआरटीपी का कर लो। सीटीपी एनआरटीपी मैंने आपको बता दिया। CTP NRTP must apply for registration 5 days prior to starting the business. There is compulsory registration. इनको रजिस्ट्रेशन के टाइम में एडवांस में टैक्स पे करना होता है। Their registration is valid only for a period of 90 days. They can apply for an extension of further 90 days. If they apply for further 90 days, then they have, for that further extension also they must pay the tax in advance. NRTP is the only person who can do the registration without payment of, without showing PAN. PAN नहीं होगा तो भी वो एक ही ऐसा व्यक्ति है जो बिना पैन के रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर सकता है। NRTP must have a person in India who has his power of attorney. That person in India who is representing that NRTP must have a PAN. NRTP must have a valid passport. NRTP से यहाँ का पैन नहीं है तो उसकी कंट्री का आप टैक्स नंबर ले लो। NRTP CTP can not apply for composition scheme. तो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस ऑफ एनआरटीपी में इतना है। आप देखो अगर रजिस्ट्रेशन में सीटीपी, आपने पहले जो इजी वाला पार्ट है, सीटीपी का रजिस्ट्रेशन टिक हो गया, एनआरटीपी का रजिस्ट्रेशन टिक हो गया, एसईजेड और इनका मैंने आपको बोल दिया इनको अलग रजिस्ट्रेशन की जरूरत होती है। अब रजिस्ट्रेशन में सिंपल पार्ट है अमेंडमेंट।
अमेंडमेंट्स में क्या होते हैं? Core and non core. Amendments किस प्रकार के होते हैं? Core amendments and non core amendments. तो यहाँ core amendments and non core amendments क्या होता है? नॉन कोर मतलब मोबाइल नंबर चेंज करना, ईमेल आईडी चेंज करना। हाँ, इसमें क्या ही चेक करना है हमको? तुमको नंबर चेंज करना है, कर दो, हमका हमारा अप्रूवल की, हमारे अप्रूवल की जरूरत नहीं है। हाँ, अब कोर अमेंडमेंट क्या होता है? तुमने एक पार्टनर रिटायर हो गया, it's a core amendment, you must give me your partnership deed. Core amendment को अप्रूवल क्या लगता है? कोर, कोर अमेंडमेंट में क्या लगता है? किधर कोर अमेंडमेंट में क्या लगता है? Change in place of business, one of the partner retires, और change in principal place of business and additional place of business. तो आपको क्या करना पड़ता है? 15 डेज में आपको चेंज कम्युनिकेट करना पड़ता है। पीओ जो है वो वेरीफाई करेगा, उसको 15 डेज का टाइम लगेगा। उसको सब ओके लगा तो अमेंडमेंट एक्सेप्ट, उसको ठीक नहीं लगा तो आपको शो कॉज नोटिस भेजेगा, फिर आपको फिर से रिप्लाई करना है विद इन 7 डेज। आपको क्या क्वेश्चन, सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ क्या है पता है? अगर आपका पैन चेंज हो गया तो इसको अमेंडमेंट नहीं बोलते। GST number is PAN based, GST number is PAN based. What is GST number? It's PAN based. It's how many digit number? 15 digit number. How many digit number? 15 digit. PAN based number. 10 कितने हैं पैन का? पहला 27 महाराष्ट्र का, वो पहले दो नंबर क्या है? State code. ओपन करो, चेक करो कहाँ क्या दिया है। सो इट्स रजिस्ट्रेशन के चैप्टर में ही है। पहले दो स्टेट कोड, दो हो गया, फिर 10 क्या आएगा? पैन। कितने हो गए? 12। फिर आपका एक एंटिटी कोड आता है कि आपके कितने रजिस्ट्रेशन है, एक या दो, इस नंबर के अगेंस्ट कितने ब्रांचेस है आपके, अ, इस नंबर पे आपके कितने प्लेसेस ऑफ बिजनेस, कितने रजिस्ट्रेशन है, वो पता चलता है आपका। स्टेट कोड, एंटिटी कोड, और उसके बाद जेड होता है, और एक लास्ट में एक चेकसम होता है। चेकसम इस सॉफ्टवेयर ने अपने लिए बनाया होता है ये। तो अगर किसी व्यक्ति का पैन ही चेंज हो गया, मैं बिजनेस कर रही थी एज पीकेडी, अब मैंने सोचा कुछ आनंद सर के साथ मिलके करती हूँ, तो मेरे मैंने बिजनेस को पीकेडी के बदले अभी फर्म में बना दिया, फर्म अलग एंटिटी है, मैंने पैन ही चेंज कर दिया। अब this is not correction, PKD should cancel her registration number and the firm should apply for new registration number. Whenever you change the state, एक स्टेट से दूसरी स्टेट में शिफ्ट होते हो या आपका पैन नंबर चेंज होता है, इसको अमेंडमेंट माना नहीं जाएगा।
gst के रजिस्ट्रेशन में आपको क्या करना है, don't study the whole chapter in one go, we will go through right now section 22, 23, 24। तो एक आप एक स्लॉट में बैठ के 22, 23, 24 करो। अमेंडमेंट्स मैंने आपको रफली बता दिया। gst के रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आपको आज ही मैंने अभी बताई कि ओटीपी आपके वो पैन और ये नंबर, आपको सिर्फ अभी पैन देना है और आधार देना है। सीबीडीटी के नंबर से आपका मोबाइल और ईमेल आईडी लिया जाएगा। आपको आधार नंबर देना है, आधार ऑथेंटिकेशन करना है। आपका आधार ऑथेंटिकेशन नहीं हुआ तो आपका फिजिकल वेरिफिकेशन होगा। फिजिकल वेरिफिकेशन होगा, ऑफिसर आएगा, चेक करेगा, रिपोर्ट देगा, उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा। रजिस्ट्रेशन नंबर आपने अप्लाई किया, इफेक्टिव कब से होता है, what is the effective date of registration, ये आपको पता है। I become liable today, I apply for registration within 30 days, within 30, then the effective date is the date when I am liable.
Yes ma'am. Question.
हाँ, अगर मैंने 30 डेज के बाद किया तो my effective date of registration is the date when I get the RC, that is effective date. अब क्या उसमें बचता है, सिर्फ वो कैंसिलेशन वाला पार्ट थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट है, उसके लिए भी मैंने एक फ्लो चार्ट बना के दिया हुआ है। आप क्या करते हो, पहले स्टार्ट करते हो वो यहाँ से, ऐसे नहीं करने का, ब्रेक it in part, CTP कर दो, ऐसे टिक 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 करते जाने का, ये आ गया, ये आ गया, ये वाला पार्ट आ गया। अब मैं फटाफट आपको कौन सा वाला पार्ट बता के देती हूँ, 22 एंड 23 एंड 24 उसके लिए है हमारा वो चार्ट, ये आपके पास ऑलरेडी दिया है। हाँ, ये मैंने, मेरे पास वो लैंडस्केप ऐसा था ना, इसलिए वो मैंने पहले रोटेट करके रख दिया था। अब देखो 22 is what based on ATO. अब एटीओ मतलब ये कौन से ईयर का देखने का, इस साल का। अब इसमें सुनना ओनली जी, ओनली जी के लिए एटीओ क्या है, 40 20 एंड 10, 40 20 एंड 10। पता है आपको जंप किसने मारा, सिर्फ गुड्स ने मारा, एक्सक्लूसिव गुड्स को जंप अलाउ किया, उसमें नोटिफाइड गुड्स को जंप अलाउ नहीं किया। अगर आपको पहले से याद है, पहले ना रजिस्ट्रेशन का क्राइटेरिया 20 और 10 था, 20 और 10, फिर मीटिंग हुआ, नहीं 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 बहुत कम है, 40 लैक्स तक लोगों को मत भरने दो gst. फिर कुछ स्टेट्स ने बोला चलेगा, कुछ स्टेट्स ने बोला नहीं चलेगा। तो 20 और 10 सर्विसेज के लिए वही है, जी प्लस एस के लिए भी वही है, सिर्फ ओनली जी के लिए ऑप्शन दिया गया था, आप चाहते हो तो आप जंप कर सकते हो to a higher threshold limit of 40 lakh. तो सिर्फ गुड्स में ही तीन क्राइटेरिया है, 40 20 10। गुड्स में क्या क्राइटेरिया है, 40 20 10। If it is only service 20 10, if it is G plus S 20 10, handicraft goods 20 10, notified goods 20 10। Simple. That jump वाला option is only for goods. आपको रजिस्ट्रेशन पे इस टाइप का क्वेश्चन आता है कि क्या आपको रजिस्ट्रेशन करवाना चाहिए या रजिस्ट्रेशन नहीं करना चाहिए। अब रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ क्या है, ये देखो अदर्स, अदर्स के लिए 40 लाख से एपी is must, ट्वेंटी लैक्स कहाँ है? एपी इज मस्ट. एपी इज मस्ट म्हणजे काय? Andhra, Arunachal Pradesh, Arunachal Pradesh. M is for Meghalaya, U is for Uttarakhand, S is for Sikkim, T is for Puducherry भी है, हाँ पुडुचेरी भी आएगा, पुडुचेरी भी आएगा। और टी क्या आएगा? टी में देर इज तेलंगाना। ये देखो यहाँ पे एपी इज मस्ट में अरुणाचल प्रदेश, पुडुचेरी, मेघालय, उत्तराखंड, सिक्किम एंड तेलंगाना। और टेन लैक्स कहाँ है? ये स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स है। टीना मामी, टीना मामी, टीना मामी हमने लिख के दिया है, त्रिपुरा, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम। अब अगर आप ओनली सर्विसेज हो तो बीस और दस, दस कहाँ है? स्पेशल कैटेगरी टीना मामी। इधर तो कुछ भी लर्न नहीं करना, टीना मामी में हमेशा दस रहने वाला है। अब सर्विसेज में twenty and ten, goods plus services है तो टीना मामी में टेन और अदर स्टेट्स में ट्वेंटी, हैंडीक्राफ्ट के लिए ट्वेंटी टेन, नोटिफाइड गुड्स के लिए ट्वेंटी टेन। और गुड्स के साथ आप इंटरेस्ट ऑन लोन दे रहे हो तो it is treated as exclusive. एक सेकेंड, my dad is calling. अभी तक लेक्चर हुआ नहीं, अभी तक पढ़ा। <laughs> ओके, अब सुनो, अब यहाँ पे देखेंगे ट्वेंटी लैक्स हो गया, टेन लैक्स हो गया क्या यहाँ पे? यस। अब इसमें, इसमें कोई प्रॉब्लम है क्या आपको ट्वेंटी टू में? अब एक है ट्वेंटी थ्री जिनको रजिस्ट्रेशन नहीं कराना, किनको रजिस्ट्रेशन कराना ही नहीं है? फार्मर्स को, या जो एक्सक्लूसिव नॉन टैक्सेबल गुड्स बेच रहे हैं, एक्सक्लूसिव एग्जाम गुड्स बेच रहे हैं, या आप एग्रीकल्चर कर रहे हो, आपको क्या करना है? रजिस्ट्रेशन करवाना ही नहीं, हो गया। आप अभी कंपलसरी किसको है? कंपलसरी रजिस्ट्रेशन मतलब ये एटीओ पे डिपेंडेंट नहीं है। अब यहाँ क्या करना है, आप इंटरस्टेट सप्लाई ऑफ गुड्स करो, कितना भी टर्नओवर होने दो। आप क्या कर रहे हो? इंटरस्टेट सप्लाई ऑफ गुड्स, कितना भी टर्नओवर होने दो, पांच लाख का किया, दो लाख का किया, आपको रजिस्ट्रेशन करना कंपलसरी है। इंटरस्टेट सप्लाई ऑफ जी के लिए कंपलसरी है, but interstate supply of S के लिए कंपलसरी नहीं है। अरे तो इंटरस्टेट सप्लाई ऑफ एस के लिए कंपलसरी नहीं है, लेकिन उसके लिए एटीओ बेस्ड है ना, उधर बीस लाख क्रॉस किया तो आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। अब आता है exception, interstate supply of services and handicraft goods को भी कंपलसरी रजिस्ट्रेशन नहीं है। सीटीपी को कंपलसरी है, उसमें एक्सेप्शन है क्या? हाँ, अगर सीटीपी हैंडीक्राफ्ट गुड्स सेल करता है तो वो कंपलसरी में नहीं आएगा, फिर वो ट्वेंटी टू में जाएगा।
थ्रेशोल्ड में जाएगा। अगर सीटीपी नोटिफाइड गुड्स सेल करेगा, लेदर एंड हैंडीक्राफ्ट गुड्स, तो वो कंपलसरी में नहीं जाएगा, वो थ्रेशोल्ड लिमिट में जाएगा। NRTP compulsory, person who has to pay tax under RCM recipient में, जैसे GTA selling to factory, factory registered है कि नहीं हमको लेना देना नहीं है। Factory you are liable to pay GST under RCM, you better get yourself registered. Eco, e-commerce operator compulsory registration. Person supplying goods through eco compulsory registration, but person supplying services through eco compulsory registration नहीं। तुम रुक जाओ, जब तुम्हारा थ्रेशोल्ड लिमिट क्रॉस होगा टर्नओवर, तब रजिस्टर कर लेना, आपको कंपलसरी नहीं है। अब eco is liable, eco if it is liable to pay service tax and liable to pay tax under RCM 95, then it is liable. OIDAR ये फाइनल वाला है, ISD input service distributor final वाला है, person liable to deduct TDS final वाला है। आगे person notified by government. And twelfth is again important, agent who sells goods on behalf of principal, but he should sell taxable goods. I shouldn't sell agri goods. I should sell goods which are taxable, and my principal should be taxable person, मतलब a registered person. मेरा principal registered है, मैं taxable goods बेच रही हूँ, फिर मैं एजेंट हूँ ऐसे प्रिंसिपल की, फिर मुझे रजिस्ट्रेशन करना कंपलसरी है। और एक बार आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया, आपका टर्नओवर कुछ भी होने दो, आपको gst कलेक्ट करना कंपलसरी और आपको gst गवर्नमेंट को पे करना कंपलसरी है। समझ में आ गया? अब अगर आप नॉर्मल कैटेगरी के स्टेट्स में और स्पेशल कैटेगरी के स्टेट्स में हो, your threshold limit for ATO will be reduced, reduced ATO will apply. जैसे आपका एक स्टेट कहाँ आ गया, नागालैंड में आ गया, टीना मामी वाला, और एक कहाँ है, महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र के हिसाब से लिमिट कितना है, 40 लैक्स। महाराष्ट्र के हिसाब से लिमिट कितना है, 40 लैक्स। लेकिन नागालैंड के हिसाब से लिमिट कितना है, 10 लैक्स। अब आपको क्राइटेरिया कौन सा अप्लाई करेंगे, 10 लाख रिड्यूस्ड। हाँ, लेकिन नागालैंड से अगर मैं सिर्फ लिकर बेच रही हूँ, exclusive supply of non taxable, then then 40 lakhs, then only reduced turnover will not apply. हाँ, अब नागालैंड का टर्नओवर इंडिविजुअली कितना, महाराष्ट्र का इंडिविजुअली कितना, ये देखते नहीं है। एक बार आपको रजिस्ट्रेशन करना है तो आपको ये दोनों ब्रांचेस को रजिस्टर करना पड़ेगा, क्योंकि एटीओ किसका देखते हैं, व्यक्ति का, एक पर्सन का, फिर उसकी ब्रांचेस को रजिस्टर करना पड़ेगा। एक ब्रांच में 8 लाख है, दूसरी ब्रांच में 1 करोड़ हो गया, टोटल ले लो, टोटल थ्रेशोल्ड लिमिट क्रॉस कर रहा है, हाँ, दोनों ब्रांचेस को रजिस्टर करना पड़ेगा।
समझ में आया? Okay, so I think I stop here now and, uh, I will, uh, update you about the mock test paper. Mock test paper मैं आपके साथ कराऊंगी सॉल्व। तो आई थिंक, uh, ठीक है, हमने काफी कुछ कर लिया है, right? Yes, so thank you so much. <laughs> Thank you, thank you. अच्छा एक मिनट, एक मिनट, एक बच्चे का जीरो रेटेड सप्लाई मतलब ऐसा सप्लाई जो, अ, नहीं, जो एक्सपोर्ट होता है या एसईजेड को सेल करते हो तो वो जीरो रेटेड होता है। Anything that you buy for zero rated supply is eligible for ITC, okay. और ई कॉम, ई इनवॉइस मैंने करवाया ना, किसको ई इनवॉइसिंग है किसको ई इनवॉइसिंग नहीं है, उतना ही है उसमें। हाँ, एग्जाम्पशन चैप्टर का लिंक आपको दे दूंगी भाग्यश्री। अ, मई 23 और नवंबर 23 में चेंज नहीं होता है। मई 23 में gst का मैराथन है, स्टार्टिंग में है, टाइम स्टैम्प्स लगे हुए हैं, आप प्लीज वो वाला लेक्चर देख लो। अरे यार एक सेकंड, मैं इनको बता देती हूँ, एक मिनट। मेरा ना एचपी में बताने का तरीका अलग था, 2 मिनट आपको निकलना होगा तो 2 मिनट में इनको बता देती हूँ। तुमको पता है ना ये जीएवी कैलकुलेशन, यार इनकम टैक्स के लेक्चर में लिया है मैंने। आ, आप स्टेप 1 क्या लेते हो, ईआर और आ, नहीं ER, step 1 is ER which is municipal value of a rent whichever is higher subject to standard rent, subject to standard rent. हाँ, अब स्टेप 2 क्या है, एक्चुअल रेंट। स्टेप 2 क्या है, एक्चुअल रेंट। एक्चुअल रेंट में मैं आपको क्या बोलती हूँ, क्या करने का, एक्चुअल रेंट जो आता है वो ले लो, minus loss due to vacancy करो, लॉस ड्यू टू वेकेंसी, फिर अनरियलाइज रेंट माइनस करो और फिर ये स्टेप 2 आएगा। अब स्टेप 3 कब एप्लीकेबल होता है, step 3 is applicable when step 2 is less than step 1 and there is loss due to vacancy. अगर स्टेप 3 एप्लीकेबल हो गया तो क्या करना है, रीजंस। अब रीजंस में दो होते हैं, एक होता है वेकेंसी और अदर्स। अगर वेकेंसी होता है तो डायरेक्टली स्टेप 2, अगर अदर्स होता है तो हम, मैं पहले आपको बोलती थी स्टेप 1 माइनस वेकेंसी लॉस। तो अब ये ऐसा नहीं करना है, आपको डायरेक्टली अब क्या करना है, स्टेप, आपको डायरेक्टली क्या करना है, स्टेप 1। तो हम पहले स्टेप 1 माइनस वेकेंसी, बस वो नहीं करना है। अच्छा मैम अगर स्टेप 3 एप्लीकेबल ही नहीं है तो स्टेप 1 और स्टेप 2 विच एवर इज हायर, तो कोई कंफ्यूजन इसमें नहीं है, सिंपल सी बात है। ये इनकम टैक्स के अमेंडमेंट लेक्चर में मैंने ऑलरेडी ले लिया है। All right, syllabus is vast.
Group one में।
<laughs> बट, uh, हाँ, अभी इनकम टैक्स में दो पार्ट्स है तो इसलिए दो अलग दिन तो दिए हमने, इनकम टैक्स के लिए अलग और gst के लिए अलग। Yes, so thank you so much, wish you all the best. डरना नहीं है, घबराना नहीं है, कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा रखना और अच्छे से पेपर दे के आना। एंड थ्री आवर्स में बिल्कुल अच्छा। टैक्स वैसे सबसे लास्ट होता है, इसलिए paper one, paper two, paper three go to hell बोल के आना। वो आके वो टफ गया तो उसका पूरा इम्पैक्ट मेरे पेपर पे नहीं डालने का। हाँ, तो <laughs> do you understand that? Yes, so that's it. So thank you so much. It was, it was wonderful seeing you and teaching you again for one last time in the marathon. Okay, so wish you all the best. ठीक है? Yes, all right, all the best. क्या बोलता है?
अथर्व का बर्थडे।
किसका बर्थडे है?
नहीं है वो ड्यू डेट है ना क्यूआरएमपी वाला।
Happy birthday to you, happy birthday.
ये क्या है? किसका बर्थडे? अरे why do you have to do this? अरे oh my god, this is, uh, <laughs>
आपका अगले बर्थडे का।
अगले बर्थडे का। अरे तुम मिलोगे ना, हम लोग मिलेंगे ना,
हाँ मिलेंगे।
हाँ, अथर्व
हाँ,
हमको भी आपने बोला था मैम मिलेंगे मिलेंगे, कहाँ मिलना हो रहा है?
अथर्व जा रहा और
तो आप इधर आओगे तो मिलेंगे, ऐसा होता है ना।
अथर्व पेपर के बाद नेक्स्ट डे
तुम लोग अभी ऐसे ही ये कर रहे तो मुझे एकदम, मैं थोड़ा सा इमोशनल हो गई एकदम से।
मुझे हम कितना इमोशनल होंगे मैम।
<laughs>
मैम वो अथर्व के जाना था बंदी से मिलने नेक्स्ट डे, पेपर के नेक्स्ट डे जा रहा है, एक दिन भी नहीं रुक रहा।
कितने दिन, एक साल से ऊपर हो गया।
हाँ ना, वो घर ही नहीं गया है। <laughs> हाँ ना, कौन कौन नहीं गया घर पे?
मैम हम भी नहीं गए।
My god, that's real dedication, that's real real dedication.
Dedication क्या मैम,
<laughs> दो मिनट, हाँ नहीं रहने दो, दो मिनट इधर ही, इधर ही तुम लोग सब आ जाओ ना। So we all will come in the stream, तो एक, एक मेमोरी हो जाएगी हमारी। एवरीबॉडी कम, प्लीज कम।
ठीक।
ये, ये भी हट, एक मिनट, चेयर हटा देंगे क्या?
हाँ मैम हटा दो।
अरे यार, but really thank you so much. हाँ चेयर यहाँ पे बाहर कर दे, एकदम बाहर ही लेके आ जा। हाँ बस, thank you. आ जाओ अभी, सिर्फ इस तरीके से थोड़ा इस टाइप आ जाओ तो सब लोग कैमरा में आ जाएंगे।
कैमरा में
My god, come no, come, come here, everybody come.
आज क्यूआरएमपी की ड्यू डेट है
आज <laughs> अरे यार, okay, thank you so much, it really means a lot.
तो उसका बर्थडे मना रहा हूँ।
Yes yes, thank you. तो okay, happy birthday.
Happy happy birthday
<laughs> My god, thank you, happy birthday. It is
जय
<laughs> thank you. हम्म, अब अब मुझे मत खिलाओ, तुम लोग सब खाओ।
पूजा मैम ब्यूटीफुल। ना मेरे को तो खिलाना पड़ेगा फोटो।
हम्म,
फोटो फोटो छोड़ू।
थैंक यू।
फिर से खिला।
हो गया बस।
<laughs>
अरे वो फोटो नहीं आया फिर से।
अरे उसके स्क्रीनशॉट ले लेना।
हम्म,
हाँ वीडियो में तो आ ही रहा होगा यूट्यूब पे।
स्क्रीनशॉट।
<laughs> हम्म, अब एक minute, you all have now, let's cut,
एडिट कर देना।
We will all have but बाद में।
everybody have, come. नहीं नहीं नहीं, हम्म, क्या ए लो ना बेटा, खाओ, मुझे मत दो, it's for all of us, let all of us have the cake.
अबे अबे। आदत आदत खत्म नहीं हो रही।
वो नैपकिन तो पहले भैया को दे दो।
अरे फिर थैंक यू।
भैया, भैया,
आज ही दिन में सब ये खा लूंगी, मैगी भी खा ली मैंने अभी के।
अरे मैम रोज
<laughs>
मैम तो क्या हुआ, चीट डे अच्छे से मनाया जाता है।
लो मैम को टेक करो।
इतनी देर पढ़ाया होगा सब कुछ निकल गया मैम, टेंशन मत लो।
नहीं ठीक है, thank you, thank you so much.
लो
एक कम, हाँ राज को भी दे दो।
इसी में दे दो।
अरे भैया को भी खिलाओ।
हैप्पी बर्थडे नहीं है मेरा। <laughs>
क्यूआरएमपी के वो है या अथर्व बेटा बहुत दिख रहा है।
हैप्पी बर्थडे इन एडवांस, my birthday, oh my God <laughs> is in June now.
Is on
Please you all have ना, खाओ ना बेटा, यू ऑल हैव ना,
we will have but emotional है थोड़ा सा।
but what. <laughs> नहीं
लास्ट लेक्चर है
आज आते आते
नहीं,
Final
मैम मैं अनुराग से
यस
bye bye
कह रहा था आज पता नहीं है।
हाँ मैम,
all.
मैम आज पता नहीं कैसा लग रहा था वो रास्ता पूरा, वो ग्रुप वन ग्रुप टू की जर्नी उस
हाँ,
अभी हम लोग नीचे
माइंड में चला था।
आपका प्रेस्टीज पॉइंट में भी लास्ट डे हो गया
लास्ट डे है।
हम लोग वीडियो भी बनाए आज इसमें।
आज, ऐसा हो गया।
हाँ फोटो तो क्लिक कर लिए, इतना अच्छा साफ सुथरा प्रेस्टीज पॉइंट पता नहीं कब देखने को मिले, मिले भी ना मिले, क्या भरोसा।
ओ हाँ क्या। <laughs>
मैम अथर्व बता रहा था यहाँ पे गड्ढा है, वहाँ पे गड्ढा है।
हाँ
हाँ गड्ढे गड्ढे याद हो गए थे, वो रास्ते से रोज आते जाते थे।
<laughs> हाँ। <laughs> No, no, I know the journey is, it was very nice. और क्या हो जाता है, छह महीने ऑलमोस्ट हम आप उससे ज्यादा साथ में रहे तो आपकी फ्रेंडशिप में भी ये बॉन्डिंग बहुत अच्छी हो जाती है। इनिशियली आपको लगता है ओ my God this is so, हाँ, और गुरुकुल में आप ट्वेंटी फोर सेवन रहते हो और वहाँ के प्रॉब्लम्स, जब आप प्रॉब्लम्स एक साथ फेस करते हो ना तब बॉन्डिंग ज्यादा अच्छी होती है।
हाँ
सो, जो स्ट्रगल में बॉन्डिंग होती है ना वो ज्यादा अच्छी होती है rather than, uh, bonding during happiness. वो स्ट्रगल टाइम्स की बॉन्डिंग हमेशा याद रहती है।
गुरुकुल तो भूल नहीं पाएंगे।
<laughs>
गुरुकुल से पहले लाइव ऐसे थी, फिर उसके बाद लाइव ऐसे हो गई।
सब कांड हमारे बीच में ही हुआ है।
हाँ अच्छा, अब पहले लाइव स्ट्रीमिंग वालों को सब बाय बोल दो अभी यहाँ से, तो फिर हम उनका बाय।
बाय बाय।
उनका जलन हो गया।
हाँ, so thank you and bye bye live streaming students, all the best.
Tomorrow we will meet at 7:45.
No <laughs>
अरे
अरे भाई।
अरे अब आप स्ट्रीमिंग बंद कर दो।
टिल then bye bye.
Okay, bye bye, all the best.
Bye.